Hello Friends, स्वागत है आपका आपने Google प्रिवार में और आप इसमें देखेंगे पूरा का पूरा बायलोजी जो मैंने आपको अब्जेक्टिव करवाई हुई है Lucent की बुक से, Green वाली बुक से, अब्जेक्टिव Lucent जो करा रखी थी, उसमें आपके 25 लेक्चर थे आप लोगों ने देखिए जो अलग-अलग पढ़ना चाहता है अलग-अलग लिंक से छोटे-छोटे वीडियो करके देखना चाहता है उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा क्या लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है लूसेंट अब्जेक्टिव बा यहरा वीडियो बनाया है इसमें यह पहले नंबर1 का क्या मतलब है नंबर1 का मतलब यह नहीं है कि बायलोजी का यह पार्ट1 है बायलोजी का मास्टर वीडियो का पार्ट2 आएगा उसमें आपको फिजिक्स देखने को मिल जाएगी थिक है तो आपको जो यहाँ पर टू इसंटर्हे बाहर किसीफी बीग्ञाम में बाहर में यह एक्टरह से पूरा master video बनाया हुआ है सारा चोटे चोटे वीडियो उसको 25 वीडियो थे उनको एक साथ करके इसमें हम लोग पुरा का पुरा देखने वाले हैं तो आप लोग इसको देखिएगा जरूर और ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको शेयर करेंगे ताकि ज्यादा से लोगों के बीच ये वीडियो पहुंचे और लोग इसे देख सकें ठिक इसे शेयर जरूर करेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में ताकि इसका फायदा लोगों को मिले और जो तो इसका परपस है मेरा एक compilation आपको देने का वो भी successful हो जादा से जादा और ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को इसका मुझे review चाहिए होगा आप लोगों से बस कि आप लोगों को कैसा लगा आप मुझे comment करें जरूर बताइएगा एक चीज़ और कि जैसे कि कई का playback speed है आप उसे manage कर सकते हैं multiply में आप speed बढ़ा के या फिर जिसने लग रहा है कि तेज पढ़ा रहा है तो वो speed down करके वीडियो को जल्दी पूरा complete कर सकते हैं इसके अलावा जहां पर भी आपको लग रहा है कि जैसे थोड़ा सा मैं बीच-बीच में जो भी 25 वीडियो है जैसे तो सभी में मैंने सुरवात में चैनल को subscribe करने के बारे में share करने के बारे में like करने के बारे में कहा हुआ है तो वहाँ पर अगर आपको यह लगता है कि आपको नहीं देखनी है यह चीजे तो आप थोड़ा सा fast forward करके ददद सेकेंड आगे बढ़ाके चीजों को हटा हटा दीजेगा वो अब एक वीडियो को हटाने बैठेंगे तो उसमें काफी ज़्यादा समय लग जाएगा इस वज़े से मैंने पूरा का पूरा जैसा वीडियो था पूरा ही upload कर दिया एक साथ बस इसे आप देखिए और कैसा लगा आपको वीडियो आप मुझे जरूर ब मैं बनीचaisन में कमेंट करिये और शेर ज्यादस ज्यादा करिए जहां भी आपके ग्रूप में जहां भी आप करना चाहते हैं जहां जहां लोग आप से जूड़े हुआ हैं वहां शेयर करिएगा ऐसे बहुत सारे विडियो आपको मिलते रहेंगे और आप लोग सान्दे पॉजेक्टिव उक्स है, फिजिक्स और कम्प्यूटर के सारे कोस्टन्स कम्प्लीट कर लिए हैं, उनका लिंक आपको प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे आप वहां से रिवाइस कर सकते हैं, और जिनोंने अभी तक नहीं देखा हैं, वो इस वीडियो टोटल 14 या 19 टॉपिक हैं, इनने हम एक के बाद एक करके कवर करेंगे, और बहुत ही अच्छे से हर एक टॉपिक से जितने भी कोस्टन्स बनते हैं एक्जाम में, सारे टाइप की कोस्टन्स हम लोग इसमें करेंगे, और इसमें जो जो कोस्टन्स होंगे लगबग हमारे ए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूरू कर लें अगर आप हमारे वीडियो में और क्या सुधार होने चाहिए हमारे को लेके आपके जो भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और आप हमारे वीडियो को लाइक करना और आज के लेक्चर में हमीज से 37 के फूरे के पूरे questions करेंगे ठीक है तो इसमें जो पहला question है वो है आपका कि जीव विज्ञान biology sab得 का प्रयोक सर प्रतम किसो नहीं किया तो जीव विज्यान biology ही सब्सका प्रियोक्सरप्रत्म Roman Teather twist N News ने किया ठीक है उप सुन garbage आपका सही आनसर हो गर्ण को मिभी विग्यान की जनक in जनक कहते हैं नेक्स्ट पैस्ट इसरे जो है जन्टू विग्यान के जठेंडग जनक कहलाते हैं और प्रीयोक्षट कौन तो ऑन्सपती सास्थ्र का जनक कौन है तो 3 त्रीओ प्रेश्ट्स जो है वर्षपति सास्त के जनक है त्यक्राइकर्ण Daddy प्रेश्ट्स अगञा कुशुन डेके कै قegesा 5 फिफ्सट त्क कुशन राता है जनक desse Laguna the ligade दिएपक्रेंड स्कों चिधिस्या सास्त क्योंत्ता के सब्सें बोट्री सब्स哈bertyंग के सब्सें ये मेट सब्सक्रवेक पर दिएंग्षेंग्य है ये हीुस्ट्ण dw लेट्रौ मुंस फाल न हम पुसतक के तियो फ्रेट्स जो है हिस्टोरिका प्लेंटरम पुस्तक के लेखक है ठीक है आगे देखिए अगला कोशन है आपका एट्थ कोशन है आपका हिस्टोरिका एनिमेलियम पुस्तक के लेखक कौन है तो इस पुस्तक के लेखक जो है वो अरस्तु है ठीक है जो प्लांट Chameleum है यह पुस्तक अरस्तु है इसके लेखक ठीक है बहुत ही अच्छे से इसे याद रखिएगा इसमें कंफ्यूज मत होईएगा अगला कुशन देखिए क्या है नाइंत कुशन है आपका चिकिस्सा सास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी सपत दिलाई जाती है तो चिकिस जिसका सम्मथ्जी धर्यों के अध्यन में होता है घालाती है अगले देखिए कुशन क्या है कोशन मरducब कोशन में 11 है आपका, फाइकोलोजी में किसका अध्यन किया जाता है, सहवाल का, ठीक है, फाइकोलोजी में सहवाल का अध्यन किया जाता है, अगले कोशन है आपका, 12th कोशन किया कहता है, पर्यावरण का अध्यन जी विग्यान की किस साखा के अंतरगत किया जाता है, तो पर पारिस्तिकी के अंताज़त करते हैं और फाइकोलोजी में किसका ध्यन होता है फाइकोलोजी में सहवाल का ठीक है कुशन में कन्फ्यूज मत होईएगा और दो से तीन बार रिवाईज जरूर करिएगा आगे देखिए कुशन नमबर 13 क्या है फूलों के सनवर्धन के ध्यन मत दीजिए अभी मैं इस कोशन में अगर चारों आपसंस को आपको बताने लगूंगा तो आप लोग बहुत जाला कन्फ्यूज हो जाएंगे लेकिन जिस तरह के कोशन्स हैं तो ऐसे ऐसे करकर के आपको फाइनली सबके बारे में इंफोर्मेशन मिल जाईए ठीक है तो उसके लिए परशान मत वही तो फूलो के सनवर्धन को क्या कहते है're this nex session देखिया question Challenge क्या है डेंड्र लॉज्जी का संबंद है जाड्यों के अध्धान से ंगे बाता क्या कोशन नमब इन्तो लॉटीड है फूलों का धन कैलाता है आपको कि सन्वर्धन के विस्चान को क्या कहते है इसका मैंने बताया था आपको फ्लोडी कल्चर ठीक है और इसमें 15 क्या था पुस्पों का अध्यन क्या होता है एंथोलोजी ठीक है आगे देखिए अब एक बार मैंने फिर से बता दिया तियों मैं आपको डाउट हो रहा हो इसलिए आगे देखिए कुशन कुशन 16 क्या है आपको जीवास्म वनस्पती विज्ञान में अध्यन किया जाता है जीवास्म वनस्पती विज्ञान में किसका अध्यन किया जाता है तो इसका अंसर है आपको जीवास्मों का ठीक है जीवास्म वनस्पती विज्ञान में जीवास्मों का अध्यन किया जाता ह नेच्ट कुशटन है आपका 17 वरस्पति सनवर्धन से समंदित विज्यान की साखा को कहते हैं जीवों एवं बाता वरण की अंतर अभग्रिया से समंदित जीव विज्यान की साखा कहलाती है जीवों एवं बातावरण की अंतरअभिक्रिया से सम्मंधित की साखा कहलाती है क्या पारीस्थित्थिकी ठीक है पारीस्थित्थिकी आगे देखेए कुछन नमबर 19 कुछन नमबर 19 क्या है वरनस्पिति विज्ञान की वह साखा जिसमें सहवालों का अध्यन किया जाता है क्या कहलाती है? फाइकोलोजी सहवालों का अध्यन जिसमें होता है उसे फाइकोलोजी कहते हैं ठीक है? आगे देखिए इससे पहले question number 11 मैंने जो उपर बताया है आपको question number 11 में ही direct ये question था कि फाइकोलोजी में किसका ध्यन किया जाता है तो वहाँ पर अपका answer क्या था? सहवालों का फाइकोलोजी में किसका ध्यन करते हैं? सहवालों का और अब यहाँ पर क्या question है? कि सहवालों का ध्यन किसमें किया जाता है? तो उसी का just opposite question है यहाँ पर आप उपर दे रहा है कि स्यावालों को दिन कहां करते हैं तो आप बतालेंगे फाइकोलोजी, उपर पूछ आता कि फाइकोलोजी में अधन किसका किया रहा था, तो तो एक जूसे से जुड़े होगे questions ही है इस तरह के, आगे देख कोशन नमबर 20, कोशन नमबर 20 क् का सिल्वी कल्चर वरंसपती विज्ञान को की वह साखा है जिसमें वर्णन होता है सिल्वी कल्चर में किस चीज का वर्णन है तो सिल्वी कोशन कैसे हो सकता है या फिर यह तो आते नहीं है यह कुशन भी आते हैं अग़ी मैं आखले आपको दिखाऊंगी ठीक है तो यह कुशन था आपका 20 जिल्वी कलचर वरंसपती विग्ञान की वह साखा है जिसमें वर्ला न होता है वन के विकास का आगे देखिये कोशन नंब आगे में बीज कब अध्यन करते हैं ठीक है स्परमोलोजी गांसो क अध्यन करता है सबते हैं कसा आगे में कोशन क्ने का है चीज का तो पीडॉलॉजी में भूमी का अध्यन करते हैं ठीक है नेक्स इसक्ता meer सिक्ता एवन के के बारे में जनकारी देने वाली वनस्पती विज्ञान की साखा को क्या कहता है तो पता है आपको कि अनुवांसिक्ता का अनुवांसिक्ता एवं भीनिता के बारे में जनकारी देने वाली वनस्पती विज्ञान की साखा को अनुवांसिकी कहा जाता है ठीक है अनुवांसिकी क्या लाता है कोशन नमर 26 देखी क्या है फलों का अध्यान क्या लाता है फलों का अध्यान क्या क्या लाता है पीमोलोजी क्या लाता है ठीक है पोमोलोजी फलों का अध्यान पोमोलोजी ठीक है फलों का अध्यान पोमोलोजी क्या लाता है अगला कोशन देखी क्या है कोशन न प्राक्णों का अध्यान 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 प्राक्णों का नेच्ट कोशन देखें क्या है साग्सबजी उत्पन करने वाले पौधों का अध्यान कालाता है सो C2 अगला कोशन क्या है कुशन मंब थर्टी वारशिक वल्यों का अध्य appreciate के यहां डेंरेंड्रीयो यह टियुड्रो लॉडजी ठीक है टेंड्रो क्रमनलॉजी टिक वारसिक वल्यों, annual rings का अध्यान, थीक है, वारसिक वल्यवले, आप किसी भी पेड की उम्र ग्यांद करने के लिए, उसमें कितने गोले हैं, वो ग्यांद कर सकते हैं, तो उसी के बारे में information दी गई है, उसका अध्यान करने के लिए, डेंड्रो लॉजिय का अध्यान के अध् उसे क्या कहते हैं और बीकल्चर में में क्या होता है सज्ञार्फट वरज तथा ज्याड料 के संवर्धन की संवंध में अध्यन होता है, आगे देखेंगे question number 32, question number 32 है आपका, पौधों की आंतरिक संरचना का अध्यन कहलाता है, पौधों की आंतरिक संरचना के बारे में अगर मुझे अध्यन करना हो, तो क्या होगा, उसे सारी रिकी कहांगे, ठीक है, सारी रिकी, पौधों की आंतरिक संरचना का मैं कैलाता है सारी और की ठीक है चलिए न diveolare कि kशेशन में 33 कि क्या है पादप विंग्राण की साखा कवक unless दुन में किसका अद्यन किया जाता है तो फाफून का जिया जाता है ठीक है just जिए अंके सकाई कवक साथ्तर में फफून का द्रेन किया जाता है कोषयर नमर 17 कोषय कस्ति क्राश्टियí के साथ साथ उसी भूमी पर कास्टियí बारामासी वरिच लगाना Wareं कई तरह के खेती होती है तो कुछ किसान क्या होता है कि खेतो में अपना क्रसी करते हैं लेकिन अपना नीचे अनाज लगाते लेकिन उसमें बारामासी पेड़ लगातेँ हैं aur.. जैसे इस तरह की जो खेती की जाती है उसे कहत है उसे कहा जाता है कि Agroforestry ठीक है Agroforestry तो उसी के नीचे अपना वो खेती करता रहता है और पेड़ə जो main पेड़ होता है जैसे केले के या फिर Amrude के या फिर आम के तो वो उपर बड़ते रहते हैं तो वही लिखाया हुगा इसमें कि कसी के साथ साथ उस भूमी पर काश्ठी बारामासी व्रच लगाना ठीक है उसे एग्रो फॉरेश्ट्री का जाता है नेक्स कोशन देखेंगे क्या है 35 कोशन क्या है व्रच्छ सनवर्धन किसका अध्यान है व्रच्छों एवं वनस्पती की खेती का ठीक है यह देखी कोशन आई बी में आया हुआ है यह मैंने जो बताया था अभी उपर कोशन 33 पादब विग्यान के साखा कवक सास्त में किसका अध्यान किया जाता है तो यह देखी कोशिए दोड़ा 14 में आया हुआ और यह कोशिए व्रच्छ सनवर्धन किसका अध्यान है व्रच्छ वरवां बनस्पति की खेती का द्यान है यह कोशिए आपका आया हुआ है एससी में ठीक है नीचे वाला कोशिए जो है यह 37 लास्ट वाला यह भी यूपी PCS 2015 में आया हुआ कोशिए तो आईए करते कोशिए वर 36 36 कोशन है आपका जीव द्रव के प्रथक करण एवं सन्योजन से सम्मंदित वनस्पति विज्ञान की साखा कहलाती है क्या टिसू कल्चर ठीक है टिसू कल्चर जीव विज्ञान के प्रथक करण एवं सन्योजन से सम्मंदित वनस्पति की साखा कहलाती है टिसू कल्चर औप्सन नमबर सी ठीक है औप्सन नमबर सी यानि कि फूलों की खेती को क्या कहते हैं फ्लोरी कल्चर फस्लों की खेती को क्या कहते हैं एक्रोनॉमी और डी ऑप्शन है आपका फूलों की खेती पोमोलोजी मैंने बताया था अभी फूलों की खेती पोमोलोजी फस्लों की खेत अग्रोनॉमी फूल और सॉरी मैंने यहां पर 37 कोशन में लास्ट वाला आप्शन फूलों बोल दिया एक बार फिट से पढ़ेंगे 37 कोशन कौन सा साइस हो मिलित नहीं है जो पहला आप्शन है वो है फूलों की खेती फ्लोरी कल्चर बिल्कुल राइट है दूसरा आप्शन आपका फसलों की खेती एग्रोनॉमी बिल्कुल राइट है डी ऑप्शन आपका फलों की खेती ठीक है डी ऑप्शन आपका फलों की खेती पोमोलोजी ठीक है यह भी बिल्कुल राइट है सी ऑप्शन है आपका सब्जियों की खेती हर्टी कल्चर ठीक है हर्टी कल्चर तो यह आपका यहाँ पर गलत अंसर है अब यह आपका अंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा तो यह थे दोस्तों हमारा आज 37 कुश्चन पहले टॉपिक से वरस्पति विज्ञान और उसकी साखाएं ऐसे ही ऐसे करके हम लोग पूरा यह जो इसमें कंप्लीट करेंगे बायोजी के जितने भी टॉपिक है 19, 14 जितने भी है मैंने भी देखा नहीं है तो इसे हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे पूरे जितने भी important questions है इसके तो आप लोग हमारे साथ बने रही है ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने next lecture में इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हैं तो आप subscribe जिरूर कर दें ताकि हमारे चैनल पर आने वाले आगे आने वाले टाइम में quality, geography, history सबी कुछ आप अच्छे से cover कर पाएं क्योंकि वेकेंसी अभी बहुत ही ज्यादा आने वाली है मुझे आज live आना था बट मैं नहीं आ पाया फिर मैं आपने आगे आने वाल से biology topic कर रहे हैं हमारे साथ इससे पहले मैंने आपको physics पूरी complete करा दिये और computer भी complete करा दिये उसका link आप description box में जाके playlist का देख सकते हैं एक एक वीडियो बहुत ही अच्छे से आप revise करिए क्योंकि उससे questions आएंगे आने वाले time में जो भी exams हैं हमारे जो यह जो course हैं इन में स subscribe नहीं किया है तो आप subscribe भी कर सकते हैं आप हमारे वीडियो को like जरूर करें आपके जो भी सुझाओं हो हमारे वीडियो को लेकर आप comment section में comment कर सकते हैं और आप इसे अपने दोस्तों में share करना बिल्कुब भी मत भूलिएगा आज हम जो question कराएंगे वो आपको 65 questions कराएंग ठीक है पहला question देखिए क्या है पहला question है आपका निम लिखित में से किसे वर्गी का पितामा कहा जाता है किसे वर्गी का पितामा कहा जाता है तो इसका answer क्या है लीनियस लीनियस को वर्गी का पितामा कहा जाता है ठीक है next question देखिए क्या है दुनाम पदिती के सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी के ने प्रस्तूत किया था वर्गी का वर्गी करन का प्राकृतिक सिस्टम किस वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तूत किया था तो इसका अंसर है स्वीडिस स्वीडिस के वनस्पति विज्ञानी ने प्रस्तूत किया था next question देखिए क्या है fourth, पुस्पी पादपों को रखा गया है, पुस्पी पादपों को कहा रखा गया है, फैन रो गेम्स में, ठीक है, option B आपका सही आंसर होगा, फैन रो गेम्स में, अगला question देखिए, अपुस्पी पादपों को रखा गया है, अपुस्पी पादपों को कहा रखा गया है crypto games में crypto games में ठीक है पुस्पी को fanro games में और अब पुस्पी को crypto games में रखा गया है अगला कोशन देखिए छटा कोशन क्या है वर्गी करण की आधारी इकाई है वर्गी करण की आधारी इकाई क्या है इस्पीसीज ठीक है वरिएकरण की अधहर hire क्या है मतलब उन्हें इस्पीसीज के अधहर पर बलगीगट किया गया है आगे कुशनदेखें के कोशन नमबर 7 क्या है हाइड्रोफाइटस होते हैं hydrofighters ऍर जली पढ़ध है ऐगला question देखिए आठ वा क्या है दूनाम पद्धिती का अगा प्राय है पॉधों के नामों को दो सब्धों में लिखना जो बताते हैं उनके वन्स और जाति ठीक है पहला वाला जो होता है वो बताता है वन्स को दूसरा होता है जाति को पताता है जो, next question देखिए, ninth question क्या है, जिन पौधों पर बीज बनते हैं, किन्तु पुस्प नहीं लगते, उन्हें क्या कहते हैं, या वो क्या कहलते हैं, तो इसका अंसर होगा, आपका ninth का, बी, अनावरत बीजी, ठीक है, अनावरत बीजी, अनावरत बीजी पौधे कैसे हो की खोज, किस ने की, तो लिवेन हॉक, ठीक है, लिवेन हॉक ने जिवाड़ों की खोज की, अगला question देखिए, क्या है, 11th question है आपका, जिवाड़ों से सम्मंधित निमने कत्नों में कौन सही है, निमने कत्नों में कौन सही है, पहला option पढ़िए, सभी जिवाड़ों सव पो होते हैं तो सी option यहां पर आपका साही अंसर है कि अधिकान जीवाड़। जो होते हैं वह विविद पोसी होते हैं किन्तो कुछ जो है वह स्वापोसी भी होते हैं तो यहां पर 11 का सी answer हो जाएगा आपका ठीक है आगे देखेंगे question Q12, Q12 क्या है, जिवाड़ों को पौधे माना गया है क्यों, की, जिवाड़ों को पौधे माना गया है क्यों की, क्यों तो इसका option देखें क्या है, ये गती नहीं कर सकते, ऐसा गलात है ये, और जिवाड़ों को पौधे माना गया है क्यों, क्योंकि इन में कठोर कोईसे का भित देखें है इसलिए जिवाणुणों को पॉधे माना गया है ठीक है अगला ke BT कया है कोईडिक फार्टी कोशटन नमबर 13 कोशैन ये कि घते हैं जिवाणी का कोशिकाओं में नहीं होता जिवाणिक जिवारिक कोशिकाओं में नहीं होता क्या नहीं होता जिवारिक कोशिकाओं में तो इसका अंसर आपका सूत्र कणिका option D option D आए हुआ कोश्चन है ससी 24 में option D ठीक है जिवारिक कोशिकाओं में सूत्र कणिका नहीं होती अगला देखिए question number 14 क्या है जिवाड़ों की सधारान लाकरती क्या होती है जिवाड़ों की सधारान लाकरती क्या होती है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका छड़ रूपी ठीक है जिवाड़ों की सधारान लाकरती छड़ रूपी नहीं होती है ठीक है वो गोलाडू कहलाता है अगला कोशन देखिए क्या है 16 एक गोल जिवाडू कहलाता है एक गोल जिवाडू क्या कहलाता है कोकस ठीक है एक गोल जिवाडू कोकस कहलाता है 16 का option C 17 क्या है एक सरपिल जिवाडू को कहते है क्या कहते है इसपाईटिल मिल एक इसपाईटिल मिल को कहते हैं एक गोल सिवाणों को काईते हैं और ज्वाणु कि आकार में सबसे वास्तिवर केंद्रग जीवाडो में अनुपस्थित होता है क्यों 19 सरवाधिक संख्या में पाये जाते हैं 20 यह आपका बैक्टेरिया में पाए जाने वाले प्रकास संख्लेसी के लाता है है बेक्तिरिया में ने पाया जाने वालार प्रकास अंस में और si में अभी सफेया अंसर है तो हुआ कि तुक कि लव्र बेक्ट्रिया में पाया जाने वाला प्रकास कालता है क्यालाता है वर्ण की लवक ठीक है अप्संसी क्या है वर्ण की लवक मुझे डाउट था इसमें बी और सी में आगे अभी सी इसमें सही आंसर है आपका ठीक है वर्ण की लवक बैक्ट्रिया में पाया जाने वाला प्रकास संसलेशी आस्या क्यालाता है वर्ण की लवक आगे पॉस्च्चर पर सिद्ध है लोगों की जर्म त्योरी के लिए अगला कुशन पर सबसे छोटा जीन में सबसे छोटा जीव कौन सा है माइक्रो प्लाज्मा थीक है माइक्रोप्लाज्मा देखेंगे हम लोग 23, question number 23 क्या है जो जिवाडू सीधे ही बाइवमंडली nitrogen को nitrogen के योगिकों में बदलते हैं क्या कहलाते हैं तो इन्हें कहते हैं nitrogen इस्थरिकारी जिवाडू ठीक है, जो जिवाडू सीधे ही बाइवमंडली nitrogen को nitrogen के योगिकों में बदलते हैं क्या कहलाते हैं, nitrogen इस्त्रीकारी जिवाडू, आगे देखेंगे, question हमगा 24 गया है, मूल गृंधिकाओं, root noodles, मूल गृंधिकाओं पाई जाती है, मूल गृंधिकाओं कहाँ पाई जाती है, कुछ lacuminous पादपों तता कुछ अन्य पौधों में भी, अगला कोशन ने आपका 24 अधिक नमक वाले आचार में जीवाडू जीवित नहीं रह पाते क्यों? अधिक नमक वाले आचार में जीवाडू जीवित नहीं रह पाते क्यों? क्योंकि ये जीव द्रव कुंचित हो जाते हैं और इस तरह मर जाते हैं ठीक है क्योंकि यह जीव द्रव कुंचित हो जाते हैं और इस तरह मर जाते हैं अगला question देखिए क्या है question number 26, question number 26 है आपका मानौ की आथ में पाया जाने वाला जी माडू है, मानौ की आथ में पाया जाने वाला जी माडू कौन सा है next question है आपका TB उत्पन करने वाला जी माडू है, यानि TB किसके करण होता है तो macrobacterium तेक है, macrobacterium के करण TB होता है, next question देखेंगे 28 क्या है भोजन की विसागता उत्पन होती है, जैसे कालोस्ट्रीडियम बॉट्टूलीनियम द्वारा ठीक है नामको अच्छे से पढ़ लेंगे इसे दो-तिन बारा प्रिवाइस करेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा Clostridium और Botonium द्वारा ठीक है आगे देखेंगे question number 29 question number 29 क्या है Antibiotics अधिकांश्तिया प्राप्त होते हैं Antibiotics किसे प्राप्त होते हैं जीवाणों से ठीक है Antibiotics जीवाणों से प्राप्त होते हैं अगला question है आपका यदि एक जीवाणों कोश्का प्रती 20 मिनट में विभाजित होती है तो 2 घंटे में कितने जीवाणों बनेंगे तो 2 घंटे में 64 जीवाणों बनेंगे यदि एक जीवाणों कोश्का प्रती 20 मिनट में विभाजित होती है दो गुटे में 64 जी माड़ू बनेगे आगे कुशन देखे क्या है 31 34 कुशन है आपका देखे लाइन से आए होगा कुशन है तो रसेसी में, और भी में दॉरल चॉदा में दॉर चार में, ये भी दॉरल चार में, ये भी दॉरल तीन में तो बहुत ही अच्छे से करिए इन questions को नाइट्रोजन योगी की करण में निम्लिकित में से कौन सी फसल सहायक है तो इसका अंसर है आपका फली ठीक है फली नाइट्रोजन इस्तरी करण में लेग हीमोगलोबिन का क्या कारे है नाइट्रोजन इस्तरी करण में लेग हीमोगलोबिन का क्या कारे है तो इसका अंसर है आपका oxygen का आफसोसन अगला कोशन देखिए क्या है 33 33 कोशन है आपका निम्लिकित में से कौन सा रोख बैक्टीरिया से होता है जो तपेदिक है तपेदिक जो ही एक बैक्टीरिया से होता है तो इसका आंसर है आपका ए ना बिना अगला कोशन देखिए क्या है Q35 Q35 is आपका प्रशीतन खाग परि रच्छन में मदद करता है क्या जैवरिसाइनिक अभिकृया की दर को कम करके ठीक है प्रशीतन किस तरह से मदद करता है जैवरिसाइनिक अभिकृया की दर को कम करके Next question देखी क्या है 36 दई जमाने में निम्रिकित मैंसे किस सूर्श मिर्जीव का उपयोग या प्रेयोग किया जाता है तो आपको पता है Lactobacillus, ठीक है? Lactobacillus का प्रेयोग किया जाता है दई जमाने में, आगे देखिए Question No. 37, Question No. 37 क्या है? निम्रिकित मेंसे किसके दौरा दूद खटा होता है किसके दौरा दूद को खटा किया जाता है तो इसका आंसर है आपका बैक्टीरिया ठीक है बैक्टीरिया के दौरा दूद को खटा किया जाता है या दूद खटा होता है बैक्टीरिया के कारण आगे देखिए question number 38 question number 38 है आपका दूद के दही के रूप में जमने का काराण है तो अब मैंने उपर बताया था अभी lactobacillus lactobacillus आगे देखिए question number 37 और 38 सेम ही है आगे देखिए question number 39 question number 39 क्या है आपका निम्ण में से कौन सा सह जीवी nitrogen yogi की कराण जीवानू है तो इसका अंसर है आपका razorbium ठीक है razorbium nitrogen जूप की करण जीवानू है आगे देखिए question number 40 क्या है question number 40 है आपका सरफ पर्तरम विसानु की कोज किस ने की तो सरफ पर्तरम विसानु की कोज इवानो वसकी ने की आगे question देखिए क्या है 41 question number 41 है आपका विसाडू माने जाते हैं कैसे सजीव और निर्जीव के बीच का एक transitional group ठीक है सजीव और निर्जीव के बीच की एक कड़ी को माना जाता है विसाडू आगे देखिए question number 42 question number 42 क्या है आपका इन निखित में से किसमे enzymes नहीं होते इन निखित में से किसमे enzymes नहीं होते तो क्या अंसर है इसका विसाडू option B option B जो है सही answer होगा आपका विसाडू में enzymes नहीं होते हैं आगे देखिए question number 43 क्या है question number 43 है आपका TMV सब्द संबंदित है TMV सब्द किस से संबंदित है विसाड़ों से संबंदित है ठीक है TMV सब्द विसाड़ों से संबंदित है आगे देखें कोशन नमबर 44 कोशन में 44 क्या है हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन होता है हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन होता है किस से विसानू से ठीक है विसानू से हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन होता है आगे देखेंगे कोशन 45 क्या है 45 कोशन है आपका कुत्ते के काटने से जिस विसानू के द्वारा घात रोग उत्पन होता है क्या कहलाता है हाइड्रोफोबिया ठीक है हाइड्रोफोबिया ठी आगे देखिए Q46 Q46 क्या है आपका चेचक के लिए टीक़ का विकास किया था चेचक के लिए टीके का विकास किया था तो इनका नाम था एडवर्ड जेनर टिक है एडवर्ड जेनर ने चेचक के लिए ठीके का विकास किया था आगे देखीँ है question number 47 lol question 47 एबका एडवर्ड जेनर ने खोज की थी Edward jじゃあ ने खोज की थी तो अभी मैंने उपर बताया चेचक के ठीके गी ठीक है वह hier question नोसी तरह से गुम्हा गे पूचा है बस आगे देखे question no.48 क्या है विशाणू व्रधी करता है किस में? जीविध कोश्का में ठीक है जीविध कोश्का में विशाणू व्रधी करता है next question ने आपका 49 question 49 question क्या है विसाड़ों निर्जीव माने जाते हैं क्योंकि यह crystallize हो सकते हैं धीक है क्योंकि यह crystallize हो सकते हैं next question है आपका question में 50 enzyme नुपस्थिद होते हैं किसमें? तो एंजाइम विसाडवों में अनुपस्थित होते हैं, ठीक है? विसाडवों में अनुपस्थित होते हैं, अगला कुशन ने आपका 51, AIDS का कारान है, AIDS का कारान क्या है? T4 lymphocytes की कमी, ठीक है, T4 lymphocytes की कमी के काराण, आगे देखेंगे, question number 52, question number 52 है आपका, HIV द्वारा होने वाला रोग है, HIV द्वारा होने वाला रोग कौन सा है, AIDS, HIV की वज़े से AIDS होता है, next question देखें क्या है, 53, 53 question है, AIDS virus क्या होता है, तो AIDS virus एक सूची RNA है, ठीक है, एक सूची RNA होता है, आगे देखेंगे, question number 54 क्या है, 54 question है, आपका AIDS का काराण है, AIDS का काराण क्या है, virus, ठीक है, AIDS का काराण है, virus, आगे देखेंगे, question number 55, 55 question है, आपका Ebola क्या है, Ebola क्या है, तो Ebola एक तरह का वायरस है, जिससे बुखार होता है, ठी घ्याद के आगे देखेएंएंकि कुछें में 56 क्या है 56 कुछेंट एड़स क्वैलता है तो थो एड़स कैसे फैलता है सलिरिक संपर्क से ओप्शन दि आपका सही अंसर होगा 57 क्वीशादू में जोनाच 27 धे विसाडू में क्या होता है इसका आंसर है आपका nucleic acid और protein ठीक है विसाड़ू में nucleic acid और protein होता है आगे देखें कोशन 58 क्या है Source क्या है Source क्या है तो Source एक विसाड़ू जनित है ठीक है विसाड़ू जनित रोग है के आगे देखें कोशन 59 59 क्या है छसरा निमलिखित σंक्रमार के कारण होता है खसरा किसके कारण होता है तो खसरा विसाडू के कारण होता है ठीक है खसरा विसाडू के कारण होता है अगे देखी कोशन नमबर 60 कोशन नमबर 60 यह आपका निम लिखित में से कौन सा रोग विसाडू के कारण होता है निम लिखित में से ये बीमारी एक विसालू के कारण होती है फूट एंड मौत रोग विसालू के करण होता है आगे देखिए कॉशन 62 क्या है कॉशन नमब 62 है आपका अलू में Magic니다ork का कारक्तत्व है तीक है और अलू में Magic Romeo मोजेक रोग का कारक्तत्व विसार हो गया, मैंने मैजिक बोल दिया, गलती से, मोजेक रोग होता है आलू में, ठीक है, आगे देखिए कोशन अमर 63 क्या है, 63 अपका सहवाल विज्ञान किसका अध्यान है, सहवाल विज्ञान सहवालों का अध्यान है, यह स्टार्टिक में भ कोशका भित्ती किसकी बनी होती है, तो सहवालों की कोशका भित्ती सहलू लोज की बनी होती है, सहवालों की कोशका भित्ती, 65 कोशन देखेंगे हम लोग, 65 कोशन क्या है, हाइडरा की स्रावी कोशकाओं में कौन सा सहजीवी सहवाल मिलता है, हाइडरा की स्रावी कोशकाओ में यू क्या सही आंसर होगा सेवाल मिलता है फिक है यूšn ही बचाने के तो इसको इस वीडियो में ते स्विश्टी सेवन देखेंगे, 66 कुश्टन देखेंगे शार गासो समुद्र का नाम पढ़ा सहवालों की कारण ऐसा नाम क्यों पढ़ा हुन्हें सह वालों की कारण ठीक है next question देखिए 607 question क्या है 67 आपका गल-गंड-डोग से बचा जा सकता है और कुछ समुदरी खर-पतवार खाने से इसका इलाज होता है क्योंकि इसमें प्रशुर मात्रा में होता है क्या iodine ठीक है गल-गंड-रोग से बचा जा सकता है और को समुद्री खाद प्रतवार खाने से इसका इलाज होता है क्योंकि इन में होता है क़्श प्राप्त होता है किस समुद्री खाल बता है ऑसे कुछ्शन नमर 70 देखिए क्या है सेवेंटी है आपका मिम लिखित में से कौन सा स्वापोसित है कौने सब्सक्राइब स्वापोसित है तो सेवाल थिक है थिए अगर आपको एक बार में वीडियो के कुशंस complete नहीं आदो पा रहे हैं, तो आप बिल्कुली परिशान मत होई है, इसे दो से तीन बार जरूर से जरूर revise करिए, मैं आप ये बात आपसे हर वीडियो में कहता हूँ और वो आपके लिए जरूरी भी है, तो बिलेंगे हम अपने नेक्स लेक्चर में ख्याल रखिए अपना, ये आपके डोटला 70 कोशन इसमें complete हो गया है, आगे के कोशन आपको नेक्स वीडियो में कराएंगे Hello friends, स्वागत है आपका अपने गुर्टिल परिवार में, और आप Lucent Objective Book से Biology Topic कर रहे हैं हमारे साथ, इसमें मैंने आपको लाक्ष लेक्चर में 70 कोशन कराएं हैं लगबग पादब जगत का वर्री करन टॉपिक से, और आज इसी टॉपिक के आगे के बचे हुए 60 कोशन, 65 कोशन अलग बग हम लोग करेंगे, तो आई ये स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो आप सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आपने सबस्क्राइब नहीं किया है चैनल को, तो सबस्क्राइब जरू करते हैं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपके जो भी सुजाओं हो, वो आप केमेंट सेक्शन में जरू करें, हमारी वीडियो को आप अपने दोस्तों में शेयर भी करें आईए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, पहला कोशन देखिए आज का आज, पहला कोशन है आपका, निमलिखित में से कौन सा एक जीव चावल की फसल के लिए जैव रुवरक का कारे करता है, तो इसका अंसर है आपका, निल हरी सैवाल, ठीक है, option A, ठीक है, कौन सा एक जीव चावल की फसल के लिए जैव रुवरक का कारे करता है, निल हरी सैवाल, नेक्ट कोशन क्या है आपका, अंतरची का रिकमों में, ऑक्सिजन की आपूर्ती को नियंत्रित करने के लिए प्रिउट की जाने वाले एक कोश्की सैवाल का नाम है, क्या, क्लोरलेला, ठीक है अगला कोशन है आपका, 72 एक फिट से देख लिए अंतरची का रिकमों में, ऑक्सिजन की आपूर्ती को नियंत्रित करने के लिए प्रिउट की जाने वाले एक कोश्की सैवाल का क्या नाम है, क्लोरलेला, आगे देखिए कोशन नमर 73 क्या है, लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्तिती की करण होता है, तो सैवालों की उपस्तिती की करण लाल रंग का, लाल सागर में उसका लाल रंग होता है, आगे देखिए कोशन नमर 74 क्या है, एगार एगार किस से तयार होता है, तो यह होता है आपका सैवालों से, ठीक है, एगार एगार जो है यह सैवालों स कौन से पौधे होते हैं तो इसका अंसर आपका फंजाई होते हैं अगे देखे कुछण no70 क्या है कवकों की जाना कायिति कॉश्य की बनि होती है कवकों की कोश्य का थि कायिटीनेवं ही मि arena कवक को गवजन द्वारा पाइस्ट टार्फ सद होते हैं तो यह अपके होते हैं ग्लाइकोजन के रूप में ठीक है ग्लाइकोजन के रूप में कवकोजन द्वारा बोजन को संचित किया जाता है आगे देखी question number 78 question number 78 है आपका सभी कवक सदयव होते हैं कैसे विविद पोशी होते हैं सभी जो कवक होते हैं वो विविद पोशी होते हैं आगे देखी question number 79 question number 79 है आपका mycorrhiza सहजीवी संबंध होता है mycorrhiza संबीवी सहजीवी संबंध होता है किन के बीच आपको यह बताना है तो इसका अंसर है कवकों तो था उच पौधों की जड़ों के बीच कैसा संबंद होता है माइको राइजा सहित जीवी संबंद ठीक है आगे देखिए कोशन नमबर 80 कोशन नमबर 80 आपको वरच्छों की चालों पर उगने वाले कवक कहलाते हैं तो जो वरच्छों की चालों पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं जो कवक गोबर पर उगते हैं वो कोप्रोफिलस कहलाते है बच्छों की चालों पर कोटिकोलस, गोबर परोगने वाले कोप्रोफिलस ठीक है, कन्फ्यूज मत हो येगा next देखिए कोशन नमबर 82 82 कोशन आपका निम्न में से किसमे क्लोरोफिल नहीं होता, किसमे क्लोरोफिल किस से उत्पन होता है option C, अलू का लेट बलाइट किस से उत्पन होता है phytopithora infestanus द्वारा next question देखिए, question number 84 question number 84 जो है आपका, क्या है double roti के निर्माण में काम आने वाला कवक है double roti के निर्माण में काम आने वाला कवक क्या है saccharomyces cerevisi यह है आपका double roti के निर्माण में प्रयोग होने वाला कवक next question देखिए, क्या है pencyllium क्या है pencyllium क्या है तो pencyllium जो है, वो कवक है ठीक है, pencyllium कवक है next question क्या है, 86 question आपका, pencylline की खोज किस ने की थी pencylline की खोज किस ने की तो यह आपको पता ही है, Alexander Flaming Alexander Flaming ने pencylline की खोज की थी आगे देखिए, question number 87 क्या है, अर्गोट किस से प्राप्त होता है अर्गोट किस से प्राप्त होता है Clavisapes से ठीक है, Clavisapes से अर्गोट प्राप्त होता है next question देखिए, 88 question क्या है और धोगी किस थर पर pencylline प्राप्त किस से किया जाता है तो इसका answer आपका Pencyllium Chrysogenum से ठीक है, और धोगी किस थर पर pencylline किस से प्राप्त करता है Pencyllium Chrysogenum से next question देखिए, 89 89 question आपका, जब गेहूं के कुंते हुए आटे में इस्ट कोशिकाएं मिलाई जाती है तो डबल रोटी, कोमल और छिदर्युक्त हो जाती है क्यों, की तो इसका कारण क्या है, यह पूछा है क्यों, जब गुते हुए आटे में इस्ट कोशिकाएं मिलाई जाती है तो डबल रोटी कोमल और छिद रूप थो जाती है क्योंकि CO2 का उत्पाधन करके रोटी को इस्पंजी बना देता है इस वज़े से ऐसा होता है आगे देखेंगे हम लोग कोश्चन नमबर 90 कोश्चन नमबर 90 है आपका इस्ट में काईग जनन होता है इस्ट में काईग जनन होता है किसके दोरा मुकुलन दोरा मुकुलन के दोरा इस्ट में काईग जनन होता है next question देखेंगे कोश्चन नमब 91 है हमारा निमलिखित में से कौन खाने योग कवक है तो इसका अंसर है आपका अगेरिकर्स ठीक है Agricus जो है वो खानी योगी कवक है Next question देखिए क्या है 92 LHD किससे प्राप्त होता है LHD किससे प्राप्त होता है तो इसका answer है आपका कवक से Option B ठीक है LHD जो है वो कवक से प्राप्त होता है आगे देखेंगे question No. 93 क्या है 93 है आपका विस्तरत स्पेक्ट्रम प्रति जैवे की किस से उत्पन होते हैं तो इसका अंसर है आपका स्ट्रेप्टो माइसीज ठीक है विस्तरत स्पेक्ट्रम प्रति जैवे की किस से उत्पन होते हैं का तो 6 मैसीं आगे दखेंगे कोश्जन नंबर 94 मिष्टमाइसिन को किसने प्रषः किया सटेप्टमाइसीन को किसने प्रठधक किया वाक्समें ने ठीक है वाक्समें ने कोrusटमाइसिन को प्रठक किया Mayla मेर्व direction आपका 95 question सिज्ड्रों किसमें होता है टिक का रोग किस में होता है तो मुंगफली में जो है वो डिकल वोड़ों होता है ठीक है अगहे नसक्राइब कुस्षे n.96 क्या है गंने में लाल सटन्रों इसके द्वारा उत्पन होता है गंने में लाल शबन कि पाई होता है कवल दोरा तिक है कवउक कवउक के दोरा गन्ने में लाल जटोन रोग उत्त क्या है मस्रूम एक कवक है थिक है कवक आगे देखिए कोशन नंबर 99 99 प्रत्म वियुक्त प्रतियावी की कौन सा था तो जो वियुक्त प्रतियावी की था वो है आपका इसमें पैंसिलीजू ठीक है पैंसिलीन आगे देखी कुशन नमबर हैंडर्ड एथलीट फूट नामक बिमारी किस से उत्पन होती है एथलीट फूट नामक बिमारी कवक से उत्पन होती है ठीक है एथलीट फूट नामक बिमारी कवक से उत्पन होती है आगे देखी कुशन नमबर 101 यह है आपका निमलिकित मैंसे कौन सा एक कवक एवं उच्छ पादप की जड़ों के बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंद को दरसाता है तो इसका अंसर है आपका माइको राइजा ठीक है माइको राइजा आगे देखेंगे question number 102 यह अपका efful id किस से बनते हैं तो इसका अंसर है आपका कवक से बनते हैं आगे देखेंगे question number 103 यह आपका double डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है तो इसका अंसर है आपका सेक्रो माइसेज ठीक है सेक्रो माइसेज नेक्स्ट कोशन देखिए क्या है 104 यह अपका लाइकेन जो एक नगन चटान पर भी परम पारिस्थितिक अनुकरम को प्रारम करने में सच है कोशन को फ़री से पढ़ लिए 104 यह कोशन कहरा आपकेन जो एक नगन चटान पर भी पारिस्थितिक अनुकरम को प्रारम करने में सच है वास्तो में उसके सहजीवी सहचर है तो इसका जो आंसर होगा वह होगा आपका सेवाल और कवक के सहचर है ठीक है सेवाल और कवक के आ आगे देखिए कोशन नमबर 105 यह है निमलिखित में से क्या एसोटू प्रदूसरन का सर्वोत्तम सूचक है एसोटू प्रदूसरन का सर्वोत्तम सूचक क्या है तो इसका अंसर है आपका लाइकेन ठीक है लाइकेन नेक्ट कोशन आपका 106 लिटमस किसमे से निकाला जाता ह लिटमस लाइकेन से निकला जाता है ठीक है लिटमस लाइकेन से निकला जाता है आगे देखेंगे कोश्चन नमबर 107 जे है आपका लाइकेन में कवक और सहवाल के मध्ध सहजीवी संबंध क्या कहलाता है तो इसका अंसर हो जाएका आपका हेलोटीज्म ठीक है लाइकेन में कवक और सेवाल के मद्धे सहजीवी संबंध कहलाता है हेलो टेज्म आगे देखेंगे कोश्चन नमबर 108 कोश्चन नमबर 108 है अपका पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहा जाता है तो पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन को कार्टी कोलस कहा यह भी मैंने पीछे बताया था ठीक है पीछे मैंने बताया था आपको कार्टी कोलस यह कोशन में बताया था आपको question कोशन नमबर 18 में आगे देखेंगे question नमबर 109 109 आपका चठानी इस्तरों पर लाइकेन विकास को क्या कहते हैं, चट्टानी इस तरों पर लाइकेन विकास को क्या कहते हैं, तो इसका अंसर आपका सेक्सी कोलस, ठीक है, चट्टानी इस तरों पर लाइकेन विकास को सेक्सी कोलस कहते हैं, आगे देखेंगे, कोशन नमबर 110, जापान में लोग किस लाइके को सबजियों के रूप में खाते हैं तो इसका अंसर आपका इंडोकरपन ठीक है इंडोकरपन लाइकेन को सबजिव के रूप में वहां पर खाया जाता है आगे देखेंगे question number 111 मिर्गी की ओसदी किस लाइकेन से प्राप्ट की जाती है मिर्गी की ओसदी परमेलिया ठीक है परमेलिया से प्राप्ट की जाती है परमेलिया नाम के लाइकेन से प्राप्ट की जाती है मिर्गी की ओसदी next question देखी कहा है 112 वनस्पती जगत में, निमलिखित में से किसको जल इस्तरचर या उभेचर कहते हैं? वनस्पती जगत में किसे उभेचर कहते हैं? तो इसका अंसर है आपका ब्रायो-फाइटा तीक है? ब्रायो-फाइटा को उभेचर कहा जाता है next question देखें क्या है 113 जल के इस्थान पर मूला भास पाया जाता है जल के इस्थान पर जल के इस्थान पर मूला भास पाया जाता है किसमे ब्रायो फाइट्स में ठीक है ब्रायो फाइट्स में ब्रायो फाइट्स में जड़ के सन पर मूला भाव बास पाया जाता है आगे देखेंगे question number 114 114 question है अपका Bryophytes में संबलित है Bryophytes में संबलित है क्या-क्या Liverwort एवं मांस ठीक है Liverwort एवं मांस जो है वो Bryophytes में संबलित होते है आगे देखे question number 115 question number 115 है आपका बीजों की प्रकृती किसमें उत्पन होती हुई बीजों की प्रकृती किसमें उत्पन हुई तो इसका अंसर होगा आपका टेरिडो फाइट्स में ठीक है option D आपका सही अंसर होगा 115 का बीजों की प्रकृती किसमें उत्पन हुई टेरीडो फाइट्स में, तेरीडो फाइट्स में, आगे देखिए कोशन नमबर 116, 116 कोशन है आपका, जली फर्न जिसे जैव और उबरक के रूप में प्युक्ट किया जाता है, वह है, वह एजोला है, जली फर्न जिसे जैव और उबरक के रूप में प्युक्ट किया जाता के लिए रखते हैं पुनर जीवन का गुण होने के कारण किसे पुनर जीवन का गुण होने के कारण निम्ल में से किसे मेजो पर सजावट के लिए रखा जाता है तो जो इसका अंसर होगा वह होगा आपका सिले जिनेला ठीक है सिले जिनेला को रखते हैं मेजो पर सजावट क लिए कि आगे देख़ी क्या है कोशनride 111 कोशन नामर्ड का निम लिखित में så किसके जीवाणू दवा के रूप में प्रयोग किये जाता है? किसके बिजानू दवा के लिए प्रयोग किये जाता है ? तो इसका answer है अपका, like को podium के जिमानू जो है, बिजानू, दबा के लिए प्रयोग किया जाता है, आगे देखी question number 119, निम लिखित में से किसे जैव और वरख के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो azola को जो है, जैव और वरख के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है आगे देखेंगे question number 120 question number 120 है अपका सबसे अधिक क्रोमोशोम किस में पाये जाते हैं तो सबसे अधिक क्रोमोशोम teridoophytes में पाये जाते हैं सबसे अधिक क्रोमोशोम teridoophytes में पाये जाते हैं question number 121 क्या है 121 question देखी क्या है किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं, परंतु बीज नगन रूप में पौधों पर लगे रहते हैं, बीज बनते हैं, परंतु नगन रूप में पौधों पर ही लगे रहते हैं, यह है आपका जिगनोस्पर्म, ठीक है, जिगनोस्पर्म, आगे देखें कोशन नमबर 122 क 123, 123 question आपका, जिम्नो स्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है, जिम्नो स्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है, चिल्गोजा, चिल्गोजा को जिम्नो स्पर्म का मेवा कहा जाता है, ठीक है, आगे देखिए question number 124 क्या है, को रिलाइड जने पाई जाती है, को रिलाइड जने कहां पाई जाती है, इसका answer आपका Sajkas में, साइकस में जो है, वो कॉर्लाइट जले पाई जाती है आगे देखी question number 125 क्या है सबसे बड़ा बिजान्ट किस में होता है सबसे बड़ा बिजान्ट किसमे होता है, तो इसका answer आपका Sajkas साइकस में सबसे बड़ा बीजांड होता है आगे देखी कौशनमबर 126 क्या है चिलगोजा किस से प्राप्त होता है तो इसका आंसर है आपका पाइनस से जो यह से राप्त होता है पाइनस से next देखी क्या है question number 127 question number 127 है आपका साबूदाना किस से बनाया जाता है साबूदाना होता है जो वो किस से बनाया जाता है वो बनाया जाता है साइकस से साबूदाना साइकस से बनाया जाता है आगे देखेंगे question number 128 question number 128 है आपका दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली ओशिधी इफेडरिन किस से प्राप्त की जाती है? इफेडरिन जो है वो किस से प्राप्त की जाती है? तो इसका अंसर है आपका इफेडरा, ठीक है? इफेडरा से प्राप्त की जाती है. कौन एक जीवित जीवास्म कहलाता है इसका अंसर है आपका जिन को आगे देखिए कोशन नमबर 130 वाइरस क्या है वाइरस अकोश्की है आगे देखिए कोशन नमबर 131 क्या है तेल प्रदूसर्ण के नियंतरण में प्रियुक्त होने वाला सुपरबग क्या है? ये है आपका जिवानु विक्रती ठीक है? जिवानु विक्रती आगे देखी कोशन नमर 132 क्या है? निमने लिखित में से कौन प्रदूसर्ण संकेतक पौदा है? लाइकेन जो है एक संकेतक पौदा है ठीक है? आगे देखी कोशन नमर 133 क्या है? निमने लिखित में से किसे जैविक खाद के रूप में प्रियुक्त किया जाता है? जैविक खाद के रूप में किसे प्रियुक्त किया जाता है? एजोला को ठीक है? ऑप्शन भी आपका सही आंसर होगा एजोल तो ये थे दोस्तों आज 133 question total, total 65 question आज और इससे पहले वाई लक्षार में 70 question पादप जगत का वर्गी करन टॉपिक से, classification of plant kingdom, तो ये टॉपिक भी आपका दूसरा था biology में, ये topic complete हो गया दोस्तों आज, इसे आप 2-3 बार revise करेंगे, तो आपको ये question बहुत ही अच्छे से याद होंगे Lucent objective book से, ये questions मैं करा रहा हूँ आपको, और ये सब ये exams में आये हुए हैं, और पूछे भी जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे से करें, किसी भी exam के लिए हो, अगर आप biology उसमें आता है, तो आप इसे अच्छे से करिए, और आप ने अगर हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है, तो आप हमारी चैनल को subscribe जरूर कर दें, ठीक है, और इसे अपने दोस्तों में share भी करना मत भूलिए, ख्याल रखिए, अपना मिलते हैं अपने next lecture में, hello friends, स्वागत है आपका अपने गुरुकल परिवार में, और आप Lucent Objective Book से biology topic कर रहे हैं हमारे साथ, last time मैंने आपको topic complete करा दिया था, उसका नाम था, पादप जगत का वर्गी कराऊं, इसमें total मैंने जो question कराए हैं दो वीड यह आपका चौथा वीडियो है biology topic से, और आज हम करेंगे इसमें पादप अकारे की, इसमें total मैं आपको आज 45 question कराऊंगा, यह topic भी दो वीडियो में, 45, 45 question में आपका cover हो जाएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो आप इससे पहले हमारे चैनल को subscribe कर ल करेंगे और हमारे questions को लेके जो भी आपको doubts हो, वो आप comment section में comment जरूर कर सकते हैं, और आप हमारे वीडियो को, हमारे चैनल के link को अपने दोस्तों में share जरूर करिए, यह start करते हैं आज का lecture, तो आईए, पहला question देखते हैं क्या है, मुलंकूर के यत्रिक्त, पौधे की किस भी भाग से विक्सित होने वाली जणे कहलाथी हैं, अब इस्थानिक मूल, दूसरा question है आपका, मुलंकूर से विक्सित होने वाली जणे कहलाथी हैं मूसला जणे, ठीक है, option B आपका answer होगा, आगे देखिए question number 3 क्या है, सुसन मूल कहा है, जूसिया में, ठीक है, सुसन मू मिलती हैं जूसिया में अगला कुशन है कुशन नमर चार क्या है दाल यह कह सब्सक्रट होती हैं कैसी होती है गंडल, अपलकित होती है त cans च exam कुशन क्या इस का अपका उपर और क्रिरोही मूल मिलती है उप्रिरोही मूल कहां मिलती है जी मिलती है आपकी अर्किट्स में ठीक है उप्रिरोही मूल मिलती है अर्किट्स में छटा कुशन देखी क्या है New Metaphors यानि सोसन मूल प्राया मिलती है सोसन मूल प्राया कहां मिलती है मैंगूर्व पादपों में ठीक है मैंगूर्व पादपों में मिलते है सोसन मूल प्राया मैंगूर्व पादपों में मिलते हैं आगे देखी कुशन नम्बर 7 कोशन 7 क्या है आपका अर्किट्स में विलोमन जड़े होती है किस लिए होती है विलोमन जड़े तो ये नमी अफ्सूसित करने के लिए होती है ठीक है अर्किट्स में विलोमन जड़े नमी को अफ्सूसित करने के लिए होती है अठवा कोशन देखे क्या है निम्लिखित में कौन एक जड़ नहीं है तो इसका अंसर है आपका आलू ठीक है आलू एक जड़ नहीं है अगला कुशन देखिए नमा क्या है अव इस्तंब मूल पाई जाती है अव इस्तंब मूल पाई जाती है गन्य में ठीक है अव इस्तंब मूल गन्य में पाई जाती है अगला कोशन है आपका दस्वा इस्तम्मूल होती है इस्तम्मूल एक अप इस्थानिक जड़े होती है अप इस्थानिक जड़े होती है अगला कोशन है गेरम आपका जड़े विक्सित होती है जड़े विक्सित होती है मुलांकुर से जड़े विक्सित होती है मुलांकुर से ठीक है, बारोवा कोशन देखे क्या है, गाजर है एक, गाजर क्या है आपका, गाजर है जर्ड़, ठीक है, गाजर एक जर्ड़ है, आगे देखे कोशन बरगत के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती है तो बरगत के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें जो है वो इस्तंभ मूल कहलाती है ठीक है इस्तंभ मूल कहलाती है ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमबर 15 कोशन नमबर 15 है आपका निर् और बाद रा 플ेंशन आगे देखे कुषा नवर 16 क्या हैं कि कुछन नमर 16 में अब सु सं पाई जाती है कुछन मूल पाई जाती है किसमें राइज ओफोरा में आगे दही भी कोशय नमर 19 कोशे मर् 19 क्या है आपका पंड काय इस्तंभ एक रूपांतुराण है इसका तने का तने का रूपांतुराण क्या है अगला देखिए कोशे में 20 नाक फणी में प्रकाश संसलिसी कारे होता है आगे देखिए कुशन नंबर 21 क्या है निमलिखित में से कौन एक तना है आलू जो है एक तना है कभाओ आगे देखे को चोशेंबर 22 कुशेंबर TWешका पत्तगावि का पत्ताहथ क्संग्राय कहा करता है यान अगे कि भूजय पतारत से करता है इसका जो आंसर आपका वह है पत्तियों में ठीक है Como means अपनेइक भूजय के लिए याद हो जाएंगे ठीक है ना विश्वास हो तो आप इसे एक बार दो बार रिवाइज दो बार देखिए अच्छे से वीडियो को और उसके बाद तीसरी बार आप मेरे आंसर मार करने से पहले खुद आंसर दे रहे होंगे ठीक है चलिए तो आपका 22 हो गया पत्तियों में बोजे बजारतों को संग्रे करके रखता है पत्ता गोबी 23 कोशन क्या है 23 आपका अलू भूमिगत रूपांतरी तना होता है जिसे कहा जाता है अलू भूमिगत रूपांतरी तना होता है जिसे क्या कहा जाता है कंद जिसे कंद कहा जाता है आगे देखिए कोशन नमर 24 क्या है निमलिखित में से क्या तने का रूपांतरा नहीं है नि निम्ण मेंसे कौन सा एक तना है अदरक सलजम जड़ है गाजर भी सगरकन भी अदरक जो है वो एक तना है अगला देख़िये क pasture 26 क्या है प्याज में भूझ या लग किया तो तना जो होता है वो प्याज में खाने योग होता है ठीक है उसे जड़ मत समझेगा वो तना होता है प्याज अगला देखिए कोश्चन नमबर 27 क्या है निम लिखित में से कौन सा रूपांतरित तना है आलू जो है रूपांतरित तना है ठीक है इन में से अप्शन जो भी है यहाँ पर आप लोगों को हुमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप इन्हें अपने दोस्तों में शेयर जरूरू करें और सब्सक्राइब भी जरूरू करिए ठीक है सब्सक्राइब भी जरूरू करिए आये करते हैं कोशन कोशन नमबर 28 क्या है कोशन नमबर 28 है आपका निमने में से किसकी पत्ती में पनदल प्रया निवनी करत होता है तो इसका अंसर है आपका सुसकोद भिद ठीक है सुसकोद भिद अगला देखिए कोशे नमबर 30 क्या है, पुस्पों का अध्यन क्या कहलाता है, यह आपको पता है, एंथोलोजी, ठीक है, एंथोलोजी जो है वो, पुस्पों का अध्यन कहलाता है, अगला कोशन दिखे क्या है, 31, 31 कोशन है आपका, वे पौदे जिन में कभी पुस्प नहीं बनते, कहलाते हैं, वे पौद crypto games यह मैंने पिछले lecture में अपने question किया था अगर आपने अच्छे से उसे revise किया है दो बार या तीन बार तो आपको याद होगा चलिए आगे देखिए question number 32 question number 32 है आपका पूंड पुस्प में पाया जाता है पूंड पुस्प में पाया जाता है क्या पाया जाता है सभी चारो चक्र ठीक है सभी चारो चकर पाया जाता है आगे देखिए question number 33 question number 33 है आपका पूस्प के जनन चकर है कौन कौन से जनन चकर है पूस्प के तुझे पुमंग एवं जायांग ठीक है पुमंग एवं जायांग जो है वो पुस्प के जनन्चक्र है आगे देखिए कोशन नंबर 34 कोशन नंबर 34 है आपका निमन में से क्वाना एक उभयलिंगी फूल के बारे में सही है तो इस में से उनमें पुणकेसर और अंडब दोनों होते है ठीक है उबहे लिंगी फूल के बारे में अगर कहा जाए कि पुंकेसर और अंड़ दोनों होते हैं तो यह एक सही बात है ठीक है यह आपका सही कथाने कुरिंजी कुरिंजी पुस्प के बारा वर्स में एक बार खिलने का क्या कारान है तो इसका कारान जो है वह है फ्लूरीजन इस्त्राव ठीक है फ्लूरीजन इस्त्राव यानि कि ऑप्सन सी आपका आंसार होगा कुरिंजी पुस्प के बारा वर्स में एक बार खिलने का कारान संसार का सबसे छोटा पुस्प है संसार का सबसे छोटा पुस्प कौन सा है वुल्फिया ठीक है वुल्फिया आगे देखिए कोशन नमर थाटी सेवन कोशन नमर थाटी सेवन है आपका फूल गोभी में पौधे का उप्योगी भाग कौन सा है तो इसका अंसर है आपका ताजा पुस्प समू ठीक है ताजा पुस्प समू जो है फूल गोभी में वो पौधे का उप्योगी भाग है आगे देखिए कोशन नमर थाटी एट कोशन सब से बड़ा पुख है इसका अंसर होगा आपका रिफ्लेशया ठीक है रिफ्लेशया है सब्सक्राइब नबर कोश्य नमरो 40 कोश्य से वर्तिगागर तक पराग का सिनात्र hoता है उसे पराग का कहता है कि कौश्य स्वोटी बन कोश्य समस्टी वन है अब का इनलीक प्रागांश है एनिमोफिली परागण है किसके दौरा वायू दौरा ठीक है एनिमोफिली परागण है वायू दौरा अगला कुशन देखिए क्या है अंतुमो açेली परागन रितौतैं है अंती परागन हें इस बुछेगा तो किसंगे ह contracted और किनोיא ठोलाग्रबर ही के जबुछ तो इनुगे मोफिल परागन रित प्रागन हे दोनों अलग अलग कोष्छ ए एनुद्फ़िल परागन है रितौतлись कं국ार्ण तो रित्धादे कोष चिरिप्ट्रो फिली चमगादरों द्वारा जो परागन होता है उसे कहते हैं चिरिप्ट्रो फिली आगे देखिए कोशन नमर 45 क्या है जूफिली परागन होता है जूफिली परागन होता है किसके द्वारा जंतुओं के द्वारा ठीक है जूफिली परागन जो होता है वो ज और नितो फिली परागन होता है बच्छेयों के द्वारा तो यह थे दोस्तों आज आज आपके 45 कोश्चन अभी से 45 कोश्चन ही रखते हैं और इसके आगे के 45 कोश्चन आपको इसके बादबारी लेक्चर में कल इवनिंग में करा देंगे ठीक है तो यह थे आज के लेक्चर और इसे आप बहुत ही अच्छे से दो बार रिवाइस करिए दो से तीन बार ताकि यह आपको अच्छे से याद हो जाए और आप इसे एक्जाम में कर पाएं अपको पढ़ते टाइम अगर आपको यह लगे कि आप पुराना वाला भूल रहे हैं तो उसके लिए बिल्कुल भी परशान मत होया करिए अब बस उसे आगे सुनते चले जाएए वीडियो को और उसके बाद वापस आप एक बार और प्ले कर लिजे वीडियो को जिवाब दो से दो बार सुन लेंगे फिर आपको ऑटोमेटिक कोशन्स आपके दिमाग में बस जाएंगे ठीक है तो उसके लिए बिल्कुल भी परशान मत होईए ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने next lecture में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और इसे पादप अकारिकी टॉपिक से 45 कोशन करा दिये थे फूर्थ वीडियो में अपने बाइलोजी के और आज 45 कोशन के आगे हम कराएंगे आज को आज फिर 45 कोशन होगे इस वीडियो में तो अपके 90 कोशन हो जाएंगे पादप अकारिकी में तो यह टॉपिक आज कम्प्लीट हो जाएगा इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में अपना नेक्स्ट टॉपिक करेंगे दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे हैं हमारे वीडियो के और जरूर कर लिजिएगा और वीडियो को शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा अपने दोस्तों में आईए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्षर तो लास्ट टाइम 45 कुशन हो गए थे आपके और आज हम आपका कराएंगे 46 कुशन से ठीक है 46 कुशन देखेंगे kya है 46 46 कुशन है आपका जल द्वारा परागन कहलाता है जल द्वारा परागन कहलाता है क्या कहलाता है हाइड्रोफिली अगर आपने 45 कुशन आपको ना याद आ रहा हो तो इसका देख लिजे और निथोफिली परागन होता है और नितो फिली परागन होता है कि इसके द्वारा पच्छियों द्वारा मैंने पढ़ाया था अगर आपने दो बार रिवाइस किया होगा तो आपको ज़रूर इसके आंसस पताऊंगे आगे 47 कोशन करिए क्या है जो परागन बंद पुस्पों में होता है वह कहलाता है पर परागन लाबदायाक होता है क्योंकि इसके कारण होता था अच्छी संतान, ठीक है पर परागा लाबदायाक होता है क्योंकि इसके कारण अच्छी संतान होती है ठीक है आगे देखिए कोशा नमबर 49 कोशा नमबर 49 कोशा नमबर 49 है आपका वर्तिकागर सदयो खुर्दरा एवं चिपचिपा होता है आगे देखिए कोशा नमबर 50 कोशा नमबर 50 यह आपका गोगे दोरा परागान कहलाता है गोगे दोरा परागान होता है वा कहलाता है मेलिकोफिली ठीक है गोगे दोरा परागान कहलाता है मेलिकोफिली नेक्स्ट कोशा नमबर 51 कोशा नमबर 51 कोशा नमबर सुगंधित पुस्पो में परागान किसके दोरा होता है कीटो दोरा ठीक है सुगंधित पूस्पूम में परागन कीटो दौरा होता है आगला दखिए question naba 52 question naba 52 है आपका परागन है परागन है क्या? थीक है अपूर्ण विक्षित नर यूग्मकोद भिद फिसक परागन क्या होता है एक अपूर्ण विक्षित नर यूग मुकोद भेद आगे देखिए, question number 53 question number 53 है आपका कीटों द्वारा परागित फूलों के परागण होते हैं क्या होते हैं roots और चिपचिपे next question देखेंगे क्या है question number 54 question number 54 है आपका निसेचन क्रिया है निसेचन क्रिया एक नर यूगमक का अंडानु से सहीवजन है आगे देखिए question number 55 क्या है question number 55 है आपका Nिसेचन के पशचात बीजों के बीजावरान विक्सित होते हैं निशेचन के पश्चात बीजों के बीजा वरण विक्सित होते हैं किस से अध्याय वरणों से ठीक है अध्याय वरणों से विक्सित होते हैं आगे देखिए कुशन में 56 कह है कुशन में 56 है आपका द्वी निशेचन मुख्य लच्छन है द्वी निशेचन मुख्य लच्छन ह इसका आवरत बीजी का ठीक है आवरत बीजी हों का मुक्न अच्छा यह दूई 57 मोगता है अच्छेज़ जनन होता है अनिशेख जनन होता है भी नीशेशन के अंडाणू का परिवर्धन ठीक है अनिशेख जनन ता है क्या बिना निसेचन के अंडाणू का परिवर्धन आगे देखिए कोश्चन नमबर 58 कोश्चन नमबर 58 है आपका बिना निसेचन के एक अंडाशे के फल में विक्सित होने को कहते हैं क्या कहते हैं क्या बिना निसेचन के एक अंडाशे के फल में विक्सित होने को कहते हैं और तीनो कॉपी आगे देखिए कोश्चन नमबर 59 ने आपका निम्णिकित में से कौन सा फल कौन सा फल अनिसेख फल नहीं है अगे देखिए कोश्चन नमर 60 तिन गुदेदर थैलमस किसमें खाने योगी होता है फिर नवर थैलमस सेब में खाने योगी होता है। ठीक है, कोशन आए हुए है इसमें देखिए SSC में आया हुआ कोशन है यह यह वाला कोशन जो है आपका 60 यह आपका यह वी तो बहुत ही अच्छे से करिए इन्हें गुदेदर थैलमस खाने योग्य होता है गुदेदर थैलमस किस में खाने योग्य होता है सेम में ठीक है नेश्ट देखिए कोशन नमर 61 निम्न में से किस एक की खेती पौध का पृतिरोपन करके की जाती है तो जो प्याज है आपका प्याज के खेती करने के लिए पौध का पृतिरोपन किया जाता है मतलब कि प्याज के छोटे-छोटे पौध होता है उन्हें बोकर प्याज लगाई जाती है आगे देखिए कोशन नमर 62 कोशन practitioner 62 और ये अपका एक सत्य फल परिवर्धित होता है एक सत्य फल परिवर्धित होता है अंडासर से ठीक है आगे देखिए कोश्चन नमर 63 क्या है अभासी फल का उधारन है अभासी फल का उधारन है सेब ठीक है अभासी फल का उधारन है सेब आगे देखिए कोश्चन नमर 64 क्या है नारियल तथा आम के फल होते हैं नारियल तथा आम के फल होते हैं कैसे फ आम का खाने योग्य अकारी की भाग होता है पके हुए आम का खाने योग्य अकारी की भाग है मद्य फल भित्ती मद्य फल भित्ती ठीक है नेक्स्ट कोशन देखिए क्या है 66 कोशन नारियल का खाने योग्य भाग होता है नारियल का खाने योग्य भाग होता है कौन सा भूण बुल्न पोश ठीक है बुल्न पोश कोई जो है वह नाडियल का खाने योग भाग होता हैं आगे देकिए कोशन नंबर 67 みपका लिच्ची फलका खाने योगे भाग होता एंधर गोव आगे देखेंगे, question number 68, question number 68 है आपका, सीब एवं नास्पाती में खाने योग भाग जो है, वो आपका क्या है, मांसल पुस्पासन, ठीक है, मांसल पुस्पासन, आगे देखें, question number 69, question number 69 है आपका, फलों का अवह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वा है नट ठीक है? नट फलों का अवह प्रकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वा है नट लीची को नट में रखा जाता है अगे देखी कुशन नमर 70 कुशन नमर 70 यह आपका बीज रहित फल प्राप्त किया जा सकता है बीज रहित फल प्राप्त किया जा सकता है किस किस के विभार से हर्मोंस के विभार द्वारा ठीक है हर्मोंस के विभार द्वारा बीज रहित फल प्राप्त किया जा सकता है आगे देखिए कोशन नंबर 71 क्या है अननास किस प्रकार का फल है अननास किस प्रकार का फल है साइच कोनस टीक है अननास साइच कोनस टाइप का फल है आगे देखिए कुशन नंबर 72 क्या है निम्न में से कौन सा यूग में सुमेलित है इन में कौन से युग में सुमेलित है केला बेरी ठीक्ट है केला को बेरी टाइप के उसमें रखा जाता है आगे देखिए कुछन संबर 73 क्या है किस पौधे का फल भूमी के नीचे पाया जाता है किस पौधे का फल यह आपको 72 कोशन लिए टाइप का है जैसे मैं अभी उपर आपको बताया में लीची को रखा जाता है तो उसमें क्या था नट है ना तो वैसे ही यह है वह प्रकार जिसमें केले को रखा जाता है तो केला जो है वह बेरी टाइप में रखा जाता है आगे देखेंगे कोशन अमर 73 किस पौधे का फल भूमी के नीचे पाया जाता है ठीक है किस पौधे क गोदेलोप उस पर सन भागघ खाया जाता है ठीक है चली आगे क centrif sandwich 75 क्या है किस पॉधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता एक स्कीज से पॉलोगी होता है लेकिन फल नहीं होता अगला देखिए क्यों क्पर 66 क्या है कुछ कुशनमर 76 से आपका बीज विक्सित होता है, बीज विक्सित होता है, किस से बीजान्डों से बीज विक्सित होता है, अगला देखिए कुशनमर 77, कुशनमर 77 है आपका भून किस में मिलता है, भून किस में मिलता है, भून बीज में मिलता है, भून बीज में मिलता है, ठीक है नेक्ट देखिए, कोशन में 78 का है, आर्किड के बीज होते हैं, हलके तता सुस्क, ठीक है, आर्किड के बीज हलके तता सुस्क होते हैं, अगला देखिए कोई है, अगला है कोशन आपका 79, सामानिता अंकुरन के लिए किसकी आसवकता नहीं होती, सामानिता अंकुरन के लिए प्रिकास के आवसक्ता नहीं होती है, थिक है, प्रिकास के आवसक्ता नहीं होती है, next question है आपका, question number-81, question number-81, अंकुरोन पाया जाता है किसमें मक्का में ठीक है अधो भूमिक अंकुरोन पाया जाता है मक्का में अगले देखें कि कोशन नंबर 82 कोशन नंबर 82 है आपका भूम पौरिक अंकुरोन पाया जाता है भूम पौरिक अंकुरोन रंडी में पाया जाता है ठीक है next question देखी क्या है question number 83 83 question है आपका पौधों में पित्रस्थ अंकुरण का अभिप्राय क्या है पौधों में पित्रस्थ अंकुरण तो पित्रस्थ अंकुरण जो है क्या होता है जनक व्रच्छ पल लगे हुए फल के भीतर जो बीजों का अंकुरण होता है उसे कहता है पित्रत अंकुरान, ठीक है, जनक वरच्छ पल लगे हुए, फल के भीतर बीजोगा अंकुरान, पित्रत अंकुरान कहलाता है, अगला देखे, कुशन नमर 84 क्या है, घट परणी के निम्लिखित भागों में से कौन सा एक घट रुपांतरित होता है, घट में रुपांतरित होता है, ठीक है, तो कुशन 84 में क्या हो जाएगा, पत्ता, ठीक है, ऑप्शन B, पत्ता जो है वो, आंसर होगा इसका, एक्ट परणी, गट परणी जो है, कीट रुपांड़ी पादप है, जो कीट इसके पास आते हैं, उन्हें ये खाजाता है, आगे देखेंगे question number 86 question number 86 है आपका संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा है संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है वो है बास ठीक है बास जो है वो सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा है संसार में ठीक है अगला देखिए क्या है विस्स में सबसे लंबा पौधा कौन सा है सबसे लंबा पौधा की जाए तो यूकेलिप्टस ठीक है यूकेलिप्टस जो है वो सबसे लंबा पौधा है आगे देखिए कोशन नमर 88 क्या है तना होता है प्राया तना होता है प्राया कैसा धनात नात्मकत प्रकाश्यनु वर्ती ठीक है ठीक है अगी ऄड़ देखिए होज़ेंग नमर 89 ऐसका लेक से धान संचयन तथा चिर्कालिता के कार्य करता है किस ठीक होता है हल्दी में हल्दी में तना संचैन तधा चिरकालिता के कारे करता है ठीक है तो यह था दोस्तों आज आपका टॉपिक और इसमें 45 कुशन में हो गए complete और इसे आप अपने दोस्तों में share जरूर करिए हमारे चैनल को subscribe जरूर करें ठीक है और आप वीडियो को like भी जरूर करें और अपने comment करना मत भूलिएगा आपको कैसा लगा वीडियो आप comment section में message जरूर करिएगा तो मिलते हैं अपने next lecture में आवरत तिबीजियों की वर्विकी में ठीक है ख्याल रखिए अपना thank you आईए दोस्तों start करते हैं आज आवरत तिबीजियों की वर्विकी टॉपिक ठीक है इसमें हम लोग करेंगे पहला question दोस्तों आज का लक्षर start करने से पहले आप से कह दूँ कि अगर आप लोगों न मैंने पढ़ा रखा है जो कि सभी exams में आते हैं एक दो question तो यह question आए हुए भी है और आगे भी आएंगे तो आप इन्हें वहां से जरूर कर लें आए श्टार्ट करते हैं आज का lecture पहला question क्या है निमलिखित में से किसे वर्विकी का जनक कहा जाता है तो निमलिखित में से लीनियस को वर्विकी का जनक कहा जाता है यह मेरे पहले वीडियो में है बाइलोग जी के पहले वीडियो में मैंने बताया था आपको ठीक है दूसरा question देखिए क्या है systema nature पुस्तक किस ने लिखी systema nature पुस्तक linear की ही है ठीक आगे देखिए question number three question number three है वर्विकरन की सबस्त लोटी एक आई है जाती अगला question क्या है देखिए question number four आलू किस कुल से सम्बंदित है आलू किस कुल से सम्मंदित है तो आलू ऑलू सोले ने शी कुल से सम्मंदित है सोले नेसी कुल से संबंदित है अलू अगला कुशन देखिए क्या है फिफ्ट कुशन कपास संबंदित है किस से मालवेशी से ठीक है कपास मालवेशी से संबंदित है नेक्ट कुशन देखिए क्या है बैगन किस कुल का पौदा है बैगन किस कुल का पौध है बैगन भी सोले नेसी कुल का है ठीक है आलू और बैगन दोनों सोले नेसी कुल के पौध है next देखिए क्या है question question number 7 कपास के पौधे का वनसी नाम है कपास के पौधे का वनसी नाम क्या है गौसी पीम ठीक है गौसी पीम कपास के, पौधे का, वनसी नाम, किया है, गॉसी पिम, नेक्स्ट क्योशन, देखे का है, नेक्स्ट कोशन, आपका, कोशन नमर एichtig, कोशन नमर एइट, आम का, वनस्पतिक नाम है, आम का, वनस्पतिक नाम आपको पता है, मेंजिफेरा इंडिका तिखेर में बहुत से अगाने पूसरिषा डाता है ये ठीक है यानग्न वाले पूदे किस कुल से शंबंधित है जितने बी अना वाले पूद रोते हैं वो सारे ग्रैमीणी कुल से संबंधित हैं कि ठीक हुं ग्रैमेमि इकुल से संबंदित है हैं अगला क्या है क्षशन नंबर 10 नहीं म्युश्च नंबर 10 है आपका गयहों के पौध्य का वनस्पतिक नाम है ति टि ट्रिकम एस्टिवं एस्टिवं फॉला क्षिंद्रिबूश्च क्या है दलहनी पौदे संबंधित हैं किस से लिगमिनोसी से ठीक है जो जितने भी पौदे दलहनी होते हैं वो सारे लिगमिनोसी से संबंधित होते हैं इससे पहले मैंने आपको भी बताया था जितने अनाज वाले होते हैं वो ग्रेमिनी से होते हैं और जो दलहन वाले होते है वो लिगमिनोजी से संबन्दित होता है ठीक है आगे देखिए κुष्ण नंबर 12 कुष्ण umono12 मुंछली का वनस्पतिग नाम होता है मुंखफली का वनस्पतिक नाम होता है Arachis Hypogea ठीक है मुंखफली का वनस्पतिक नाम होता है Arachis Hypogea अगला कोशन देखिए क्या है कोशन नमबर 14 कोशन नमबर 14 है आपका चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम है चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है थिया साइनेसिस ठीक है चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है थिया साइनेसिस अगे देखेंगे question number 15 question number 15 है आपका टैल बीजवाली फसल किस से संबांधित होती है से पहले Anh आपको बताया था अनाजवाले पौदे किस्कूल से संबांधित है ग्रेमिनी से, दलहनवाले पौदे, ल्यूग्मिनोसी से और ये अब ओयल सीट्स वाले क्रूसी फेरी से चलिए QX 16 कक्या है मतर पौधा है मतर है साक ठीक है? मतर पौधा है साक आगे देखेंगे कोशन नमबर 17 कोशन नमबर 17 है आपका सबसे लंबा जीवित वरच है सबसे लंबा जीवित वरच है कौन सा? सिकुवा ठीक है? सिकुवा जो है सबसे लंबा जीवित वरच है आगे देखी कोशियर नमर 18 क्या है अगला कोशियर देखी क्या है कोशियर नमर 19 एफेडरी पौदे का कौन सा भाग एफेडरी नमर 18 क्या है तो तना ठीक है तना जो है वो एफेडरी उसदी उत्पन करता है अगला देखी कोशियर नमर 20 क्या है कपास के रेसे होते हैं कपास के रेसे कैसे होते हैं बीजों के अधिशर्मी रोम ठीक है कपास के रेसे होते हैं बीजों के अधिशर्मी रोम अगला देखिए question number तो आईए next question करते है 21 question क्या है आपका Morphine निकाला जाता है Morphine निकाला जाता है किस से Morphine निकाला जाता है Papうわ Somnifereum से ठीक है Papうわ Somnifereum से 21 का B option हो जाएगा आपका Next question देखे क्या है 22 question number 22 क्या है केसर उतपन होता है केसर उत्पन होता है किस से तो केसर जो है वो आपका क्रोकस के वर्तिका तोता वर्तिकागर से उत्पन होता है ठीक है केसर जो है कहां से कैसे उत्पन होता है क्रोकस के वर्तिका तोता वर्तिकागर से उत्पन होता है आगे, next question देखें क्या है, question number 23 क्या है भोज पत्र उत्पन होता है, जिस कैसे, बेटुला की छाल से, ठीक है, भोज पत्र जो है, बेटुला की छाल से उत्पन होता है अगला question देखें, 24 question क्या है, long है, long है एक सूखे फूल, long एक प्रकार के सूखे फूल होते है अगला कोशन देखिए क्या है फूल गोबी के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है 25 का फूल गोबी के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है तो पुस्प क्रम जो होता है फूल गोबी का उसे खाया जाता है अगला कोशन है दोस्तों आपका 26 यह है पौधे के किस भाग से कौफी प्राप्त होती है तो इसका अंसर है बीजों से ठीक है पौधे के बीजों से जो है वो कौफी प्राप्त की जाती है काफी पावडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चुंड प्राप्त होता है ऐख यह रूचोरी जोंड से प्राप्त होता है है हम लोगों अगला question देखिए क्या है 28 question, 28 question है आपका क्या जाता है अफीम बिना पके फल के laticse से प्राप्ट किया जाता है, या दखिए question number 29 क्या है? question number 29 है आपका respiran नामक औसदी प्राप्त होती है राउउफिया संपिर्ण डइना से ठीक है राउउफिया सर्पेंड टाइना से option B आपका answer होगा राउउफिया सर्पेंड टाइना से अगले question देखके क्या है? question number 30 question है आपका कुनायन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकरतिक रूप से पाई जाती है तो इसका अंसर है आपका छाल कुनायन जो है सिनकोना के सिनकोना पादप के किस भाग से प्राकरतिक रूप से पाई जाती है तो छाल से प्राकरतिक रूप से पाई जाती है आईए देखते हैं, question number 31 question number 31 है आपका वर्तिका और वर्तिकागर उप्योगी उत्पाद होते हैं उप्योगी उत्पाद होते हैं किसमें? कैसर में ठीक है, अभी ऊफर ये question था आपका आगे देखिए जब ऊफर पूछा था किसमें? केसर उत्पन्न होता है, कोशन नमर 22 में पूछा था, केसर उत्पन्न होता है, तो आपने क्या कहा था, क्रोकर्स के वर्तिकागर से, ठीक है, वही कोशन है, वर्तिकागर उपयोगी उत्पाद होते हैं, किसमें केसर में, अगले देखिए कोशन नमर 32, कोशन मर 32 है अपका, हल् चोन्ड यानिक्ять टर्मडिक पाधे के किस भाग से प्राप्त होता है पाधे के किस भाग से प्राप्त होता है तो इसका अंशर है आपका सुस्क प्रकंद से ठीक है? सुस्क प्रकंद से option s. आपका अंशर होगा आगे देखिए question number 33 कैंद RICH एक मानो निर्मित धानने है, option B आपका answer होगा, ठीक है, अगला देखिए question number 34, question number 34 है आपका, vitamin C का सबसे अच्छा शूरोत है, vitamin C का सबसे अच्छा शूरोत है, आवला, ठीक है, आवला जो है वो, vitamin C का सबसे अच्छा शूरोत है, अगेला देखें क्या है कोशन next कोशन है आपका 35 35 कोशन है आपका तमाखो की पतियों में होता है क्या nicotine होता है अगे है निगोटीन होता है आगे देखेंगे कोशन नमर 36 ...' coffin नमर 36 है आपका उक्तरक्टदाप को रोकने हितु औसधी प्राप्त होती है कहां से प्राप्त होती है इसका अंसर है आपका राउ वुल्फिया जाती से ठीक है आपका blood pressure high हो उसे रोकने के लिए जो औसधी प्राप्त होती है वो राउ वुल्फिया जाती से प्राप्त होती है ठीक है next देखिए Q7 क्या है आपका भारत की प्रमुख धान्य फसल है भारत की प्रमुख धान्य फसल कौन सी है यह है आपकी चावल ठीक है भारत की प्रमुख धान्य फसल कौन सी है चावल आगे देखिए Q7 38 Q7 38 क्या है आपका दालें किसका एक अच्छा श्रोत होती है तो दालें प्रोटीन क का एक अच्छा श्रोथ होती है ठीक है डालें प्रोटीन का एक अच्छा श्रोथ होती है अगला कोशन देखिए क्या है 39 ये हैं किस वनस्पती खाग में किस वनस्पती खाग में अधिक्तम प्रोटीन होता है यानि कि किसमें अधिक्तम प्रोटीन पाया जाता है यहां पर जो सोया भीन होता है, उसमें सबसे अधिक प्रोटीन होता है। ठीक है? जो सोया भीन होता है, उसमें अधिकतम प्रोटीन होता है। आगे देखिए, question number 40, question number 40 है आपका, निम निरेसो में से कौन पौधे के तन्य का उतपाद नहीं है। तो इसका answer है आपका, kapas. ठीक है? कपास ज किया है सिनकोना की छाल से प्राप्त आउसिधी को मलेरिया उप्चार के लिए प्रयुक्त किया जाता था जिस क्रतिम आउसिधी ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित किया वह है कोशन को एब फिर से पढ़ लीजे सिनकोना की छाल से प्राप्त आउसिधी को मल area उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है जिस कृतिम औसी ने इस प्राकरतिक उतपाद को प्रतिस्थापित किया वहाँ है वह क्या है वह है वह क्लोरोक्वीन ठीक है क्लोरोक्वीन आगे देखिए कोशनरमर 42 क्या है कोशनरमर 42 आपका निमलिखित में से कौन सी फसल मर्दा मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है तो इसका अंसर है दोस्तों आपका निम्लिक option D यानि की मटर ठीक है मटर जो है वो नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है मृदा को आगे देखिए question number 43 question number 43 है आपका इस पेड़ का छाल मसाले के रूप में प्रियुक किया जाता है तो जो दालचिनी होती है वो पेड़ की छाल होती है जिसे हम मसाले के रूप में यूज करते हैं अपने kitchen में ठीक है आईए question number 44 देखिए क्या है निमलिखित में से किसमे प्रोटीन का सबसे अधिक शोथ पाया जाता है निमलिखित में से किसमे सबसे अधिक प्रोटीन होता है तो उड़ा चना मतर सोयबीन तो यहाँ पर भी आपका अंसर क्या हो जाएगा सोयबीन option D आपका अंसर होगा ठीक है सोयबीन में सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है next देखिए क्या है तारपीन का तेल किस से प्राप्त किया जाता है question number 45 आपका तो आपको पता है चीड़ से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है यह देखिए आरपीड़ चार में एससी में और यह तीन में आया हुआ है तो आया हुए question में इसमें है सबसे जादा book में तो इन्हें बहुत अच्छे से करिए आप लोग 2-3 बार रिवाई जरूर करि प्राप्त होता है सामान ने प्रियोग में आने वाला मसाला लॉंग कहां से प्राप्त होता है तो इसका अंसर है आपका फूल की कली से फूल की कली से ठीक है दोस्तों यह वाले lectures अगर आप complete कर लेंगे अच्छे से उसके बाद अगर आपको और ज़वरत होगी कि biology के मैं औ इन भी biology में अलग अलग parts है तो उनको हम अलग-अलग separate video कर आप कहेंगे 10 minute का 15 minute का तो वह भी बना के डालेंगे ठीक है question number 47 देखिए क्या है 47 question आपका हसीज पौधे से प्राप्त की जाती है या बताईए कि वाप पौधे की किस भाग से प्राप्त की जाती है तो इसका अंसर आपका तने तथा नर्पुस्पक्रम के निश्राव से Option D आपका answer होगा Question है आपका Hasiz पौधे से प्राप्त की जाती है या बताईए कि वा पौधे की किस भाग से प्राप्त की जाती है तो इसका answer है आपका तने तता नर्पुस्पक्रम के निश्राओ से प्राप्त की जाती है आगे देखिए दोस्तों Question number अबर आपका फोर्टी एट ठीक है? कोशिन नामबर फोर्टी एट है आपका बास को किस मे वर्गीकत किया फुर्ल ठीक है? पत्ते और सूखे फुर्ल नेक्स्ट कोशन देखिए क्या है कोशन नमबर 50 जैव इधन किसके बीज से किसके बीज से प्राप्त होता है तो जो जैव इधन होता है वो जैट्रोफा के बीज से प्राप्त होता है ठीक है जैट्रोफा के बीज से प्राप्त होता है आगे देखेंगे कोशन नमबर 51 क्या है Q51 है आपका किस पादप को साकी भारती डॉक्टर कहते हैं तो इसका अंसर है आपका आवला ठीक है जो आवला है वो एक साकी भारती डॉक्टर के नाम से उसे जाना जाता है Next question देखे का है 52 गाजर का रंग किसकी मौझूदगी के कारण ऐसा होता है गाजर का रंग किसकी मौझूदगी के कारण ऐसा होता है यानि कि हलका सा गुलाबी सा केरोटीन उसमें केरोटीन की मौझूदगी के कारण ऐसा होता है ये कोशन भी आया हुआ है ये भी आया है ये भी आया है और आगे भी सब आयो हुए ही कोशन है ठीक, आगे देखिए, question number 53, question number 52 हो गया, कि गाजर में गाजर का रंग किसकी मनुदधकी के कारण होता है, तो उसका अंसर है, carotin की मनुदधकी के कारण, गाजर कारण ऐसा होता है, next question देखें क्या है, 53, पपीते में पीले रंग का क्या कारण है, पपीते का रंग पीला क्यों होता है, जो इसमें पपीते में कैरी का जैन्थीन होता है, कैरी का जैन्थीन होता है, उसकी वज़े से इसका रंग पीला होता है, ठीक है, पपीते में कैरी का जैन्थीन के कारण इसका रंग पीला होत है एक तिक मिर्च की तीचनोता यानि की में करवा पन होता है मिर्च के कड़वे पन का क्या कारान है तो मिर्च के कड़वेपन का कारान है कैपसेशिन की उपस्थती मिर्च में कैपसेशिन की उपस्थती के कारान उसका तीखापन उसमें होता है ठीक है आगे देखिए कोच नमर 55 क्या है क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए मिनिम लिखित में से किस लकडी का प्रियोग होता है या किया जाता है तो क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए दोस्तों सैलिक्स परप्यूरिया का प्रियोग किया जाता है option A आपका अंसार होगा सैलिक्स परप्यूरिया का प्रियोग किया जाता है ठीक है, आगे देखिए question number 56 क्या है, फलिदार पाइपों, फलिदार पादपों की जड़ों में उपस्तित गांठों में पाय जाने वाले नेत्र जन इस्तरी करण जीवाणूं है, एक बार question को फिट से पढ़िए, फलिदार पादपों में जड़ों में उपस्तित गांठों मे पाए जाने वाड़े नेतरिजन इस्थरी करण जीवाणू हैं कौन से इसका अंसर है आपका सहजीवी ठीक है सहजीवी आगे देखिए कोशन नमबर 57 क्या है पाँच जगत वरगी करण किस ने किया था विट्टे करने किया था ठीक है विट्टे करने किया था नेक्ट देखि में लाया जाता है केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है इसका अंसर है आपका वर्तिकाग्र ठीक है वर्तिकाग्र जो है यूज में लाया जाता है आगे देखी कुछ नमबर 59 क्या है चंदन के पेड को क्या माना जाता है चंदन के प आगे देखिए question number 60 क्या है, 60 question है आपका, डालें पादपों के किस कुल से प्राप्त होती है, जो पादपों के, इसमें question में ये कहा गया है कि किस कुल से हमें डालें प्राप्त होती है, ठीक है, तो इसका answer है आपका, Lagumi no C, option C आपका answer होगा, ठीक है, Lagumenium C, आगे देखिए question number 61 क्या है, पत्ती के लाल, नारंगी, और पिले रंग के क्या कारान होते है, ठीक है, पत्ती के लाल, नारंगी, और पिले रंग के क्या कारान होते हैं, तो इसका अंसर है आपका Caronitoid ठीक है Carotinoid इसका मुख्य कारण है आगे देखेंगे Question number 62 के है गेहूं, जो, नीबू, राई, नरंगी और बाजरा संबन्धित है गेहूं, जो, नीबू, राई, नरंगी और बाजरा किस से संबन्धित है Option C आंसर होगा इसका तीन पादप परिवारों से ठीक है, तीन पादप परिवारों से आगे देखेंगे दोस्तों Question number 63 Question number 63 है आपका वर्गी करण की Carolus Lineus Pranali है कैसी है? दुरिपद ठीक है, दुरिपद है ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज आपके आवति बीजियों की वर्गी टॉपिक से दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि मैं questions को बहुत ही जल्दी जल्दी करा देता हूँ तो अगर आपको speed में कोई problem आती है या फिर आपको लगता है कि मैं बहुत धीमे questions पढ़ रहा हूँ तो इसके लिए परिशान मत होईएगा और इन्हें दो से तीन बार रिवाईज जरूर करिए ठीक है और अगर आप लोग कहेंगे biology में फिजिक्स में जैसे unit है किसका क्या इकाई है, unit है, सूत्र है, formula है तो अगर यह सब आपको special videos चाहिए physics के topic से या biology में जैसे diseases है और vitamin के organic नाम है किसी भी topic को लेकर particular तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं ठीक है, और आप मेरे videos को like करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, like जरू करें और दोस्तों इसे share करना भी अपने दोस्तों में बिल्कुल भी मत भूलेगा, ठीक है और subscribe जरू करें तो ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं अपने next lecture में, thank you hello friends, स्वागत है आपका अपने गुर्कुल परिवार में, और आप Lucent Objective Book से biology topic कर रहे हैं हमारे साथ, जोकि सभी exams के लिए बहुत ही महत्पूर्ण questions है और last time आप लोगों ने किया था आवरत बीजियो का वरिकी ठीक है, आवरत बीजियो इसमें, यह आपका पादप कारिकी जो है, यह आपका दो lecture में पूरा complete हो जाएगा, जिसमें आपके पहले आएंगे, यानि कि इस lecture में 45 questions और next lecture में आपके 40 questions, total 85 questions इस topic से पादप कारिकी से हम कराएंगे आपको और दोस्तों, हमारा जो biology topic है computer topic है, और physics physics और computer document ने complete करा दिया है तो इन सभी का link आपको description में नीचे मिल जाएगा आप वहाँ से जाके पूरे lectures cover कर सकते हैं अगर दोस्तों आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको notifications regular मिलते रहें हमारे वीडियो के और दोस्तों आगर आपने like नहीं किया है हमारे वीडियो को, तो like भी जरूर करें और आप अपने सुझाओ, हमारे course को लेकर हमारे questions को लेकर जो भी है आपके वो आप comment section में जरूर दें और वीडियो को share करना भी बिल्कुल मत भूलेगा अपने दोस्तों में तो आए श्टार्ट करते हैं तो आए श्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का lecture ये topic है आपका पादपकारी की ठीक है, पहला question देखेंगे क्या है परासरान की परिभासा है परासरान की परिभासा है परासरान की परिभासा क्या होती है अर्ध पारगम्य कला में होकर कम से अधिक सांदरता की और विलायक का प्रवाह विलायक मतलब जल का प्रवाह तो क्या है अर्ध पारगम्य कला में होकर कम से अधिक सांदरता की और विलायक का प्रवा क्या कहलाता है परास्राण कहलाता है कम से अधिक सांदरता की और जल का प्रवा परास्राण कहलाता है आगे देखेंगे कोशन नंबर टू क्या है कोशन नंबर टू है अधिक लवण वाले विलियन में एक कोशिका को रखने पर वह सिकुड जाती है क्यों? क्योंकि जल बाहे परासनार द्वारा बाहर निकलता है जल जो है वो बाहे परासनार द्वारा बाहर निकलता है इसलिए अधिक लवाण वाले विलियन में एक कोशिका को रखने पर वह सिकुड जाती है में सब रख दी जाती है ऐसा विलियन होता है ऐसा विलियन कैसा होता है यह विलियन होता है आपका हाइपरटोनिक ठीक है यदि एक कोशिका आकार में न्यूनिकरत होती है जब यहां एक विलियन में सब रख दी जाती है ऐसा विलियन होता है हाइपर्टोनिक ठीक है ऐसे विलियन को हाइपर्टोनिक कहते है आगे देखेंगे कोशिका आइतन में बढ़ती है जब यहां रख दी जाती है कहां जब यहां रख दी जाती है तो इसका अंसर है एक अलप पसारी विलियन में ठीक है एक अलप पसारी वि जब जल में रखे जाते हैं, बीज फूलते हैं, जब जल में रखे जाते हैं, ऐसा क्यों होता है, तो इसका कारण है, अन्ता सूसन के कारण, ठीक है, अन्ता सूसन के कारण, बीज फूलते हैं, जल में रखने पर, नेक्स्ट कोशन देखी का है, कोशन नमबर 6, लकडी के बने दरवाजों का वर्सा रितु में फूलना होता है वर्सा रितु में फूलना किस कारण होता है अन्तासोसन के कारण ठीक है अन्तासोसन के कारण जो गेट होते हैं लगडी के दरवाजे जो होते हैं वो फूल जाते हैं आगे देखिए question number 7 क्या है और वरकों का अत्रिक्त मात्रा में प्रियोग पौधों की मृत्यूं का कारान बनता है और वरकों का अत्रिक्त मात्रा में प्रियोग यादि अधिक मात्रा में प्रियोग पौधों की मृत्यूं का कारान बनता है किस कारण तो इसका अंसर है आपका बाहे परासलान के कारण ठीक है बाहे परासलान के कारण ऐसा होता है अधिक प्रियोक करने पर पौधों की मृत्ति हो जाती है आगे देखिए कोशन नमबर 8 क्या है पौधों में जल का परिवाहन होता है पौधों में जल का परिवाहन होता जल होता है केशिका जल ठीक है जो भूमे में पॉधों की जड़ों के लिए उपलब जल होता है वो से केशिका जल कहते हैं आगे देखेंगे कोशे नमबर 10 क्या है पॉधों की व्रधी के लिए कितने आवश्यक तत्तों की जरुरत होती है पॉधों की व्रधी के लिए 16 धान का खेरा रोग या लगुपत रोग किस तत्व की कमी से होता है इसका अंसार है आपका जस्ता ठीक है जस्ता की कमी से धान का खेर रोग या लगुपत रोग होता है आगे देखेंगे कोशन नमबर 12 कोशन नमबर 12 है आपका फूल गोभी का विटल रोग किस तत्व की कमी स से होता है फुल गुबी का विटल रोग एम ओ की कमी से होता है ठीक है है कोश्चन नमरं 14 पौद नमें वास्पुत थर्जन किसकी प्रक्रिया 해 पौधों में वास्पुत थर्जन छल हानी की प्रक्रिया ठीक है जल हानी की प्रक्रिया है next question देखी क्या है कोश्चन नमरं 15물 15 ध्याफ का जल बिंदू के रूप में जल की हानी क्या कहलाती है तो जल बिंदू के रूप में जल की हानी बिंदू स्तुराव कहलाती है ठीक है बिंदू स्तुराव कहलाती है आगे देखिए कुशन नमर 16 क्या है कुशन नमर 16 है अपकम वास्पोत सर्जन में होता है वास्पोत सर्जन में प से पानी वास्प के रूप में निकलता है वास्पोत सर्जन में आगे देखिए दोस्तों कोशन नंबर 17 कोशन नंबर 17 है आपका वास्पोत सर्जन मापी यंत्र है वास्पोत सर्जन मापी यंत्र है तो वास्पोत सर्जन मापी यंत्र को कहते हैं पोटो मीटर ठीक है पोटो म कहते हैं आपको यह उन्त्र वेड़ा अगर इस पेशल वीडियो आपको चाहिए हो अलग से इस सभी टाइप के मगर एक वीडियो में ही आपको चाहिए कि जितने भी यह उन्त रहे मैं यह बता सकते हैं मैं इसके लिए इउडियो बना दूँगा आगे दिखीक्ष्ट नमरे 18 क्या है पौधे में वासपूर्थ सर्जन की क्रिया किसमे होती है पौधे में वासपूर्थ सर्जन की क्रिया किसमे होती है तो पूरा रोग ठीक है पूरा पौधा ठीक है पौधे में वासपूर्थ सर्जन की क्रिया किसमे होती है पूरे पौधे में ठीक आगे देखिए कोश पोट सर्जन अधिक तेजी से होता है, होती है, तो निम्न नमीवा उचातापमान, ठीक है, निम्न नमीवा उचातापमान, आगे देखिए, कोशन नमर 20 क्या है, पतियों के दो मुख्य कार होते हैं, पतियों के दो मुख्य कार होते हैं, कौन-कौन से, प्रकास संसलेशन और वासपोत सर्जन ठीक है, प्रकास संसलेशन और वासपोत सर्जन पत्तियों के दो प्रमुख कारे होते हैं, कोशन नमबर 21 देखेंगे, कोशन नमबर 22 है तो उस्तों आपका, पौधे में होने वाली क्रियाओं में से एक जो इनका तापमान कम कर सकती है, पौधे में होने वाल नेक्स्ट कोशन देखे क्या है, 22. Sek熩ीरा के फौलतुरूप, पौधो में Oxygene का निकास एक carbon dioxide का absorption होता है. तो इसका अंसर आपका, प्रकास doesal के क्रिया में carbon dioxide का absorption होता है. Next question देखे क्या है, 23. 23 question आपका, प्रकास doesal के लिए किसकी ज़़ुरत होती है? प्रिकास translation के लिए किसकी जरूरत होती है तो इसका अंसर पता है आपको कि उसमें जल, पनड़हरित, धूप इन तीनों की जरूरत पड़ती है प्रिकास translation की क्रिया के लिए ठीक, आगे देखिए question number 24 क्या है question number 24 है आपका प्रकास translation की क्रिया में क्या बाहर निकलता है प्रकास translation की क्रिया में oxygen जो है वो बाहर निकलता है उपर मैंने आभी आपको कोशिन बर्म बताया था 22 कोशिन बताया था कि किस क्रिया में carbon dioxide का absorption होता है ठीक है carbon dioxide का absorption होता है तो जो carbon dioxide होती है उसका absorption होता है और जो बाहर निकलता है वो होता है oxygen अगला देखिए question number 25 क्या है निम लिखित में से कौन सा कथन असत्य है तो कथन देखिए यहां पहला क्या है यह option प्रकास translation सूर्य के प्रकास में होता है यह बात सही है दूसरा क्या है प्रकास translation में CO2 का उपयोग होता है नहीं होता है ठीक है O2 O2 का प्रियोग नहीं होता है प्रकास translation की करिया में ठीक प्रकास translation में O2 बाहर निकलता है ठीक है यह आपका सही होगा कि जो O2 है आपका oxygen यह बाहर निकलता है आपकी सारे options हैं सिर्फ C option आपका गलत answer है Next देखिए क्या है? Question No.26 प्रकास संस्लेशन की प्रक्रिया का प्रथम चलन होता है? Next question देखिए क्या है? 27 P्रकास संस्लेशन की दर सबसे अधिक होती है? प्रकास這是甚lar की सबसे अधिक कब होती है जब लाल रंक के प्रकास है ठीक है जब लाल रंक 90 का प्रकास होता है तो प्रकासलेशन, की सबसे अधिक उती है आगे देखिए और ट्र duy्षें कोश्चे नमर्ड 28 क्या है अब कोश्चेन नम्र 28 आपका प्रकास ultrasound की दर सबसे सबसे कम होती है प्रिकास संसलेशन की दर सबसे कम कब होती है जब बैगनी रंग के प्रिकास होगा तो आपका प्रिकास संसलेशन की दर सबसे कम होती है ठीक है बैगनी रंग के प्रिकास में यह दर कम होगी और लाल रंग के प्रिकास में यह दर अधिक होगी आगे हाले रंका-पदास जो पधू में प्रिकाहस संस्लेशन के रिया करता है वहाँ लूरो क्या है रहे देखैंब कुछ नमर्ठी क्या है इक प्रिकाहस संस्लेशन होता है केवल दिन में दिन में दोप की रोशनी होगी और तभी होगा आगे देखिए कुछन में 31 क्या है प्रकास संसलेशन के लिए प्रकास संसलेशन के लिए कौन सी गैस आवश्यक है कौन सी गैस आवश्यक है तो इसका अंसर आपका photosynthesis, photosynthesis जो होती है वो बाध्यवा पेड़ का खाना त्यार करने की प्रक्रिया होती है आगे देखेंगे, question number 31 क्या है, question number 33 question number 33 क्या है, chlorophyll में कौन सा परफिर्ण होता है chlorophyll में कौन सा परफिर्ण होता है, तो इसका अंसर है आपका magnesium मेगनेशियम उसमें होता है क्लोरोफिल में आगे देखेंगे कोशन नमबर क्या है कोशन नमर 34 क्या है सरवाधिक प्रकास संसलेशी क्रिया कलाब कहां चलता है सरवाधिक प्रकास संसलेशी क्रिया कलाब जो है वो प्रकास के नीलेवा लाल छेतर में चलता है ठीक है नीलेवा संसलेशन का अंतिम मुदपाद कौन सा है कार्बो हाइडरेट ठीक है प्रकास संसलेशन का अंतिम मुदपाद कार्बो हाइडरेट है नेक्स स्कूर्शन देखी क्या है कुछ नमा 36 निम्नांकित उर्जा रुपांत्रों में से किसके द्वरा प्रकास संसलेशन की कोशिन क्या है आपका निमझांकित अरुज़ा-रुपांतोर्म में से किसके द्वारा प्रकास Consigliation की kriya संपादित होति यानिकि प्रकास की क्रिया कैसे संपादित होती है तो प्रकास से रसानिक अरुज़ा में आगे देखेंगे, question number 37 क्या है, प्रकास translation में पर्ण हरित की भूमिका है, प्रकास का अवसोशन, ठीक है, प्रकास का अवसोशन करना है, पर्ण हरित की भूमिका, आगे देखें, question number 38 क्या है, question number 38 है आपका, प्रकास संसलेशन में पौधे कौन सी गैस का आउचूशन करते हैं प्रकास संसलेशन में पौधे कौन सी गैस का आउचूशन करते हैं तो इसका अंसर है आपका oxygen इसका अंसर है आपका आउचूशन करते हैं पूछा जा रहा है मतलब कौन सी गैस जरूरी होती है तो इसका अंसर है आपका करवंड़ाई ऑक्साइड ठीक है करवंड़ाई ऑक्साइड नेक्स कुशन देखे क्या है कोशन नमबर 39 क्या है तो कुशन अमर 3039 प्रकास संसलेशनल में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है तो अने बताया था भी आपको कि जो ऑ प्रकास संसलेशन के समय निकलने वाले गैस जो है कौन सी होती है ऑक्सीजन होती है चैक नेक्स स्कूशन होती है जो आपकी प्रकास शनुरस्टीज ऑस गोंती है आगे इतके संचलेरिं में क्लोरोप्लास्ट में होता है यह उन्यक्त छोचेर शच्वोचार काम दम सावीक क्या है किई वोता है हैं इसे जब्लेयण जिसमें सरकरा तता वसा का अउसिगया होता हैं ऐसी जैविक क्रिया जिसमें सरकरा तथा वसा का आक्सी करण होता है तथा उर्जा मुक्त होती है क्या कहलाती है स्वसन ठीक है ऐसी एक जैविक क्रिया जिसमें सरकरा और वसा का आक्सी करण होगा और उर्जा मुक्त होती है तो वो क्रिया स्वसन कहलाती है next question देखी क्या है question number 45 question number 45 है आपका स्वसन मापन का यंद्र कहलाता है स्वसन मापन का जो यंद्र होता है उसे क्या कहते है Respirometer option D आपका answer होगा Respirometer ठीक है Respirometer तो यह थे आज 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 आपके 45 question इस पादप कारेकी से अब आपका इसके आगे जितने भी questions हम कराएंगे ये इस lecture के बाद से बहुत ही ज़्यादा important हो जाते हैं और इस side से question starting से अब तक थोड़ा सा कम पूशे जाते हैं लेकिन इसके बाद से जो भी question होगे वो बहुत ही ज़्यादा पूशे जाते हैं तो इन्हें आप बहुत ही अच्छे से करिए दोस्तों और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ताकि आपको notification मिलता रहे है और ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने next lecture में हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने गूटल परिवर में और आप लूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक से biology topic कर रहे हैं हमारे साथ इससे पहले मैंने आपको computer और physics total complete करा दिया है दोस्तों physics जो मैंने questions कर रहे हैं वो सभी exams के लिए बहुत ही important है तो आप उन सभी videos का link हमारे description में देख सकते हैं जो मैं करा रहा हूँ इस biology की playlist भी आपको link में मिल जाएगी description में और आप इसे बहुत ही अच्छे से revise जरूर कर दिये दो बार तीन बार दो बार तीन बार revise करने के बाद आप पाएंगे कि आपको सभी questions आ रहे हैं ठीक है तो अच्छे से जरूर इसे करिए और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर दें ताकि आपको notification हमारे videos का मिलता रहे और आप videos को like करना भी मत भूलि देगा तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और मैंने लास्ट टाइम आपको 45 questions कराये थे पादपकारी की topic से मैंने बता दिया जैसके और यह 45 questions जो आपका था वो था आपका respirometer ठीक है respirometer के सीच के लिए स्टार्ट करते हैं अब 46 questions से 46 से आपका carbon dioxide gas मुक्त होती है carbon dioxide gas कहां से मुक्त होती है स्टार्ट के अंतर्गत carbon dioxide gas मुक्त होती है next question देखी क्या है 47 रात्री में व्रच्छों के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती है क्योंकि यह रात्री के समय CO2 छोड़ते हैं ठीक है रात्री के समय व्रच जो है वो CO2 छोड़ते हैं इसलिए ऐसा का जाता है कि रात्री के समय उसके नीचे नहीं सोना चाहिए आगे ATP adenosine triphosphate होता है ठीक है ATP का full form जो होता है ATP किसे कहते हैं तो यह इसका इसे कहते हैं यह adenosine triphosphate कहलाता है ठीक है adenosine triphosphate आगे देखिए question number 49 क्या है आपका question number 49 है आपका इसमें तूटल हम आपको 85 questions कराएंगे आज ठीक यानि कि 45 किसले lecture में और 40 questions आज 49 question देखिए क्या है 49 है आपका आणय आकसी सोसन में अन्तिमुत्पाद होता है inoxy 30 में इ्ठाइल अलकोहल जो है वो आपका अन्तिमुत्पाद होता है ठीक है अग और 30 इंद्विस्विस्विस्विस्विसण का अंतिमुत्पाद होता है आगे देखिए question number 51 क्या है question number 51 है आपका भूमी में अधिक गहराई पर बोए गए बीज प्राया अंकुरित नहीं होते हैं क्योंकि भूमी में अधिक गहराई पर बोए गए बीज प्राया अंकुरित नहीं होते हैं क्यों ऐसा किसलिए क्योंकि इन्हें वायू नहीं मिल पाती है ठीक है क्योंकि इन्हें वायू नहीं मिल पाती है आगे देखिए कोशिका के भीतर सुसन का केंद्र होता है कोशिका के भीतर सुसन का केंद्र क्यों सा Microchondria ठीक है सुसकोसिका के भीतर सुसन का केंद्र Microchondria को कहते है नेक्स कोशन देखिए क्या है 53 Glycosis Glycolysis का अंतिमुतपाद होता है Glycolysis का अंतिमुतपाद कौन सा होता है यह है आपका Pyruvik 암ल ठीक है Pyruvik 암ल को glycolysis का अंतिमुत्पाद कहा जाता है आगे देखिए, कोशे नमबर 54 क्या है निम्न में से कौन सा पादाफ हर्मोन है कोशे नमबर 54 निम्न में से कौन सा पादाफ हर्मोन है तो जो साइटो कोईनीन है ये पादाफ हर्मोन है ठीक है, साइटो काईनीन आगे देखिए question number 55 क्या है 2,4D है ये क्या है एक तरह का ये खरपतवार नाशी है खरपतवार को नश्ट करने के लिए एक तरह का एक तरह का दवा है ठीक है आगे देखिए question number 56 56 question क्या है हर्मोन के संबन्द में निम्ण में से कौन सा कथन सही है हर्मोन के संबंद में निम्द में से कौन सा कत्थन सही है तो आईए देखते हैं को option नमर ए क्या है यह एक विशेश कार्बनिक योगिक है जो लगू मातरा में व्रद्धितरा उपापचाई क्रियाओं को प्रभावित एवं नेंतित करते हैं तो पहला भी सही है कौन सा कत्थन सही है पहला सही है दूसरा देखिए क्या है इन्हें व्रद्धि नियंतरक पदार्थ भी कहते हैं सही है हर्मोन को व्रद्धि नियंतरक पदार्थ कहते हैं सही है तीसरा क्या है इसका प्रभाव विभिन सांद्रता और विभिन अंगों पर अलग-अलग पड़ता है C option भी आपका सही है D option आपका उप्युक्त सभी कथन सही है यानि कि यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा option D यानि कि उप्युक्त सभी कथन सही है चलिए, नेक्स कोशन देखिए, 57 कोशन क्या है, इंडोल, एसिटिक अमल क्या है, आक्सिन, ठीक है, इंडोल, एसिटिक अमल, आक्सिन है, नेक्स कोशन देखिए, 58 कोशन, 58 है आपका, आक्सिन से संबंदित कौन सा कथन सही है, इसके करनल पौधों में सीर्स प्रमुकता हो ज तो आपका यहां पर भी उप्युक्त सभी हो जाएगा यानि की सारे ऑप्शन इसमें सही है नेक्ष देखिए क्या है किस पादफ हर्मोन के छलकाउ से अनिशेक फल का फल प्राप्त किये जा सकते हैं तो इसका अंसर आपका ऑक्सिन ठीक है आपक्सिन पादफ हर्मोन के छलकाउ से अनिशेक फल प्राप्त किये जा सकते हैं नेक्ष कोशन देखेंगे हम लोग क्या है 60 कोशन निम लिखित में कौन सा हर्मोन पादफ कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेरित करता है जिससे पादफ प्रकास की और मुड़ा हुआ प्रतीत होता है एक बार कोशन को फिट से देखेंगे क्या है निम लिखित में से कौन सा पादफ हर्मोन कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेरित करता है जिससे पादफ प्रकास की और मुड़ा हुआ प्रतीत होता है तो इसका अंसर है आपका ऑक्सिन जो है वो ऑक्सिन के कर अमना उसर अंसर मेना जो खादफ प्रकास की और मुड़ा हुआ प्रतीत होता है कोशिकाओं का विभाजन में मदद करने वाला पादफ हर्मोन है कोटो कौन सा है cytokinin, ठीक है, कोशिका अभी भाजन में मदद करने वाला पादाप हर्मोन cytokinin है, ठीक है, next question देखे, क्या है question number 62 question number 62 आपका, निमलिखित में से, कौन सा पादाप हर्मोन बीजों को सुशूप तवस्था में रखता है, तथा पत्तियों के विलिगन में मुख्य भूमी का निभाता है, कौन सा पादाप हर्मोन बीजों को सुशूप तवस्था में रखता है, तथा पत्तियों के विलिगन में मुख्य भूमी का निभाता है, तो इसका अंसर आपका ओक्सिन, ठीक है, इसका अंसर क्या है आपका 62 का option A oxygen आगे देखिए question number 62 62 का answer आपका oxygen नहीं होगा यहाँ पर मैंने गलत आपको खुशन शमझ नहीं पाया इसमें आपको पूछा जा रहा है कौन सा पादफ हर्मोन वीजों को सुसुत अवस्था में रखता है तथा पतियों के विलिगन में मुख वोमिका निभाता है तो जो इप्सिसिक एसीड है इप्सिसिक एसीड यह आपका उसे सुसुत वस्था में रखता है तथा पतियों के विलिगन में मुख भूमिका निभाता है ठीक है आगे देखिए question number 63 question number 63 देखिए आप लोगों को पढ़ाने के बाद भी अगर किसी questions में doubt हुआ करे तो अगे देखिए question number 63 क्या है निमलिखित में से कौन सा एक प्राकरतिक फल पकाने वाला हर्मोन है कौन सा एक प्राकरतिक फल पकाने वाला हर्मोन है तो एथलीन जो है आपका एक प्राकरतिक फल पकाने वाला हर्मोन है एथलीन अगे देखिए question number 64 question number 64 क्या है प्रकाशन उवर संचलन नियंत्रत किया जाता है नेक्ट कुछन देखिए क्या है कोशन नमर 65 पादप फ्रद्धी हर्मोन जिब्रेलिन किससे निकाले जाते हैं जिब्रेलिन किससे निकाले जाते हैं कवक से निकाले जाते हैं ठीक है पादप फ्रद्धी हर्मोन जिब्रेलिन कवक से निकाले आगे देखिए कोशन नुम्बर 66 she affirming में से कॉन एक खऱपतवार मारक नियुंड होता है तो टों फोल डेस डिए परकार का खऱपतवार मारक होता है लेक्स्ट कीि क्वाइब 67 आपको सिस डिसा बने पाधप व्रिद्धी अनुमापन के साथ किस भारती विग्यानिक का नाम जुड़ा है, तो इसका अंसर है आपका JC Boss, ठीक है, JC Boss का नाम जुड़ा हुआ है, पाधप व्रिद्धी अनुमापन के साथ, next question दिखी क्या है, question no 68, question no 68 है आपका, निम्न में से किस पिगल को अपनी व्रद्धी के लिए सरवाधिक मात्रा में जल्गी आउसकता होती है सरवाधिक मात्रा में जल्गी आउसकता किसे होती है यूके लिप्टस ठीक है यूके लिप्टस को अपनी व्रद्धी के लिए सरवाधिक मात्रा में जल्गी आउसकता होती है आगे देखिए कुशन नमब कुशन देखिए 70 कुशन क्या है पौधो में व्रद्धी होती है जीवन पर्यंत केवल निश्चित अवधी तक या रुक रुक कर या जीवन भर तो पौधो में व्रद्धी जीवन पर्यंत होती है ठीक है पौधो में व्रद्धी जीवन पर्यंत होती है अगे देखिए कुश क्या कहते हैं, तो इसका अंसर है आपका सिग्मा, सिग्माईड वक्र, इसे कहते हैं सिग्माईड वक्र, एक बार कोशन को फिर से देख लिजाए समय और आकार के संदर्म में होने वाली व्रध्धी को ग्राफ पर अंकित करने पर इसके आकार का वक्र बनता है जिसे कहते हैं सिगमाईड वक्र ठीक है next question देखें 72 question क्या है पौधों की लंबाई में व्रध्धी के लिए आवश्यक नहीं है तो जो sodium होता है वो पौधों की लंबाई में व्रध्धी के लिए आवश्यक नहीं होता ठीक है आगे देखें question number 73 question number 73 है आपका पौधों की व्रधी पौधों की व्रधी गतियां जो प्रकास उद्धीपन के कारण होती है उन्हें कहते हैं पौधों की व्रधी गतियां जो प्रकास उद्धीपन के कारण होती है उन्हें क्या कहते हैं तो इसका अंसर है आपका उसे हेलियो ट्रॉपिज्म कहते हैं ठीक है? पौधों की वरद्धी गतियां जो प्रकास उद्धीपन के करणा होती है उन्हें हेलियो ट्रॉपिज्म कहते हैं नेक्स्ट टोशन देखे कहा है कोशन नमबर 74 बाह उद्धीपनों को द्वारा प्रेरित पादप गति कहलाती है बाह उद्धीपनों द्वारा प्रेरित पादप गति क्या कहलाती है? तो इसे कहते हैं कमपानु कुंचन ठीक है? इसे कमपानु कुंचन कहते हैं बाह उद्धीपनों द्वारा प्रेरित पादप गति को कंपानु कुंचन गती कहते हैं next question देखे गया है question number 75 चुई मुई की पत्ती में गती होती है चुई मुई की पत्ती में कंपानु कुंचन गती होती है ठीक है चुई मुई के पाधे में भी कंपानु कुंचन गती होती है आईए question number देखेंगे question number 76 Q76 है आपका,ast पर्ष करने पर, छूई मुई पौदे की पतियों मुर्जा जाती है, क्यों? ऐसा क्यों होता है? तो इसका कराणा है, आपका, पन्णाधार का इस्वीति दाब बदल जाता है, ठीक है? पन्णाधार का इस्वीति दाब बदल जाने के करना, चुई मुई की पधों की पत्तियों को चुने पर वो और जहा जाती है next question देखिए क्या है question number 77 सूर के प्रकाश की ओर बढ़ते हुए प्ररोह का मोणना कहलाता है सूर के प्रकाश की ओर बढ़ते हुए प्ररोह का मोणना क्या कहलाता है इसका answer है आपका heliotropism next question देखिए क्या है question number 78 question number 78 है आपका किसी आधार के चारो और मटर के प्रतान का लिपटना एक अच्छा उधारान है किस चीज का यह है आपका इस पर्षनाव वरतन का किसी आधार के चारो और मटर के प्रतान का लिपटना एक अच्छा उधारान है किस चीज का इस पर्षणानु वरतन का ठीक है आगे दिखे कोश्चन अमर्श 79 क्या है संडियू तथा वीनस फ्लाइट ट्रैप कीड बच्छी पौद़ों में गती होती है संडियू तथा वीनस फ्लाइट ट्रैप एक तरह के कीड भच्ची पौदे होते है इनमें किस आपका इसमें भी आपका इस परशनानु कुंचन होती है ठीक है इसमें भी इस परशनानु कुंचन गती होती है आगे देखेंगे कुछ नमर 80 क्या है जड़े धनात्मक भूम्यानु वर्थन होती है जड़े धनात्मक पॉजिटिव जियो ट्रॉपिज्म होती है कभी-कभी स आगे देखिए, question number 81 क्या है आपका, question number 81 है आपका, मरदा दौरा, मरदा दौरा, जल के अफसोचन से सम्मझ्दित सिध्धान्त क्या है, तो इसका अंसार हो जाएगा आपका, ये है, केशी का क्रिया, ठीक है, केशी का क्रिया, जल से जो अफसोचन करता है पौदा, अब पानी को उसे कहते हैं केशी का क्रिया आगे देखिए कोशन नमबर 82 क्या है कोशन नमबर 82 है आपका जिस रूप में पौधे नैट्रोजन प्राप्त करते हैं वहाँ है वहाँ नाइट्रेट कराता है ठीक है वहाँ है नाइट्रेट रहला है कोशन 83 क्या है पौधे में पत्ते के प्रेश्ट पर पाए जाने वाले लगु छिद्रों का नाम है उसे रंद्र भी कहा जाता है आगे देखिए question number 84 क्या है question number 84 है आपका बौने पौधे को किसके अनुप्रयोग से लंबा किया जा सकता है तो इसका अंसर है आपका cytokinin के अनुप्रयोग से लंबा किया जा सकता है लास्ट question और 85 question है आपका पसवों में हीमोग्लोबिन के सदरश्य पौधो में कौन सा अनुप होता है तो इसका अंसर है आपका chlorophyll ठीक है इसका अंसर क्या है आपका chlorophyll option D आपका अंसर हो जाएगा last वाले question का last question 85 का क्या है पसवों में हीमोग्लोबिन के सदरश्य पौधों का पौधो में कौन सा अनुप होता है chlorophyll होता है तो दूस्तों ये था आपका आज 85 total question आज 40 और इससे पहले वाले में 45 question total 85 हो गया पादप कारी की topic से तो ये भी आपक question में आपसे कराएंगे पादप रोग plant diseases यानि कि धान के जैसे question होता है कि धान के रोग में खैर रोग किसके कारण होता है चाय में लाल रश्ट रोग किसके कारण होता है करनाल बंट एक तरह की बिमारी है कि सीज की तो करनाल बंट गेहूं की बिमारी है तो पौधों में र रोग होते हैं विमारी कौन सी होती है किसके कारण तो मिलते हैं अपमें नेक्ट लेक्टर में ख्याल रखिए अपना चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा ठीक है थैंक्यू हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने गूक्ट परिवर में और आप लूसेंट अब्जेक्टिव बुक से बाइलोजी टॉपिक कर रहे हैं हमारे साथ और मैंने आपसे इस लेक्चर में पादप रोग पढ़ाने को कहा था इसमें सभी टाइप के कुस्टन्स होंगे जो मैंने बहुत ही अच्छा से करिए दोस्तों और मैंने जो अपना बाइलोजी टॉपिक का प्लेलिस्ट बनाया है और जो फिजिक्स और कंप्यूटर की प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है तो जिन लोगों ने अभी वीडियो को नही किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हमारे वीडियो का और आप वीडियो को लाइक करना भी मत भूलिएगा और आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं हमारे कोर्स को लेकर हमारे वीडियो को लेकर हमारे content questions को लेकर जो भी आपके doubts हो आप comment करना भी मत भूलिएगा और इसे अपने दोस्तों में share जरूर करिएगा आईए start करते हैं फिर आज का lecture तो दोस्तों आईए आज करते हैं पादप रोग पादप रोग टॉपिक मैंने डाला है जैसे कि thumbnail में तो plant diseases इसमें सब भी प्रकार के जो भी पौधों में रोग होते हैं वो सारा इसमें cover हो जाएगा आपका इस वीडियो के लामा बाकी फिर आपको करने की जरूरत नहीं है केसी भी biology के topic में पादप रोग जितने भी पौधों के हैं वो सब पाफूंदी दूसरा question देखी क्या है दूसरा question आपका पौधों को रोग पृतिरोधी बनाया जाता है पौधों को रोग पृतिरोधी बनाया जाता है कैसे जंगली जंगली किस्म से प्रजिनन कराके ठीक है पौधों को रोग पृतिरोधी जंगली किसम के पौधों से प्रजिनन कराके बनाया जाता है आगे देखिए कोशन नमर 3 क्या है कोशन नमर 3 है आपका हरित बाली रोग किस फसल से संबन्दित है तो जो हरित बाली रोग है ये आपका बाजरा से संबन्दित है ठीक है हरित बाली रोग बाजरा से संबंदित है फूर्थ कोशन देखिए क्या है कोशन नमबर फूर टिकका रोग किस फसल से संबंदित है टिकका रोग मुंफली से संबंदित है आगे देखिए कोशन नमबर फाइफ क्या है कोशन नमबर फाइफ है आपका धान का प्रसिद जस्ता की कमी के कारण होता है जस्ता की कमी के कारण होता है दोस्तों वीडियो में आपको देखने के बाद एक बार में जैसे नहीं आद हो रहा है तो आप उसे एक बार पुरा बहुत अच्छे से देखिए दो बार पुरा अच्छे से खुद देखिए जो मैं आंसर मार करता ह हो उसके बाद दो बार देखने के बाद जब और देखा करिए तो था मेरे लिए तब आप वीडियो को pause करके आप खुद आंसर देने की कोशिस करेंगे, आप खुद देखेंगे कि आप कम से कम 95% आंसर खुद करेंगे, ठीक है, तो इसे दो बार जरूर देखें, और हम चाहिते हैं कि जदा जदा आपको एक बार में ही याद हो जाए, और पूरा ध्यान वी कि तब ही आपको उसका benefit मिलेगा, वन्हा आपका देखने का कोई मतलब नहीं है, आप लोग YouTube पर इतनी वीडियोस देख डालते हैं, एक एक घंटे की उसमें आपको, आप देखेंगे एक घ्र घंटा, लेकिन आपको questions कितने में लेंगे, सिर्फ 25, है ना, लेकिन मैं आपको इतने कम टाइम में इतनी वीडियोस दे रहा हूं, तो आप उसे कम से कम जब दो बार देखेंगे, तो आपको उसका benefit खुद मिलेगा, आगे देखी question number 6, question number 6 है आपका, चाय में लाल रष्ट रोग किस से करान होता है, चाय में लाल रष्ट रोग होता है आपका, हरे सहवाल के करान, ठीक है, चाय में लाल रष्ट रोग हरे सहवाल के करान होता है, आगे देखी question number 7 क्या है, नीबू का कैंकर रोग किस से होता है, नीबू का कैंकर रोग जिवानू से होता है, ठीक है, नीबू का कैंकर रोग जिवानू से होता है, आगे देखी question number 8 क्या है, question number 8 है मिली बग किस फसल से संबन देत है मिली बग किस फसल से संबंदित है तो सरसों से ठीक है मिली बग सरसों से संबंदित है आगे देखे कोश्च नमर 10 क्या है कोश्च नमर 10 है आपका पौधों का आर्ध पतन रोग किसके कारण होता है पौधे का आर्ध पतन रोग किसके कारण होता है तो इसका अंसर आपका पीथियम डिबैरियेनम ठीक है पौधे का आर्ध पतन रोग पीथियम डिबैरियेनम के कारण होता है आगे देखें कोशन नमर 11 क्या है कोशन नमर 11 है आपका अगनी नीर्जारोग किस से सम्बंदित है अगनी नीर्जारोग सेप से सम्बंदित है ठीक है अगनी नीर्जारोग सेप से सम्बंदित है कोशन नमर 12 देखें क्या है कोशन नमर 12 गन्य का लाल सनांध किसके करण बनती है तो इसका अंसर है आपका कॉले टूटराइकम फैले केटम ठीक है कॉले टूटराइकम और फैले केटम के करण बनती है अप्शन आपका अंसर होगा गन्य की लाल सनांध कॉले टूटराइकम और फैले केटम के करण बनती है नेक्ट कॉशन देखी क्या है कॉशन नमर 13 कॉशन नमर 13 है आपका मुंग फली में होने वाले टिक्का रोग के लिए उत्तरदाई कवक है मुंग फली में होने वाले टिक्का रोग के लिए उत्तरदाई कवक कौन सा है तो इसका अंसर है आपका अप्शन A सर्कोस पोरा परसोनेटा मुंग फली में होने वाले टिक्का रोग किसी करण होता है सर्कोस पोरा परसोनेटा ठीक है नुगफली का टिक का रोग सरकोस्पोरा परसोनेटा आगे देखिए कोशे नमबर 14 कोशे नमबर 14 है आपका निम्लिखित में से किस कवक के कारण बाजरे में ग्रीन इयर रोग होता है बाजरे में ग्रीन इयर रोग किसे कारण होता है बाजरे का ग्रीन इयर रोग इसकेलरे इस्पोरा ग्रेमी कोला के कारण होता है इसकेलरे इस्पोरा ग्रेमी कोला के कारण होता है ठीक है बाजरे का ग्रीन इयर रोग इस केले रो, इस पोरा, ग्रेमी कोला के कारण होता है ठीक है, चार-पांच बार आप खुद बोलेंगे जैसे कहीं नोट करके, दो-तिन बार रिवाइस करेंगे आपको खुद याद हो जाएंगे सारी चीजे एक बार में आपको कोई चीज नहीं याद होगी अपने A, B, C, D याद करी थी, वो भी आपको एक बार में नहीं याद होगी थी, है नो आके देखिए, कुश्चन नमबर 15 कुश्चन नमबर 15 क्या है आपका आलू में होने वाले उत्तर भावी अंग मारी रोग के लिए उत्तरदाई का वक है तो इसके लिए उत्तरदाई का वक है आपका ठीक आगे देखिए, कुश्चन नमबर 16 कोश्चन नमबर 16 है आपका citrus canker है citrus canker क्या है नीबू का एक रोग है ठीक है citrus canker एक नीबू का रोग है आगे देखिए question number 17 question number 17 है आपका निम लिखित में से कौन कवक जनित पादप रोग नहीं है कौन सा कवक जनित पादप रोग नहीं है तो जो तमबाखू का मोजेक रोग होता है वो कवक जनित पादप रोग नहीं है ठीक है option D आपका होगा यहाँ पर answer आगे देखिए question number 18 question number 18 क्या है आपका ring रोग के नाम से जाना जाता है ring रोग के नाम से जाना जाता है किसे सैथिल रोग सैथिल रोग को ring रोग के नाम से जानते है ठीक आगे देखिए question number 19 question number 19 है आपका आलू में black heart का कारख कौन है आलू में black heart का कारख oxygen की कमी ठीक है oxygen की कमी के कारण उसमें black heart होता है आगे देखिए question number 20 क्या है question number 20 कौन एक सही सुमیलित नहीं है कौन एक सही सुमेलित नहीं है तो इसमें कि object क्या है पहला option देखेंगे धान हरित बाल धान हरित बाल तो धान में हारित बाल नामक बिमारी नहीं होती है पहला previous option है जो कि आपका सही सुमेलित नहीं है और आपको बिमारी आप याथ कर रहे है इस वीडियो को देनकने का परपस आपका क्या है कौन से पौधर में कौन से बीमारी होती है ठीक है तो आप इसमें वो देख लीजे सारे कि किसमें कौन से बीमारी नहीं होती है आपका देखने का परपस वीडियो को यही है तो आप जैसे कि यहाँ पर दिया है 20 question में क्या है कि निमलेखित में कौन एक सुमेलित नहीं है तो यह तो आपने यहाँ पर देख लिया कि हाँ धान हरित बाल से समंदित नहीं है लेकिन कौन किसे समंदित है अब इसे याद करिए यहाँ पर तो यहाँ पर जो B option है बाजरा अरगट, बाजरा, अरगट, यह सही सुमेली था यहाँ पर, ठीक है, तो आप इसे याद रखिए कि हाँ, अरगट, बाजरे में अरगट नाम की बिमारी होती है, यह आप याद रखिए, और मैं बाजरे की एक बिमारी और होती है, जिसे कहते हैं, green ear, ठीक है, बाजरे में एक POUDRI, MILDU नान की भीमारी होती है। यह याद रखी है। मतर में POUDRI, MILDU नान की भीमारी होती है। इसे याद रखी है। Option D है आपका चना, चना में उक्ठा यानि की विल्ट, उक्ठा विल्ट नाम की बिमारी हो दिया है, इसे भी आप याद रखिए, UPPCS का question है यह आया हुआ, दुबारा आएगा, इस बात में कोई सक नहीं होना चाहिए आपको, कोईशन रिपीट होते हैं, एक्जामस में और आएंगे भी, जो कि कोईशन लिमिटेड है, विमारियां लिमिटेड है, चीज़ें रिपीट होती है, आगे देखिए, question number 21, question number 21 है आपका करनाल बंट एक बिमारी है, करनाल बंट की श्रीए बिमारी है, गैहूं की, ठीक है, करनाल बंट गैहूं की बिमारी है, लाश्ट कुशेशन देखी आज का क्या है कुशेशन नबर 22 गेहुं से सम्मंधित रष्ट, रोग पर कारवाई करने वाले वैज्यानिक हैं केसी मेहता तो दोस्तों ये था आपका आज का लेक्चर पाधब रोग यहां से कम्पलीट हो गया है और इसके बाद का लेक्चेर हमारा होगा पादक उतक, प्लांट टिशूर इसमें कुशन्स होंगे कि साखाओं में पतियां जड़ जाती हैं किसके कारण, यह सारी टाइप के कुशन्स होंगे जो कि इंपॉर्टन्ट है आपके सभी एक्जाम्स के लिए ठीक है, तो आप वीडियोज को देखते रहिए अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए और कैसा लग रहा है आपको इन वीडियोज में कुशन्स आपको समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा और मैं सभी कमेंट्स पढ़ता हूँ और उनका रिपलाई भी करूँगा आप वीडियोज को लाइक भी जरूर करिएगा और चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलिएगा ख्याल रखी अपना, मिलते हैं अपने नेक्स लेक्टर में, थैंक यूँ हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने गुरुकल परिवार में और आप लूसेंट अब्जेक्टिव बुक से बायलोजी टॉपिक कर रहे हैं हमारे साथ इससे पहले मैंने आपको फिजिक्स और कंप्यूटर कंप्लीट करा दिया है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आपको मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर वहां से सभी प्लेलिस्ट कर लिंक देख सकते हैं उन्हें आप जरूर बहुत ही अच्छे से करिए क्योंकि वह सभी एक्जाम्स में पूछे जाएंगे और पूछे भी गए है तो आज हम कराएंगे आपको पाधप उतक टॉपिक 21 कुश्टन होंगे इसमें ये भी सभी एक्जाम्स के लिए बहुत ही इंपोर्टन है अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू कर ले वीडेयो को like करना, share करना बिल्कूल ही मत भूलेगा और आप comment section में comment भी कर सकते हैं जो भी आपके सुझाओं हुँ हमारे courses को लेकर आपके जो भी doubt हो questions को लेकर comment करना भी मत भूलेगा तो आईए start करते हैं आज का lecture तो आईए देखते हैं पहला question क्या है पादब उतक topic है इसमें पहला question क्या है वह उतक जो दिर्तियक व्रधी के लिए उतरदाई है उसे कहते हैं cambium ठीक है नेक्स question देखिए क्या है question number two व्यापारी कॉर्ग प्राप्त होती है व्यापारी कॉर्ग किसे प्राप्त होती है कॉर्ग cambium से ठीक है व्यापारी कॉर्ग प्राप्त होती है कॉर्ग cambium से ठीक नेक्स question देखिए क्या है question number three question number three है आपका पौधो में फ्लोईम मुखिता उत्तरदाई है पौधो में फ्लोईम मुखिता उत्तरदाई है किसके लिए तो इसका अंसर है आपका जल वहन के लिए ठीक है नहीं फ्लोईम पूछ रहा है आपसे फ्लोईम तो फ्लोईम होता है आपका आहार वहन के लिए ठीक है, flowem होता है आपका आहर वहन के लिए और question number 4 में पूछ रहा है आपसे पिर पौदों में जाइलम मुखिता किसके लिए जिम्मेवार है तो जाइलम जो है आपका वो जल वहन के लिए होता है ठीक है, जाइलम जल के लिए और flowem आहर के लिए या फल के लिए आगे देखिए कोशन नमबर 5 क्या है कोशन नमबर 5 है आपका एक वरच्छी की आयू का पता किसके दुरा लगाया जाता है एक वरच्छी की आयू का पता उसके वार्शिक वलियों की गिंती करके उसके वार्शिक वलियों की गंती करके लगाया जाता है ठीक है आगे देखिए क्योच्प नबर 6 जिक्स क्या है क्योच्प नबर 6 है आपका वायू तक किन पौधां में पाया जाता है तो वायू तक जो है आपका हाइडरो फ्राइटस पर जाती की जितने पौधे होते हैं उसमें पाया जाता है ठीक है वाई उतक हैड्रो फाइड्स टाइप के पौधो में पाया जाता है कोशन नमबर 7 देखी क्या है कोशन नमबर 7 है आपका आर्किड में विलामिन उतक पाया जाता है आर्किड में विलामन उतक पाया जाता है मूलों में कोशन No. 8 देखी क्या है तो इसका अंसर है आपका अन्तारंभिय इधा की सक्रिता के कारण व्रधिवले बनती है आगे देखिए कोशन नमबर 9 क्या है कोशन नमबर 9 है आपका समुद्ध के किनारे उगने वाले व्रच्छों में वार्सिक वले नहीं होते हैं क्योंकि इस पश्ट जल वाईवी भिन्नता नहीं होती है समुद्ध के किनारे उगने वाले व्रच्छों में वार्सिक वले नहीं होते हैं क्योंकि इस पश्ट जल वाईवी भिन्नता नहीं होती है आगे देखिए कोशन नमबर 10 क्या है कोशन नमबर 10 है आपका एक वरच के पुराने तने की अनुपरस्त कार्ट में 50 वार्षिक वले मिलते हैं वरच की आयू क्या होगी वरच की आयू होगी 50 वर्ष क्योंकि वरचों की आयू उसके वार्षिक वले की गिंती करकर प्राप्त की जाती है जितने वार्सिक वले होते हैं उतनी ही उसकी आयू की व्रच की आयू होती है आगे देखिए कोशन नमबर 11 कोशन नमबर 11 है आपका यदि सन 1985 में 1985 में एक व्रच में एक साइन बोर्ड की कील भूमी से 5 फिट की उचाई पल लगाई गई एक 1985 में एक व्रच में एक साइन बोर्ड की कील भूमी से 5 फिट की उचाई पल लगाई गई है और 1998 में यानि की 13 एर बाद जह कील कितनी उचाई उची होगी जिदि व्रच प्रतिवर्ष 4 इंच लंबाई में बढ़ता है ठीक है? 4 इंच लंबाई में बढ़ता है तो इसका अंसर होगा आपका 5 फिट ठीक है? यानि कि जब लगाया गया था कील तब 5 फिट उची लगाई गई थी और 98 में पूछ रहा है कि या कील कितनी उची होगी? तो इसका अंसर कितना निकल आएगा? 4 फिट प्रति हर साल बढ़ रहा है पेड़ तो यानि कि टोटल इयर का gap कितना आ गया? 13 और 13 multiply 4 यानि कि टोटल 52 इंच ठीक है? 52 इंच यानि कि टोटल वरिच की पूछ रहा है कि या कितनी उचाई पल लगाई गई? तो इसका अंसर हो जाएगा 5 फिट आगे देखिए, question number question number कितना है आगे? 12 question number 12 देखिए जलोद भिद निम्न मेंसे किसकी उपस्ति की कारण जल पर तैरते हैं? मुझे doubt हो रहा था कि मैंने 5 फिट सही मार किया है नहीं यसलिए मैं calculate कर रहा था आगे देखिए question number 12 वो सही है 5 फिट उसका आगे देखिए question number 12 वो आपका जलोद भिद निम्न मेंसे किसकी उपस्ति की कारण जल पर तैरते हैं? तो इसका अंसर है आपका वायू तक ठीक है? वायू तक की उपस्ति की कारण जल पर तैरते हैं आगे देखिए question number 13 विभाजयों तक उत्तरदाई होता है आगे देखिए question number 14 क्या है? question number 14 है आपका रंद्रों की संख्या निवनिकरत होती है तता ये धसे होते हैं कहा? मरूद भिद्धों में धसे हुए होते हैं आगे देखिए question number 15 क्या है? साखाओं से पतिया ज़ड जाती हैं किसके कारण साखाओं से पतियां कॉर्ग के बाहर विलगन परत के बन जाने से जड़ जाती है ठीक है? साखाओं से पतियां जड़ जाती है कॉर्ग के बाहर विलगन परत के बन जाने से पतियां जड़ जाती है आगे देखेंगे कॉश्चन नमर 16 क्या है? Question number 16 है आपका विलामेन की आउशकता होती है किस लिए? तो विलामेन की आउशकता होती है आपकी नमी के अफसोशनर के लिए ठीक है? Option C आंसर होगा नमी के अफसोशनर के लिए आगे देखिए Question number 17 क्या है? पाश्र विभाजिये तक उत्तरदाई होता है पाश्र विभाजिये तक उत्तरदाई होता है मुटाई में व्रद्धी के लिए पाश्र विभाजिये तक उत्तरदाई होता है आगे देखिए Question number 18 क्या है? एक काश्ठी ये पौदे की अंतरिक छाल का मुख्य कार्य क्या है एक काश्ठी पौधे की अंतरिक छाल का मुख्य कार्य क्या है तो इसका अंसर है आपका पत्तियों से पौधों के अन्य भागों को खाद परिवान करना ठीक है? पत्तियों से पौधों के अन्य भाग को खाद परिवान करना एक मुख्यकार होता है, एक काश्टीप, ओदर की अंतुरिक, छाल का आगे देखिए कोशेल नमबर 19 क्या है, कोशेल नम म् हैं आपका, वारजिक मूलले कार्ग किस से प्राप्थ होता है क्वेकर्ग सुबेर से प्राप्थ होता है Smoke कैश्च नमबर 20, question number 20 है आपका निमलिखित में से किस एक भारती विज्यानिक ने पादपों में जल की लंबी दूरी के अभीगमन का सिधान्त प्रस्तुत किया निमलिखित में से किस एक भारती विज्यानिक ने पादपों में जल की लंबी दूरी कि अभिविगमन का सिध्धान्त प्रस्तुत किया तो इसका अंसर है आपका J.C. बोस ठीक है इसका अंसर है आपका J.C. बोस Next question देखेंगे क्या है Question number 21 हमारा Question number 21 है आपका पौधे के कुछ भाग मोडने पर बिना तूटे आसानी से मोड़े जा सकते हैं पौधे के कुछ भाग मोडने पर बिना तूटे आसानी से मोड़े जा सकते हैं कुछ भाग जैसे पत्ते और तने की इस नम्यता का कारण किसकी बहुतायत माना जा सकता है Question number 21 हमारा फिर से पढ़ेंगे पौधे के कुछ भाग मोडने पर बिना तूटे आसानी से मोड़े जा सकते हैं कुछ भाग जैसे पत्ते और तने की इस नम्यता का कारण यानि की इस जो इसका गुण है ये कारण किसकी बहुतायत को माना जाता है तो इसका कारण है आपका दुरणो तक Option B, Option C इसका क्या करणा है दुरणो तक तो ये सो दोस्तों आज आपका 21 Question इस टॉपिक से ये टॉपिक है ही कतम होता है नेक्स्ट टॉपिक हम आपको कराएंगे पादब आनुबान से की Plant Genetics तो इसे आप बहुत ही अच्छे से रिवाइज जरूर करिएगा ख्याल रखी अपना मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ख्याल रखी अपना थेंक्यू हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने गूर्कुल परिवार में और आप लूसेंट अब्जेक्टिव बुक से बाइलाजी टॉपिक कर रहे हैं हमारे साथ आज मैं आपको कराऊंगा पादप अनुवान सिकी ये एक ही वीडियो में आपका टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा टोटल 20 कोशन्स है इसमें अगर आपने हमारे बाकी वीडियो को नहीं देखा है तो उन्हें बहुत ही अच्छे से एक बार देख लीजे उसके बाद आप आगे कोशन्स को करिएगा ताकि आपको जो पुराने कोशन्स है वो भी याद रहें और इन्हें आप रिवाइस टाइम टू टाइम करते रहें या आप एक नोट्स मनाईए अपने खोद कोशन्स को समझकर जो चीज़ें आपको नहीं पता हैं वो चीज़ें आप सिर्फ नोट करिए जो चीज़ें आपको पता हैं वो आप मद नोट करिए तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे और अगर आपने हमारे वीडियो को like नहीं किया है तो आप अभी वीडियो को like करिए आपके जो भी सुझाओं हो हमारे वीडियो को लेकर हमारे content को लेकर questions को लेकर जो भी doubt हो आपके वो आप comment section में comment कर सकते हैं, मैं हर एक videos के comment section को जरूर पड़ता हूँ और आप वीडियो को शेयर करना बिलकुल ही मत भूलेगा इसे अपने दोस्तों में शेयर भी जरू करिये आईए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर तो दोस्तों आईए स्टार्ट करते हैं पहले कोशन से प्लांट जेनिटिक्स का टॉपिक है और आज पहला कोशन क्या है आपका वन्षागती के अध्यान से समंदित जीव विज्ञान की साखा है वन्षागती के अध्यान से समंदित जीव विज्ञान की कौन से साखा है अनुवांशिकी ठीक है वन्षागती के अध्यान से समंदित अनुवांशिकी है अन्वांसिकी के जनक पर ग्यानिक है अन्वांसिकी के जनक Gregor Mendel को कहा जाता है Gregor Mendel को कहा जाता है ठीक है Next question क्या है question number 3 जीन सब्द का सरोप्रथम प्रयोग किस ने किया जीन सब्द का सरोप्रथम प्रयोग जोहांसन ने किया ठीक है जीन वजशागती की एक आई है जीन next question क्या है question number 5 मिंडल के किस पौधे का संकरण प्रयोग किया गया मिंडल ने किस पौधे पर संकरण प्रयोग किया तो इसका अंसर है आपका garden pea यानि की हरी मटर पर ठीक है हरी मटर पर प्रयोग किया था Question number 6 क्या है? Question number 6 है आपका Barbara Macklin Talk किस पौधे पर कारे के लिए प्रशिद्ध है? तो इसका अंसर है आपका मक्का, इन्होंने मक्के के पौधे पर प्रयोग किये हैं अपने, ठीक है? Question number 7 क्या है? Question number 7 है आपका Gregor Mendel निम्ण में से किसके प्रतिपादन हे तू प्रशिद्ध है? तो इसका अंसर है आपका अनुवान सिक्ता के नियम के लिए वो प्रशिद्ध हैं आईए Question number 8 देखते हैं, Question number 8 है आपका मेंडल द्वारा प्रतिपादित अनुवान सिक्ता की तीनों महत्पूर्ण नियम सम्मंध इस्थापित करते हैं किस के बीच? मेंडल द्वारा यानि कि Gregor Mendel द्वारा प्रतिपादित अनुवान सिक्ता के तीनों महत्पूर्ण नियम सम्मंध इस्थापित करते हैं किस तरह तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option C, प्रथक करण सोतंत्र अप्विवन एवं प्रभाविता आप्रभाविता का नियम, ठीक है? ये इनको तीनों नियम है, प्रथक करण सोतंत्र अप्विवन एवं प्रभाविता आप्रभाविता का नियम, ठीक है? चलिए, next question देखी, question number 9 क्या है question number 9 है आपका मेंडल ने मतर के पौधे का चैन किया क्योंकि क्योंकि इसमें वी पर्रयाई लच्छान उपस्थित थे ठीक है क्योंकि इनमें वी पर्रयाई लच्छान उपस्थित थे next question देखेंगे अगला question है आपका question number 10 मिंडल के नीमों का एक अपवाद है मिंडल के नीमों का एक अपवाद है वह है आपका सहह लगनता मिंडल के पथों का नीमों का एक अपवाद है सहह लगनता कोशन नमबर 11 कोशन नमबर 11 देखी क्या है कोशन नमबर 11 है आपका Mono Hybrid अनुपात होता है Mono Hybrid अनुपात किसे कहता है 3 Ratio 1 को Mono Hybrid Ratio कहा जाता है Next question देखिए क्या है Question number 11 Genes बने होते है Genes DNA के बने होते है Genes DNA के बने होते है Next question देखिए क्या है Question number 13 Question number 13 है आपका Sun 1959 में कृतिम रूप से DNA को संसलेशित करने है तू नोबल पुरुषकार किसको मिला था 1959 में कृतिम रूप से DNA को संसलेशित करने के लिए नोबल पुरुषकार किसे मिला था तो ये थे आपके कॉर्ण बर्ग कॉर्ण बर्ग को 1959 में DNA को संसलेशित करने के लिए नोबल पुरुषकार मिला था ठीक है, question number 14 देखी क्या है, स्वतंत्र अपविवन का अभिप्राय है, स्वतंत्र अपविवन का अभिप्राय क्या है, एक माता पिता के लच्छनों का प्रथक होना, ठीक है, एक माता पिता के लच्छनों का प्रथक होना, स्वतंत्र अपविवन का नियम कहलाता है, next question देखिए question number 15 क्या है question number 15 है आपका मेंडल की सफलता क्या मुख्य कारण था मेंडल की सफलता का मुख्य कारण क्या था उन्होंने मटर के पौधे का चैन किया था ठीक है मेंडल की सफलता का मुख्य कारण ही यही था हर गोविन खुराना को जीन संस्लेशन के लिए सम्मानित किया गया ठीक है हर गोविन खुराना को किस अविस्कार के लिए सम्मानित किया गया था ये जीन संस्लेशन के लिए सम्मानित किया गया था अगे देखेंगे कोशन नमर 17 क्या है question number 17 है आपका प्रयोग साला में सरुपर्थम DNA का translation किया था प्रयोग साला में सबसे पहले DNA का translation खुराना ने किया था ठीक है? खुराना ने प्रयोग साला में सरुपर्थम DNA का translation किया था आगे देखी question number 19 क्या है? question number 19 है आपका अनुवानचिक उत्परिवर्स्टन होता है अनुवानचिक की उत्परिवर्स्टन होता है Chromosome ठीक है Chromosome 後 I think emotional किरी क्रोम स्बक्रोंच मिशंच क्या है और को युद इस अमस्था सब्द किसने गढ़ा है इसका अंसर आपका option c bedson ठीक है option c bedson bedson ने अनुवानसिकता सब्द गढ़ा है ठीक है तो यह थे दोस्तों आज के question आपके पादप अनुवानसिकी plant genetics से इसे बहुत ही अच्छे से revise करिए और इसे channel को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा वीडियो को like करना भी मत भूलिएगा ख्याल रखी अपना आप मिलते हैं अपने next lecture कोशी का विज्ञान में Hello friends, स्वागत है आपका अपने Google परिवार में और मैं आपको biology topic करा रहा था इसमें मैंने 11th video complete करे थे अभी लगभग यह biology वाला topic आधा बचा हुआ है तो अब इसे बहुत ही तेरी से complete करेंगे और biology के बाद आगे क्या करना है वो मैं आपको एक live video करने के बाद आपसे discussion करूँगा लेकिन अभी जो मैं एक special topic लेकर चल रहा था जो कि सभी exams के लिए important है वो start हो जाएंगे, continue रहेंगे, biology के साथ साथ और biology भी चलेगी, ठीक है तो आप लोग बिल्कुल लिए परिशायन मत होईए यह मैं बुक जो मैंने start किये है objective lucent इसे मैं पूरा complete करूँगा ठीक है, और आप लोगों का प्यार है ही साथ में, और आप मुझे पता है subscribe जरूर करते हैं हमारे चैनल को अब इसे share भी जरूर करते हैं तो आइए, start करते हैं आज का lecture कोशिका विज्ञान, ठीक है कोशिका विज्ञान, कोशिका विज्ञान topic में total 48 question है जो कि हम आपको एक lecture में ही पूरा complete करा देंगे आज ही, सिर्फ 20 minute में आइए, start करते हैं पहला question, sale नाम किस जीव विज्ञानिक ने सरपर्थम दिया था sale नाम किस जीव विज्ञानिक ने सरपर्थम दिया था तो इसका answer है आपका Robert Hook ठीक है, Robert Hook ने सरपर्थम इसका नाम दिया था sale, आगे देखिए question number 2 question number 2 है आपका कौन सी रचना जन्तु विज्ञान को बनस्पती कोशिका से विभेदित करती है कौन सी रचना जन्तु कोशिका को बनस्पती कोशिका से विभेदित करती है तो इसका answer है आपका sentry all, ठीक है इसका answer है आपका sentry all आगे देखिए question number 3 कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्तिती में कौन सा कारे संपादित नहीं होगा तो इसका अंसार है आपका protein sensation ठीक है protein sensation आगे देखिये कोशिका में कौन करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कारे नहीं होगा यदि microchondria काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कारे नहीं होगा इसका अंसर है आपका भोजन का oxycoran ठीक है यदि microchondria काम करना बंद कर देता है तो कोशिका में कौन सा कारे नहीं होगा भोजन का oxycoran नहीं हो पाएगा आगे देखिए question number 5 दोस्तों इसे ज़़ा से ज़़ा रिवाइज करें ताकि आपको ये याद हो जाएं आप इसे headphones लगा कर MP4 में download करकर भी याद कर सकते हैं आगे देखिए कोशिका का उर्जा ग्रह पावर हाउस किसे कहा जाता है कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है आगे देखिए question number 6 question number 6 है आपका दिम दिखित में कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है दिम दिखित में से कौन सा सबसे बड़ा कोशिकांग है तो सबसे बड़ा कोशिकांग प्लास्टिड ठीक है प्लास्टिड आगे देखिए कोशिका में प्रोटीन संसलेशन कहां होता है कोशिका में प्रोटीन संसलेशन कहां होता है राइबोशोम राइबोशोम में प्रोटीन संसलेशन होता है ठीक है अगे देखिए कोशिका नमर 8 क्या है कोशिका नमर 8 है आपक कोईका को निश्चत रूप प्रदान करती है क्या कोईका बिद्पी अगला कोई क्या है कोईकapa कोईक और भिलाता है कोईका द्रव में उपस्थित महीन घिली दार और अनियमित नलिकाओं है घना जाल क्या कहलाता है तो इसका अंशर है आपका अनता है प्रद्रवी जालीका अंता है अंता है प्रद्रवी जालीका आगे देखें कोश्पी कोश्चन केवल पादप कोशिकांग केवल पादप कोशिकांग में पाया जाता है तो यहां पर आपका कोशिकांग केवल पादप कोशिकांग में पाया जाता है तो पादप कोशिकांग केवल पादप कोशिकांग केवल पादप कोशिकांग में पाया जाता है लवग भी पाया जाता है इनवाइन रिक्ति कायम हुपाई जाती है तो यहाँ पर आपका क्या अंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका जो आंसर जाएक वह क्या होगा आप आपका अप्रिउक सभी ठीक है अप्युक्ष नबर थर्टीन क्या है अłbym जान फ्रौंड्री मि थें 2 कुछन नमर 14 किए है कुछन 14 एक अगणी लवक मुख्यता पाय जाता है यह किसमें पाय जाते हैं जणों की कोशिकाङों में ठीक है अगला फूर्षन देखें 15 कॉश्चन एक़ा फूलों और बीजों को विभिनर पकार के रंग प्रदान करता है फूलों और बीजों को विभिन प्रकार के अकर्शक रंग प्रदान करता है कौन क्रोमोप्लास्ट ठीक है जो क्रोमोप्लास्ट होता है ये फूलों और बीजों को एक अकर्शक रंग प्रदान करता है क्रोमोप्लास्ट ठीक आगे देखिए अगला आपका क्लोरोप्लास्ट जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो पत्तियों को हर अरंग प्रदान करता है आगे देखिए कोश्चा की आत्म हत्या की थैली किसे कहा जाता है लाइजोशोम ठीक है देने या नश्ट कर देने की छमता होती है क्या कहलाता है लाइजोशोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव को गुला देने या नश्ट कर देने की छमता होती है क्या कहलाता है तो इसका अंसर है आपका हाइड्रो लाइटिक एंजाइम ठीक है हाइड् पदार्थ है 80% से अधिक सील कोशका में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है तो इसका अंसर आपका जल ठीक है 80% से अधिक पाया जाता है कोशिका में अगला है आपका क्या है अगर देखे निमिकेद में से किसने यहां मूल अवधारणा प्रस्तूत की थी कि सभी जीव कोशिकाओं के बने हुए हैं यहां मूल अवधारणा किसने प्रस्तूत की थी कि सभी जीव कोशिकाओं के बने हुए हैं तो यहां मूल अवधारणा सरप्रथम इस्टाइडेन और टी स्वान ने प्रस्तूत की थी यानि कि आपका अंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा option D ठीक है option D आपका अंसर हो जाएगा इस्टाइडेन और टी स्वान इस्टाइडेन और टी स्वान ने यह अव्धारणा प्रस्तूत कीती कि सभी जीव कोशिकाओं के बने हुए है आगे देखिए question number 21 question number 21 है आपका किसी उपस्तिती की कराण किसी पादप कोशिकाओं और पसु कोशिका में अंतर पाया जाता है किसी उपस्तिती की कराण किसी पादप कोशिका और पसु कोशिका में अंतर पाया जाता है तो इसका अंसर है आपका कोशिका भित्ती ठीक है कोशिका भित्ती के कराण पादप कोशिका और पसु कोशिका में अंतर पाया जाता है तो इसका ऐपका श्रावी अग्ला है आपका कुशन 22 गोल जी काय का प्रमुख कारे क्या है तो इसका अंसर है आपका श्रावी तोट है इसाण सरह आयो हुआ है कला कूशन सारे हुआ है sorry, 23 question देखीए का है, निम्लिकित में से कौँ सा कोशी कांग DNA रखता है, कौँ सा कोशी कांग DNA रखता है, इसका अणसर आपका, sentriole ठीक है? sentriole जो है वो, DNA रखता है, तो 24 question देखीए, 24 क्या है आपका, कौँ सा कोशी कांग, प्रोटीन संस्लेशन में प्रमुख भूमी का निभाता है ये पूछा है तो इसका अंसार है आपका एंडोप्लाजमिक रेटीकूलम एवं राइबोसोम ठीक है एंडोप्लाजमिक रेटीकूलम एवं राइबोसोम आगे देखिए कोशिकी एवं आणविक नियंत्रन क्या कहलाता है तो इसका अंसार है आपका एंजिक ठीक है? एंजिक कहलाता है आगे देखिए कोशिक नमबर 26 कोशिक नमबर 26 है आपका कौन सा अंगक प्राया जन्तु कोशिका में उपस्थित नहीं होता कौन सा अंगक प्राया जन्तु कोशिका में उपस्थित नहीं होता तो इसका अंसर है आपका लवक ठीक है? इसका अंसर है आपका लवक आगे देखिए लाइसो लाइसोसोम्स कारे करते हैं लाइसोसोंक्स कारे करते हैं, तो लाइसोसोंक्स का क्या कारे होता है, अन्ता कोशी की पाचन में, ठीक है, अन्ता कोशी की पाचन में, आगे देखिए, अगला कोशन है, 28, कोशी का भित्ती होती है, कैसी पारिगम में होती है, ठीक है, कोशी का भित्ती पारिगम में होती है, आगे देखिए 29 कोशन क्या है प्रेवर का शरप्रतम कीस ने किया तो इसका अंसर है आपका पुर किजे ठीक है अ शरो स का क्यीत चीक, ठीक है अगे देखिए आगे है में अ आगे है आपका 32 पूर्स नahl के प्ता है जीवर अधार है या किसका कतन जीव द्रव जीवन ने कहा हगा बहुती कह तो यहें किस हैं ए किस ने कहा है कि जीव ध्रव जीवनगा बहुतीक आधार है एक तो हगे देखे कोशंअ मसा हैerson cały す क्वार्व कीशशन कें फ्रावरोप का पहली बार किस ने प्रस्तावित कि अगर आपने dna वाला वो चित्र देखा है तो आप समझ पाएंगे थोड़ा कि जो एक dna का dwihelix प्रारूप है उसे पहली बार किसने प्रस्तावित किया था यहाँ पर यह पूछ रहा है तो इसका आंसर है आपका Watson तथा Crick ने ठीक है ब्राउन ने नियुकलेस की सरवपृतम खोज की थी आगे देखिए question number 35 question number 35 क्या है कोशका की क्रियात्मक गतिविदियां नियंत्रित होती है कुषका की क्रियात्मक गत्विदियां नेत्रित होती है केंद्रक दौराव केंद्रक दौराव कुषका की क्रियात्मक गत्विदियां नेत्रित होती है ठीक है अगला देखिए गुर्ण सूतर सब्द प्रदान किया किसने वॉल्डेयर ने गुर्ण सूतर सब्द प्रदान कि आगे देखिए, Q37. Q37 ने आपका अंतह प्रदव्य जालक की खोज की, इसका अंसर है आपका, पोर्टर ने, ठीक है, पोर्टर ने अंतह प्रदव्य जालक की खोज की. आगे देखिए, question number 38 क्या है, question number 38 है आपका, electron सूच मिदर्ची की खोज की, electron सूच मिदर्ची की खोज की किसने, null तथा रसका ने, ठीक है, null तथा रसका ने, electron सूच मिदर्ची की खोज की आगे देखिए, question number 39, question number 39 है आपका, वास्तवी केंद्रक किस में अनुपस्थित होता है, वास्तवी केंद्रक किस में अनुपस्थित होता है, तो इसका अंसर है आपका, जीवाडुवों में, ठीक है, जीवाडुवों में, वास्तवी केंद्रक अनुपस्थित होता है, next question दे ओफियो ग्लोसस में, ठीक है, सरवाधिक संख्या, यानि कि 2N में गुर्ण सूतर पाई जाते हैं, ओफियो ग्लोसस में, ठीक है, आगे देखिए, कोशिका का, कोशिका का, जीवित अंस, जीवद्रव कहलाता है, यहां किस से बना होता है, तो इसका अंसर है, आपका यहां, को कोशिकांग से बना होता है, ठीक है, यहां कोशिका द्रव्य, केंदर द्रव्य, और अन्य कोशिकांग से बना होता है, आगे देखिए, कोशिका नमर 42, कोशिका नमर 42 है आपका, कोशिकी वा आनविक जीविग्यान केंदर कहां इस्थित हैं, कोशिकी वा आनविक जीविग यान केंद्र उपस्थित हैं आगे देखिए कोशिक नमर 43 निमलिखित में सबसे छोटी कोशिका है निमलिखित में सबसे छोटी कोशिका जो है वो है आपकी माइको प्लाजमा ठीक है माइको प्लाजमा सबसे छोटी कोशिका है आगे देखिए कोशिक नमर 44 क्या है कोशिका के बारे में निम्लिखित में से कौन सा सही नहीं है कौन सा सही नहीं है तो देखिए इसमें पढ़ना पढ़ेगा सारे option क्या कह रहा है है 44 question को पहला है आपका कोशिकाओं के आकार और अमाप विसिष्ट कारे से सम्मंदित होते हैं सही है कुछ कोशिकाओं के बदले आकार होते हैं कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं सही है सी option आपका प्रते कोशिका में निस्पादन की अपनी शमता होती है सही है लाश्ट ऑप्षन है आपका सभी देहं उतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्वान है नहीं ये अप्षन आपका यहाँ पर जो जोता है ये अप्षन गलत है ठीक है ये अप्षन आपका गलत है सब में अलग-अलग कोशिकाएं भी दमान होती है आगे देखिए कोशन नमबर 45 कोशन नमबर 45 क्या है कोशन नमब 45 है आपका निमलिखित कोशिका अंगकों में कौन सा एक अर्ध पारगम में है तो इसका आंसार है आपका कोशिका जिल्ली, ठीक है कोशिका जिल्ली, आगे देखिए कोशिन नमबर 46, कोशिन नमबर 46 है आपका निमलिखित पोशिकों में से कौन सा एक पोधों की कोशिका भित्ती का एक सनरचनात्मक घटक है, तो ये इसका आंसार है आपका मैगनीज, ठी इसमें क्या कर रहा है, नूक्लियस के बाहर DNA कहा मिलता है, नूक्लियस के बाहर DNA माइक्रो कॉंड्रिया में मिलता है, ठीक है, माइक्रो कॉंड्रिया में मिलता है, आगे देखिए, कोशिन नमबर 48 और आज का लाज्ट कोशिन जो है, वो क्या है, यह है आपका, कोशिका कला व बाहर की और संचलन की कोशिका में से होने देती है जबकि अन्य अडवों के संचलन को रोग दिया जाता है ठीक है कोशिका कला वर्णात्मक्ता वारिगा में होती है उसका करान है कि यह अडवों के अंदर या बाहर की और संचलन को कोशिका में से होने देती है जबकि अन्य अ अब हमारा जो चैनल पर वीडियोज आने का डेरी 24 hours में एक वीडियो अप्लोड होता है वो continue रहेगा और इसे बहुत ही तेरी से complete करा दिया जाएगा ठीक है ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने next lecture में thank you Hello friends, स्वागत है आपका अपने गुलकुल परिवार में और आप Lucent Objective Book से biology topic का रहे हैं हमारे साथ biology topic की playlist आपको description में मिल जाएगी और हमने अपने चैनल पर आपको computer भी पढ़ा रखा है सभी exams के लिए और physics भी करा रखा है और एक special topic की series भी चल लगी है जिससे सभी exams में question आते ह हैं तो आप सभी का link description में देख सकते हैं और वहां से जाके पढ़ सकते हैं इन वीडियो को आप एक से तीन बार revise करिए एक बार पढ़ने के बाद तीन बार कम से कम revise करिए तक यह आपको questions हमेशा के लिए याद हो जाए और छोटे से लेके बड़े exam तक सभी से इस Lucent book में इ ठीक है अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप मारे चैनल को subscribe जरूर कर लें वीडियो को like करना और share करना बेको भी मत भूलेगा आपके जो भी सुझाओं हो हमारे कोर्स को लेकर आप comment box में comment कर सकते हैं आए स्टार्ट करते हैं आज का lecture तो दोस्तों आज स्टार करेंगे पारिस्तितिकी ecology इसमें total 98 questions है जिने हम दो पार्ट में cover करेंगे आज हम आपको कराएंगे 46 questions ठीक है आए पहला question देखते हैं क्या है पहला question है आपका पारिस्तिकी सब्द को सरप्रतम प्रतिपादित करने का स्रेर किसे जाता है तो यह थे आपके reader ठीक है reader को जाता पारिस्तिकी सब्द को सरप्रतम प्रतिपादित करने का स्रेर अगला question देखिए कोर्श Почему नमबर टू है आपका पारीस्तिकी दकी निमलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्यान है किन दो किन दो के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्यान है पाइस्थित की यानि कि इसमें किन दो चीजों का अध्यान किया राता है तो जीव और वातावराण का ठीक है जीव और वातावराण का आके देखिए अगला कोशन है आपका कोशन नमबर 3 कोशन नमबर 3 है आपका स्वाप पारिसितिकी ओटो एकोलोजी का अभिप्राय है ओटो एकोलोजी का क्या अभिप्राय है तो ओटो एकोलोजी का अभिप्राय है व्यक्तिकत जीवधारी का पारिसितिक अध्यान ठीक है व्यक्तिकत जिवधारी का पारिसितिक अध्यान आगे देखिए आगे है आपका कोश्य नमबर 4 कोश्य नमबर 4 है आपका पारिसितिक तंत्र पारिसितिक तंत्र सब्दा वली किसने प्रस्तुत की थी यह सबसे पहले किसने प्रस्तुत की थी तो यह सबसे पहले प्रस्तूत की थी किसने टैंसले ने ठीक है टैंसले ने सबसे पहले प्रस्तूत की थी आगे देखेंगे question number 5 question number 5 है आपका निम्डिखित में से कौन सा एक पारितंत्र सब्द का सर्वोष्ट वर्णन है निविकित में से कौन सा एक पारितंत्र सब्द का सर्वोष्ट वर्णन है तो इसका अंसर है आपका जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरान जिसमें वह रहते हैं ठीक है जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरान जिसमें वह रहते हैं उसे परितंत्र कहा जाता है आगे देखिए कोशन नमबर 6 कोशन नमबर 6 है आपका परिस्थित्र की तंत्र के दो घटक कौन से है तो इसका अंसर है आपका जैविक और अजैविक घटक दो इसके घटक है आगे देखिए कोशन नमबर 7 Question number 7 है आपका निम्न लिखित में से कौन परितंत्र का अजीवी घटक है? निम्न में से कौन परितंत्र का अजीवी घटक है? तो इसका अंसर है जल. ठीक है? इसका अंसर है जल. Next देखिए अगला है आपका Question number 8. Question number 8 है आपका किसी पारिस्थितिक तंत्र में उर्जा का प्रवाह के बारे में कौन सी स्रंखला सही है? तो इसका अंसर है आपका उत्पादक, उभोगता, अबघटक. ठीक है? उत्पादक, उभोगता, अबघटक. किसी पारिस्थितिक तंत्र में उर्जा का प्रवाह के बारे में कौन सी स्रंखला सही है? तो ये उत्पादक, उभोगता और अबघटक. ये स्रंखला सही है. आगे देखिए, आगे है आपका Question number 9. Question number 9 है आपका काद स्रंखला बनती है. काद स्रंखला के बारे में आपने प घटकों से बनती है. अगला Question है आपका दस्वा, किसी स्रंखला में प्रात्मिक उभोगता होते हैं साकाहरी. ठीक है? किसी विस्रंखला में जो प्रात्मिक उभोगता होते हैं, वो साकाहरी होते हैं. आगे देखिए, Question number 11. Question number 11 है आपका, किसी परितंत्र में उत्पादकों क कार होता है किसी परितंत्र में उत्पादिकों का कार क्या होता है सौर उर्जा को पकरना इवं इसे रसानी गुर्जा में बदलना ठीक है किसी परितंत्र में उत्पादिकों का कार होता है सौर उर्जा को पकरना और इसे रसानी गुर्जा में बदलना आगे देखिए अगला ह है आपका question number 12 question number 12 है आपका परितंत्र में उर्जा का प्राथमिक या मुखिश्रोथ होता है परितंत्र में उर्जा का प्राथमिक या मुखिश्रोथ कौन सा क्या होता है सूर का प्रकास अगला question देखिए question number 13 कोशियर नमर 13 है आपका किसी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या होती है किसी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या होती है प्राथमिक उद्पादिकों की ठीक है किसी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या होती है प्राथमिक उद्पादिकों की क्या कहलाता है अपरदन ठीक है वाय वर्म जल की क्रिया दौरा जो भूमी कड जाती है उसे अपरदन कहते हैं next question क्या है question number 15 मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है यह भूमी सो जो जमीन कड़ती है उसे रोकने के लिए वनों को उगाना चाहिए यानि कि पौधों को लगाना चाहिए आगे देखिए नेक्स कोशन है 16 बाढ़ को रोका जा सकता है बाढ़ को कैसे रोका जा सकता है नदियों पर बांध बना कर वा व्रच्छा रोपन करके ठीक है बाढ़ को रोका जा सकता है नदियों पर बांध बना कर वा व्रच्छा रोपमण करके next question देखिए question number 17 मुख्यता में ग्रोब वाले ज्वारी वन कहां पाये जाते हैं मुख्यता में ग्रोब वाले ज्वारी वन कहां पाये जाते हैं तो इसका answer है आपका सुंदरवन का delta सुंदरवन का delta में पाये जाते हैं question number 18 मैं ग्रोब वनस्पती का मुख्य घटक है कौनसा राइजोफोरा मैं ग्रोब वनस्पती का मुख्य घटक है राइजोफोरा अगला question देखिए question number 19 है आपका समद्र के किनारी की वनस्पती कहलाती है समद्र के किनारी जो वनस्पती होती है वो लवडोद भिद वनस्पती कहलाती है ठीक है आगे देखिए आगे है आपका question number 20 निवनी गरत पतियों और धसे हुए रंद्र किसके प्रमुख लच्छाण है निवनी कृत्पतियों और धंसे हुए रंद्र किसके प्रमुख लच्छाण है तो यह सुसकोद भिद के प्रमुख लच्छाण है ठीक है आगे देखिए अगला कोश्चन है आपका 21 21 कोश्चन है आपका मरूद भिद्दो में लंबा मूल तंतर होता है क्योंकि गहरे जलिस्तुरों से जल अफसोषित कनने जड़े गहराई में चली जाती है ठीक है question number 22 question number 22 है आपका यदि संसार के सभी पौधे मर जाएं तो किसकी कमी के करण सभी जन्तु मर जाएंगे oxygen की कमी के करण ठीक है? यदि संसार के सभी पौधे मर जाएं तो किसकी कमी के करण सभी जन्तु मर जाएंगे oxygen की कमी के करण अगला है आपका 23 question अधिपादप वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पर वर्सा पूरे वर्स होती है 24 कोशन देखी क्या है 24 कोशन है आपका संसार का सबसे बड़ा पारितंत्र है संसार का सबसे बड़ा पारितंत्र कौन सा है सागर सागर जो है वो संसार का सबसे बड़ा पारितंत्र है नेक्ट कोशन देखी 26 क्या है मृदा परदन को रोका जा सकता है कैसे मृदा परदन को रोकने के लिए आपको वन रोपन किया करना पड़ेगा यह मैंने अभी पीछे बताया था कि मर्दा परतन को रोखने के लिए वनों को उगाना पड़ता है यानि कि question number 15 में मैंने बताया है आगे देखिए आगे है आपको 27 question जब हम बकरी का मास खाते हैं तब हम जब हम बकरी का मास खाते हैं तब हम कौन से उभ्भोगता होते हैं तो इसका अंसर है आपका दितियक उभ्भोगता अगे देखिए next question आपको 28 सौर उर्जा किस से प्राप्त होती है आगे देखिए अगला question है 29 तो इसका अंसर है आपका एक जीव से दूसरे के, ठीक है, एक जीव से दूसरे में उर्जा अंतरण, आगे देखिए, 30 question क्या है, हाइड्रोफाइट कहते हैं, हाइड्रोफाइट कहते हैं, एक जली पौधे को, एक जली पौधा होता है, उसे हाइड्रोफाइट कहा जाता है, यूपी PSC में आवा question देखिए, अच्छे से करिए इन questions को, 31 question क्या है, 31 है आपका, निम लिखित में से कौन सा पौधा मरूद भि सबसे बढ़ा, आगे देखिए question number 32 क्या है, परेवरण के अजयव अवयव का उधारान है, वायू, ठीक है, next question 33 क्या है, हाइड्रोपोनिक्स सम्बंधित है, हाइड्रोपोनिक्स सम्बंधित है किस से, मिट्टी, मिट्टी के बिना पौधे की व्रद्दी से, ठीक है, मिट् योग की करण कौन है? सौर उर्जा का सबसे बड़ा योग की करण कौन है? इसका अंसर है आपका हरे पौधे हरे पौधे जो है वो सौर उर्जा के सबसे बड़े योग की करण है आगे देखिए, question number 35 question number 35 है आपका परिस्तित्की संतुलन बनाये रखने के लिए भारत में वन छेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए वन छेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए तो इसका अंसर है आपका 33.3 प्रतिसत छेत्र में वन होना चाहिए आगे देखिए कोशन नमबर 36 कोशन नमबर 36 है आपका mangrove की खेती के लिए निमने में से कौन सा छेतर प्रसिद्ध है mangrove की खेती के लिए निमने में से कौन सा छेतर प्रसिद्ध है तो इसका अंसर है आपका दच्छनी 24 परगना का सजने खाली जंगल ठेक है अजने खाली जंगल जो है वो प्रसिद्ध है मैंड्रोफ की खेती के लिए अगला देखे कोशन नमर 37 कोशन नमर 37 है आपका एपिफाइट्स बहुत अधिक विक्सित होती ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधो पर निर्भर करते हैं किसलिए यांतरिक मददेतु ठीक है निर्बर रहते हैं या निर्बर करते हैं ठीक एपिफाइट्स बहुत अधिक विक्सित होती है होती ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधे पर निर्बर करते हैं तो यांतरिक मददेतु निर्बर करते हैं अगला देखिए कोशनमा 38 क्य गुना संभाव हो पाता है ठीक है जिससे नियंत्रिश दसाओं में पादपु का गुना संभाव हो पाता है तो इसका अंसर 38 का आपका हो गया कॉस्च नंबर 39 कार्या वरणी दस्टी से उप्यूक्त है कर्वनिक करसी जो है वह वकी उप्यूक्त है आगे देख्यी कूश्चक 40 क्या है आपका अधिकांस मरस्त लीप अदप रात्तिरी के समय ही पूस्पित होते हैं रात्री के समय ही पुस्पित होते हैं ऐसा क्यों क्योंकि मरुस्तली कीट रात्री के समय सक्क्री रहते हैं ठीक है अधिकांस मरुस्तली पादब जो होते हैं वो रात के समय पुस्पित होते हैं ऐसा क्यों क्योंकि मरुस्तली कीट रात्री के समय सक्क्री रहते हैं आगे देखिए, question number 41, question number 41 है आपका, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं, zero fights, ठीक है, zero fights कहलाते हैं, एक्स्ट कोशेन है आपका 42 परिस्थिक की संकलपना को प्रितिपादित किया था तो इसका अंसर है आपका ग्रिनेल्स ने प्रितिपादित किया था तो इसका अंसर है आपका महा सागर नेक्स कोशन देखी क्या है 44 कोशन है आपका मनुस्य किसके दोरा जीव मंडल में पारिस्तिक संतुलन बनाए रख सकता है तो इसका अंसर है आपका सम्मंदित पौधों की नई किसमे और पालतू पसु की नई नसल विक्सित करने से संतुलन बनाए रख सकता है आगे देखी कोशन नमर 45 क्या है कोशन नमर 45 है आपका सामाजिक वानिकी है सामाजिक वानिकी है इसका अंसर है आपका सहकारी स्वामित वाली भूमी पर उप्योगी पौधों को उगाना और उनकी विवस्था गनना सहकारी स्वामित वाली भूमी पर उप्योगी पौधों को उगाना और उनकी विवस्था गनना नेक्स कोशन देखी क्या है 46 46 कोशन है आपका प्रत्वी सिखर सम्मेलन कहां हुआ था तो इसका अंसर है आपका रियो डी जनेरो में ठीक है रियो डी जनेरो में हुआ था प्रत्वी सिखर सम्मेलन तो ये हैं आपके ये एक question Byeology से भी जोड़ा हुआ है और Parent Affair से भी जोड़ा हुआ है तो इसके लिए इसमें biology में इकोशन इस type के है तो दोस्तों ये था आज 46 कोशन ecology topic से अभी इसके 46 कोशन और बाकी है जो कि हम आपको इसके second lecture में कर देंगे ठीक है अब लोग बिल्कुल ये परशान मत होई है topic जो चल रहे हैं वो पूरे complete होंगे इस book के ठीक है बस इने अच्छे से 2-3 बार revise जरूर कर रहे है ताकि आपको हमेशा के लिए याद हो जाए है ठीक है ख्याल रखे है अपना मिलते हैं अपने next lecture में Thank you Hello friends स्वागत है आपका अपने गुलकुल परिवार में और आप Lucent Objective book से biology topic का रहे हैं हमारे साथ biology topic की playlist आपको description में मिल जाएगी और हमने अपने चैनल पर आपको computer भी पढ़ा रखा है सभी exams के लिए और physics भी करा रखा है और एक special topic की series भी चल लगी है जिससे सभी exams में question आते हैं तो आप सभी का link description में देख सकते हैं और वहां से जाके पढ़ सकते हैं इन वीडियोस को आप एक से तीन बार revise करिए एक बार पढ़ने के बाद तीन बार कम से कम revise करिए तक कि यह आपको questions हमेशा के लिए याद हो जाए और छोटे से लेके बड़े exam तक सभी से इस lucent book में इस lucent book से सभी exams में आते हैं questions ठीक है अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कर ले वीडियो को like करना और share करना बेको भी मत भूलेगा आपके जो भी सुझाओं हो हमारे course को लेकर आप comment box में comment कर सकते हैं आईये start करते हैं आज का lecture तो दोस्तों आईये start करते हैं आज का अपना lecture और last lecture जो मैंने पढ़ाया है इसमें ecology के मैंने 46 question आपको कराया थे जो 46 question था वो था आपका प्रत्वी सीकर से मिलन कहां हुआ था तो प्रत्वी सीकर से मिलन कहां हुआ था इसका answer आप comment section में comment करके दीजिया मुझे ठीक है मैंने पढ़ा रखा है अगर आपने पढ़ा है तो आप बताएंगे next question देखेंगे question number 47 question number 47 है आपका आज हम तोटल आपको 46 question और कराएंगे इसी lecture में ecology और आज ये topic complete होगा ecology ठीक है देखे 47 question क्या है राष्टी वरनस्पतिक उधान कहां पर इस्थित है राष्टी वरनस्पतिक उधान कहां पर इस्थित है लखनाउ में ठीक है next question देखेंगे question number 48 है आपका भारत में वन अनुशनदान संस्थान कहां इस्थित है भारत में last lecture में एक question करा रखा था इससे कि संसार का सबसे बड़ा पारितंत्र क्या है तो है वो सागर ठीक है अगला question देखिए question number 50 question number 50 है आपका दिमलिखित में कौन कृतिम पारिस्थिक तंत्र है कौन कृतिम पारिस्थिक तंत्र है तो इसका अंसर है आपका धान का खेत, ठीक है, धान का खेत करती है, पारिश्थीक तंत्र है, आगे देखिए, कोशन नमबर 51, कोशन नमबर 51 है आपका, रिड डाटा बुक में किसका विवराण दिया गया है, तो इसमें संक्टापन, पाधप और जीव जन्तु का वर्णन दिया हुआ है, आगे देख डेटा बुक हमें किन जातियों के बारे में जन्कारी देती है, तो जो संक्ट में है, उनके बारे में जन्कारी देती है, ठीक है, आगे देखिए, कोशन नमबर 53, कोशन नमबर 53 है आपका, इनमें से कौन सा जै विविविता के लिए खत्रा है, जै विविविता के लिए ख भूम खेती जो है वो जैब विवित्ता के लिए एक प्रिकार का खत्रा है आगे देखिए अगला कोश्चन आपका 54 कोश्चन आपका भारत में पारिस्थकिक असंतुरन का कौन सा एक प्रमुख कारण है इसका अंसर है आपका आप्शन ए वनोल मूलन ठीक है वनोल मूलन पार क्रिकस वन पारिस्थकिक असंत्राण का एक प्रमुख कारण है अगला कोश्चन आपके 55 कोश्चन क्या है ताल कई रेष्थकिक तंत्रकी इसतिर्था निर्भर करती है उतपादक को और उब्हुखतां उपर आपका 56 कोशन प्रकृती के संतुलन को तै करने वाला प्रमुक कारक है मानो गतिविदिया, प्रकृति के संत्रुन को ताय करने वाला प्रमुक कारक है मानो गतिविदिया, नेक्ष टोशन देखिए 57 क्या है, निम्र में से किसे वैस्विक विरासत का वन माना जाता है, तो इसका अंसर आपका पस्चिम बंगाल में सुंदर वन, ठ 58 question है 57 मैं करा दिया वैसिक विरासत कबन मानने जाता है किसे पश्चे मंगाल में सुंदरवन को ठीक है आगे देखिए 58 question क्या है वह वरणडग जो वनस्पती को पराबैगनी किरोनों के दुस प्रभाव से बचाता है कौन सा है वह वरणडग जो वनस्पती को पराबैगनी कि के दुस प्रभाव से बचाता है आगे देखिए question नूमर 59 क्या है question 59 है आपका सरवाधिक जय वीवित्ता कहाँ पाई जाती है सरवाधिक जैवी वित्ता उर्षन कटिबंधिय वर्षा बंद में पाई जाती है आगे देखिए कोशन नमर 60 काजी रंगा किस लिए जाना जाता है काजी रंगा किस लिए जाना जाता है तो काजी रंगा गेंडा के लिए जाना जाता है आगे देखे question number 61 क्या है question number 61 है आपका पारिस्तखिक तंतर में तत्वों के चक्रन को क्या कहते है question number 62 क्या है चिपको अंदोलन मूल रूप से किस के विरुद था चिपको अंदोलन मूल रूप से वन कटाई के विरुद था ठीक है आगे देखिए कोशन नमर 63 इको मार्क उन भारती उत्पादों को दिया जाता है जो इको मार्क उन भारती उत्पादों को दिया जाता है जो पर्या वरण के प्रती महत्तरी पूर्ण होते हैं ठीक है? जो पर्या वरण के प्रती महत्तरी पूर्ण होते हैं आगे देखिए अगला है आपका 64 question number 64 है आपका वाता वरण में green gas ग्रीन हाउस gas के बढ़ते बाहुल के कारण निम लिखित प्रभावित हुए हैं मतलब किसको छोड़के इसमें से चार ओप्शन में से किसे छोड़कर बाकि सब प्रभावित हुए हैं तो oxygen निसेचन प्रभाव ठीक है? वाता वरण में green house गैसों के बढ़ते बाहुल के कारण निम लिखित प्रभावित हुए हैं सिवाए तो बाकि सब प्रभावित हुए हैं सिवाए oxygen निसेचन प्रभाव के अगला कोशन देखिए कोशन नमर 65 क्या है? कोशन नमर 65 आपका ओजोन इतनी सांदरता संकेंद्रण पर गंभीर फुफुसी सोफ उत्पन करके मानव स्वास्त को प्रभावित करता है कितनी सांदरता मतलब उत्पन करके गंभीर फुफुसी सोफ उत्पन करके मानव स्वास्त को प्रभावित करता है तो इसका अंसर है 9.0 ppm 9.0 ppm सांदरता पर आगे दखिए question number 66 के है विस्टो का सबसे अधिक तेरी से बढ़ने वाला जल पादब है सबसे अधिक तेरी से बढ़ने वाला जल पादब काउन सा है जल हाइसेंथ आगे दखिए 67 question है आपका निम निकित में से किस कारे से परेष्तिक संतुलन विगड़ता है तो लकडी को काटने से अगला है आपका 68 अगला कोशन देखेंगे question number 69 question number 69 ने आपका जब पादप विवित्ता को प्राकृतिक आवास में सम्रचित किया जाता है जब पादप विवित्ता को प्राकृतिक आवास में सम्रचित किया जाता है तो इस सम्रच्छन को कहते हैं तो इस सम्रच्छन को क्या कहते हैं स्वाइस्थाने तो इस समयच्छन को स्वाइस्थाने कहा जाता है अगला कोश्चन है आपका 70 कोश्चन अत्यधिक वनवन मूलन का सबसे अधिक खतननाग प्रभाव है अत्यधिक वनवन मूलन का सबसे अधिक खतननाग प्रभाव क्या है मृदा अपरदन जीव होते हैं 72 question आपका पर्या वळणी आयोजन के साथ मूलता सम्बंधित संगठन है कौनसा? N-E-E-R-I ऐसा संगठन है जो पर्या वळणी आयोजन के साथ सम्बंधित है आगे देखिए question no.73 कोशन नमर 73 है आपका मैंग्रोफ वनो पर वैस्विक तापन का क्या प्रभाव होगा तो इसका अंसर है आपका मैंग्रोफ के विसाल छेत्र जलमगन हो जाएंगे आगे देखिए कोशन नमर 74 क्या है कोशन नमर 74 है आपका भारत में धारणिय विकास के दरश्टी कोण से विदुत उतपाद का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है COB आगे देखिए कोशन नमर 75 क्या है कोशन नमर 75 है आपका दार्णी विकास जिनके उपयोग के संदर्ब में अंतर्पीडिगत सर्मेदन सीलता का विसे है प्राकृतिक सनशाधन ठीक है प्राकृतिक संशाधन 76 कोशन है आपका दो भिन समुदायों के बीच का संक्रान्ति छेत्र कहलाता है दो भिन समुदायों के बीच का संक्रान्ति छेत्र क्या कहलाता है तो इसका अंसर है इसका अंसर है आपका इको टोन ठीक है इको टोन एको टोन कहलाता है आगे देखिए आगे है आपका 77 कोशन एक मनुस्व के जीवन को पूर्ण रूप से धाणी करने के लिए आवश्यक नियुन्तम भूमी को क्या कहते हैं कोशन क्या है एक मनुस्व के जीवन को पून रूप से धाणी करने के लिए अवश्यक नियुनतम भूमी को क्या कहते हैं, तो इसका अंसर है आपका परिस्त की पदच्छाप ठीक है, परिस्त की पदच्छाप, नेक्क कोशन देखी क्या है, नेक्क कोशन है आपका 78 कोशन, ये क्या है निम्न मेंसे कौन एक प्रवाल विरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है निम्न मेंसे कौन एक प्रवाल विरंजन का एक सबसे अधिक प्रभावी कारक है तो इसका अंसर है आपका सागरी जलके समाने तापमान में व्रधी सागरी जलके समाने तापमान में व्रद्धी निम्रिकित पदार्थों में से कौन से ओजोन रिक्ती कारक है कौन से ओजोन रिक्ती कारक है तो इसका अंसर है यहाँ पर ओजोन रिक्ती कारक तो इसमें यहाँ पर जो ओजोन रिक्ती कारक है ठीक है, आगे देखिए, question number 80, question number 80 है आपका, भारत के निमलिखित छेत्रों में से, कौन से, जय विवित्ता की दर्ष्टी से, उत्तेजन सील माने जाते हैं, तो इसका अंसर है, आपका यहाँ पर पूर्वी हिमालय और पस्चिमी घाट, तो यानि कि जहाँ पर 1-3 हो, option में, पूर्वी हिमालय और पस्चिमी घाट, तो option है आपका, भारत के निमलिखित छेत्रों में से, कौन से, जय विवित्ता की दर्ष्टी से, उत्तेजन सील माने जाते हैं, ठीक, पूर्वी हिमालय और पस्चिमी घाट, आगे देखिए, question number 81, question number 81, question number 81 है आपका, पर इस्त की निकाई के रूप में, आद्र भूमी निमलिखित में से, किस उप्योगी है, तो इसका अंसर है, पोशक अनुपुनाः प्राप्ति एविम चक्रन हेतू, यह और option B, आपका पौधो जारा अफ्सूसक्राण के माध्यम से भारी धात्यों को अउमुक्त करने हेतू, यह भी सही है, यहाँ पर जो आंसर है, option D, यानि कि उप्यूक्त सभी हेतू, ठीक है, तलच्छत रोक कर नदियों का, गाधी करन कम करने हेतू, गाधी करन कम करने आगे देखे, question number 82 क्या है, निम लिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर देखना पड़ेगा, हिमालय पर रहावरान एवं विकास का गोविंद वल्लपंत संस्थान अलमोडा में है, यह आपका सही है, भारती वन प्रणाल प्रणाल संस्थान कूलकाता, यह आपका गलत है, ठीक है, बारती वन प्रणाल संस्थान कूलकाता में नहीं है, आगे D option भी आपका पाज्थ की, विज्ञानों का के अंदर बैंगलोर में है, यह भी आपका सही है, आगे देखे, question number 83, question number 83 है आपका, निम लिखित मैंसे किस देश में विस्व के तापमानों पर आंकड़े एकठा करने के लिए, वैस्विक वायो मंडल चौकसी स्टेशन इस्थापित नहीं किया गया है, तो इसका जो आंसर है वो है आपका भारत में, ठीक है, भारत में नहीं किया गया है, 84 question देखिए क्या है, question number 84 किया रहा है, निम लिखित मेंसे कौन सा कथन सही है, तो इसमें आपका, जो पहला option दिया हुआ है, यह आपका सही है, जैय मंडली परिस्तिकी तंत्र में उर्जा का प्रवाह एक दिसी होता है, ठीक है, यह option आपका सही है, यह बाकी option आपके गलत द नहीं है, तो nitrogen जो है, वो आपकी हरित ग्रह गैस नहीं है, ठीक है, आगे देखिएके, question number 86, question number 86 है आपका निम लिकित में से कौन परिस्तिक तंत्र के विसाय में सही है, तो जो option C यहाँ पर दिया हुआ है, यह एक बंद तंत्र होता है, यह आपका गलत option दिया हुआ है, ठी अगला कोशन देखिए क्या है, कोशन नमर 87, कोशन नमर 87 है आपका, खाद स्रंखला, फूड चैन में मानो है, प्रात्मिक तथा दितिया को भोगता है, ठीक है, प्रात्मिक और दितिया को भोगता है, मानो, अगला देखिए, कोशन नमर 88 है आपका, निम्ड में से कौन अहार स्रंखला का निर्मान करते हैं तो इसका अंसर है आपका घास, बकरी और मानो ठीक है घास, बकरी और मानो जो है वो आहार स्रंखला का निर्मान करते हैं ये कुश्चन मुझे याद है अभी IB का एक्जाम हुआ था उसमें आया था कुश्चन ठीक है तो आगे देखिए कोशन नमर 89 है आपका पर इस्तित की विज्ञान केंद्र कहां इस्तित है तो ये आपका है बैंगलोर में ठीक है आपका पर इस्तित की विज्ञान केंद्र बैंगलोर में इस्तित है आगे देखेंगे कोशन नमर 90 कोशन नमर 90 है आपका विस्व पर्रयाव प्रफम विस्व पर्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् तो दोस्तों यह थे आज के कोशन सारे और यह टॉपिक आपका एकोलोजी पुरा कंप्लीट हुआ है और इसके बाद आपका आएगा टॉपिक पॉल्यूशन तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके सारे लिंक वीडियो के देख सकते हैं वहां से आप रिवाइस कर सकते हैं दो स आपको अच्छे से याद हो जाए कोशन्स ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्टर में थेंक्यू हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने गुरुकुल परिवार में और आप लूसेंट अब्जेक्टिव बुक से बियोजी टॉपिक कर रहे हमारे स साथ आज हम आपको कराएंगे कोशन्स 53 कोशन्स टोटल और टॉपिक है आपका पॉल्यूशन प्रदूसन ठीक है इससे पहले दोस्तों हमारे चैनल पर आपको कंप्यूटर और फिलिक्स के टॉपिक करा दिये गये हैं तो अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप डिस् पॉल्यूशन हुगा सुजाओं उनको विरिस्चो लेके हमारे कोर्दूस को लेके हमें अब comment section में comment भी कर सकते हैं आए चाट करते है आज का lecture तो आएए स्टार्ट करते हैं पहला कोशन देखते हैं क्या है इसमें वायू प्रदूसकों का विश्वस्नी शंक्यतक है लाइकेंस जथा मौस ठीक है लाइकेंस जथा मौस अगला कोशन देखें क्या है मोटर कार से उत्पन प्रदूसक जो मांसिक रोग पैदा करता है होता है PB मोटर कार से जो उत्पन प्रदूसक होता है वो PB जो होता है वो मांसिक रोग पैदा करता है ठीक है अगला कोशन देखिए क्या है अगला कोशन आपका कार्बन मोनो Carbon Monoxide एक प्रदूसक है क्योंकि यह हीमोगलोबिन से संयोग करती है Carbon Monoxide एक प्रकार का प्रदूसक है क्योंकि यह हीमोगलोबिन से संयोग करती है अगला question क्या है? Question 4 देखिए मुख्य वायू प्रदूसक होता है मुख्य वायू प्रदूसक CO होता है next question देखिया, मुंबई और कुलकाता जिसे सहरों में प्रमुख वायू प्रदूसक है, CO और SO2, ठीक है, CO और SO2 प्रमुख वायू प्रदूसक है, अगला देखिया, question number 6, निम्रिकित मैंसे कौन सा वायू मंदली प्रदूसक नहीं होता है, carbon dioxide, carbon dioxide वायू मंदली प्रदूसक नहीं होता, अगला question देखियेंगे, हम लोग question number 7, question number 7 है आपका, हरित ग्रह गैसे, greenhouse gases कहलाने वाली गैसे हैं, कौन सी गैसे, greenhouse gases कहलाती हैं, तो इसका question number 7 है आपका, question number 7 देखिये, greenhouse gases पूछ रहा है, इसमें से कौन सी है, तो आपका जो option number D है, CFC, CFC, CO2, CH4 और NO2 रहा हैं, यह हरित ग्रह गैसें होती हैं, आगे देखिये, question number 8 क्या है, कौन सी गैस प्रत्वी पर, हरित ग्रह परभाव में सरवाधिक योगदान करती हैं, तो इसका अंसर है आपका, carbon dioxide, ठीक है, carbon dioxide जो है, वो हरित ग्रह परभाव में सरवाधिक बlovepaidान करती है मेट्श पूंबर 9 मेट्रोप вместе मेट्रोपृटन नेग्रों में प्रुषार है कौन सा स्वाचानित वहर है वो में प्रिकार के नग्रों में प्रोदूसरन का प्रमुक स्वरोंग औरने क्या है निमनिखित मैंसे कौन सी गैस हीमोग्लोबिन से संयोग कर रक्त में एक विसायला पदार्थ बनाती है तो इसका अंसर है CO ठीक है इसका अंसर है CO क्या है निमनिखित मैंसे कौन सा जीव निमनिकरनी है तो इसका अंसर आपका रबर ठीक है रबर रिख निमनिकरनी है आगे देख़े क्यों क्या है Q2 है आपका निंद प्रदूसकों में कौन जैब विगटित है तो जो वहित मल होता है ये जैब विगटित होता है आगे देखेंगे Q13 Q13 देखें क्या है निम लिकित में से किस वायू प्रदूसक के कारण किस वायू प्रदूसरक के कारण मनस्य में तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग पैदा होता है किस वायू प्रदूसरक के कारण तो ये अभी पहला कोशन है या दूसरा कोशन था PB, ठीक है, PB, सीसा इसके कारण तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग पैदा होता है अगला कोशन देखी क्या है 14 कोशन इम्रिकित मैंसे कौन सा वायू प्रदूसक मनस्व में रख्तदाप को बढ़ा देता है तथा हिर्दर संबंदी रोग पैदा करता है तो इसका अंसर है आपका कैडमियम ठीक है कैडमियम जो है आपका सही अंसर होगा कैडमियम बायू प्रदूसक मनस्व में ब्लेट प्रेशर बढ़ा देता है और हिर्दर संबंदी रोग पैदा करता है आगे देखिये कोशन नमर्ब 15 लोहे की खानों में काम करने वाले मजदूरों में लोह सक्की मिता रोग होने का करण है तो इसका अंसर है आपका सिलिका ठ आगे देखिए कुछ नमबर 16 क्या है वायू मंडल में कारबन डाय ओकसाइड का निर्मान मुक्रिता हुआ है जीवों के स्वसन से हुआ है आगे देखिए कुछ नमबर 17 ताज महल को छती पहुँच रही है ताज महल को छती पहुँच रही है मतुरा तेल सुधन साला से निकले वायू प्रदूसकों से अगे देखिए कुछ नमबर 18 कहा जाता है कि ताज महल मारबल कैंसर से ग्रस्त है यहां मारबल कैंसर क्या है कहा जाता है कि ताज महल मारबल कैंसर से ग्रस्त है यहां Marble Cancer क्या है तो जो Marble Cancer है यह है आपका अमली वर्षा जो Marble को छरण करती है नुकसान पहुशाती है ठीक है अमली वर्षा जो Marble को छरण करती है इसे Marble Cancer का जाता है आगे दिखिए Question 19 क्या है Question 19 है आपका प्रत्वी के वायो मंडल में उपस्तित ओजोन इस्तर O3 प्रत्वी के वायो मंडल में उपस्तित ओजोन इस्तर O3 पराबैगनी करणों के प्रिवेश को कम करता है ठीक है प्रत्वी के वायो मंडल में उपस्तित ओजोन इस्तर O3 प्रवेगनी के प्रिवेश को कम करता है नेक्स्ट कोशन क्या है कोशन 20 कोशन 20 है आपका मिना माता महामारी किसके कारण 1965 में जापान में अनेक लोग मरे थे पानी में इसके प्रदूसर्ण के कारण हुई थी तो इस में 4 ओक्स talents दिये हुए आपके किसके प्रदूसर्ण के कारण हुई थी तो आपके पारद पारद के प्रदूसर्ण के कारण हुई थी ठीक है है पारद गे देखिए question number 21 question number 21 ने है आपका जल प्रदूसरान को मापने हेतू निमने खित में से कौन सी जाँच की जाती है जल प्रदूसरान को मापने के लिए कौन सी जाँच की जाती है तो अगर जल प्रदूसरान को नापना होता है या मापना होता है तो हम उसे बायो मेकनिकल ऑक्सीजन की जाँच करते हैं बायो मेकनिकल ऑक्सीजन डिमांड जाँच की जाती है ठीक है आगे देखिए Q2 Q22 है मैं अबका DDT होता है DDT होता है तो DDT एक प्रकार का अजैव अपंगःने परदूसक होता है ठीक है चरता था यह कोशन अजय आप घटनी प्रदूसक होता है 23 कोशन क्या है देखिए कोशन 23 है आपका सूर से आने वाले हानिकारक पराबैगनी विक्रणों से होता है क्या होता है तुचा का कैंसर तुचा का कैंसर ठीक है आगे देखिए कोशन 24 यदि जल का प्रदूसर वर्तमान गती से होता रहा तो अन्तता जल पादपों के लिए औक्सिजन के अनू अपर्रयाय हो जाएंगे आगे देखिए कोशन 25 क्या है नदियों में जल प्रदूसर वर्तमान गती से होता रहा तो अन्तता जल पादपों में के लिए औक्सिजन के अनू अपर्रयाय हो जाएंगे ठीक है आगे देखिए कोशन हमा 25 क्या है नदियों में जल प्रदुस्वान की माप की जाती है तो ओटू की घुली हुई मातरा से करते हैं अगला कोशन देखिए कोशन हमा 26 निम्ड में से कौन सी गैस वाईयो को प्रदूसित नहीं करती है तो इसका अंसर आपका तो इसका अंसर आपका और टू ओडू जहां पर आपका C जो है वो गलत लगा हुआ है, ठीक है, आपकर C नहीं होगा, सिर्फ O2 होगा आगे देखिए, question number 27, question number 27 क्या है प्रकास रसायन, smog, इस आम क्रिया का परिणाम है प्रकास रसायन, smog, इस आम क्रिया का परिणाम है प्रकासलसायन इसमोग क्या होता है जब सूर प्रकास की उपस्ती में NO2, O3 तता परोक्सी एसिटिल नाइट्रेट ठीक है प्रकासलसायन इसमोग इस आम करिया का परिणाम है जो समोग हो जाता है या प्रकासलसायन कहते हैं उसे तो यह किस तरह की अभिग्रिया होती है, उसका परिणाम होता है, तो यह सूर की उपस्तिमा एनोटी ओतरी और परोकसी एसेटिल नाइटरेट अभिग्रिया गरके बनाते हैं, ठीक है, आगे देखिए, कोशन नमर 28, कोशन नमर 28, कोशन नमर 28 है अपका, नेम लिकित में से वाहन प्रदूसरन का भाग नहीं है, कोशन नमर 29 क्या है, कोशन नमर 29 है अपका, उर्जा के किस रूप में प्रदूसरन की समस्या नहीं होती, प्रदूसरन की समस्या नहीं होती, तो जो सौर उर्जा है, उसमें किसी भी तरह की प्रदूसरन की उर्जा की समस्या नहीं रह करते है ठीक है आजे देखी जिए कोशनर्म 30 क्या है कोशनर्म 30 है आपका निम नांकित में कौन अधिक्तम धंध्रुनी कारण है आगे देखिए question number 31 question number 31 है आपका राष्टी पर्यावरान अभी अंत्र की संस्थान कहां इस्थित है नई दिल्ली में ठीक है नई दिल्ली में इस्थित है आगे देखेंगे question number 32 क्या है question number 33 question number 33 है आपका वैस्थित आपन के फल्चुरूप क्या हो सकता है समुद्र तल में व्रद्धी हो सकती है त्रेका में परिवर्दन हो सकता है फसल के सुरूप में परिवर्दन हो सकता है उप्योक्त सभी यहां पर आपका आंसर हो जाएगा उप्योक्त सभी आगे देखें को कौशन नबर 34 अपका वाय्यू मंडल में जिस ओजोन शधिर का पता लगाया गया वह कहां स्थित है आप लोग उस उन्ते हैं उपर, रिंटार्क्रिका के उपर ठीक है आगे कोशनबर 35 यह आपका निम्न में आपका क्या सी गयास वेश्ट्विक उश्णुलता के लिए उत्तर दाई है rider इसकी आपका करवंडायोक्साइड़ और Methane, Carbon Daiso Oxide or Methane, आगे देखिए Question 36 क्या है? I.C ужениure нее Dollar Format अफसोसित करती है क्या ultra violet किरणो को? ag Agree Qз 37, क्या है? तेजाब वर्षा पर्रया वराड में ने परदूसरान से होती है तेजाब वर्षा पर्यावरान में निम्न प्रदूसर्ण से होती है कैसे किसकी किसकी वेले से नाइट्रस ऑक्साइड एवं कार्बन डाई ऑक्साइड ठीक है तेजाब वर्षा पर्यावरान में निम्न प्रदूसर्ण से होती है नाइट्रस ऑक्साइड एवं कार् गनी करण के कारण वायू मंडल के तापमान का बढ़ना ठीक है हरित ग्रह का क्या प्रभाव है हरित ग्रह प्रभाव का अर्थ क्या है ठीक है कोशन है हरित ग्रह प्रभाव का अर्थ है तो इसका अर्थ है वायू मंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनी करण के कारण वायू मं शब्द का प्रियोग किसके लिए किया जाता है तो इसका अंसर है आपका प्रिकाश रसाइनिक धुआं ठीक है प्रिकाश रसाइनिक धुआं के लिए ब्राउन एयर सब्द का प्रियोग किया जाता है आगे देखिए question number 40 कौशनबर 40 है आपका निम्न में से कौन सा जयाव निम्न करनी है तो इसका आणसर आपका इसमें कागच इन सब में ऑपसिंस में जितने भी है आपका अंसर है कागच आगे देखें कौशनबर 41 विए आपका पराध्वन जेट प्रिदूसर पैदा करता है पतला करके O3 परत को, ठीक है, आंसर क्या है, O3 परत को, परा ध्वनिक जट जो है, प्रदूसर पैदा करता है, O3 परत को पतला करके, ठीक है, आगे देखिए, question number 42, question number 42 है आपका, fly-ass, fly-ass, पर्या वरनी प्रदूसर को, जो इसके दोरा उत्पन होता है, किसके दोरा उत्पन होता है, thermal power plant के दोरा, ठीक है, fly-ass, एक तरह का वाता वरनी प्रदूसर के दोरा, उत्पन, question number 43, देखेंगे, क्या है, निम्न में से, कौन सा जैव, निम्न करनी प्रदूसर के, इसका जो आंसर हो है, आपको, वाहित मल, यह भी, पीछे भी question था, वाहित मल, ठीक है, निम्न में से, कौन स जैव, निम्न करनी प्रदूसर के, वाहित मल, आगे देखिए, question number 44, क्या है, question number 44, आपका, peroxy acetyl nitrate, क्या है, यह है, यह है, आपका, गौन प्रदूसर के, एक तरह का, आगे देखिए, question number 45, क्या है, सबसे खराब वायू प्रदूसर के, उत्पन ने करने वाला पदार्थ है सबसे खराब वायू प्रदूसर ने करने वाला पदार्थ है, तो इसका आंसर क्या है, सबसे खराब वायू प्रदूसर ने करने वाला कर्वन डाय ओक्साइड, कर्वन डाय ओक्साइड जो है, वो सबसे खराब वायू प्रदूसर ने करने वाला पदार्थ है, आगे देख इसके दौरा जल के प्रदूसरल को साफ करने में बायो फिल्टर के रूप में पाइला ग्लोबोसा प्रियुक्तिया जाता है इसका क्या अंसर है आपका कैडमियम ठीक है कैडमियम के दौरा जल के प्रदूसरल को साफ करने के लिए बायो फिल्टर के रूप में पाइला ग्लो वाला रोग है वायू प्रदूशन के फल्सरूप लोगों को फुफुस कैंसर से अधिक मारने वाला रोग कौन सा है तो इसका अंसर है आपका वात इस्वीती वात इस्वीती ठीक है वात इस्वीती नेक्क टोशन देखी क्या है उरवरक के अत्तधिक प्रयोग होने से होता है और वरक के अत्यधिक प्रयोग से होता है, क्या होता है, मृदा प्रोदूसान होता है, जल प्रोदूसान होता है, और वायू प्रोदूसान होता है, ठीक है, एनिकी आंसर आपका उप्योग तो सभी, और वरक के अत्यधिक प्रयोग से मृदा प्रोदूसान, जल प्रोदूसा और वाईव प्रोदूसा होता है कि आगे देखेंगे कुशें नमबर 49 कोशटना 49 है आपका पर्या वरण संद्छन के लिए कौन सी अंतराश्टी एडेंसी कारे कर रही है तो इसका अंसर जो है वो आपका कौन सा है कौन सी एडेंसी ग्रीन पीस एडेंसी कारे कर रही है ठीक है पर्यावरान सरन रच्छन के लिए अंतर राश्टी अजन्सी कौन सी कारे कर रही है ग्रीन पीस आगे देखेंगे कोशन नमर 51 कोशन नमर 51 है आपका भूमी का जल को दूसित करने वाले अजयविक प्रदूसक हैं कौन से अर्सेनिक ठीक है आर्सेनिक जो है वो एक तर ठीक आगे देखेंगे कोशन नमर 50 को के और 50 कि सूचि का मिलान करना है इस में एक तरफ दिये हुए हैं प्रदूसक एक तरफ दिये हुए हैं प्रभाववित अंग्ग ठीक हैं तो आगे नेखते है क्या ए कि बीख शीशा tenga ने इसमें नहींहिता पढ़ा है तो हम लो कि सीसा जो है वो मस्तिस को प्रभावित करता है मांसिक तरह की मांसिक तरह की बिमारी हो जाती है ठीक है तो मुझे पता है कि सीसा मस्तिस को प्रभावित करता है ठीक अब हम देख लेंगे इसमें कि B में 1 कहां पर दिया हुआ है B में 1 सिर्फ एक option है आपको यहाँ पर option number B option number B दिया हुआ है B में सिर्फ 1 ठीक है तो इस सब हटा देंगे अब देखेंगे इसे option number सिर्फ एक आपको निकल के आगया B में 1 यानि की सीसा का must disk मुझे पता था अगर आपको नहीं पता है तो अगर आपको बागी पता है उससे आ दारा उदर को प्रभावित करता है अगला है करवंडाय ओक्साइड तो करवंडाय ओक्साइड रख्त धाराओं को प्रभावित करता है ठीक है और अब धूल बची धूल फेफनों को प्रभावित करती है अगर आपको इन सब में से कोई ना पता होता तो आपको पता यह ज आपके लिए नेक्स टाइम आप तभी कर पाएंगे जो आपको याद होगा आपने दो से तीनवार रिवाइज किया होगा ठीक है आगे देखिए कोश्चन नमर 52 भूमी का जलके प्रभा के साथ नीचे की और बहने वाले प्रदूसकों को क्या कहा जाता है भूमी का जलके प् 53 कोश्चन नमर 53 क्या है भारत की कुछ भागों में पेजल में निम्रिखित में से कौन से प्रदूसक पाए जाते हैं नीचे दिये गया हुए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुने पुशा है कुछ भागों में पेजल में निम्रिखित में से कौन से प्रदूसक प यह अंसर हो जाएगा ठीक है आर्सेनिक और फ्लोराइड पाए जाते हैं तो दोस्तों यह था आज का लेक्चर और इसे आप अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल यह मत भूलेगा और यह सरी दोस्तों बहुत ही मेरे से मैं त्यार कर रहा हूं इसमें काफी ज़्यादा लग जाता है एक वीडियो को बनाने में एक घंटे लगते हैं एक वीडियो को तैयार करने में तो मैं आपसे उमीद रखता हूं कि आप हमारे चनल को शेयर करेंगे और जादा से ज्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिस करेंगे और आप इन वीडियोज को रेगुलर objective वाली book है, अगर इसके साथ आप subjective वाली book read करते चलेंगे तो वो आपके रिए यदा फाइदे बंद होगी ठीक है, तो आप उसे ले कर आप read भी करते चल सकते हैं, और साथ-साथ objective वाला portion आप करते चलिए, ठीक है ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं अपने next lecture में, thank you Hello friends, स्वागत है आपका अपने गुलगुल परिबार में और आप हमारे साथ Lucent objective book से biology topic कर रहे हैं, इससे पहले दोस्तों मैंने आपको physics topic complete करा दिया है, और मैंने computer कराया है आपको, और इसके साथ साथ मैं एक special topic के series भी आपके लोगों के लिए लेकर चल रहा हूँ जो कि आने वाले exams, group D और NDPC के लिए बहुत ही important है और इससे questions ज़रूर पूछे जाएंगे और यह Lucent book, आपके लिए बहुत ही important book है, दोस्तों इसे बहुत अच्छे से revise करिए, अगर आप लोगों अभी तक biology के बाकी lectures नहीं देखे हैं और physics के बाकी lectures नहीं देखे हैं तो आप इसी वीडियो के description में जाकर उनका playlist का link देख सकते हैं दोस्तों वहाँ पर अभी कुछ link ऐसे active है description में जिनमें अभी एक भी वीडियो नहीं पढ़े हैं जैसे की quality, history और इसके अलावा chemistry तो उन links को आप जाएंगे उन links पर तो आपको वीडियो नहीं मिलेंगे वहाँ पर इसलिए अभी आप सिर्फ physics, biology और computer पर दीजाएं इसके अलावाँ वहाँ पर और कोई वीडियो नहीं है वह भी आगे आने वाले time में upload किया जाएगा ठीक है? यह book पूरी complete हमारी channel पर कराई जाएगी बिल्कुल भी आप लोग इसके लिए परशान मत होईए दोस्तों अगर आपने हमारे वीडियो को like नहीं किया है तो आप सबसे पहले हमारे वीडियो को like जरूर कर दें और इसे अपने दोस्तों में share करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा इसे आप अपने दोस्तों में abby groups पर और आपके जो whatsapp groups हैं इसे ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में share जरूर करिए दोस्तों आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे हमारी जो भी वीडियो आए और आप अपने दोस्तों को बताइए कि वो यूट्यूब पर अपना गुर्कुल नाम सर्च करके यलो कलरकर लोगों देखकर इसे सब् ब्रंच जो लॉजी ठिक है इसमें आपका क्या है किस difference किस जाता है जैसे इसी मिफ्में बताया जाएगा की तोचा के लिए क्या आर्ण किया जाता है पैंटि्टियों की नतरगत आता है मश्लियों से समंधित कौन सा देन होता है कैंसर समंधिरों से का ज इस टाइब के जितने भी कोर्संट के बाहर कुछ भी नहीं आए गर ठीक है इन्हें आप बहुत ध्यान से करिए और यह लूसेंट बुक से हम करा रहे हैं आपको यह आपको पता ही है आई पहला कोशन देखें क्या है मानौ तुचा का अध्यान करने वाली विज्यान की साखा जीवों के संक्रमन के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्यन किया जाता है किया जाता है इम्यंदॉझी में किया जाता है जीवों के संक्रमन के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्यान, आगे देखी कॉश्य弹ों 4 कोश्यर नमर जाता है जीबास्म का अध्यन किया जाता है आगे देखिए कोर्षाण 05 कोशन 5 का केड़ों के अध्यन को कहते हैं किड़ों के आध्यन को का कहते हैं एंटोमोलॉजी कहते हैं ठीक है केस मुतtım गेलों के अध्यन को choosing लैपी डेट्रियों क्यालाता है ठीट्लियों का अध्यान ठीक है आप एक दो बार रिवाईस करेंगे तोsequently आपको विले को ठीक है एक लगा नहीं बार है अपको को सकता है कि ना क्लीर लेकिन आप दो-टींगार करेंगे तो आपको पका कईफर्म याद मत grant destin Net अगला है आपका मचलियों से सम्मंदित अध्यन जो होता है मचलियों से सम्मंदित अध्यन जो होता है एक कितोलोजी एक कितोलोजी ठीक है एक कितोलोजी कहलता है मचलियों से सम्मंदित अध्यन आगे देखेंगे कुशन नमबर एट question number 8 है आपका और अनर्थियोलोजी में किसका अध्यन होता है तो इसमें आपका होता है अनर्थियोलोजी में पच्छी का अध्यन होता है ठीक है अनर्थियोलोजी में होता है आपका पच्छी का अध्यन आगे देखेंगे question number 9 कोशन मनाई ने आपका हिस्टोलोजी हिस्टोलोजी में किस हिस्टोलोजी किसे संबंधित है हिस्टोलोजी किसे संबंधित है तो इसका अंसर आपका उतक ठीक है, histology उतक से समंदित है, आगे देखेंगे, question number 10, question number 10 है आपका, घाव का अध्यन क्या कहलाता है, घाव का अध्यन क्या कहलाता है, घाव का अध्यन कहलाता है, question number 11, question number 12, question number 12 है आपका, मुलासका समदाय के जंत्वों के कवच का अध्यन कहलाता है, मुलासका समदाय के कुछ जंत्वों होते हैं, उनके कवच का जो अध्यन होता है, वो क्या कहलाता है, कौनकोलोजी, कवच का अध्यन, कौनकोलोजी, ठीक है, cancer के समदित रोगों का, ओकोलोजी, ठीक है, ओकोलोजी, आगे देखें, question number 13, question number 13 है आपका, वनसा गती के नीमों के अध्धन को कहते हैं, वनसा गती के नीमों के अध्धन को कहते हैं, अनुवांसी की, ठीक है, next question देखें, question number 14 क्या है, question number 14 है आपका, मनुसा के बाता वारं को सुदानने में, नसल सुदानना कहलाता है, क्या कहलाता है, यूथे निक्स, ठीक है, अग्र आपको वीडियो देख याद नहीं होते हैं, तो आप इसे, MP3 या MP4 में डाउनलोड भी कर सकते हैं विडमेट एप से ठीक है अगला कोशन देखिए कोशन नमर 15 कोशन नमर 15 है आपका नलिका विहीन ग्रंथियों का अध्यान के साखा को कहते हैं क्या कहते हैं अगलोड कोशन नमर 16 इस विज्जान को जो अनुवान सिक्ता के नीमों द्वारा मानो जाती की उन्नती का अध्यन करता है उस विज्ञान को जो अन्वान सिक्ता के नीमों द्वारा मानो जाती की उन्नती का अध्यन करता है कहते हैं क्या कहते हैं? इसे कहते हैं यूजे निक्स इसे कहते हैं यूजे निक्स उस विज्ञान को जो अनवन सिक्ता के नीमों द्वारा मानो जाती की उन्नती का अध्यन करता है उसे यूजनिक्स कहते हैं ठीक है आगे देखेंगे कुश्शन नमबर 17 किटो से समंदित जी बिच्ञान की साखह कहलाती है किटो से समंदित जी विट्यान के साखह कहलाती है के इन्टिमो लोजी कहलाती है. आगहे देखिए glut नमबर 18 मचलीओं तथा उनसे संब्नित उद्वकों का अधन क्यालाता है एक기에 से संब्नित उद्वकों तो मचलीयों में है अपका इक्यूथोलोजी ठीक है मसलियों के तता उन से उनसे समंदेत ऊदूखों का दिन crossing ऐगे दखेंगे कौश्च कूशन नमबर 19 कूश्च नमबर 19 अपका जनतु विज्यान की वा साखा जिसके अंतंगत जन्तू की बाहय हो डिये क्षिए मोर्फ Coleman क्षिए मैं इसे एक बार ही पढ़ता था अब लेकिन मैं उसे 2-3 वर रिपीट करने की कुषिस करता हूं ताकि वो आपको याद हो जाए मतलब मैं खुदी मैं चालता हूं कि एक वीडियो में आपको याद हो जाए अपको दो से क्या लाती है जनेटिक्स ठीक है अनुवानसी की जनेटिक्स कहलाती है ठीक है जिसमें अनुवानसी क्लक्षरों का अध्यन किया जाता है उसे जनेटिक्स कहते हैं आगे देखेंगे कोशन Q22 में करते हैं आगे देखिए Q23, Q23 यह अपका जनसंख्या का अध्यन कहलाता है किसमें, डेमग्राफि में जिन संख्या काद्ध ठीक है आगे देखिए कुश्चन नमर्ट 24, question number 24 है आपको, मदमक्यों का पालना क्या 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 क् कोश्चन no.26 है आपका उत्कों की रचना के अध्यन से संबद् विज्यान क्या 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 आता है यह क्या आता है आगे देखेंगे Q27 Q27 विज्यान की वह साखा Neurology से कौन से अंग का अध्यन किया जाता है विज्यान की साखा Neurology से कौन से अंग का अध्यन किया जाता है तो Neurology में इसनायूत अंद्र का अध्यन किया जाता है ठीक है ? Neurology में इसनायूत अंद्र का अध्यन किया जाता है आगे देखेंगे कोशेंगे तो "-ध्यन्स सब्सकेंगे से सब्सक्राइव तो अध्यागbest के सब्सक्राइव तो सिसु रोग ठीक है सिसु रोग सिसु रोगों के अध्यन से सम्मंदित है पीडिया ट्रिक्स ठीक पीडिया ट्रिक्स अके आके देखेंगे टूटल 37 question है नीचे से उपर के तरब चलेंगे कोई problem नहीं है 37 question देखें कि आए 37 आपका इरेनियो-लॉजी किसका अध्यान है? ऊप्षिन बी आपका, मकड़ो का अध्यान option B नश्यान है, अपका मकड़ो का अध्यान है ओगे देखिए, कोश् obscure number थर्ै metallic question number 36 है आपका, परिस्त्रीक विझ्यान, एकोलोजी का सम्बन्द किस्से है? option c आपका इसका answer है सरीर सनचना और वातावरन ठीक है परिस्तिकिक विज्ञान ecology का संबंद ecology ecology मतलब सरीर सनचना और वातावरन से संबंदित ठीक है आगे देखिए question number 35 question number 35 है आपका रक्त में antibody एवं antigen के अधन को क्या कहते हैं रक्त में antibody और antigen के अधन को क्या कहते हैं तो इसका answer है आपका serology serology ठीक है रक्त में antibody और antigen के अधन को serology का आजाता है आगे देखिए question number 34 question number 34 है आपका चन संख्या के अधन को क्या कहते हैं चन संख्या के अधन को demography demography जासंग्या के अध्दन को डेमोग्राफी यह देखिंग है रेलेवे में आज़े में और अब दो जानो कि आफ दोनो कि अगे देखिए कुछ नमर 33 कोशनमर्स ये अपको ऑनवांस से कि से संबंदित है अन्वान से की किस सम्मंदित है अन्वान सिक्ता से सम्मंदित है आगे देखेंगे कोशन नमर 32 कोशन नमर 32 आपका जिनिटिक्स में किसका अध्यन किया रहता है जिनिटिक्स में किसका अध्यन किया रहता है ठीक है जिनेटिक्स में अनुवानसिक्ता एवम गुर्शून तो जया जाता है और इससे पछले आपके दो कोशन है कोशन नमर थर्टी वन — उंकोलाजी किसका अध्यन है Onkology आपको पता है Cancer का अध्यान है और 30 कोशन है आपका Tissue Culture का अध्यान किसके लिए उपयोगी है तो इसका answer है आपका अनुमाल सिकी के लिए ठीक है अनुमाल सिकी के लिए उपयोगी है दोस्तो ये था आपका आज का lecture और इसी के साथ ही तोटल कम्प्लीट होता है आज का लेक्चर और इसमें टोटल जो बायालोजी टॉपिक में टोटल वीडियो आएंगे वो 25 आएंगे और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करी लिया है ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने नेक्स लेक्चर में इसे अपने दोस्तों मे शेयर करना करना वॉटसेप और फेस्बूक पर बिल्कुलि मत भूल येगा ठीक है और वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल बहुल येगए अगर आपको ये पसंद आरहे हैं तो कमेंट सेक्शन में करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसे लग र important lecture की जो series हमरी चल रही है जिसमें लगबग मैंने अभी तक total six videos डाले हुए हैं अगर आपने उन videos को नहीं देखा है तो आप description में जाकर उसका link से आप playlist तक जा सकते हैं और वहां से अपना सारी topic आप cover करके revise कर सकते हैं ठीक है और आप इन videos को 2-3 बार revise करके इन्हें बहुत अ आने वाले exams में group D, NTPC इन सभी exams में पूछे जाएंगे तो आप video को like करना बिल्कुल ही मत भूलेगा आप video को like जरूर करिए आपके जो भी सुझाओं हो हमारे videos को लेकर आप comment section में comment कर सकते हैं और आपने channel को subscribe कर ही लिया है और आप video को share करना भी बिल्कुल ही मत भूलेगा अपने दोस्तों में, FB पर और WhatsApp ग्रूप में, इंस्टा पे, जहां जहां भी आप अपने दोस्तों में share कर सकें और लोगों को share करिए आईए स्टार्ट करते हैं आज का lecture तो आई यह स्टार्ट करते हैं lecture आज का तो इसमें हम लोग आज पढ़ेंगे bio scientist प्रमुख जी विग्यानिकों के बारे में जैसे की homeopathic के संस्ताफक कौन है और मदुमे के उप्चार के लिए कौन सा insulin का अविस्कार जो किया था वो किस ने किया था मतलब जितने भी विग् जैसे थे तो उनने किस चीज वो किस रोग से जुड़े हुए थे मतलब एक तरफ रोग और एक तरफ विग्यानिक कौन से विग्यानिक किस रोग से जुड़ा है किसने कौन से ठीक की खुच की इस टाइप के जितने भी कोशन आते हैं total 31 questions हम कराएंगे आप देखेंगे कि RRB, SSC, उत्तराखंड PSC, UPPSC ये सभी questions आय हुए questions है ठीक है बहुत ही ध्यान से करिएगा start करते हैं बिना समय को गवाए हुए पहला question प्राकरतिक वरणवाद से विसेश संबन था प्राकरतिक वरणवाद से विसेश संबन था किसका? Charles Darwin का ठीक है? Charles Darwin का संबन था प्राकरत प्राकरतिक वरणवाद से, natural selection से, आगे देखिए question no.2, question no.2 है आपका, अनुवान सिकता के नियम के जर्मदाता कौन है? मेंडल, आप सभी पता है मंतर के पादिपा परिछन किया था, अनुवान सिकता के नियम के जर्मदाता है? मेंडल, Gregor John Mendel, आगे देखिए question no.3, question no.3 ने कि न्योचे को नरा, गे ले अ new यह जान रपढ रेखे, लहां। सब्सक्राइब कई नहीं को सब्सक्राइब करकूढ़े अन्सार आपकर प्ल्यूमान को सिध्धांत कि कि समय की हिएथा है? प्लवमान जीन के सिध्धान्द का प्रतिपादन किस ने किया था तो इसका अंसर है आपका मैकली टॉंग ठीक है, मैकली टॉंग ने किया था प्लवमान जीन के सिध्धान्द का प्रतिपादन मैकली टॉंग ने किया था आगे देखेंगे, कोशन नबर 5, कोशन नबर 5 है आपका, फिलोसिफिक जिलोजी के लेखा कौन है, ये बुक है, फिलोसिफिक जिलोजी इसके लेखा कौन है, ये कोशन आपका, तो फिलोसिफिक जिलोजी जो बुक है, वो किसकी है, लेमार की बुक है, ठीक है, फिलोसिफिक की खोज की थी लिवन होग ठीक है लिवन होग ने जीवानु की खोज की थी अगे देखिए को से नमर सैवन आपका हर गोविंद खुराना का किस छेत्र में प्रतिष्ठित नोबल पुरुसकार मिला हर गोविंद खुराना को किस छेत्र में प्रतिष्ठित नोबल पुरुसका कर प्राप्त हुआ था आगे देखेंगे कोशन नंबर 8 कोशन नंबर 8 है आपका निम लिखित में से किसने प्राकृतिक वरन या सरवत्तम की उत्तर जीवता के सिधानतों के अधार पर विकास का सिधांद प्रतिपादित किया था एक बार कोशन को फिर से देखिए कोशन ट अगर कोशनों काँछ नंगर किस ने कियाँ स्टेटों स्कॉड़ का विज्कार किस ने किय तो इस supreme पिए था में डीक ने डीक नियाज। स्कोप का विसकार किया था नेक्स कोशन देखिए नेक्स कोशन आपका कोशन नमर 10 कोशन Mumb buttown है आपका Edward Jenner Edward Jenner नियूंन रिखित्में से किस रोक से जुड़ें हैं, पहला है आपका página विदूशी जनर दूईसरा है आंत् जॉरत तीसरा है सपस्पति ही, तो यह यह आपका से जुड़े हुआ है, ठीक है, Edward Jenner सपस्पति हैं, आगे देखेंगे, question Q11, Q11 है आपका, Q11 है आपका निमलिखित में से वह वग्यानी कौन है जिसने पहली बार रूधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी, तो इसका आंसर आपका किस ने की थी, हरवे ने की थी, ठीक है, हरवे, आगे देखेंगे Q12, Q12 वे आपका, हिरदय का पहला प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था, तो इनका नाम था, खृश्चयन बनार्ड, ठीक है, क्रिस्चयन बनार्ड ने हिरदय का पहला प्रतिपादन किया था, आगे देखें, Q13, Q13 ने आपका, DNA की सनरचना को सबसे पहले किस ने रिखांकित किया तो आपको पता है Watson एवं Crick ने DNA की सनरचना को सबसे पहले प्रतिपादित किया या रिखांकित किया आगे देखेंगे विकास का सिध्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था विकास का सिध्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था विकास का सिध्धांत डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था ठीक है डार्विन के द्वारा प्रतिपादित किया गया आगे सबसे दो लोग ते एक स्ल्यदेन और दूसरा टी स्वान ठीक है स्लाइडेन और टी स्वान ने प्रतिपादित किया था यह इनकी मूल अधारना थी है कि सभी जीव जो होते हैं वो कोशिकाओं के बने होते हैं स्लाइडेन और टी स्वान तो यहां पर आपका जो आंसर हो जाएगा option D जिसमें दिया हो है 2 और 4 यानि की स्लाइडेन और टी स्वान इन्होंने सभी जीव कोशिकाओं के बने हैं यह कहा था आगे देखिए question number 16 question number 16 में आपको match करना है एक तरफ आपको खोज दी हुई है किस चीज की खोज किसने की और दूसरी तरफ दिया हुआ है वैज्यानिकों के नाम तो इसमें देखिए इसमें आपको पता है option A जो लिखा हुआ है DNA की सनरचना किसने की आपको पता है इसमें Watson एवं क्रिकने ठीक है DNA की सनरचना की कोज किसने की थी Watson एवं क्रिकने ठीक है तो आपका A क्या हो गया A का आपका 3 ठीक है एक त्री और दूसरे में क्या हो जाएगा A B O A A B और O बीच में कॉमा लगा होगा A B और O रख्तसमूँ की कोज किसने की तो किसने की थी A B और O रख्तसमूँ की कोज Carl Land Stringer ने ठीक है Carl Land Stringer ने खोज की थी A B और O रख्तसमूँ की अगला है आपका C जो है Jumping Gene की कोज किसने की थी तो इसका अंसर है आपका Barbara Macklin Tong और लास्ट जो है आपका D तो इसका हो जाएगा जैकब और मुनाड ठीक है जैकब और मुनाड ठीक है आगे देखेंगे कोशन नंबर 70 कोशन नंबर 70 यह है आपका 17 है कोशन किसके दौरा अनुवनसिकता के विज्ञान को अनुवनसिकी कहा गया किसके दौरा अनुवनसिकता के विज्ञान को अनुवनसिकी कहा गया इसका देखेंगे question no 18 question no 18 भी सुमेलित करना है इसमें आपको कि कौन सा सही है तो एक तरफ दिया हुआ है विज्यानिक और एक तरफ खोजे दी हुई है तो इसमें देखिए पूछ रहा है आपसे सुमेलित नहीं है मतलब की गलत मैच किया हुआ है तो पहला देखेंगे जोजेफ लिष्टर कुष्ट रूख का उपचार तो पहला यह option गलत लिखा हुआ है इसके रहाँ आप याद रखने के लिए बागी तीन option देख लिए इन्हें याद रखिए आप यह पूशा जा सकता है दुबारा जोन्स ई-सॉल्क पोलियों के विर्धु टीका जोन्स ई- फ्लेमिंग ने पेंसलीन की खोज की है और एडवर्ड जेनर ने चेचक के विरुद्ध टीके करण की और जोन्स ई-सॉल्क ने पोलियों के विरुद्ध टीके की खोज की है ठीक है आगे देखिए कुश्च नमबर 19 कुश्च नमबर 19 है आपका आधुनिक एंटी सेप्टि का आधी का जनाक है अगे देखिए ओ rocks्च नमर टुइंटी कोस्च नमबर 20 है आपका लूई पोस्च ने कि खोज की थी तो रेभीमिज रोधी ठीके की खोज की खोज किे ती ब्लूई पोस्च नें ठीकit रीजो थी तीके की खोज की थी लूई पॉस चलना है अगला देखे कोशन नह buyers 21 21 कोशन है पृतअ एंटी बायाटिक की कोशिक किस ने की थी फ्ले मिंगने भूंग की थी प्रथम एंटिबाइटिक की आगे देखिए squishy number 22 biology के जन्मदाता के रूप में कौन जाने जाते हैं biology के जनमदाता के रूप में रस्तु को कहा जाता है जी विग्यान का पिता ठीक है बाइयोलोजी के जनमदाता के रूप में रस्तु आगे देखिए कोशन नबर 24 कोशन नबर 24 है आपका किस विग्यानिक ने खोज की थी कि मलेरिया मच्छनों दरा होता है मलेरिया मच्छनों दरा होता है या किस ने बताया था यह बताया था रोनाल्ड रॉस ने ठीक है मलेरिया मच्छनों दरा होता है या बताया था किस ने रोनाल्ड रॉस ने और देखेव लुष्प माश्चेया करद एप प्रसी बेसिलस का अविस्कार किसों किया था हेंज फिंजे ठीक है लिप्रसी बेसिलस का का विस्कार किया था हैंसेन ने कोशनमार 26 देखिए कोशनमार 26 है आपका इसमें भी एक तरफ आपको खोज करता दिये हुआ है दूसरी तरफ उनकी खोज दी हुई है आपको इन्हें मैच करना है पहला देखिए जेनर दूसरा है वाट्सन तुसरा है लेंडिस्टिनर और फि फ्लेमिंग का पेंसिलीन ठीक है मैंने बताया है भी पीछे फ्लेमिंग का पेंसिलीन तो आप देख लिजे डी में सेकंड डी में सेकंड सिर्फ एक ओप्शन है आपका ओप्शन सी ठीक है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका एका हो जाएगा तीका करन जेनर जेनर ने टीका करण की है, जेनर ने खोज की है टीका करण की, वाटसन ने खोज की है, द्री कुंडली की और लेंड इस्टिनर ने खोज की है, रूधिर वर्ग की, थिक है? आगे देखिए फ्लेमिंग का आपको पता है पेंसिलीन तो यह था आगे देखिए कोशन नमर 27 कोशन नमर 27 है आपका रक्त समूह का अविस्कारक है रक्त समूह का अविस्कारक आपको पता है लैंड इस्टीनर लेंड इस्टिनर रख समूग के अविस्कार रख है आगे देखिए कोशन नमर 28 मधुमे के उपचार हेतु प्रियुक्त हार्मोन इंसुलिन का विस्कार किया था मधुमे के उपचार हेतु प्रियुक्त हार्मोन इंसुलिन का विस्कार किया था किस ने किया था इंसुलिन का विसकार FG बेंटिंग ने किया था इंसुलिन का विसकार नेक्स कोशन देखिए कोशन नमर 29 यह है आपका पुनावरतन सिध्धान्त किस ने प्रस्तुत किया था पुन्रा वरतन सिध्धान किस ने प्रस्तुत किया था तो इसका अंसर आपका अंश्टन हैकल अंश्टन हैकल ने प्रस्तुत किया था पुन्रा वरतन सिध्धान next question है आपका question number 30 question number 30 है आपका प्रतिरच्छन तक्निकी का विकास किस ने किया था प्रतिरच्छनु तक्निकी का विज़ किस विः किया था तो इसका अंसर है अपका Edward Jenner प्रतिरच्छनु तक्निकी का विज़ का विज़ किया था अगला कोशन है अपका Homiyopathie के संस्थापक के का है है आपके आज का लेक्चर और इसे आप ज्यादा ज्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों में एप ग्रूप पर वाट्सेप पर जहां जहां आप सेयर कर सकते हैं और आपने चैनल को सब्स्राइब कर ही लिया होगा आपके जो भी सुझाओं हों कमेंट सेक्शन में वह आप कमेंट करिए वीडियो की सेरीज बहुत ही जल्दी तेजी से कंप्लीट हो जाएगी और इसके बाद आपका पॉलिटी हिस्ट्री जोग्रफी और केमिस्ट्री में से कोई भी एक टॉपिक स्टार्ट होगा तो ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने नेक्स लेक्शर में स्वागत है आ आपको इससे रिलिटिट जो भी कोश्टन साइंगे एक्जाम में वह बहुत ही आसानी से कर पाएंगे दोस्तों हम कोशिज करते हैं कि कम टाइम में आपको जाज़ा से जाज़ा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बना रहा हूं वह ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे ठीक है तो आपके जो भी सुझाओं हों हमारे कोर्स को लेकर अप कमेंट सेक्षन में कमेंट भी करिएगा दोस्तों मुझे उमीद है कि जो मैं आपको इस पेसल वीडियो की सीरीज बना रहा हूं जिसमें छो उमीद है जितना आप बाइलोजी और फिजिक्स को आपने पसंद किया है तो आएए चलते हैं आज का लेक्षर स्टार्ट करते हैं तो आज का लेक्षर जनतो उतक एनिमल टिशू टोटल 28 कोशन है और एकी लेक्षर में कंप्लीट हो गई है पहला कोशन देखी क्या है पहल लोग मेयर ने किया था दूसरा कोशन देखी क्या है किस प्रकार के उतक सरीर की सुरच्छा का वच्का कारे करते हैं तो एमपिथली लियमी उतक सरीर की सुरच्छा का वच्का कारे करते हैं आगे देखिए कोशन नमर 3 निमलिकित में से कौन सा उतक घाव भरने में सहायक हो तो इसका option है ए एपी थीलीमी उतक गाव बरने में सहायक होता है ठीक है आगे देखी question number 4 fourth question है आपका निम्निकित में से कौन एक सरीर को गर्म रखने हे तू उत्तरदाई है कौन एक सरीर को गर्म रखने में काम करता है तो इसका answer है आपका वसा में उतक वसा में उतक जो होते हैं ये सरीर को गर्म रखने हे तू उत्तरदाई होते है आगे देखी question number 5 इसका answer है इस्तनियों की तोचा के डर्मिस में ठीक है इस्तनियों के तोचा के डर्मिस में पाई जाती है अगला question है question number 6 मनिस जी की तोचा सबसे मोटी होती है तलवे पर ठीक है मनिस की तोचा सबसे मोटी होती है तलवे पर आगे देखी question number 7 question number 7 आपका लेक्रमाईल ग्रंथियां सरावित करती है लेक्राइमल गरन्थियां सरावेत करती है आंसू ठीक है आंसू जो है वो लेक्रमाईल गरन्थियां सरावित करती है अंसू अके दोछान नमबर 8 आपकाитеं वर्यद्धा वस्ता में तुछा में जुरियां पढ़िका है तो व्रद्धा वस्ता में तुचा में जुरियां पढ़ने कारण है उप्चर्मी इस तर में लचीलापन कम होने के कारण ऐसा होता है कि व्रद्धा वस्ता में तुचा में जुरियां पढ़ जाती है आगे देखे कुशिद्ग क्वशिद्ग कोशिद्ग सरीड के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है सनवेदना का चालन सरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है तो इसका आंसर आपका तंत्रिका उतक सनवेदना का चालन सरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है कंत्रिका उतक के दारा होता है अगला कोशन देखिए कोशन नमर 12 कोशन नमर 12 वे आपका लिगमामेंट एक रचना है जो जोडती है लिगमेंट एक रचना है जो जोडती है किसे जोडती है अस्थी को अस्थी से जोडती है ठीक है लिगमेंट एक रचना है जो जोडती है अस किस कूबर का बना होता है अंसर है आपका वसा में का बना होता है अगए कोशेन हैं मोटापा में तक किस की अधिता की कारण होता है और मोटा अगे निम्लिखित में से कौन उतक का उधारन है तो इसमें आपका जो आंसर है वो है option B रक्त ठीक है कौन उतक का उधारन है तो रक्त जो है वो उतक का उधारन है आगे देखेंगे question number 16 कह रहा है के लिए उतकों को सरीर से अलग करने से सम्मंधित है औगे देखेंगे question number 17 कोश्य Senate 17 आपकर मैंश्ट कोशिकाइं पाई जाती है सन्यूजी उतक में कोश्यन horizont कोश्योन गाई जाती है Beわかो ही वर्षियन ये तंत्र पाया जाता है है वर्षियन तंत्र पाया जाता है इस तन्यों की अस्थियों में हैवर्सियन तंत्र पाया जाता है इसतिनियों की अस्तियों में मस्ट कोशी कहें कहा हाँ अगला कुशन आपका 19 फेफले को धकने वाला भूरा कहलता है और है अगर देखेए बुतर्ण के बने होते हैं 2-1 किसके डिलं टाइं की ठीक है घरत जो बने होते हैं dentine के बने होते हैं आगे देखेंगे question number 21 question number 21 है आपका दात का सिखर किसका बना होता है दात का सिखर inamil का बना होता है ठीक है अगर question आएगा दात मुख्य रुप से किसके बने होते हैं तो आप कहेंगे dentine के और अगर पूछेगा दात का सिखर किसका बना होता है तो एना मिलका दात का सिखर एना मिलका और दात बने होता है डेंटाइन के आगे देखेंगे question number 22 question number 22 है आपका नाभी रज्जु है प्राण संयोजी उतक अगला question 23 किसी जीविद देह के भीतर कोशिका या उतक की मृत्यू को कहते हैं किसी जीविद देह के भीतर कोशिका या उतक की मृत्यू को कहते हैं किसी जीविद देह के भीतर कोशिका या उतक की मृत्यू को कहते हैं ट्रोफीलिया 24 कोशन देखी गया है 24 कोशन है किस उतक के नक खुर और सिंग बने होते हैं किस उतक के नक खुर और सिंग बने होते हैं तो इसका अंसर है आपका कि रेटिन के कि रेटिन के ठीक है कि रेटिन के बने होते हैं नक खुर और सिंग जैनवरों में आगे देखिए क Q25 है आपका, आरेच कारक ने अपना यह नाम किस जानवर से लिया, तो इसका अंसर है बंदर, आरेच कारक ने अपना यह नाम किस जानवर से लिया, तो इसका अंसर है बंदर, आगे देखिए Q26 क्या है, जन्म के बाद मानों के किस उतक में कोई कोशी का विभाजन नहीं होता भी जन्म के बालो मैना कि कि उत्रम के कोई कोई की कोशिव का विभाजन नहीं होता तो तंत्रिका आगे देखिए facultyновर 27 इनरा प्लाज्मा में जलकर प्रत्श्यत होता है 90% ठीम हे घ। लुणा में जलकर प्रत्श्यत है क offenses लेकिए लाज कोशन नमबर 28 लाश्ट कोशन है आज आज का आपका रखत होता है एक संहीड जी उतक रखतेक संहीड जी होता है तो दोस्तों यह था आज लेकर को से को लेकर कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी जरू करिएगा ख्याल रखिए अपना मिलते हैं अपने नेक्ट लेक्ट हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने गुर्ग परिवर में और आप हमारे साथ कर रहे हैं बाइलोजी टॉपिक और इसके साथ ही साथ अगर आपने उन सभी लेक्टर्स को बाइलोजी कम्प्यूटर का टॉपिक फिडिस का टॉपिक और इस्पिसल सीरीज की लिष्ट नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहां से उसे याद कर सकते हैं उसे पढ़ सकते हैं उसके नोट्स बना सकते है आज मैं आपको कराऊंगा अनुवांसी की टॉपिक इसमें डूटल 38 कुशन होंगे दोस्तों और यह मैं एक ही लेक्टर में पुरह कवर कर दूँगा इससे इलेटर जो भी अनुवांसी के से इलेटर जो भी कुशन होंगे वो सारे कुशन इस टॉपिक में कवर हो इसे शेयर करिएगा मेरा मोटिफ है कि यह वीडियो के सीरीज ज्याद से ज्याद लोगों तक पहुँचे और इसका फायदा ज्याद से लोगों को मिले आपके जो भी सुझाओं हो हमारे कॉर्से को लेकर हमारे कुशन को लेकर आप कमेंट शेक्शन में कमेंट जरूर आज का लेकर आज का लेकर नेक्स्ट अनवानसी की जैनेटिक्स जैनेटिक्स में टोटल 38 कुशन होगे आप इसे एक से दो बार रिवाई जरू करिए ताकि आपको यह हमेशा के लिए याद हो जाएं ठीक है आई यह स्टार्ट करते हैं लेक्शर पहला कुशन देखेंगे क्या है अनुवानसीक्ता के जनक कहे जाते हैं अनुवानसीक्ता के जनक आपको पता है मेंडल अनुवानसीक्ता के जनक किसे कहते हैं मेंडल को कहते हैं अनुवानसीक्ता का जनक अगला कोशन देखेंगे कोशन नमबर टू कोशन नमबर टू आपका अनुवानसीकी इकाई अनुवनशिकी इकाईया है जीन अगला कोश़न देखँंग Beginn 16 unit इतार्त जीन होते हैं आंवनशिक यूनिट अर्थार्त जीन होते हैं गुन सूत्रों में ठेक है अलंबसिक यूनित यूनिट अर्थार जीन होते हैं गुण सूत्रों में पाय जाते हैं आगे देखेंगे question number 4 question number 4 है आपका gene है gene क्या है gene क्यक्तेंग प्रकार के DNA का एक भाग है question number 5 देखेंगे क्या है सरपरतं प्रेज़ेशनला में gene का संसलेशनल करने वाले वैग्यानिक है सरप्रतम प्रयोक साला में जीन का 중 legislature करने वाले हैं खुराना ठीक है् सरप्रतम प्रयोक साला में जीन का संत्सलीलेश्न करने किसने किया खुरान जीन आगे देखिए Coast Number Six क्या है एकजीन एक Enzyme सिदान किसने प्रतिपादित किया था तो इसका यह सिदान्त किसने प्रतिपादित किया बीडलवा टैटेम ने एक जीन और एक एंजाइम सिदान्त बीडलवा टैटेम ने प्रतिपादित किया था आगे देखेंगे question number 7 question number 7 है आपका gene को विक्त किया जा सकता है gene को विक्त किया जा सकता है gene को कैसे विक्त किया जा सकता है तो अनुवासिक्ता की एकाई से भी gene को विक्त किया जा सकता है उत प्रिवरतन की एकाई से भी किया सकता है और DNA का एक भाग से भी किया रहा सकता है तो जो इसका अंसर हो जाएगा option D, उप्यूक्त सभी तरह से ठीक है, उप्यूक्त सभी तरह से जीन को व्यक्त किया जा सकता है आगे देखेंगे question number 8 क्या है question number 8 है अपका जीन का वर्तमान नाम देने वाले वग्यानिक है जीन का वर्तमान नाम देने वाले वग्यानिक है जोहांसन ठीक है, जीन का वर्तमान नाम देने वाले कौन से वग्यानिक है जोहांसन आगे देखे question number 9 question number 9 है आपका कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांसिक पदार थे DNA कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांसिक पदार थे DNA कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांसिक पदार थे DNA कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांसिक पदार थे DNA कोशन अभी उपर भी था कोशन नमर फाइफ यह शेम कोशन है तो आगे देखेंगे कोशन नमर 11 क्या है कोशन नमर 11 है आपका DNA का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया वाठ्सन अभूम क्रिक ने डबल हेलिक्स मॉडल क्यों दिया था और इससे पहले कोशन था एक जीन एक घंजाइम स्धांद किसने प्रतिफिपाद हीद किया ।ो बीडलवा टैटम प्रतिफिपाद है था एक जीन एक एंजाइम सिध्धान्त को आगे देखिए कोशे नमबर 12 कोशे नमबर 12 वे आपका माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा इस्थानांत्रित होते हैं तो माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा होते हैं इस्थानांत्रित तो इसका अंसर था आपका गुण सूत्रों द्वारा संत्रित होते हैं किस कारण एक माता पिता की सभी संताने एक समान नहीं होती है किस कारण एक माता पिता की सभी संताने एक समान नहीं होती है तो इसका अंसर क्या हो गाया अनुवांसिक विभिनता के कारण और वातावरण की विभिनता के कारण तो आपका इसमें क्या हो जाएगा अप्सन सी सही आंसर हो जाएगा उप्युक्त दोनों इन दो कारणों के कारण ये सबी संताने एक समान नहीं होती है वातरवन की बिन्निता और अनुवांसिक विबिन्निता का आगेंगी कोश्य नुमर 14 आपका मनिस मनेंध्र ऐग्राणों की संख्या होती है 23 आपका कोश्य, पुरुस में, पुरुष्त्व के लिए कौन सा गूसूत्र स्योजन उत्तरदाई होता है Q. 15 एपका पुरुस्म में पुरुषोत्तिव के लिए कौन से गुनसोत्र स्रयोंजन उत्तरदाई होता है तो इसका अंसर जो है आपका X और Y ठीक है आगे देखेंगे Q. 16 Q. 16 एपका एक समान मानों सरीर कोशिका में गुनसोत्रों की संख्या कितनी होती है तो अगर ये कोशिका आएगा एक समान मानों सरीर कोशिका में गुनसोत्रों की संख्या कितनी होती है तो इसका अंसर है आपका 46 ठीक है इसका अंसर क्या है आपका 46 आगे देखेंगे Q. 17 Q. 17 है आपका मनुस्म में नर का गुनसोत्र समिस्रान होता है क्या होता है? X और Y अभी उपर question था आगे देखई question नमर 18 क्या है नवजाद सिसू के लिंक का निर्धारन किस से वनशा गत हुए गुणौत दर्ण किया रहा सकता है question नमर 18 एक फिर से दह़्िए नवजाद सिसू के लिंक का निर्धारन किसके वज़सागत हुए गुणसूत दौरह किया रा सकता है तो इसका answer आपका पिता के ठीक है पिता के गुणसूत दौरह किया रा सकता है उसके link का निधारन आगे देखेंगे question number 19 question number 19 है आपका एक समान मानो सुंक्राणों में आटोसोम की संख्या कितनी होती है, आटोसोम की संख्या 22 जोड़ी होती है, ठीक है, एक समाने मानसोम कराणों में, आटोसोम की संख्या कितनी होती है, 22 जोड़ी होती है, आगे देखेंगे, कोशन नमबर 20, कोशन नमबर 20 है आपका, मनुस्व में कौन से क्रोमसोम के मिलने मे बालक का जर्म होगा मनुस में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जर्म होगा तो इसका अंसर है आपका पुरुस का Y, Y3 का X option C आपका सही अंसर होगा आगे देखिए question number 21 क्या है question number 21 है आपका निम्लिखित में कौन सा एक लिंग सहलगन रोग है तो इसका करण X गुन सूत्रों की वनशागती तचा है लाल और हरी वर्ता होने का करण X गुन सूत्रों की वनशागती आगे देखिए question number 23 क्या है हेमोफीलिया में हेमोफीलिया हमोफीलिया में क्या होता है तो इसका अंसर आपका हमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता है ठीक है हमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता है आगे देखेंगे कोशन नमबर 24 क्या है कोशन नमबर 24 है आपका मनुस में लाल हरी वर्णादता को जाना जाता है कैसे ज रूप में यानि कि यहाँ पर जो अपका अंसर होगा उप्यूक्त दोनों के रूप में ठीक है लाल और हरी वर्णांदता को प्रूटो नोपिया और डूट्रे नोपिया के रूप में जाना जाता है आगे देखी कुछ नंबर 25 क्या है एक वर्णांद पुरुस का विवाह द दूसरे वर्णांद पुरुस के समान ने पुत्री से होगा हो तो 50-50 के चांसेस होंगे आधे पुत्र वर्णांद होंगे आगे देखी कुछ नंबर 26 क्या है एक वर्णांद पुरुस वा समान ने महिला की संतानों में एक वर्णांद पुरुस वा समान ने महिला की संतानो है पुत्रों के वड़ान दोने की संभावना जीरो परसेंट है ठीक है आगे देखी कुछ नमर 27 क्या है सिसु का प्रित्रत्व इस्थापित करने के लिए नेमलिकित में से किस एक तक्निकी का प्रयोग किया जाता है तो इसका अंसर आपका डियाने फिंगर प्रिंट्ट ठीक है डियाने फिंगर प्रिंच से पता लगाया जाता है आगे देखिए कुछ नमर 28 क्या है जीन सब्द किससे किसने बनाया था तो जीन सब्द बनाया था 2 अले जोहांसन न ό आगे देखेंगे नीचे से उपर की तरफ देख लेंगे को दिक्कत नहीं है 38 पहले देखते हैं टर्नर संच्छन वाले क्रोमो सोम का विवराण क्या है तो इसका अंसर है आपका option A 44 A plus X O ठीक है 44 A plus X O है टर्नर संच्छन वाले क्रोमो सोम आगे देखें कोशेन नमबर 37 क्या है जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन क्यालाता है जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन क्यालाता है उत परिवर्तन उत परिवर्तन क्या होता है जीन के भीतर होने वाला अनुक्रम आधार परिवर्तन ठीक है आगे देखिए question number 36 क्या है लैंकिक जनल से अनुवानसिक विचलन कैसे होता है लैंकिक जनल से अनुवानसिक विचलन कैसे होता है तो लैंकिक जनल से अनुवानसिक विचलन जीन के समिसलन से भी होता है और क्रोमोसोम में बदलाव से भी होता है और यहां पर जीन के मिस्रन से भी होता है तो यहां पर आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा उप्योग तो सभी ठीक है उप्योग तो सभी हो जाएगा कुछ निबर फिर से देख लिज़ेए इसे लैंगिक जैनल से अनुवान्सिक विचलन कैसे होता है, तो Gene के समिस्रण से, Chromosome में बदलाव से, और Gene के मिस्रण से, ठीक है, आगे दहिए, कोच अनुबर 35, Genetics निम्लिखित में से किसका अध्यान है, Genetics निम्ण में से किसका अध्यान है, तो Genetics अनवन सिकता, और विच्छणन का अध्यान आयदेंगा कोचन । कि यहाँ पर यह किसकी पहचान के लिए किया जाता है तो इसका प्लतिक्राइब टने से उंहीं सभी एनोहाँ भी सभी होगा इन odim ठीक है DNA यानि की अंगली की छाप लेकर सभी की पैचान की जा सकती है आगे देखें कोशन नमबर 33 क्या है गुण सूत्र में होते हैं गुण सूत्र में होते हैं DNA और प्रोटीन ठीक है गुण सूत्र में DNA और प्रोटीन होते हैं आगे देखेंगे question number 32, question number 32 क्या है DNA, अंगली छाप तक्निकी का प्रयोग करके किसके संसूर्चन के लिए प्रयोग किया जाता है, तो इसका answer है आपका, विवादित जनकता, DNA अंगली छाप तक्निकी का प्रयोग करके किसके संसूर्चन के लिए प्रयोग किया जाता है, तो विवादित जनकता, question number 31 देखी क्या है, नेमलिखित में से कौन सी वियाधि अनुवानसिक है, कौन सी वियाधि, यही विमारी अनुवानसिक है, तो इसका answer है आपका Hemophilia, Hemophilia जो है वो अनुवानसिक है, आगे देखेंगे question number 30 क्या है, कोश्यम 30 है आपका, एक वर्णान्द पुरुस एक समान महिला से विवा करता है, वर्णान्द पुरुस एक समान महिला से विवा करता है, वर्णान्द पुरुस एक समान महिला से विवा करता है, वर्णान्द पुरुस एक समान महिला से विवा करता है, वर्णान्द पुरुस रहां चासों सुप्सों के पुत्थरों में उत्तपन्ण होगे 3029 क्या है कुशन मबर 29 है आपका अपकर बनाक्ष तबाले वैक्ति को लाल रण दिखाई देगा आपसे दिखाई देगा वरनांद ranking को लाल रनГ कैसा दिखाई जेनेटिक्स टॉपिक से रिलेटेड जितने कुशन थे इस बुक के और इंपोर्टेंट हैं सभी एक्जाम्स के लिए वो टॉपिक हो गया है तो इसे ज्यादा से दर डिवाइज करिए आप दो से तीन बर और अगर लिक कर आप याद करना चाहें तो आप लिक कर भी याद कर सकते हैं इसे अपने दोस्तों में शेयर करना बिपली मत भूलिएगा वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों में जरूर करें और चैनल को सब्स्क्राइब भी जरूर करें मिलते हैं अपने next lecture में ख्याल रखिये अपना Thank You Hello friends स्वागत है आपका अपने गुर के फिजिक्सी टॉपिक में 19 इस वीडियो है टोटल फिजिक्स पूरी कंप्लीट करा दिये मैंने और इस वीडियो इसकी सीरीज में 25 वीडियो आएंगे टोटल पांच वीडियो के बाद यह topic भी आपका biology पुरा complete हो जाएगा दूसरों यह जो series चल रही है हमारे चैनल पर GS के जितने भी questions करा रहे हैं हम लोग वो special topic हो या फिर आपका lucent से हो यह सभी exams के लिए बहुत ही important है ठीक है वो आपका total 21 questions कराएंगे आपको ठीक है और इसके अलावा आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लीजे ताकि आपको notification मिलता रहे हमारे वीडियो का और वीडियो को like करना और share करना आप में दोस्तों में विल्कुल ही मत भूलिएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों को दोस्तों आए स्टार्ट करते हैं आज का अपना नया topic उद्विकास evolution ठीक है इसमें total 21 questions के आसपास हैं और इसी lecture में complete हो जाएंगे और और टोटल बायोजी में 25 जैसे कि मैंने बताया आपको 25 वीडियो जाने हैं तो यह series बहुत ही जल्दी complete हो जाएगी बायोजी की आपकी और यह देखते हैं पहला question उद्विकास evolution ठीक से इसमें पहला question है आपका जैविकास को सरपर्थम किस ने समझाया जैविकास को सरपर्थम लैमार्क ने समझाया ठीक है जैविकास को सरपर्थम लैमार्क ने समझाया दूसरा question देखेंगे क्या है लैमार्क वाद का मूल सिध्धान्त है लैमार्क वाद का मूल सिध्धान्त क्या था उपारजित कि वंसागती लैमार्कवाद का मुल सिधान्त था आगे देखेंगे कोशे नमर 3 क्या है कोशे नमर 3 यह आपका जीवों के प्राकरतिक चायन का सिधान्त प्रतिपादित किया जीवों के प्राकरतिक चायन का सिधान्त किसने प्रतिपादित किया तो डार्विन ने जीवों के नमर फूर एप का योगितम की उत्तर जीवता का प्रतिपादन किस ने किया तो डार्विन ने किया था योगितम की उत्तर जीवता का प्रतिपादन ठीक है योगितम की उत्तर जीवता का प्रतिपादन किया डार्विन ने नेक्स वोशन आपका कोशन नमर फाइफ परिवरतन के सिधांद के जर्म दाता है कौन डी ब्रीज ठीक है उत्परिवरतन के सिधांद के जर्म दाता है डी ब्रीज अगला कोशन देखी कुशन नमबर 6 क्या है समरूप अंग होते हैं समरूप अंग होते हैं कैसे कार्य में समान ठीक है समरूप अंग होते हैं, कारे में समान आगे देखिए, कोशन नमबर 7 कोशन नमबर 7 है आपका, समजात अंग होते हैं समजात अंग किसमें होते हैं? समजात समजात मतलब रचना में समान समरूप मतलब कारे में समान और समजात मतलब रचना में समान ठीक है, सम रूप मतलब कारिक में एक समान और सम जात मतलब रचना में समान ठीक, कन्फ्यूज मत हो ये गए इने, मैंने दू-तिन बारे से बताया है, इसलिए आपको कुशन नमर 8 देखी कहा है, वर्स 1809 में प्रथम बार, फ्रांसीसी जीव ग्यानिक जॉन लैमार्क ने जीवन के विकास के अध्धन करम में अपने सिधान को प्रतिपादित किया, इन लिखित में से कौन सा सिधान इससे समंदित नहीं है, देखी कुशन को ये बार फिट से, वर्स 1809 में प्रथम बार, फ्रांसीसी जीव ग्यानिक जॉन लैमार्क ने जीवन के विकास के अध्धन करम में अपने सिधान को प्रतिपादित किया, इन लिखित में से कौन सा सिधान इससे समंदित नहीं है, मतलब कि जो लैमार्क ने जीवन के विकास के अध्धन करम में यह भी था जीवन संगर्स जीवन संगर्स लैमार्क के दिये हुए जीवन के विकास के अधिन के सिधान्तों में नहीं था ठीक है तो आपका यहां पर जो आंसर होगा वोगा जीवन संगर्स आगे देखी कुशन नमर 9 क्या है निम्रिकित में से कौन सा सिधान्त उद विकास की व्याक्या के लिए डर्विन द्वरा प्रतिपादित नहीं किया गया था तो इसमें से जो आपका अंसर होगा वोगा अंगोगा उपयोग वा अनुपयोग ठीक है डर्विन द्वरा जो प् तो इसमें अंगोगा उपयोग वा अनुपयोग का प्रतिपादन नहीं था आखे देखी कुशन मत टन क्या है नेच्छरal सेलक्षन द्वरा औरिजिन ओफ लाइफ पूस्तक किस ने लिखी थी नेच्छरal सेल्ख्शन द्वरा औरिजिन ओफ लाइफ पूस्तक चॉल्स डर नहीं है निम्ण में से मनुस्व में निम्ण में से कौन सा मनुस्व में अवसेशी अंग नहीं है तो इसका अंसर है आपका सामने वाले चप्टेदाथ जो है यह अवसेशी अंग नहीं है ठीक है सामने वाले चप्टे दांत अवसेशी यंग नहीं है आगे देखेंगे कोशन नमबर 12 कोशन नमबर 12 कोशन नमबर 12 वैप का उत परिवरतन का सिधांत प्रतिपादित किया था उत परिवरतन का सिधांत किसने प्रतिपादित किया था D. ब्रीज ने ठीक है डीबिज ने उत पड़े वतंगर से दान्त पितपादित किया था कोशन नमबर 13 देखी क्या है ऐसे यंग जो विभिन कारियों में उप्योग होने वाले काफी असमान हो सकते हैं लेकिन उनकी मूल सनचना है वो मूल भूर्णी प्रक्रिया में समानता रहती है कहलते हैं एक बार फिर से पड़े कोशन नमबर 13 क्या है ऐसे यंग जो विभिन कारियों में प्रयोग होने के कारण काफी असमान हो सकते हैं लेकिन उनकी मूल सुनरचना अवम भूरीं प्रक्रिय में समानता रहती है क्या कहलते हैं? तो इसका अन्सर रहे है हैं 12 समझात अंग कहलते हैं आगे कुछाीं मुख 14 क्या है? जैविकास के संदर्व में सांपों में अंगों का लोफ होने को इसपश्ट किया जाता है जैविकास के संदर्व में सांपों में अंगों का लोफ होने को इसपश्ट किया जाता है ठीक है किस के कारण तो इसका अंसर आपका अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किये जाने से ऐसा का जाता है कि जिन अंगों का वो प्रयोग नहीं करते थे धिरे-धिरे बे विलुप्त हो गए अंगों का उपयोग और अनुपयोग किये जाने से आगे देखेंगे कोशन नमर 15 जीवन की उत्पत्ती हुई जीवन की उत्पत्ती जल में हुई ठीक है जीवन की उत्पत्ती जल में आगे देखिए कोच्छा नंबर 16 कोच्छा नंबर 16 है आपका जीवन की उत्पत्ती के समय निवन में से कौन सोतंत्र रवस्था में नहीं पाई जाती थी कौन सुतनतरवस्था में नहीं पाई जाती थी तो इसका अंसर है आपको oxygen ठीक है oxygen जिवन की पत्ती के समय में निवन में से कौन सुतनतरवस्था में नहीं पाई जाती थी तो oxygen आगे देखेंगे question number 17 के है विकास की प्रक्रिया में मनुस्य का निकट्तम प्राड़ी है विकास की प्रक्रिया में मनुस्य का निकट्तम प्राड़ी रहा है बंदर आगे देखें question number 18 के है मनुस्य में अवसेशी अंग है कनड़ पल्लव पेशियां कान के पास जो होती है काणपलव पेशियां आगे देखिए question number 19 क्या है जीवों के विकास के संदर्म में निम्लिकित में से कौन सा अनुकरम सही है तो इसका answer है आपका Salamander, अजगर या कंगारू, Salamander, अजगर, कंगारू, आगे देखिए question number 20 क्या है question number 20 एपका, प्रियोग तथा और अनुपरियोग का कानून इनके द्वरा पृतिपादित किया गया था प्रियोग और अनुपरियोग का जो कानून है, जो अभी साप वाला question आया है, उस पर लागू होता है ये नियम प्रतिपादित किया गया था लैमार्क के द्वरा ठीक है आगे देखी कोशन नमर 21 क्या है तो कोशन नमर 21 है आपका पच्छियों और कीटों के पंक कैसे होते हैं ये होते हैं सम वरत्ती ठीक है पच्छियों और कीटों के पंक सम वरत्ती होते हैं option c आपका answer होगा ठीक है 21 का option c दोस्तों यह था आज का लेक्चर और कैसा लगा यह आपको आज आप comment section में comment करके बताइएगा और इसे like करना बहुत ही मत भूलिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिए और चैनल को subscribe करना में भीकुल मत भूलिएगा क्या रखिया अपना मिलते हैं अपने next lecture में thank you सवागत है आपका अपने गुरू परिवर में और आप हमारे साथ lucent objective book से biological topic कर रहे थे इसमें आज हम आपको कराएंगे जन्तु जगत का वर्गी करन इससे पहले जो हमारी total playlist बनी हुई है उसमें 20 वीडियोज है उसका link आपको description box में मिल जाएगा वहाँ से आप description में जाके पूरा playlist आप देख सकते हैं और उसे revise कर सकते हैं ज़र जिनों नह दोस्तों में बिल्कुल नहीं मत भूलिएगा आपके जो भी सुझाओं है हमारे courses को लेकर हमारे questions को लेकर उसे आप comment section में comment जरूर करिएगा और चैनल को subscribe करना बिल्कुल नहीं मत भूलिएगा आए श्टार्ट करते हैं आज का topic जो है हमारा जन्तु जगत का वर्गी करना तो इसमें total कितने question नहीं आपने देखी लिया है 176 question है इसमें total और इस पूरे जितने भी question है इस topic में हम इसे एक ही वीडियो में complete करेंगे यह बहुत ही important है इसलिए आप इसे पूरा जरूर देखिएगा मैं इसे चाहता तो दो वीडियो में भी कर सकता था लेकिन इसे biology को बहुत ही जल्दी से खतम करके chemistry start करना है तो समय ब्रबाद ना करते हुए इसे बहुत ही तेरी से complete करेंगे आई यह देखते है पहला question क्या है पहला question है आपका malaria पर जीवी तता amoeba को किस स्रेडी में रखा जाता है malaria पर जीवी तता amoeba को किस स्रेडी में रखा जाता है तो निम्रिखित में से किस की आकर्दी निश्यत नहीं होती है तो amoeba की आकर्दी निश्यत नहीं होती है ठीक है अगला question देखिए question number 3 का है चपल की आकर्दी का जन्तु है चपल की आकर्दी का जन्तु है चपल की आकर्दी का जन्तु होता है वो चपल की आकर्दी का जन्तु ह ठीक है, अमिवा का प्रचला नंग है कूट पाद, अगला कोशन देखी क्या है, फिफ्थ कोशन है आपका हरा प्रोटो जवा के नाम से जाना जाता है, यूगलीना हरा प्रोटो जवा के नाम से जाना जाता है, अगला है आपका चाटा कोशन, पौधा और जंतुवों के मनुस्य के सरीर में ante amoeba histoletica पाया जाता है तो इसका answer क्या है इसका answer है आपका आथ कहाँ पाया जाता है आथ में तो आथ में यह पाया जाता है अगला question है जिस आथवा question है है यह पेचिस या पेचिस कह लिए मतलब पेचिस के लिए उत्तरदाई प्रोटोजोवा कौन सा है तो पेचिस के लिए जो उत्तरदाई प्रोटोजोवा होता है वो होता है आपका एंट अमीबा ठीक है एंट अमीबा जो है वो उत्तरदाई होता है पेचिस के लिए आगे द प्रूटोजवा होता है कई वर कुशन ऐसे पूछ गाएगा एक्जाम में कि कौम सा प्रूटोजवा मलरिया बुखार पैदा करता है तो वहां पर भी आप यही कुशन करेंगे यही आंसर करेंगे कि प्लाइजो प्लाइजो मोडियम ठीक है प्लाइज मोडियम किस तरह का प्रूटोजवा है तो इसमें भी आप यही कर देंगे कि यहां मलरिया बुखार पैदा करने वाला प्रूटोजवा है ठीक है चलिए आगे देखिए अगला कोशन आपका टैंथ ठीक है दसमा कोशन क्या है आपका का आजार काला जार उतुपन करने वाला प्रोटोजोवा कौन सा है यह है आपका f117 ए अगला रोग पैदा है पैदा करता है पैदा करता है त्रिपैनो फूमे ढ आगे देखिए कोशिक की आत में रहने वाला एक कोशिक की अरोग जनक पर जीवी प्रोटो जवा है यी कुलाई ठीक है आगे देखिए कोशनमर 13 क्या है अमीबा में कूट पाद महत्यूपॉण होते हैं भोजन ग्रिहन करने तथा प्रिचलन के लिए भोजन ग्रिहन करने तथा प्रिचलन के लिए अमीबा में कूट पाद महत्यूपॉण होते हैं आगे देखिए कोशनमर 14 क्या है आपका मच्छर में मलेरिया पर जीवी का जीवन चक्र किसने खोजा तो इसका अंसार है आपका किसने खोजा रोनाल्ड रॉस ने ठीक है मलेरिया पर जीवी का जीवन चक्र रोनाल्ड रॉस ने खोजा आगे देखिए अगला है आपका जापान में उपहार सुरूप भेंट किया जाता है जापान में उपहार सुरूब जो भेट किया रहता है वो जुपलेट टेला है ठीक है जुपलेट टेला भेट किया रहता है जापान में उपहार सुरूब आगे देखिए, फूलमा कोशन है आपका, वीनस के फूलों की डल्या के नाम से जाना जाता है, वीनस के फूलों की डल्या के नाम से क्या जाना जाता है, तो इसका अंसर है आपका, जुपलेक टेला, जापान में उपहर सरूब भेट भी किये रहता है और जुपलेक टेला वी स्वाइब न्म कैलते हैं। आगे, question number 18, sponge के सीरे पर इस्थित बड़ा छिदर कहलता है। इस्पंज के सिरे पर इस्थित बड़ा चिदर क्या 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 लाता है अगला देखिए कोशन में 19 क्या है सिलेंट रेटा संग को अन किस नाम से जाना जाता है तो सिलेंट रेटा संग को निडेरिया नाम से भी जाना जाता है ठीक है निडेरिया नाम से भी जाना जाता है रक्त नहीं होता है इसमें लेकिन वो स्वसन करता है तो इसका अंसर है आपका Hydra ठीक है Hydra में रक्त नहीं होता है लेकिन वो स्वसन करता है आगे देखेंगे Q21 है आपका Coral Reef प्रवाल भित्ती का निर्माण किसके दोरा होता है तो इसका अंसर जो है आपका यह सिलेंट रिटा के दोरा होता है ठीक है Hydra का प्रचलन अंग है यह है आपका Tentacles जो है वो Hydra का प्रचलन अंग है आगे देखेंगे Q23 क्या है प्रवाल क्या है तो प्रवाल एक तरह का एक समुद्री जीव है ठीक है प्रवाल क्या है एक समुद्री जीव है आगे देखेंगे Q24 question number 24 है आपका jellyfish के नाम से जाना जाता है jellyfish के नाम से हम किसे जानते है Aurelia ठीक है jellyfish के नाम से Aurelia को जानते है अगला question देखी 25 क्या है samudri anymon के नाम से जाना जाता है samudri anymon के नाम से जाना जाता है तो इसका answer है आपका किसे matridium को मैक्ट्रिडियम को समुद्री एनिमोन के नाम से जाना जाता है अगला देखिए कोश्चन नमर 26 का है कोश्चन नमर 26 है आपका पॉर्टुग्यूस मैन ओफ वार के नाम से जाना जाता है किसे फाइसेलिया को ठीक है फाइसेलिया को जाना जाता है अगला देखिए कुश्य नमर 27 ने आपका अमरत्व का गुण पाया जाता है अमरत्व का गुण हाइड्रा में पाया जाता है अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है? हाइड्रा में पाया जाता है अगला कोशन है आपका चिप्टे करमिकों को किस संग के अंतरगत रखा गया है तो इसका अंसर है आपका प्लेटी हैमिल्थीज ठीक है प्लेटी हैमिल्थीज के अंतरगत रखा गया है चिप्टे करमिकों को अगला कोशन देखी क्या है कोशन नमर्ट 29 फीता करमी टैप वार्ब किस संग का एक महत्वपूर्ण प्राड़ी है फीता करमी किस संग का एक महत्वपूर्ण प्राड़ी है तो यह है फीता करमी आपका प्लेंटे हैमिथीज का ठीक है जिसमें चिप्टे क्रमी को रखा गया है, उसी क्रम का एक महत्वपूर्ण प्राणी कौन है, फीता क्रमी इसी संग का एक महत्वपूर्ण प्राणी है, आगे देखेंगे question number 30 कुष्ऩ नम्बर 30 है आपका निम्नमेंef कौन मानव मातर के लिए उपयोगी नहीं है तो इसका आंसर है आपका फीता क्रमी जो है वो मानव मातर के लिए उपयोगी नहीं है ठीक है अगला देखिया आगे कुशन है 31 निम्न मेंसे किसके अधपके मास खाने से फीता करमी मनसु की आत में पहुंचता है तो इसका जो आंसर है 31 का आंसर जो है सुवर का मास खाने से फीता करमी मनसु के आत तक पहुंचता है आगे देखेंगे अगला कुशन है आपका 32 है आपका गोल करमी या सूतर करमी को किस संग के अंतरगत रखा गया है तो गोल करमी या सूतर करमी को निमैंथली मीज के अंतरगत रखा गया है तो इसका आंसर जो है वो आपका है एसकेरिसिस ठीक है एसकेरिसिस रोग उत्पन होता है एसकेरिस द्वारा मनसु के अंदर ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमर 34 जो है आपका ये क्या कहरा है question number 34 का रहा है आपका file area नामक रोग होता है यह कैसे उत्पन होता है यह किसके द्वारा उत्पन होता है file area रोग तो इसका answer जो है यह option B है आपका इसमें file area नामक रोग जो उत्पन होता है वो वुचेरिया बेन क्राफ्टी द्वारा होता है ठीक है एसकेरिस पाया जाता है मनुस्य की आंत में ठीक है एसकेरिस कहां पाया जाता है मनुस्य की आंत में अगला कुछ नहीं देखिए 36 फेरिटीमा पॉस्थुमा निम्ण में से किसका विज्ञानिक नाम है तो इसका आंसर है आपका पोस्थुमा निंवन्ड में से केचुवा जो होता है उसका एक विग्यानिक naam है केचुवे का विग्यानिक नाम क्या है फेरिटिमा पोस्थुमा अगे दखेंगे केचुए में कौन सा रक्तवर्णडग उपस्थित होता है केचुए में कौन सा रक्तवर्णडग उपस्थित होता है इसका अंसर है आपका हीमोसाइनीन ठीक है हीमोसाइनीन जो है वो केचुए में उपस्थित होता है आगे देखेंगे कोशन नमबर 38 क्या है कोशन नमबर 38 है आपका केचुवा क्रिश्चों का परम मित्र होता है क्योंकि वह जमीन को छिद रिउक्त बना कर मरदा में ओटू की मात्रा को बढ़ाता है क्योंकि जो केचुवा होता है वह जमीन को छिद रिउक्त बनाता है और जो मिट्टी होती है मिट्टी में ओटू की मात्रा को बढ़ा देता है ठीक है आगे देखिए अगला कोशन आपका केचुवे में कितनी आखें होती हैं केचुवे में कितनी आखें होती हैं तो इसका अंसर होता है कि केचुवे में कोई भी नेत्र नहीं होता है आगे देखिए question number 40 केचुवा किसानों को किस प्रकार लाब पहुँचाता है केचुवा किसानों को किस प्रकार लाब पहुँचाता है तो इसका answer है आपका भूमी को पोली करके ठीक है केचुवा भूमी को पोली करके किसानों को लाब पहुँचाता है आगे देखेंगे question number 41 कीटों में जो कीट होते हैं कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती है कीटों में तीन जोड़ी टांगे होती है ठीक है? कीटों में तीन जोड़ी टांगे होती है अगला question देखें क्या है? question number 42 cockroach जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका स्वसन अंग है उसका स्वसन अंग जो होता है वो होता है वातक ठीक है? उसका स्वसन अंग जो होता है कौकरुश का वो होता है वातक और इस वज़े से वो जल में जीवित नहीं रह सकता है अगे देखें कोशन नमर 43 क्या है? question number 43 है आपका नेम निखित में कौन सा कीट उपयोगी नहीं है कौन सा कीट उपयोगी नहीं है पूछा है तो रेसम कीट से रेसम बनता है मदमक्ही से सहयद बनता है लेडी बर्ड से भी यह भी उपयोगी है जो यहाँ पर घरेलू मक्हीयां होती है गरेल्य मक्हियां जो होती है ये उपयोगी नहीं है ठीक है? गरेल्य मक्हिय उपयोगी नहीं है आगे देखेंगे question number 44 क्या है? मच्छर में लाल खुन का उभराना किस पर पोशन के कारान होता है किस पर पोशन के कारण होता है तो इसका अंसर है आपका इस्तंधारी ठीक है इस्तंधारी पर पोशन के कारण ऐसा होता है आगे देखे question number 45 क्या है लाह उत्पन होती है कैसे उत्पन होती है कीटों के सरीर के स्रमर से ठीक है कीटों के सरीर के स्रमर से Option C, आपका answer होगा 45 questions का, कि लाह उत्पन होती है कैसे कीटों के सरीर के श्रमन से, अगला देखिए question number 46 का है, रेसम का उत्पादन किस से होता है, रेसम का उत्पादन किस से होता है, तो इसका answer है आपका, रेसम कीट के प्यूपा से, ठीक है, रेसम का उत्पादन रेसम कीट के होता है आगे देखिए अगला खोषन है 47 क्या है गरिलू मखी का लर्वा कहलता है जो गरिलू मखी होती है उसका लर्वा कहलता है मैंगोट ठीक है यह थे आपके 46 कोषन इसके आगे देखेंगे हम लोग 48 48 खोषन है आपका 48 question क्या है बिच्छू का विस कहां पर होता है बिच्छू का विस कहां पर होता है तो इसका answer है बिच्छू का जो विस होता है वो उसके डंक में होता है ठीक है बिच्छू का विस उसके डंक में होता है अगला question देखी क्या है 49 तितली की आखें रात में क्यों चमकती है तो इसका अंसर है आपका तितली की आखें रात में चमकती है क्योंकि टेप्टिटम लुसिडम होता है उनकी आखों में ठीक है टेप्टिटम लुसिडम के कारण चमकती है ठीक है किस कारण चमकती है टेप्टिटम लुसिडम के निद्रा रोग फैलाती है, कौन जो है वो निद्रा रोग फैलाती है, तो इसका अंसर आपका सीसी मक्ही, सीसी मक्ही जो है वो निद्रा रोग फैलाती है, अगला कुछन देखी 51 क्या है, मनुस्य में काला जार रोग फैलाने वाला मच्छण है, कौन सा है, तो इसका अंसर है आपका send fly ठीक है send fly जो है ये मच्चर ये काला ज़ार फिलाने वाला है अगला देखिए question number 52 question number 52 है आपका keep work के जन्तूओं को एक vicious लच्छन है keep work के जो जन्तू होते हैं उनका एक vicious लच्छन होता है तो वो लच्छन क्या है इसमें उनके कितने पाद होते हैं कितने जोड़ी तो इसमें आपका answer क्या हो जाएगा option A तीन जोड़ी पाद होते हैं ठीक है जितने भी जन्तू keep work के जन्तू है उनके तीन जोड़ी पाद होते हैं आगे देखेंगे question number 53 question number 53 है आपका malaria rock का कौन सा वहक है malaria rock का कौन सा वहक है तो इसका answer है आपका madha anophilies ठीक है जो madha anophilies होती है वो malaria rock का वहक है ठीक है कभी भी नर्मक्छर से malaria नहीं होता है madha जो होती है madha anophilies जो होती है उनसे होता है ठीक है आगे देखें laugh 54, कटल किसे के लातीया है? कटलको किसे казते हैंसे का लातीया को ठीक है कटल की कशन लेंबर 55 तो इसका वेंसर है आपका एक मरदू कवची होता है ठीक है मरदू कवची होता है Auctopus मरदू कवची होता है अगला कुहिचिए देविल्फिस के नाम से जाना जाता है बोजाओं की संख्या इतनी होती है तो called crypto bus में बुझाओ की संख्या कितनी होती है अगला क्या है 58 कुशे नंबर 58 है अबका अने लिडा और मुलास का के बीच की योजब करी है नियूपलिना नियो प्लिना ठीक है यह यह लीड़ा और मुलास्का के बीच की योज़क कड़ी यह जोडने वाली कड़ी जो इनको है वो है नियो प्लिना अगला कोशन है 59 59 कोशन है तारा मचली यह यह श्टार फिस निमलिखित में से किस संग का प्राणी है इस्टार फिस निमलिखित में से किस संग का प्राणी है तो इसका अंसर है आपका तारा मचली निमलिखित में से किस संग का है तो इसका अंसर क्या है आपका इकाइनो मेटा ठीक है इकाइनो डर्मेटा संग का प्राणी है तारा मचली है यह श्टार फिस अगला है आपका question number 60 अरस्तू का लाल्टेन है क्या है अरस्तू का लाल्टेन ये है एक समुद्री अर्चिन के आहार तंतर में चबाने वाला यंत्र है अगला देखे question number 61 question number 61 है आपका तारा मशली के नाम से जाना जाता है किसे? तारा मशली के नाम से एस्टिरियस को जाना जाता है ठीक है? एस्टिरियस को जाना जाता है तारा मशली के नाम से आगे देखेंगे question number 62 question number 62 है पका मशली की विसेश संरशना मशली की विसेश संरशना जो उसे सांस लेने में मदद करती है मचली की विशेश समर्चना जो से सांस लेने में मदद करती है वो होती है उसके जो गिल्स ठीक है मचली के गिल्स जो होते हैं वो से सांस लेने में मदद करते हैं आगे देखे कोशेंबर 63 अगला कोशन आप का मचलीयों के हिर्दे की विशेशता है तो मचलियों के हिर्दे की क्या विशेस्ता है तो इसका अंसर है अपका मचलियों के हिर्दे की विशेस्ता है क्योंकि इसमें केवल असुद रख्त होता है ठीक है मचलियों के हिर्दे में केवल असुद रख्त होता है ठीक है समुद्री घोड़ा एक वास्तों में मचली है अगला कुशन है 65 कुशन हमर 65 निम्न में से कौन मचली नहीं है कौन मचली नहीं है स्टार्फिश जो है वो मचली नहीं है स्टार्फिश मचली नहीं है आगे देखी कुशन हमर 66 क्या है समुद्री घोडा किस वर्ग का उधारान है तो समुद्री घोडा मत्यश्य वर्ग का उधारान है आगे देखी कुछन नमर 67 क्या है निर्ण लिखित में से कौन वास्तिविक मचली है कौन वास्तिविक मचली है तो इसका आंसर है अबका Flying Fist, ठीक है flying fish जो है वो वास्तिविक मचली है question number 68 क्या है निम्न में से कौन एक मीन है flying fish flying fish एक मीन है ठीक है flying fish एक मीन है आगे देखेंगे question number 69 question number 69 69 question है आपका संसार में किसकी जीव की संख्या सरवादिक है संसार में किसकी जीव की संख्या सरवादिक है तो इसका answer क्या है आपका मख्य sorry मचली ठीक है मचली सरवादिक जीव की संख्या क्या है मचली अगला question देखेंगे का है 70 question number 70 है आपका सबसे विसैली मचली है मुझे मचली मख्यी दिख रहे सबसे विसैली मचली है सबसे विसैली मचली कौन सी है option A पासान मचली ठीक है सबसे विसैली मचली जो होती है वो होती है पासान मचली अगला question आपका 71 question मच्छरों के नियंतरन हेतु प्रयोग होने वाली कीट भच्छी मच्छी है तो कौन सी है यह है आपकी गेंबूसिया ठीक है मच्छरों के नियंतरन हेतु प्रयोग होने वाली कीट भच्छी मच्छी है गेंबूसिया आगे देखिए कुशन नमर 72 कोशन नमर 72 है आप का जल से बाहर निकाले जाने पर मचलियां मर जाती है क्योंकि जल से बाहर निकाले जाने पर मचलियां मर जाती है क्यों? क्योंकि वे सांस नहीं ले पाती है ठीक है? इसका क्या रिजन होता है वे सांस नहीं ले पाती है इस कराण अगला question देखें, question number 73 का है सार्क मचली में कितनी हड्डियां होती है सार्क मचली में एक भी हड्डी नहीं होती है ठीक है, सार्क मचली में एक भी हड्डी नहीं होती है जीरो हड्डियां होती है आगे देखें, question number 74 क्या है एफ़ीबिया बनाता है एफिबिया बनाता है क्या बनाता है एफिबिया जल एवं इस्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पश्वों को ठीक है जल एवं इस्थल दोनों पर रह सकने वाले पश्वों को बनाता है आगे देखिए कुशन नमबर 75 कुशन नमबर 75 है आपका केवल नर मेधक टटर आते हैं क्योंकि जो आपको कई बारी जब होती है तो कुए में या फिर तालाब से आवाज आती है मेधक के टटर करने की तो जो वो आवाज करते हैं वो सिर्फ नर मेधक ही करते हैं ऐसा क्यों है तो जो इसका अंसर है कि केवल नर मेधक की टटराते हैं क्यों तो इसका अंसर है कि मादा मेधक जो होते हैं मादा मेधक में वाक कोश नहीं होते हैं समझे मादा मेधक में वाक कोश नहीं होते वो नहीं बोल सकते हैं ठीक है आगे देखिए question number 76 question number 76 है आपका मेढग का लारवा क्या कहलाता है मेढग का लारवा क्या कहलाता है तो इसका answer है आपका Ted Paul ठीक है? Ted Paul अभी पीछे हम लोगों ने question देखे थे lines एक जो केचुए के ऊपर थे इधर हम लोग अभी फिर इसके बाद अब जो है वो मेढग के ऊपर आ रहा है फिर इसी तरह करके अभी कई एक एक टॉपिक सुत्र मुल्क बगएरा पे भी है तो ये बहुत ही important है दोस्तों जरूर करिए इसे ठीक है? थोड़ा लंबा हो सकता है lecture बोर मत होई है इंट्रेस्ट लिजे जनकारी को इकठा करने के लिए आगर आपको कोई जनकारी मिल रही है तो आप उसे अब्सॉर्व करिए ठीक है उसे सीखिए चीज़ों को जानिये आगे देखिए कुशन नमर 77 कुशन नमर 77 है आपका मेढग के हिर्दे में कितने कच्छ होते हैं मेढग के हिर्दे में कितने कच्छ होते हैं तीन कच्छ होते हैं ठीक है मेढग के हिर्दे में तीन कच्छ होते हैं आगे देखिए कुशन नमर 78 कुशन नमर 78 है अपका नर मेढग मादा मेढग के तुलना में उंची आवाज लगाता है क्यों? क्योंकि question number 79 क्या है सीत रक्तिय प्राणी है सीत रक्तिय प्राणी है कौन सा है सीत रक्तिय प्राणी तो इसमें जो है वो मचली भी सीत रक्तिय प्राणी है इन लोगों का रक्त जो होता है वो ठंडा होता है ठिक है ठंडा होता है मचली का भी मेधा का भी छिपकली का भी तो यहाँ प उप्युक्त सभी, ठीक है, उप्युक्त सभी, जो है, सीथ रखती है, प्राणी है, अगला कोशन है आपका, कोशन नमबर 80, कोशन नमबर 80 है आपका, मेधक पानी में या पानी के आज पास पास पाया जाता है, मेधक पानी में या फिर पानी के आज पास पास पाया जाता है, ऐसा क्यों हो, इसका क्या कारण है तो इसका कारण है कि यहां तोचा दोरा सोसन करता है यहां तोचा दोरा सोसन करता है ठीक है, सोसन तोचा के दोरा करता है आगे देखी कुछ नमर 81 क्या है निर्म नताप करम पर किस जन्तु को प्रसुपती को कहते है तो इसका answer है याप का hibernation ठीक है hibernation अगला question देखी कहा है question number 82 question number 82 है याप का उच्छ तापक्रम पर किसी जन्तु की प्रसुपती को कहते है निम्न तापक्मान पर किसी जन्तु की प्रसुपती को hibernation कहा जाता है और उच्छ तापक्रम पर किसी जन्तु की प्रशुप्ती को Estivation कहा जाता है ठीक है? निम्न पर Hibervation, Hibernation और उच्छ पर Estivation ठीक है? याद रखिएगा 83 कोशन क्या है? देखिए निर्संस प्राणी कौन सा है? निर्संस प्राणी कच्छुआ है कच्छुए की आँखे नहीं होती है आगे देखिए कोशन नमर 84 क्या है? निम्न में से किस जन्तु में अश्रुग्रंथी नहीं होती है अश्रुग्रंथी घड़ियाल में नहीं होती है ठीक है? किस जन्तु में असुर ग्रंथी नहीं होती है तो घड़ियाल में असुर ग्रंथी नहीं होती है आगे देखी कुशन नमर 85 क्या है कुशन नमर 85 है सापों की विस ग्रंथियां किसके सदर्श्य होती है सापों की विस ग्रंथियां किसके सदर्श्य होती है तो इसका आंसर आपका इस्तंदरियों की वसा तेल गरंथियां ठीक है सापों की विस गरंथियां किसके सदश होती है तो इसका आंसर आपका इस्तंदरियों की वसा तेल गरंथियों के आगे देखेंगे question number 86 question number 86 सबसे विसेला साप है सबसे विसेला साप है कौन सा करैत ठीक है, सबसे विसेला शाप जो है वो कौन सा है, करैत है, इसके बाद कोशन है अगला 87 कोशन नमर 87 क्या है यह है आपका निम्रिखित में से कौन एक विसेला सर्प नहीं है, निम्रिखित में से कौन एक विसेला सर्प नहीं है तो जो चार option दिये हुए हैं यहाँ पर पहला है करेत, दूसरा समुद्रिश सर्प, तीसरा वाइपर तो यहाँ पर जो विशैला सर्प नहीं है वो है आपका python ठीक है? python जो है वो विशैला सर्प नहीं है आगे देखे question number 88 क्या है? question number 88 है आपका गोसला बनाने वाला एक मात्र साप है गोसला बनाने वाला एक मात्र साप है king cobra ठीक है जो king cobra होता है वो गोसला बना कर रहता है ठीक है? आगे देखे question number 89 क्या है? पहला clone पसू डॉली कौन सा पसू था? पहला clone पसू डॉली कौन सा पसू था? ये था भेड़, ठीक है, पहला क्लोन पसू डॉली भेड़ था, आगे देखेंगे, कोशन नमबर 90 के है, कोशन नमबर 90 है आपका, कुछ रेगिस्तानी छिपकलियां अपने मलको सुस्क आकार में निस्काशित करती है, इससे किस प्रकार की मदद मिलती है, कुछ रेगिस्तान ठीक है, जीवों का पर्य वरन के अनुशार अनकूलन, आगे देखेंगे, कोशन नमबर 91, कोशन नमबर 91 क्या है आपका, डाइनासोर थे, मैसो जोईक सरी सरप, ठीक है, आप्शन D आपका अंसर है, मैसो जोईक सरी सरप, ठीक है, आगे देखेंगे, कोशन नमबर 92, कोशन विसायली चिपकली है विसायली चिपकली कौन सी है हीलो डर्मा विसायली चिपकली है हीलो डर्मा ठीक है आगे देखें कि कुश्ण नमर 93 उडन चिपकली है उडन चिपकली उडन चिपकली कौन सी है तो इसका अंसर आपका ड्रेको ठीक है ड्रेको जो है वो उड़न चिपली है अगर लेकर की लवक क्या है समूद्री शर्ण को कहा जाता है समुद्री शर्प को hydrophys कहा जाता है कुशन नमर्ट 96 शर्प में मद्यकरण नहीं होता वे ध्वनी ग्रहन करते हैं कैसे ग्रहन करते हैं? तचा से ठीक है? तचा से ग्रहन करते हैं अगला कुशन है आपका 97 पच्छियों की हडिया होती हैं फच्छियों की हडिया होती हैं कैसी? वातिल ठीक है? वातिल होती है अगला कुशन 98 देखी क्या है? निम्ले कित में से कौन भारती पच्छी विज्ञान विसेशग्य विक्ति था? विशेशग्य विक्ति था तो इसका आणसर क्या है आपका? डॉक्टर सली मली जो है वो भारती पच्छी विज्ञान विशेशग्य थे अगला कोशन देखी क्या है कोशन नमर 99 कोशन नमर 99 है आपका प्रत्वी का विशालतम जीवित पच्छी है प्रत्वी का विशालतम जीवित पच्छी है कौन सा सुत्रमुर्ग ठीक है प्रत्वी का विशालतम जीवित पच्छी शत्रमुर्ग है आगे देखिए question number hundred क्या है सबसे छोटा पच्छी इन में से कौन है सबसे छोटा पच्छी इन में से कौन है तो इसका answer है आपका गुंजन पच्छी ठीक है सबसे छोटा पच्छी कौन सा है गुंजन पच्छी है आगे देखिए question number 101 question number 1 बोलेंगे इसे ठीक है आज आप यहां से 123 करें बोलेंगे ठीक है जल्दी होगा आगे देखिए सब दिनी किस के वाक्यंत्र हैं सब दिनी किस में वाक्यंत्र हैं तो इसका answer आपका पक्छी ठीक है पक्छी तो देखिए न्यूजे लेंड में पाया जाने वाला उडन हील पच्छी है मतलब जो नहीं उड़ सकता उडन हील पच्छी है तो इसका answer आपका कीवी ठीक है कीवी अगला question देखिए क्या है अर्कियोप्रथेक्टिस है अर्कियोप्टेरिक्स क्या है तो इसका answer है आपका जुरैसिक यूख का सरव पुरातन पच्छी है आगे देखेंगे question number 104 question number 104 आपका penguin चिडिया कहां पाई जाती है तो आपको पता है penguin चिडिया अंटार्क्टिका में पाई जाती है ठीक है penguin चिडिया अंटार्क्टिका में पाई जाती है question number 105 है आपका सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पच्छी जो सबसे तेज गती से दोड़ सकता है वह कौन सा है तो आउस्ट्रिच आपको पता है सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पच्ची जो सबसे तेज दोड़ सकता है उड़ने में असमर्थ है लेकिन दोड़ने में सबसे तेज गती से दोड़ सकता है पक्ची शनरी में आता है तो वह कौन है आउस्ट्रिच है ठी Archaeopteryx जो था इसके चोंच में दात था यह विलुप्त हो चका है आगे देखिए अगला है आपका Archaeopteryx किसके बीच की योजा कड़ी था तो इसका आंसर है आपका सरी सरप तथा पच्छियों के बीच की योजा कड़ी था अगला कोशन है आपका भारत का राष्टी पक्छी है भारत का राष्टी पक्छी आपको पता है मोर है अगला कोशन देखिए पावो क्रिस्टेशस किसका वग्यानिक नाम है तो इसका अंसर है आपका मोर का ठीक है पावो क्रिस्टेशस किसका वग्यानिक नाम है तो मोर का न किस पच्छी के दात थे, किस पच्छी के दात थे, तो मैंने ये बताया अभी, इसके चोंच में दात थे, अर्कियोप्टोरिक्स, ठीक है, अर्कियोप्टेरिक्स, अगला देखिए, कोशन नमर 11 क्या है, वह एक मात्र पच्छी, जो पीछे की और उड़ता है, जो पीछे की और उड़ता है, तो गुंजन नाम का पच्छी होता है, गुंजन पच्छी यहाँ पीछे की और उड़ता है, ठीक है, गुंजन पच्छी पीछे की और उड़ता है, कोशन नमर 12 देखेंगे क्या है, घरेलू छिपकली चिकनी दीवार पर किसकी उपस्ति के कारण चड़ जाती है अब वो देखते हैं कि छिपकली दीवार पर चिपकी रहती है और नीचे गिरती नहीं है चलती रहती है तो किसकी उपस्ति के कारण चलती रहती है या चड़ी रहती है तो अंगुलियों पर करती है वो तो अगला कुशन देखी क्या है 13 कोशन कोशन है वह पच्छी जो अपने सत्रू से बचाओ के लिए अपना सिर रेत में अंदर कर लेता है जो सत्रू से बचाओ के लिए अपना सिर रेत में अंदर कर लेता है तो यह है सुत्रमुर्ग ठीक है सुत्रमुर्ग ऐसा क लच्छन है इस तन धारी वर्क का विसिस लच्छन क्या है तो इसका अंसर है आपका इस तन गरंथियां होती है उनमें चार कोश्टी हिरते होते हैं और स्वेध गरंथियां भी होती है तो यहाँ पर आपका अंसर है उप्युक्त सभी ठीक है उप्युक्त सभी आगे देखें है सगन वशा की परत को अगला कोशन देखिए क्या है 16 निम लिखित में से कौन सा प्राड़ी इस्तंधारी नहीं है तो इसका अंसर आपका मचली ठीक है निम लिखित में से कौन सा प्राड़ी इस्तंधारी नहीं है तो मचली इस्तंधारी प्राड़ी नहीं है अगे अगला question देखिए क्या है? question number 18 क्या है? Anchor No.18 क्या है? क्योंकि इसमें दुग्डिदिंदियां, जराय उजवा बाल होते हैं तो इसलिए वैल इस्तंदारी है अगला question देखिए क्या है? 19 निमनमे में से विशालतम इस्तंदारी कौन सा है? तो इसका अंसर आपका वेल जो है वो विशालतम इस्तंदारी है अगला कुशन देखिए क्या है 120 कुशन आपका भारत का राष्टी इस्तनी है भारत का राष्टी इस्तनी है बाग ठीक है बाग जो है वो राष्टी इस्तनी है देखिए BPSC बिहार PSC में आया हुआ कोशिन है 1994 का और ये भी SSC का आया हुआ कुशिन है ठीक है आगे देखेंगे कोशिन नमर 21 कोशिन 21 है आपको इसतनी के हिरदय में कोश्टक होते हैं यह मैंने भी आपको बताया उबड़ने कोश्टक होते हैं ठीक है आगे देखेंगे, question number 122, question number 122, ये है आपका, केंदरक विहीन लाल रूधिनाडू, RBC किस में होते हैं, RBC सिल्थ अब जानते हैं, ये होते हैं, इस्तनी में, ठीक है, RBC होते हैं, इस्तनी में RBC होते हैं, ठीक, आगे देखिए question number 123 क्या है, विहल के हिर्दे में कितने चेंबर होते हैं, विहल के हिर्दे में आपको पता हैं, ये एक इस्तनी है, तो इसमें 4 चेंबर होते हैं, अगला देखिए, homo sapiens किसका वग्यानिक नाम है, तो आपको पता है कि जो आधुनिक मानों है, जो मानुस्य होता है, उसका वग्यानिक नाम क्या होता है, homo sapiens, ठीक है, no doubt, आगे देखिए question number 25, बिल्ली की आखें, रात में क्यों चमकती हैं, बिल्ली की आखें, रात में क्यो चमकती हैं, अगला कुशन है, तो यह पाया जाता है, तो यह पाया जाता है, ठीक है, अगला कुशन देखिए, क्या है 27, यह है, अंधेरे में चमगादार उड़ लेता है, क्योंकि इसके मुख से उत्पन होती है, क्योंकि इसके मुख से उत्पन होती है, अल्टरा सोनिक तरंगे, ठीक है, इसके मुख से अल्टरा सोनिक तरंगे उत्पन होती है, आगे देखिए question number 128, मानो का जैविक नाम है, मानो का जैविक या वेग्यानिक नाम है, तो इसका अंसर है आ मैंने अभी बताया था उपर. ओमो सेपियन्स ठीक है, ये Research Tips. सरफ प्रतम किस जन्तु को पालतु बनाया? मनुस ने सबसे पहले कुट्ते को जो है वो पालतु बनाया था. ठीक है, कुट्ते को पालतु बनाया था. अगला कोशन, वन थर्टी कोशन इस्तंधरी प्राणियों में भूण गर्व में मा से प्राप्त करता है इस्तंधरी प्राणियों में भूण गर्व में मा से क्या प्राप्त करता है तो इसका अंसर जो है वो आपका वो गर्व में खनीजलवन ग्लुकोस तदा अक्सिजन प्राप्त करता है ठीक है खनीज लवण, ग्लूकोस तता उक्सिजन प्राप्त करता है आगे देखे कुशन अमघर 31 सब्ढ़ है निम्ण में से कौन सा अंडजस्थनी तो इसका अंजर मॉनो ट्रीम टीक है अंडा देने वाला इस्तन्धरी कौन सा है तो इसका अंसर है आपका कंटीला चीटी खोर जो है वो अंडा देने वाला इस्तन्धरी है आगे देखें कोशन नमर 33 का है नियत तापी प्राणी कौन सा है नियत तापी प्राणी जो होता है वो चमगादर है ठीक है नियत तापी प्राणी कौन है चमगादर है आगे देखे question number 134 क्या है question number 134 है आपका वह इस्तंधारी जो खत्रे के संकेत के समय गेंद के समान हो जाता है वह इस्तंधारी जो खत्रे के समय पर गेंद के समान हो जाता है क्या कहलाता है वह होता है कंटक चूहा ठीक है कंटक चूहा होता है आप Google करिएगा तब देखिएगा वह इस्तंधारी जो खत्रे के संकेत के समय गेंद के समान हो जाता है वह कंटक्च हुआ होता है आगे देखेंगे question number 135 question number 135 है आपका इस्तंपाई के उस सरजनी उत्पाद मूत्र में अधिक्ता में पाए जाते हैं क्या पाए जाते हैं यूरिक अमल यूरिक अमल पाए जाते हैं आगे देखिए question number 136 निम्न में से कौन नियत तापी प्राणी है कौन एक नियत तापी प्राणी है वेल ठीक है वेल जो है एक नियत तापी प्राणी है अगे देखिए question number 137 क्या है question number 137 निम्न मेंसे कौन सा जीव अपनी तुचा से सांस लेता है अगला देखिए 38 का है कुषन कौन सा एक सबसे बड़ा बंदर है तो बैबून ठीक है बैबून जो है सबसे बड़ा बंदर है कुषन कुषन देखे क्या है कुषन no.39 39 अनियत तापी प्राणी कौन है अनियत तापी प्राणी है वे प्राणी जिनका सारीरिक तापमान वाता वरण के अनुरू बदलता रहता है ठीक है जिनका सरीर का तापमान वाता वरण के तापमान के अनुरू बदलता रहता है अनियत तापी अनियत तापी प्राणी कहलाते हैं ठीक है कोई डाउट नहीं होने चाहिए इसमें अगला कुशन देखी क्या है कोशन नंबर कोशन नंबर है आपका 140 क्या है हरित गरंथियां संबंधित हैं हरित गरंथियां किस से संबंधित हैं उत्सर्जन से ठीक है option B जो है वो आपका answer है कि हरित गरंथियां उत्सर्जन से संबंधित हैं आगे देखी कुशन नंबर 141 कूटक किस में नहीं पाया जाता है कूटक किस में नहीं पाया जाता है सुत्रमुर में कूटक नहीं पाया जाता है ठीक है आगे देखी कुशन नंबर 142 कुशन नंबर 142 है डाइनासोर्स थे डाइनासोर्स सरीशरप जो लुप्त हो गए ठीक है डाइनासोर्स सरीशरप थे जो की लुप्त हो गए अगला कोशन है आपका 143 रख्त में प्रति इसकंदक पदार्थ कौन सा है रख्त में प्रति इसकंदक पदार्थ कौन सा है तो इसका अंसर है आपक का अर्कियोप्टेरिक्स किन वर्गों के प्राणियों के बीज्ग की योजग कड़ी है मतलब किन दो वर्गों को जोड़ती है तो इसका आंसर आपका सरी स्रभवा पच्छी सरी स्रभवा पच्छी ठिक कैंगे धिक ऊच्छ नमर 145 में से कौन से जानवर का संबंद मुलास्का से है, मुलास्का से किसका संबंद है, तो यहाँ पर हेलियोटिस, हेलियोटिस का संबंद मुलास्का से है, ठीक है, हेलियोटिस का संबंद मुलास्का से है, आगे देखेंगे, मैमत पूरवज है, यह कई 47 कोशन, फेरो मोन्स समानिता उत्पन किया जाता है, फेरो मोन्स समानिता उत्पन किया जाता है, कीटो द्वारा, ठीक है, कीटो द्वारा उत्पन किया जाता है, अगला कोशन आपका, भारत की सबसे बड़ी मश्ली है, भारत की सबसे बड़ी आपको पता है, वेल मश्ली है, जिसमें एक भी हड़ी नहीं पाई जाती है मैंने बताया है आज ही ठीक है याद रखीएगा चीज़ें अगला कोशन देखी क्या है 49 कोशन 49 कोशन आपका निम लिखित प्राइमेटो में आधोनिक मानों का निकरतम सम्बंधी कौन है आधोनिक मानों का निकरतम सम्बंधी गोरिल्ला है ठीक है गोरिल्ला है अगला कोशन है 150 कोशन नमर 150 है अपका निम लिखित में से कौन कीट नहीं है कौन कीट नहीं है मकडी जो है वो अपका कीट नहीं है ठीक है आगे देखी कोशन नमर 151 पांडा भी उसी कुल का है जिसका पांडा भी उसी कुल का है मतलब कि पांडा के अलावा एक ही कुल के कौन से पनाड़ी दूसरा है तो वो है भालू ठीक है पांडा भी उसी कुल का है जिस कुल का भालू है आगे देखिए कोशन नमर 152 question number 152 है आपका अधिकान्स कीट सोशन करते हैं अधिकान्स कीट सोशन करते हैं वातक की अंदर से कैसे करते हैं सोशन वातक की अंदर से करते हैं आगे देखी question number 153 क्या है निम लेकित में से कौन अंडे देता है और कौन सीधे और सीधे बच्चे नहीं देता कौन अंडे देता है लेकिन सीधे बच्चे नहीं देता तो एकिड्ना ठीक है एकिड्ना जो है जो है अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता ठीक है तो यह था आपका 53 कोशन आगे देखी कोशन में 54 कोशन नमर 54 आपका निम्लिकित मे से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है तो इसका आंसर आपका नागराच ठीक है नागराच अगला कोशन है 155 निम्लिकित में से किस एक प्रकार के जीव में वह घटना पाई जाती है जिसमें मादा मैथनो प्रांथ नर को मार देती है तो इसका आंसर जो है वह मकडी इसका आंसर क्या है मकडी अगला कोशन देखी क्या है 156 कोशन है निम्लिकित में से किस एक को छोड़ने में मच्छनों को नेंतर्थ करने में मदद मिलती है तलाब और कुऊं में किस एक को छोड़ने से मच्चरों को नियंतरत करने में मदद मिलती है तो इसका अंसर है आपका गेमबुसिया ठीक है गेमबुसिया को छोड़ देने से जो है इसे मच्चरों को नियंतरत करने में मदद मिलती है अगला question है 157 Question निम लिखित में से कौन एक कपी नहीं है कौन एक कपी नहीं है तो जो लंगूर है ये कपी नहीं है ठीक है ये कपी नहीं है आगे देखेंगे Question number नीचे से उपर की तरफ चलेंगे कोई दिक्कत नहीं है 176 देखेंगे पहले आजका last question है इससे उपर की तरफ चलेंगे अब ठीक है इन जनवरों मेंसे किसे जबड़े नहीं होते तो इसका answer है mix sign mix sign के जबड़े नहीं होते अगला question है आपका मानव सहस लगुतम कपी है मानव शहस लगुतम कपी है गिबन ठीक है मानुष शहस लगुतम कपी है गिबन आगे देखे कुशन में 174 क्या है नेम लिखित में से कौन सा एक भारत का राष्टिय जली प्राणी है तो गंगा की डॉल्फिन जो है वो भारत की जो डॉल्फिन है वो भारत की राष्टिय जली प्राणी है ठीक है आगे देखेंगे कौन से साब जहरीला नहीं है, अजगर जहरीला नहीं होता, ठीक है, अजगर जहरीला नहीं होता है, आगे देखिए, question number 172, बाया महा धमनी चाप इनमें दिखाई देता है, किसमें दिखाई देता है, जर्म प्लाजब, बाया महा धमनी चाप इनमें दिखाई देता है, तो कि किसमें दिखा देता है इस तन पाई में ठीक है इस तन पाई में दिखाई देता है ठीक है आगे देखे कोशन नमरा 171 क्या है विभिन जातियों के X C2 सन रच्छन के लिए निम्न मैं से कौन सा उद्दिष्ठ है विभिन ने जाती हो कि X C2 सन रच्छन के लिए निम्न मैं से कौन सा उद्दिष्ठ है जर्म प्लाज्म बैंग ठिक है जर्म प्लाज्म बैंग आगे देखेंगे question number germ plasm bank 171 हो गया इसके उपर से देखेंगे 170 से कुशन कुशन नमर 170 से देखेंगे क्या है निम्रिकित में से किसके लिए मदुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है निम्रिकित में से किसके लिए मदुमक्खी प्रयोग में लाई जाती है अगला question है आपका मतलब इससे उपर 169 इन्हें से बेमेल कौन है इन्हें से बेमेल कौन है तो इसमें 169 question में आपका दाद करमी जो है ये बेमेल है ठीक है दाद करमी ठीक है बेमेल है फीता करमी होता है नरूरा होता है अंकुष करमी होता है लेकिन दाद करमी नाम का कुछ भ किगार पर सरवाधिक संकतापन एशिया का सीर्स प्रभख्षी। कगार पर है तो यह कौन है डौल थिक है डौल जो है यह ना मका ड़ो नाम का एक सीर्स बच्छी पच्छी परबच्छी है जो की विलोपन की गगर पर है ठीक आगे देखे कुशन पर 167 निम्न मेंसे कौन कीट नहीं है कौन कीट नहीं है तो इन में से मकडी जो है वो कीट नहीं है ठीक है मकडी कीट नहीं है आगे देखे कुशन पर 166 का है निम् कॉच्च नम्र 165 तो डार्विन फिंचिज का प्रयोग किस समूह के लिए किया जाता है तो इसका अंसर इपका पक्षियों के लिए किया जाता है ऑप्षियों के लिए कि ए पक्षियों के लिए किया जाता है और कुशन है 164 कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है कौन सा भाग हाथी के गजदंत के रूप में बदलता है तो इसकांसर आपका दूसरा करंतक ठीक है दूसरा करंतक जो है वो हाथी के गजदंत के रूप में बदल करता है 163 कोशन देखेंगे क्या है कपोथ दूख्ध उत्पंच करता है कपोथ दुगद उत्पन करता है पक्षी ठीक है पक्षी जो है वो कपोथ दुगद उत्पन करता है अगला कोशन का 162 कोशन क्या है निम्न में से कौन एक विलूप्त प्राणी है कौन एक विलुप्थ प्राड़ी है तो इसका अंशर यात्री कपोद जो है विलुप्थ प्राड़ी है अगरों कोशन देखेंगे मदमक्षी में फूम्पधूप होते है तो कितने होते है जन नच्शम्नर ठीक है आगे देखेंगे निम्रिखित में से कौन सा पसू मासा हरी है कौन सा पसू मासा हरी है तो इसका अंसर आपका मच्छड जो है वो मासा हरी होता है ठीक है मच्छड एक मासा हरी में आता है पिछला आगी और कोशन देखेंगे 159 कोशन क्या है भारती वन जीव के संदर में उन् वल्गुल निर्मिखित में से क्या है तो इसका अंसर है आपका चमगादर ठीक है चमगादर जो है वो इसका अंसर क्या है आपका चमगादर ठीक है क्या है अंसर चमगादर इससे उपर एक कोशन बचा हुआ है आपका 158 कोशन लाश्ट कोशन डुगोन नामक समुद्री जीव जो की विलोपन की गार पर है क्या है ये है आपका इस्तंधारी ठीक है डुगोन नामक समुद्री जीव एक विलोपन की गार पर है इसका नाम है ये क्या है इस्तंधारी है ठीक है दोस्तों बहुत ही महिने से मैंने इसे बनाया है वीडियो को 176 question topic इस एकी topic हैं मैंने start complete कर दिये हैं जो कि बहुत ही ज्यादा important topic था आपका ठीक है इसके बाद जो है वो मानो सरीर क्रिया विज्ञान से जुड़े हुए question है मानो को सरीर से जुड़े हुए question है वो भी आपके सभी exam में बहुत ही ज्यादा पूछे जाते हैं ठीक है तो इस अपने messages करके मुझे बताया करिए कि आप कैसा लग रहा है आपको course कैसा लग रहा है वीडियो कैसे पसंद आ रहे हैं नहीं आ रहे है questions आपको relevant लग रहे है या नहीं जन्यून है आपको जोड़े हुए आपको exam देते हैं तो आपको पता हुआ कि हाँ ये question exam में पूछे जा में और आप biology topic कर रहे हैं हमारे साथ Lucent objective books है इस topic में total अभी 4 वीडियो आने बाकी है total 25 वीडियो की series है ये और इसमें ये 22 वीडियो है इससे पहले मैंने जो भी courses कराए हैं हमारे चैनल पर जो भी topics हुए हैं उनका link आपको description box में मिल जाएगा तो आप description box में जाके उनका link द दिया है इसी books है इसके लावा हमारे चैनल पर जो भी बाकी अधर कुर्स आने वाले हैं Lucent objective book से ही chemistry quality और history का वो biology complete होने के बाद ही चालू होगा और आपकी जो special topic की series है वो continue साथ में biology के या फिर जो भी topic चलेंगे उनके चलती रहेगी अपको जो NCRT class 6 से 10th के science के lectures मिलने हैं और वो इस मंत के last में start होंगे तब तक आपकी chemistry और quality complete हो चुगी होगी ठीक है तो आप बढ़े नहीं है हमारे साथ और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को आप बताईए कि हमारे चैनल पर ये courses available हैं जो कि आपके NTPC आने वाले exam में group DRL exam में काफी ज्यादा helpful होंगे आपकी N questions को लेकर अप comment section में comment जरूर करिएगा आपके जो भी doubt हो हमारे courses को लेकर या फिर जो भी आपके doubt हो किसी भी exam की preparation को लेकर तो वो आप comment section में comment जरूर करिएगा आए start करते हैं आज का lecture बिना समय बर्बात किये तो इस topic में जो ये topic है आज का मानव सरीर क्रिया विज्यान ये इसे दो वीडियो में हम कराएंगे आपको ठीक है एक ये वाला topic और इसके बाद nutrition topic है जो की दोनों ही topic जो दो लास्ट बचे हैं इस इस सीरीज में topic दोनों ही बहुत ज़्यादा important है और इससे question जरूर से जरूर आते हैं सभी exams में ठीक है जरूर करिए इससे आए start करते हैं पहला question है इसका मनुस्य में कुल कितनी हडिया होती है बहुत ही simple question है तो मनुस्य में कुल कितनी हडिया होती है तो आपको पता है 206 हडिया होती है मनुस्य में दूसरा question है नवजाद सिश्यों में हडियों की संख्या लगभग कितनी होती है जब कोई नवजाद मतलब छोट बच्चा होता है तो उसके सरीर की हड़ियां लगभग total कितनी होती है तो जो लगभग होती है वो 300 होती है ठीक है अगला कोशन आपका तीसरा मनुस्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है दोस्तों 8 अस्थियां होती है मनुस्य की खोपड़ी में ठीक है 8 अस्थियां होती है जब मैं NCRT के topic कराऊंगा तो यह कोशन आप कर रहे हो अभी वहाँ repeat भी होंगे और उसमें क्या चीज़े important होती है क्या नहीं होती है कि चैप्टर से कौन से चीज़े याद रखने लायक है कौन सी नहीं है वो आप उसे पढ़ाते टाइम वहीं पर नोट्स मिनाईएगा उसके सारी बाते मैं आपको चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक वीडियो बना कर उसमें समझा दूँगा ठीक है चौता कोशन देखिए मनुस्व के सरीर में बारा जोड़ी पसलियां होती है पाच्मा कुशन आपका सरीर की सरवाधीक प्रबल अस्ती होती है जबले में अगला कुशन आपका मानु सरीर की सबसे छोटी हड़ी है इस्टेपिस इस्टेपिस जो की कान में होती है आपको पता है मानोसरी की सबसे छोटी हड़ी होती है ठीक है अगला है आपका मानोसरी की सबसे लंबी हड़ी है मानोसरी की सबसे लंबी हड़ी आपको पता है फीमर होती है जांग में फीमर हड़ी ठीक है अगला कोशन देखि है वो पैर कि हटी नहीं है फ्यमर भी पैर के अभी है थिस्क अंसर ही ठीक है अगला कु counting क्या है कुछन नंबर 10 है आपका मनिस्सक्रासरी पैर की हड़ी कैसी होती है, ठोस होती है, मने उसके सरीर में पैर की हड़ी ठोस होती है, अगे देखी कुशन नमबर 11 क्या है, टीबिया नामक हड़ी किस में पाई जाती है, कुशन नमबर 11 है आपका, टीबिया नामक हड़ी किस में पाई जाती है, तो इसका अंसर आपका टा सबसे लम्बी होती है आगे दखेंगे सबसे सबसे लंबी होती है thankill हड्यों में पाए जाने वाले तत्व हैं دान Lazekt यूओंसें? क्वास पूरस्ट Thank You कैल्सियमम और फास पॉरॉज जे वो दातों तदा हड्डियों में पाई जाने वाले द्वा हैं अगला कोशिण आपको कोशिण 10 क्या है व्रधा वस्ता में मनुष्य की हड्डियां कमजोरक्यों मrdh arbeiten में व्रधा वस्ता में केलसियम की कमी के कारण अगला कोशन है कोशन नमबर 15 अस्थी में कौन सा लवन सरवाधिक मात्रा में होता है अस्थी में कौन सा लवन सरवाधिक मात्रा में होता है तो अस्थी में केलसियम फॉसफेट ठीक है केलसियम फॉसफेट जो है वो लवन सरवाधिक मात्रा में पाया जाता है अस्थी में ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमबर 16 कोशन नमबर 16 आपका है अस्तियों एवं पेशियों को आपस में जोडता है अस्तियों एवं पेशियों को आपस में जोडता है टेंडन ठीक है अस्तियों एवं पेशियों को आपस में जोडता है टेंडन अगला कोशन देखी कोशन नमर 17 क्या है मनस्तु के जीवन काल में कित तो इसका आंसर है 20, मनुशु के जीवन काल में कितने दाथ दो बार विक्षित होते हैं, तो 20 जो ऐसे होते हैं, जो कि दो बार विक्षित होते हैं, ठीक, आगे देखेंगे, क्योश्चन नमर 18 क्या है, मानुश्वरीर में पाचन का अधिकांस भाग किस अंग में संपन होता ह मानुश्वरीर में पाचन का अधिकांस भाग किस अंग में संपन होता है, इसका आंसर है पका छोटी आत, ठीक है, छोटी आत में, मानुश्वरीर में पाचन का अधिकांस भाग छोटी आत में संपन होता है, अगला कुश्वरीर में पाचन करिया कहां प्रारम होती है, तो मानों की पाचन नली लगभग कितने फिट लंबी होती है? तो इसका आंसर आपका 32, ठीक है? 32 फिट लंबी होती है, 32 फिट लंबी होती है, पाचन नली, आगे देखी Qumshmenan 21 क्या है? मुख में मंड का सरक्रा में पाचन किस के दौरा होता है? मुख में मंड का सरकरा में पाचन किसके दौरा होता है तो इसका जो आंसर है इसका अंसर है आपका टाइलीन के दौरा ठीक है टाइलीन के दौरा मंड का सरकरा में पाचन होता है आगे देखेंगे कोशन में 22 क्या है पाचन तंतर का हिस्सा नहीं है कौन इन में से यक्रत पित तांसे कार्णिया और आत मेंसे जो कार्णिया है ये पाचन दंद्र का हिस्सा नहीं है आपको पता है कार्णिया कहा होता है आखों में होता है ठीक है आगे देखिए पाचन दंद्र का हिस्सा नहीं है कार्णिया कोशन नमर 23 देखिए क्या है कोशन नमर 23 आपका सरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि सरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं क्योंकि क्योंकि ये जीव रासाइनिक क्रियाओं के उत्प्रियरक है क्योंकि ये जीव रासाइनिक क्रियाओं के उत्प्रियरक है आगे देखिए कुश्ण नमर 24, कुश्ण नमर 24 है आपका, दुख्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है, दुख्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है, रेनिन, ठीक है, यह कुश्ण पूछा राता है, जो दुख्ध प्रोटीन होता है, उसे पचाने फ़ी वाला एंजाईम जो होता है वो रेनिन नामका एंजाईम होता है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है इसका अंसर है आपका टाइलिन ठीक है लार में टाइलिन पाया जाता है ठीक और अभी एक कोशन आया था 21 कोशन जो आपका था उपर उसमें क्या था मुख में मंड का सरकरा में पाचन किसके दौरा होता है तो टाइलिन लिखा हुआ अगे दोड मंद का सरगरा में पाचन आगे देखिए कुशन नमर 27 फूर्ट में भोजन को पचाने निम्लिकित में से किसकी खास आवशकता होती है फेट में है वेट में भोजन को पचाने के लिए अगरा कुशन आपका question number 28 जो कि लार किसके पाचन में सहायक होती है लार किसके पाचन में सहायक होती है इसका अंसर है आपका charge के charge के पाचन में सहायक होती है अगला question देखेंगे question number 29 क्या है मानो के अमाशे में अमल x उत्पन होता है मानो के अमाशे में अम्ल X उत्पन होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है वो कौन सा अम्ल है जो की भोजन के पाचन में सहायता करता है तो आपका आंसर है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCL ठीक है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है मानों के अमासे में होत है ठीक है मानों के अमासे में उत्पन होता है और दूसरी बात कौन सी जो भोजन के पाचन में सहायक होता है ठीक पहली बात की हाइड्रोक्लोरी कमल अमासे में उत्पन होता है अमासे में उत्पन होता है और भोजन के पाचन में सहायक होता है ये दूसरी बात एक कुशन से द प्रोटीन का पाचन जो है उधर से प्ररारंभ होता है ठीक है प्रोटीन का पाचन जो है वो उदर से प्रारंभ होता है उदर से प्रारम होता है, अगला कुशन देखी, कुशन में 32 क्या है, अमाशे द्वरा स्रावित रस भोजन को आसानी से पचा लेते हैं, लेकिन अमाशे स्वयम इन पाचक रसों को रसों से अपरभावित रहता है, क्योंकि, कुशन में फिर से देखी एक बार, अमाशे द्वरा स्रावित रस भोजन को आसानी से पचा लेते हैं, लेकिन अमाशे स्वयम इन पाचक रसों से अपरभावित रहता है, क्योंकि, हमाशे की दिवार स्लेश्मा के द्वरा सुरचछित रहती है, ठीक है? अमासे द्वारा सुरावी तरस भोजन को असानी से पचा लेते हैं लेकिन अमासे स्वयम इन पाचक्रसों से आपरभावित रहता है क्योंकि अमासे की दिवार सलेश्मा के द्वारा सुरच्छित रहती है ठीक है? आगे देखी question number 33 question number 33 बचे हुए भोजन में मौझूद विसहले पदार्थ का कौन सा अंग चूसनल करता है? तो इसका अंसर है आपका यक्रत ठीक है? यक्रत ऐसा करता है आगे देखी है question number 34 क्या है? पैपसीन है पैपसीन है एक तो पैपसीन एक तरह का एंजाइम होता है ठीक है? पैपसीन एक एंजाइम होता है या क्या करता है? पैपसीन क्या कारे करता है? next question है तो पैपसीन जो होता है या प्रोटीन को पॉली पेप्टाइड में बदलता है ठीक है? पैपसीन क्या करता है? प्रोटीन को पॉली पेप्टाइड में बदलता है आगे देखेंगे कोशन नमर 36 क्या है पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्रिखित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं पाचन क्रिया से प्रोटीन पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्ड खित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं इसका अंसर है आपका अमीनो अमल ठीक है पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्ड खित में से किस पदार्थ में बदल जाते हैं तो किसमें बदलते हैं अमीनो अमल में बदल जाते हैं प्रोटीन कुशन नमर 37 देखी क्या है निम लिखित में से वह कौन सा है जो मानसरीड में ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बो हाइडरेट को जमा करता है निम लिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानसरीड में ग्लाइकोजेन के रूप में कार्बो हाइडरेट को जमा करता है तो इसका अंसर आपका यक्रत ठीक है इसका अंसर क्या है आपका यक्रत आगे देखी कुशन में 38 क्या है कुशन में 38 आपका पित नेमने में से किसके दौरा पैदा किया जाता है इसका अंसर आपका यक्रत ठीक है पित नेमने में से किसके को जो जो मत फितना होता है पिद्द जम्हा होता है पिद्द आशे में ठीक है आगे क्षिए की सुन्हाला करेacer कर रहा है पिद्दका प्रमुकर्य कार्य है कौन सा हो का प्रमुकर्य थ्लिए का या इंफलिसी कना ठीक है पित्त का प्रमुदा होता हा है वसका पाइसी कना आगे देखिए क्योंस नमर 47 कोशनम 141 का सरुपर्थर्म रक्तु परिस हंजण स्बार ti-3 का किस ने किया तो हार्वे विलियम हार्वे ने सरपर्थम रक्त पर संच्रों तंत्र का अध्यन किया था अगला देखिए कुशन 42 क्या है पेस्मेकर का संबंध किस से है पेस्मेकर का संबंध हिर्दय से होता है ठीक है पेस्मेकर का संबंध हिर्दय से होता है और अगर पूछे इसका कारे क्या होता है तो इसका कारे होता है दिल की ध्रकन आरंब करने के लिए यूज करते है ठीक है आगे देखिए कोशन नमबर अगला है 43 43 हो कोशन है वही कोशन है 43 पेसमेकर का कारे क्या है तो पेसमेकर का कारे है दिल की ध्रकन प्रारंब करना ठीक है दिल की ध्रकन का प्रारम करना गती प्रिरक किसे संबंदित है तो गती प्रिरक हिर्दय से संबंदित है ठीक है गती प्रिरक हिर्दय से संबंदित है आगे देखिए कुछ नमर 45 क्या है निम्रखित मैं से किनिकी भित्यों में निम्रखित मैं से किनिकी भित्यों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्तदाब कहते हैं निम्लिकित में से किनिकी भित्यों पर रक्तदाब डाले गए दबाव को रक्तदाब कहते हैं तो इसका अंसर है आपका धमनी ठीक है? इसका अंसर है आपका धमनी आगे देखी कुशन में 46 क्या है? सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है सोते समय रक्तदाब जो है वो आपका घटता है ठीक है सोते समय रक्तदाब घटता है अगला कोशन है 47 कोशन रूधिर दबाओ मापक की अंत्र है रूधिर दबाओ मापक की अंत्र है इस फिग्नो मीटर स्फिग्नो मीटर ठीक है इस स्फिग्नो मीटर जो है वो रूधिर ब्लेट प्रेशर मापक यहंतर है यानि कि इस स्फिग्नो मीटर से क्या नापते हैं ब्लेट प्रेशर जो है वो नापा जाता है ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमबर 48 question number 48 है आपका man JARVIK 7 है JARVIK 7 क्या है तो JARVIK 7 एक तरह का कृतिम हिर्दA है ठीक है एक तरह का कृतिम हिर्दA है ठीक आगे देखिए LOVE DOV ँद्धुनी किस प्रकार की किस कृझा के करण उत्पन होती है Love DOV एक प्रकार की द्धुनी ऐसे आवाज होती है, लव डव, लव डव, है ना, तो ये ध्वनी जो है वो, किसकी क्रिया के कारण उत्पन होती है, तो यहाँ ध्वनी जो है वो, हिर्दय की क्रिया के कारण उत्पन होती है, ठीक है, हिर्दय की क्रिया के कारण उत्पन होती है, आगे देखेंगे, कोशन न हिर्दय को एक बार धणकने के लिए कितना लगता है झिसका जो आंसर आपका वो option डी यानिकी point eight second लगते हैं कितते समय लगता है point eight second लगता है ठीकर आगे कोषिन नमबर 51 क्या है कोशन नमर 51 आपका मनुस्य स्वस्थ मनुस्य में स्वस्थ मनुस्य में प्रती मिनट हिर्दे स्पंदन होता है स्वस्थ मनुस्य में प्रती मिनट हिर्दे स्पंदन सभी को पता है किती बार होता है 72 ठीक है अगे देखिए को अगले कुशन आपका 52 2 मानव हर्दे में कितने कोष्टक होते हैं मानव हर्दे में 4 कोष्टक होते हैं ठीक है मानव हर्दे में 4 कोष्टक होते हैं आगे देखिए नाडी दर कहां से मापा जाता है इसका अंसर क्या है नाडी दर कहां से मापा जाता है तो इसका अंसर आपका धमनी से ठीक है नाडी जबर धमनी से मापी जाती है आगे देखेंगे कुछ नमर 54 क्या है एक किशोर वह मनुस्य में सामानी रक्तदाब कितना होता है मतलब एक स्वस्त मनुस्य में जो नौजमान है उसमें रक्तदाब कितना होता है तो इसे 180, 120, 80 mmHg होता है ठीक है 120 बटे 80 होता है रक्तदाब और रक्तदाब मापते किस से है इस फिग्नो मीटर से ठीक है आगे देखें कुछ नमर 55 क्या है दोर लगाते समय मनुस्य का रक्तचाब जाहिर सी बात है बढ़ जाएगा ठीक है मनुस्य का रक्तचाब दोर लगाते टाइम ठीक है लट प्रिशन बढ़ जाता है आगे देखें कुछ नमर 56 क्या है कुछ नमर 56 है आपका समान जीवन काल में मनुस्य का हिर्दय कितनी बार धलकता है समान जीवन काल में मनुस्य का हिर्दय लगभग जो कहा जाता है वो दो अरब बार धलकता है ठीक है दो अरब बार अगला कुशन आप पर 57, मानो सरीर में हिर्दय का कारे है, मानो सरीर में हिर्दय का क्या कारे है, pumping station की तरह, मानो सरीर में हिर्दय एक pumping station की तरह कारे करता है, ठीक है, pumping station की तरह कारे करता है, आगे देखी कुशन में 58 क्या है, सरीर की विशालतम धमनी है, सरीर की विशालतम धम अगे देखे विशालतम धमनी कौन सी है तो इसका अंसर है आपका ए और्टा ठीक है ए और्टा ए और्टा जो है वो स्रीर की विशालतम धमनी है आगे देखे कोशन अबर 59 क्या है कोशन अबर 59 है आपका स्वस्त मानों के सरीर में रख्त की कुल मात्रा कितनी होती है स्वस्त मानों के सरीर में रख्त की कुल मात्रा कितनी होती है तो इसका अंसर आपका सरीर के वजन का 7% ठीक है सरीर के वजन का 7% जो है वो स्वस्त मानों के सरीर में रख्त की कुल मात्रा होती है ठीक है उसके वजन का 7% जो है वो उसके सभी में रख्त होता है आगे देखिए एक वयस्क में रख्त का औसतन आयतन कितना होता है तो 3 से 6 लिटर जो है वो कम से कम औसत आयतन जो अगर उसके आयतन की बात की जाए कितना होता है लगभग कम से कम कितना होता है तो वो 5 से 6 आगे देखिए, question number 61 क्या है, question number 61 है, आपका, मानोर उधिर का pH है, मानोर उधिर का pH कितना है, 7.4, ठीक है, pH मान, special type के जो हम वीडियो करा रहे हैं, उसमें भी आपको बता देंगे, सारा, दूद का, और कई चीजों का pH मान important होता है, वो आता है exam में, ठीक है, मानोर उधिर का pH जो है वो 7.4 है, ठीक है, आगे देखिए, question number, question number 62, question number 62 है आपका, मानोर उधिर में, रूधिर बैंक का कारे कौन करता है, मानोर उधिर में, रूधिर बैंक का कारे कारे करता है, तिल्ली या प्लीहा, तिल्ली या प्लीहा, रूधिर बैंक का कारे करते हैं, आगे देखिए, question number 63 question number 63 है आपका रक्त का सुध्री करण कहा होता है रक्त का sorry 63 question जो है 63 question है आपका मानोरक्त मानोरक्त प्लाज्मा में प्राया पानी की प्रत्सत मात्रा में कितनी भिन्यता होती है मानोरक्त प्लाज्मा में प्राया पानी की प्रत्सत मात्रा में कितनी भिंधा होती है तो इसका जो आंसर है वो 91- 92-92 प्रिश्त ठीक है? मानोरक्त प्लाजma में प्राया पानी की प्रिश्त मात्रा में 99-92-92 प्रिश्त की भिंधा होती है ठीक है? आगे देखेंगे मैने 65 पढ़ दिया था गलती से तो अगला 34 कुशन रख्ट में पाई जाने वाली धातु है रख्ट में पाई जाने माली धातु क्या सिस symptom पाएजाई गो centers क्जूट का सुधी करण तो इसका अंशर यह सभी यानी कि शूट्र को सभी पर क्जंख क्लीक है ft दो इसका सा शुष pirates की अमसे को सुध्ध होता है, शरीर में सारा रख्त किडनी के माध्यम से सुध्ध होता है, अगला कोशन है आपका 67 कोशन, मानौ सरीर में खून के सुध्धी करण की प्रक्रिया को कहते हैं, ठीक है, dialysis कहते हैं, खून के सुध्धी करण की प्रक्रिया को, अगला कोशन है आपका 68 कोशन, इससे पहले 67 कोशन था, मानो सरी में खून के सुध्धी करण की प्रक्रिया को dialysis कहते हैं, ठीक है, आगे देखिए कोशन नमर 68, रक्त में लाल रंग किसके काराण होता है, तो र अगला कोशन है 70 कोशन हीमोगलोविन का कार रही है हीमोगलोविन का क्या है तो हीरो हीमुग्लोबिन का काम क्या है ओक्सीजन का परिवहन करना ठीक है हीमुग्लोबिन का कार है ओक्सीजन का परिवहन करना अगला कुशन देखी क्या है 71 हीमुग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है तो हीमुग्लोबिन आरबीसी का महत्वपूर्ण घटक है ठीक ह साफ रक्त फेफ़लों से हिर्दय में ले जाती है कौन सी रक्त वाहिकाएं साफ रक्त फेफ़लों से हिर्दय में ले जाती है यानि कि कौन सी रक्त ऐसी होती है कौन सी वाहिकाएं रक्त ऐसी होती है जो साफ रक्त को फेफ़लों से हिर्दय की और लेकर जाती है तो इसका जो से हैं सब्सक्tu हैं किसके सभाएत से रच्ट दोरा ऐकसिजन ले जाया जा ता है ठीज़why। इसका अंसर है लोहित को еще काई हती हैं यह यह दे दोरہ ऐखने जाती है आगे देखेंगे कोसिण walk किसके मौजूद्गी के कारण सरीर के भीतर रख्त जमता नहीं है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका क्या है हेपेरिन के मौजूद्गी के कारण सरीर के अंदर भीतर रख्त जमता है अन्नक्व सरीर का रख्त बैंक कहलाता है कौण सा पलीहा मानुस wrapped सध मिंइक किस के दोरा antibody निर्मित होती है रूधिर के प्लाजमा में निम्रिखित में से किसके दोरा antibody निर्मित होती है तो इसका अंसर आपका lymphocyte ठीक है lymphocyte रूधिर के प्लाजमा में निम्रिखित में से किसके दोरा antibody निर्मित होती है तो lymphocyte के दोरा आगे देखेंगे कुछ नमर 77 क्या है लाल रक्त कड़काएं किस नाम से जानी जाती है लाल रक्त कड़काएं इर्थो साइट्स के नाम से जानी जाती है ठीक है इर्थो साइट्स के नाम से जानी जाती है ठीक है ये कहां उत्पन होती है अगर पूछा जाए अगला question है आपका लाल रख्त कड़काएं, कहां उत्पन होते हैं तो ये लाल रख्त कड़काएं, RBC यानि की कहां उत्पन होते हैं तो इसका अज़र आपका अस्थी मज्जा में ठीक है? अस्थी मज्जा में RBC शिल्स बनती है या उत्पन होती है आगे देखे Q79 da है आगे देखी एक कुछण RBC का कबरिस्तान कहा जाता है î आगे देखेंगे Q80 Q80 एक नियाँ पर आगे कैपने लौरней टी बज्भाई हुआ हुआ है मनुस्य की लाल रखत्त रिक्ति काशल के कतना होता है इसको जीतिवन कार होता है 120 ग्रों कीश सेल्स का जीवन्काल होता है अगला कुशन देखी किया है question number 81 क्या है है मानुसरी में लाल रखत कंड का निर्माण कहा होता है तो इसका answer ह्यापका और भीसी का निर्माण अस्ति मजञा में होता है ठीक है पर question था question रिपीट हुआ है ठीक है आगे देखें की कुर yardım इल्टी टू कैई है कुरूघiran का अगे थीटी निम लीकीट में से किसके दौरा होता है तो वही पैठेर होता है शिजान की के दौरा होता है recovered आगे देखिए कोशन button 83 उच्च उठांश पर मानौ being मैं अ線unde में आर मीर C मानौ संथबे, बढ़ेगि ठीक है, उच्च उत्तांस पर मानुसरीर में, RBC के संथबे बढ़ेगी, ठीक है, आगे देखे कुछनमर 84 क्या है, कुछनमर 84 है आपका, सफेद रख्त कण का मुखए कारे है, अभी तक RBC की बात कर रहा था अब WBC की की बात कर रहा आ है, ठीक है, क्या है कार्य मुख्य- रोग प्रतिद्रोदल्ग्चम्ता धारण करना आगे दखिये अगला कोशन है कोशन company 85 कोशननल क्या है실 85 कोशननल आपक Hagole चैनल क्या किया मनुस्तकी मैं जो सथी जमा मेद स्थीद रुदृ करिकाएं हैं और ऐसे जुढ़ा 不ग़ा मैंने स्वेत रूधिर कणिकाओं की कौन सी किस्म अधिक होती है कौन सी किस्म अधिक होती है ठीक है कौन सी किस्म अधिक होती है तो इसका जो अंसर है वो क्या है निट्रो फिल्स ठीक है निट्रो फिल्स पूछ रहा है मैंने स्वेत रूधिर कणिकाओं में की कौन सी किस्म आगे देखे कुछ नमर 86 क्या है जब कोई बाहरी पदार्थ मानुर उधर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रणाम करता है तो प्रतिक्रिया पहले कौन प्रणाम करता है रबीसी या डबलू बीसी तो इसका अंसर है आपका डबलू बीसी ठीक है WBC पहले प्रत्क्रिया प्राराम करता है आगे देखी कुछंब 87 क्या है कुछंब 87 है आपका रज्त्त समूँ आरेस फ्रेक्टर का पता लेंड इस्टेरर तथा विनेर ने लगाया था आगे देखे कुशन में 89 क्या है किस रूधिर वर्ग में एंटी बॉडी नहीं पाई जाती है तो इसका अंसर है अपका AB ठीक है AB में एंटी बॉडी नहीं पाई जाती है किस रूधिर वर्ग में दोनों एंटी बॉडी पाई जाती है किस रूधिर वर्ग में दोनों एंटी बॉडी पाई जाती है किस रूधिर वर्ग में दोनों एंटी बॉडी पाई जाती है दोनों एंटी बॉडी पाई जाती है तो इसका अंसर है आपका O ठीक है O ब्लेड प् किस रोधेरीवर्ग में कोई Antigen नहीं पाया जाता है किस रोधेरीवर्गरंए कोई Antigen नहीं पाया जाता इसका भी आंसर क्या है ओ ओ में ना कोई Antigen पाया जाता है ठीक है अगला देखिया, अगला कुशन आपका, अगला कुशन आपका 92 एन्टीजन एक ऐसा पदार्त है, जो की प्रतीरच़ी के निर्माल को बढ़ावा देता है, ठीक है? अगले देखी question number 93 के है, question number 93 है आपका, antibody का मुख्यकार्य किसके विरुद्ध होता है, antibody का मुख्यकार्य किसके विरुद्ध होता है, इसका answer है आपका, संक्रमन के विरुद्ध होता है, antibody का मुख्यकार्य किसके विरुद्ध होता है, संक्रमन के विरुद्ध होता है, ठीक है, आगे देखे कुश्रमब 95 क्या है कुश्रमब 95 है अपका अर्ष्ट तत्व के अनुसार कौन सी जोड़ी विवाह के लिए उपयूग तो नहीं है तो इसका जो अनुसर है वो क्या है आरेच प्लस पुरुस तथा आरेच मैननस महिला ठेक है आरेच प्लस पुरुस तथा आरेच मैननस महिला विवा के लिए अपयुकत नहीं है आगे देखिए question number 96 क्या है question number 96 है आपका संतानों की भूणी या वस्था में माता की गरभाशे के अंदर ही रख्त का थक्का बनने से मृत्य हो जाती है इस रोग को इरिथो प्लॉस्टिस फिलेटिस कहा जाता है इस रोग को इरिथो इरिथो प्लॉस्टिस फिलेटिस कहा जाता है इसका क्या कारण है ठीक है बूणी या वस्था में माता की गरभाशे के अंदर रख्त का थक्का बनने से मृत्य होती है इस रोग को इरिथो प्लॉस्टिस फिलेटिस कहा जाता है इसका कारण क्या है इसका क्या काराण है तो इसका काराण है पिता का रहेच प्लस तता माता का रहेच माइनस का होना ठीक है पिता का रहेच प्लस तता माता का रहेच माइनस का होना आगे देखी कुछ अमन 97 क्या है निमलिखित में से कौन सा ब्लेड ग्रूप सर्व व्यापक गहाता रखता है त औके देखिन क्या चोशाए सबस्तार को सर्वत्रिक इधाता कहा जाता है कि ए क्योंकि नमर को सर्वत्रिक अदात्र नैनन कटाय मानौ रख्टधान के लिए कौन से रख्ट सम्मूह, सर्वत्रिक दाता, यूंिवर्सल डोनर होता है। यूंिवर्सल डोनर की बात करें gonna have a data universal को universal donor कहा जाता है मानों रक्तवधान के कौन सा रक्त्रफिक समूह, सर्वत्रिक दाता, मतलब किसी को भी रक्ति दे सकता है। ठीक है आगा देखिए कोश्चन हमें ब$100 कोश्चन हमें माद है अबका रगत sa Secty किस माद गे ले सकता है ओ वाला व्यक्थि के लिए एक एक यए अब आज इसमें 131 कोश्चन करएंगे ठीक है बाकी 131 और बचेंगे वो next lecture में cover कर देंगे इस topic के जो भी जितने भी complete है 262 question ओके आईए आगला देखिए one question देखिए पहला यदि एक पिता का रक्तवर्ग A है और माता का रक्तवर्ग O हो तो बताईए कि उनके पुत्र का रक्तवर्ग कौन सा हो सकता है पिता का A है और माता का O है तो बताईए पुत्र का कौन सा हो सकता है तो इसका जो answer है वो है आपका O ठीक है O हो सकता है आगे देखेंगे question बढ़ 2 कोई भी प्रकार के रूधिर वाला व्यक्ति किसी आकस्मिक सं संकट में किस प्रकार के रूधिर वाले व्यक्ति को रूधिर दान कर सकता है किस प्रकार के रूधिर वाला व्यक्ति किसी अचानक संकट में किस प्रकार के रूधिर वाले व्यक्ति को रूधिर दान कर सकता है तो तो जो बी प्रकार वाला व्यक्ति है वो A B या B वाले को दान कर सकता है ठीक है बीवाला के इसे दान कर सकता है ए भी या बीवाले को आगे देखेंगे मस्तिस्क के किस भाग में भूंक लगने वाले भोजन से द्रिप्ती के अनभूती कराने के लिए केंद्र इस्थित होते हैं मनुद्र मस्तिस्क में किस भाग में मनुद्र किस स्बस्क मैं ऐसे केंद्र होते हैं जो कि भूंख लगने का अभाज कराते हैं। आघे देखें कर देखांगे बुद्धि ग्यूंद 304 चौता कॉसन् टेखी क्या है मनौ मस्तिस्क में बुद्धी का केंद्र है मानो मस्तिस्क में बुद्धी का केंद्र है वो आपका सेरे ब्रहम ठीक है सेरे ब्रहम बुद्धी का केंद्र है अगला कोशन है आपका सेरे ब्रहम किस से सम्मंदित है मस्तिस्क से अभी मैंने बताया मस्तिस्क से सम्मंदित है मनुसरी के किन कोशिकाओं में सबसे कम पुन रियोजन सकती होती है इसका क्या आंसर है मस्तिस्क कोशिकाओं ठीक है मस्तिस्क कोशिकाई अगला देखिए कोश्चन पर 108 क्या है तंत्र का तंत्र का तंत्र की लगुत्तम सनरशना तता सरीर क्रियात्मक एकाई कौन सी है यह है आपकी नियूरॉन आईबी के एक्जाम में आयोगा कोश्चन है आईबी 2018 सेक्योर्टी असिस्टेंट आगे देखिए लिखा नहीं है इस बार ठीक है बोग पुरा नहीं है आगे देखिए 109 कोश्चन पर 109 है आपका मानो सरीर की सबसे बड़ी कोशिका है मानो सरीर की सबसे बड़ी कोशिका है तंत्री का कोशिका तंत्री का कोशिका ठीक है आगे देखिए कोश्चन पर 10 कोश्चन पर 10 है आपका मनुस्व में मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्री का निकलती है तो इसका अंसर आपका 31 कितनी जोड़ी तंत्री का निकलती है आगे देखिए कुछ नमर 11 क्या है प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रन केंद्र कहां पर है तो इसका अंसर है आपका कशेरुक रज्जु में कशेरुक रज्जु में प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रन केंद्र इस्थित है आगे देखिए कुशन नमबर 12 कुशन नमबर 12 है आपका सुसन की क्रिया संपन होती है सुसन की क्रिया संपन होती है सुसन की क्रिया कहां संपन होती है यह होती है माइक्रो कॉंड्रिया में माइक्रो कॉंड्रिया में सुसन की क्रिया संपन होती है मनस में स्वाच्छोस वास में बाहर निकाली हुई वायू में O2 की मात्रा कितनी होती है स्वाच्छोस वास मतलब ये कि आप सांस लेने के बाद जो सांस बाहर निकालते हैं उसमें O2 की मात्रा कितनी होती है ठीक है तो 16% जो है वो उसमें ओर्ट की मात्रा होती है ठीक है 16% ओर्ट की मात्रा होती है अगला देखिए कुशन पर 14 तेजी से करेंगे ग्लुकोज के पूंड्ड ऑक्सिजन के फलसरूप ग्लुकोज के पूंड ऑक्सिक्रण के फलसरूप कितने अडू ATP का निर्माड होता है तो 38 ठीक है 38 अडू ATP का निर्माड होता है दूकोज के पूंड ऑक्सिक्रण के फलसरूप अगला कुशन है आपका 15 मनुस से एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है ठीक मनुस से 16-18 बार एक मिनट में सांस लेता है अगला कुशन भोजन का उर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग म में होता है अगला है सतरा कुशन ओक्सिजन की उपस्ती में सुक्रोज का CO2 एवम जल में उर्जा निर्मोखत होने के साथ पूंड ऊपशिवर्तन होने को कहते हैं अक्सिजन की उपस्ती में सुक्रोज का CO2 एवम जल में उर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रुपांतरान होने को क्या कहते हैं वायू सोसन ठीक है क्या कहते हैं वायू सोसन आगे देखे कुशंबर 18 के है आपका हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मातलग भग 4% होती है ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमबर 119 कोशन नमबर 119 है आपका क्रैब्स चक्र में किसका संस्लेशन होता है क्रैब्स चक्र में किसका संस्लेशन होता है तो इसका अंसर है आपका पायरूविक अमलेका क्रैब्स चक्र मे किसका संसलेशन होता है पायरुविक अमल का संसलेशन होता है आगे देखे कोशेंबर 120 कोशेंबर 120 है अपका अनॉक्सी सुसन का अंतिमुत्पाद होता है अनॉक्सी सुसन का अंतिमुत्पाद होता है लैक्टिक अमल क्या होता है और अक्षिजेशन का अंतिमुत पाद लाक्टिक अमल होता है ठीक है आगे देखिए कुछ अमर 121 कुछ अमर 121 है आपका मनस्य के सरी में मुख्य नाइट्रोजनी अपसिष्ट कौन सा होता है मनस्य के सरी में मुख्य नाइट्रोजनी अपसिष्ट होता है यूरिया आगे देखिए कोशेंबर 122 इस्तंधारी इसमें यूरिया बनाते हैं किसमें इस्तंधारी किसमें यूरिया बनाते हैं तो इसका अंसर है आपका यक्रत लिवर में यूरिया बनाते हैं ठीक है कोशेंबर 123 क्या है मानुसवरी में सबसे छोटी अंतरा स्तरावी गंती कौनसी हिर मानुस सवहीर में सब्सक्ते छोटी अंतरास्तावी गंती है tulee वैंगर मर मनसरा में संपिट में ठीक है यह मनसमें उद्यूम्हय Class 2 म आधावर कोस्वार को फिलारंग किसकी में जुद्ध की ऐला होता है तो वीरो टू उपकिम दूखिकिवी के अकरण मुद्र का पियरंग होता है आगे कुशन अबार 126 गुर्दे का का्रयात्मक यूनित है नेीफ्रॉन अगला है through दीससर करता है करता है करतिम तर मिंद्खित दर्चित कharma करता है करता क्रतिम ईमद्खित 128 question मानो सरीर में यूरिया की अधिक्तम मात्रा किस में पाई जाती है मूत्र में मानो सरीर में यूरिया की अधिक्तम मात्रा मूत्र में पाई जाती है अगले question क्या है 129 अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है तो इसका जो आंसर है वो है आपका व्रक ठीक है व्रक पोहन का प्रयोग किसके लिए को पुरागन्य के लिए होता है व्रक को पुरागन्य के लिए अगला देखेंगे कोशन कोशन नंबर 130 और कोशन नंबर 131 कोशन नंबर 131 देखेंगे स्वेधन निम्ले में से किसके लिए महत्वपूर्ण है स्वेदन में से किसके लिए महत्वपूर्ण है तो स्वेदन किसके लिए महत्वपूर्ण है इसका अंसर है आपका श्वेदन सरी के तापमान के विनियंतरत करने के लिए मातो पूण है, ठीक है, सरी के तापमान के विनियंतरत करने के लिए मातो पूण है, अगले कुशन है अपका, मानो वरक असमरी में पाया जाने वाला प्रमुख रहसाने की योगीक है, मानो वरक असमरी में पाया जाने वाला प्रमुक योगिक है कैल्सियम ओक्सलेट ठीक है कैल्सियम ओक्सलेट तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर हमारा बहुत ही important topic है दोस्तों और total 131 question manage में कराए हैं बहुत ही अच्छे से करिए इसे एक दो बार में तीन बार में revise करिए आप कई बार revise करेंगे तब आपको याद होगा चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलेगा और इस पर अभी ऐसे बहुत सारे लेक्चर से important आपको मिलेंगे जो कि आने वारे एक्जाम के लिए बहुत ही important है तो बने रही है हमारे साथ मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में थैंक्यू हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने गुल्कुल ब्लवर में और आप लुशन अब्जेक्टिव बुक से बाइलाजी टॉपिक कर रहे हैं हमारे साथ दोस्तों इससे पहले मैंने 22 लेक्चर कंप्लीट करा दिये हैं इस बाइलाजी की सीरीज में और अभी टोटल इसमे हम कराएंगे आपको 131 कोशन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन इसका मिलता रहे वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बहुत लिएगा ठीक हैं आगे आप कमेंट भी जर लिए गये हैं सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ पर अभी मैंने सिर्फ फिजिक्स केमेश्ट्री और कंप्यूटर पढ़ाया है तो सिर्फ वही लिंक ओपेंट करिएगा ठीक है आई स्टार्ट करते हैं लेक्चर तो दोस्तों 131 कोशन इसमें मैंने कंप्लीट करा दिये थे आपको पहले टॉपिक में इसके पहले लेक्चर में से यानि की 22 में लेक्चर में और आज हम दो देखेंगे इसके आगे की कुशन यानि की 132 से देखेंगे एक बार 131 भी कर लिजिए माना व्रक असगरी में पाया जाने वाला प्रमुक रसा किया है हमारा कैलियम जले पोशंह यह अंसर था थो ठीक है अगे देखेंगे को शच्छा 1-30 आ हैंले का लूप का कारे संबंदित है हैंले का लूप का कारे किस से संबंदित है तो हैंले का लूप का कारे उत्तरजन तंद्र से संबंदित है दोस्तों ठीक है उत्तरजन तंद्र से संबंदित है आगे देखें कुशनमर 133 क्या है समानेता निसेचन होता है समानेता निसेचन गर्भाचे में विक्सित हो रहे है, भूण को किस тел न धवरा पूशार मिलता है, तो, इतर अब का प्ले-σιंटा धवरा, पूशार मिलता है, आगे देखें, कुल कोषिनर 626 दो युग्म को के समयोजन को कहते हैं मिसीचन ठीक है दो को क्वेज़न को कहते हैं मिसीचन आगे बीन को समय 137 137 आपका गरभासına में खिसके विकास्थ कि जनकारी है तो किस का प्रियोग किया जाता है तो इसे कहते हैं अल्टर साउंड करना ठीक है अल्टर साउंड करके पता लगा जाता है आगे देखिए कुछ नमा 138 भूण के विकास के लिए निम्खित में से किस अंग के दोरा खाग की पूरती की जाती है तो इसका अंसर है आपका विजांसन दोरा ठीक है विजांसन दोरा इसकी पूरती की जाती है आगे देखिए कुछ नमा 139 आपका मुख के दोरा लेने वाले गर्भ निरोधक गोलियां करते हैं इसका अंडोत तरजन का निरोल करते हैं ठीक है आगे देखिए कुछ नमा 140 140 कोई निम्लिकित में से कौन सी इस्टित टेस्टी बेबी की परिगटना को और निरूपित नहीं करती लिख्यत में से कौन सी स्थिति टेस्ट ट्यूब बेबी की परिघटना को सही रूप से निरूपित करती है अगे देखींगे question no. 141 question no. 141 है अपका बच्चों का लिंग निर्धाराण किसके गोनसूत्र से होता है तो पिता के गोनसूत्र से बच्चों का लिंग में धारन होता है आगे देखे Q useful number 142 Q useful number 142 है आपका मनिस्य में गर्बकाल होता है मनिस्य में गर्बकाल होता है 9 महिने का ठीक है आगे देखे Q дальше貝 therefore 143 इस्तरियों की नस्बंदी को कहा जाता है क्या कहता है टूबेक्टूमी ठीक है टूबेक्टूमी कहता है अगर देखें कोशन मर 144 पुरसों की नस्बंदी को क्या कहा जाता है पुरसों की नस्बंदी को क्या कहा जाता है तो इसका नाम है वैसेक्टोमी, ठीक है, वैसेक्टोमी कहा जाता है, अगला कोशन है 145, प्रथम नली, प्रथम परख नली सिसुगा क्या नाम था, प्रथम परख नली सिसुगा नाम था, लुईस, ठीक है, लुईस नाम था, अगला कोशन देखिए 146, एम्नियोस्टोसिस एक तरीका है जो बताता है भूर के लिंग को ठीक है भूर के लिंग को अगला देखी कुछ नमा 147 मनुष्य के सरी में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंती वाहिनी विहीन है कौन सी ग्रंती वाहिनी विहीन है इसका अंसर है अंता श्रावी ग्रंती ठीक है अंता श्रावी ग्रंती ओप्शन सी आपका अंसर होगा आगे देखेंगे कुछ नमा 148 कौन सी ग्रंती वाहिनी विहीन है ठीक है कौन सी ग्रंती वाहिनी विहीन है अंता श्रावी ग्रंती प्षार मपको कहते हैं हार्मोन कहते हैं अगला कुछ नदे कि 149 इन में से इचा इंट वह जाना है कि यह तक 150 question है, इसका answer है आपका option c. वाहीनी भीहीन ग्रिंथी. अन्तरहस्रावी ग्रिंथी को अन्य किस नाम से जाना है, वाहीनी भीहीन ग्रिंथी के नाम से भी. Question number 151 देखी क्या है? निम्रिकित में से कौन एक ग्रिंथी नहीं है? जठर एक ग्रिंथी नहीं है. इन में से जितने भी option है या पर जठर जो है वो एक ग्रंथी नहीं है आगे देखेंगे questionma 152 manus65 211rank को master ग्रंथी करता है तो यह आपको पता है किसे puse ग्रंथी को master ग्रंथी कहा जाता है आगे देखें कि 143 question क्या है मनुस्य का सरी की सबसे छोटी गंती पिट्यूट्री गंती है आगे देखें कोशन नमर 154 क्या है मनुस्य की सबसे महत्यूपूर गंती की बात करी की जाए तो वह है पिट्यूट्री ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमर 155 वन फिफ्टी फाइफ आपका पिट्यूट्री गंती कहां इस्थित होती है तो आपको पता है यह मस्तिस्क में इस्थित होती है ठीक है गाय और भैंस के थनों में दूद्ध उतारने के लिए किस हर्मोन की सुई लगाई जाती है किस हर्मोन की स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंता श्रावी हर्मोन कौन सा है थाइराइड ग्रंती से थाइरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंता श्रावी हर्मोन कौन सा है इसका अंसर आपका ऑप्शन है टी एस एच ठीक है टी एस एच आगे देखिए कुछ हमार 158 व्रद्धी हार्मोन कहां से स्रावित होता है व्रद्धी हार्मोन कहां से स्रावित होता है तो यह व्रद्धी हार्मोन जो है वो पिट्रूटरी ग्रंथी से स्रावित होता है ठीक है पिट्रूटरी ग्रंथी से आगे देखिए कुछ हमार 159 यह आपका Occitocin hormone श्रावित करने वाली गृंथी है कौनसी Puse Grinthi Puse Grinthi Occitocin hormone स्रावित करने वाली गृंथी है आगे देखिएंगे Question No. 160 Puse Grinthi के अत्यधिक हार्मोन श्रावट से मानो सर्वी पर क्या प्रभवा पढ़ता है Puse Grinthi के अत्यधिक हार्मोन स्राव से मानों सरी पर क्या प्रभाव पड़ता है इसका अंसर है सरीर का असंतुलित विकास ज़्यादा अगर हर्मोनी या स्रावित हो जाएगा सरीर का असंतुलित विकास होगा आगे देखेंगे question 161 एक विशिष्ट हर्मोन को किसकी कमी से गाइटर या गलकंड रोग हो जाता है एक विशिष्ट हर्मोन को जिसकी कमी से गलकंड रोग हो जाता है संसलेशित करने के लिए किस अंता श्रावी गंथी को आयोडीन की आशकता होती है किसे थाइराइड ठीक है थाइराइड आगे देखेंगे question 162 किसकी कुशंक्रिया के क कारण किसकी कुशंक्रिया के कारण मानुसरीर में मिक्सी डीमा होता है मिक्सी डीमा होता है इसका अंसर आपका अवर्टू ग्रंथी अवर्टू गंती के कि कुशंक्रिया के कारण मानुसरीर में मिक्सी डीमा होता है आगे देखेंगे question 163 मिकित मैंसे किसको अंता श्राव कभी तंतर का पेश्क मेकर के से ओक आता है इसका अंसर है आपका option A thiroxane ठीक है option A thiroxane आगे दखिए कोशन में 164 pineal grantee कहां इस्तित होती है pineal grantee कहां इस्तित होती है मस्तिस्क में इस्तित होती है pineal grantee अगे देखिए कुशन तो 65 किसमें आयोडीन होता है तो इसका love को 2 इसमें चल्च कॉस्चन निमरिखीत मैं से कौन सी एक अंत्रास्रावी गन्ति प्यूस्ट्रवी गन्ति से सुतंत्रकार कर सकती है तो इसका आपका परावटो ठीक है परावटों आगे देखेए कुछन वाँ 167 167 कुछन है आपका सरीर में सबसे बड़ी अंताश्रावी गंथी कौन सी है सबसे बड़ी अंताश्रावी गंथी है आपकी थायराइड निम्लिखित मेंसे कौन सी गंथी अश्रू श्रावित करती है आपके आसू किस गंथी के कारण बैसते हैं तो लैक्रिमल लैक्रिमल गंथी होती है जो अश्रू श्रावित करती है आगे दीक्रणफि निमें कित पर य Princeton कौन सी जंती कौन सी ग्रन्ति व्रध्धावस्ता में लुब्त हो जाती है नहीं कि मतलब गायव जाती है इसका अंसर आपका थाइमस प्रणौन ग्रंथी लुबक हो जाती है आगए कुन से न्यौ मादजनन हर्मोन है मादजनन हर्मोन है कौन-कौन से orchogen podrison और imoxogen ठीक है तेच्टोषिक है या रही जननन हर्मोन है आगे देखेए अगला कुशन है 171 नरलिंगिग हर्मोन है यह दे लेंगिग हर्मोन काउब सै टेस्टोष्टिरोण ठ्ैक है निम्ली खित में से कौन सा इस्त्री लिंग हर्मोन है कौन सा इस्त्री लिंग हर्मोन है तो इसका अंसर है एस्ट्रोजेन ठीक एस्ट्रोजेन आगे देखिए कुछ नमें 173 कुछ नमें 173 है आपका estrogen का श्राव होता है estrogen का श्राव होना-AYाफ्रीयन-फुटिकाउं दोरा थे-चे एफृ एप इढि़िएन पुटिकाउं आगए देहींगे question number 174 कौंसा र्मोन लड़ो-डो हर्मोन लडो-डो हर्मोन क्ल आता है लडो-डो हर्मोन हर्मोन क्ल आता है इसका अंसर है आपका सेवेंटीफाइव कुछिन नमर 175 इसका अंसर है आपका कुछिन देखिए पहले मनोसरी में रक्तचाप नियंत्रित होता है किस से अधिवरक ग्रंती से कैसे रचित होता है अधिवरक ग्रंती से आगे देखिए कुछिन मर 177 मानोसरी की कौन सी ग्रंती एक साथ अनता शावी तोथा 12 तरह कारे करती हैं इसका अंसर अपका अग नाश आगे देखिए 180 question, निम लिखित में से किस कोशिका से insulin श्रावित होता है, तो इसका अंसर है अपका बीटा कोशिका से, ठीक है, बीटा कोशिका से insulin श्रावित होता है, आगे देखिए कोशिका 181, insulin उत्पादित होता है, पेंकरियास के द्वारा, ठीक है, पेंकरियास द्वारा insulin उत्पादित होता है, ठीक है, अगला देखिए question 182, question 182, जो है वो, insulin की खोज किस ने की थी, इन्सुलिन की खोज किस ने की, तो इसका अंसर है आपका, बैंटिंग वा बेश्ट में, आपको पता है, बैंटिंग वा बेश्ट ने insulin की खोज की थी, अगला question देखिए, 183, लैंग हेरेंस की दीपिकाएं, जो insulin का शुराव करते हैं, इस्थित होते हैं, कहाँ पर इसका अंसर है, अगनाशे में, ठीक है, अगनाशे में इस्थित होते हैं, अगला question है 184, कंकाल की मास पेशियों की अनुमानित संख्या क्या है, तो इसका अंसर है, मास पेशियों की अनुमानित संख्या जो है वो है आपकी 700, ठीक है, 700, आगे देखिए 185 question, मनुस्य के सरीर की सरवादिक सक्तिशाली पेशी है, मनुस्य के सरीर की सरवादिक सक्तिशाली पेशी कौन सी है, तो आपको पता है, इसमें मैंने बताया है, पीछे अभी, कफी टाइम पहले एक कोशन था उसमें, जबडा, मनुस्य के सरीर की सरवादिक सक्तिशाली पेशी जबड़ा में बताया था अगला कुशन आपका इमनी खित में से किसकी पेशियों में स्वाइस पंदन का गुन पाया जाता है किसकी पेशियों में स्वाइस पंदन का गुन पाया जाता है तो इसका अंसर आपका हिर्दय हight voice रिर्दय में स्वा इस पंदन का गोन पाया जता है आगे देखेंगे question number 87 किस अंबल चेवं मास पेशियों में जमा होने के कारण मनस्टे को ठकान महसूथ होती है तो लैक्टिक अमल जो होता है वो अगर अगर के मास पेशियों में से कार्णिया किसका भाग है कार्णिया किसका भाग है तो आपका कार्णिया किसका भाग है आपको पता है आख का ठीक है आख का भाग है नेतर दान में आख का कौन सा भाग दान किया जाता है कौन सा भाग प्यूक्त किया जाता है कौन सा भाग दान किया जाता है तो कार्णिय केकि कार्मिया दन करता है कि अगला कोशन है P190 168 सिर्म्हाइब कशन करने वाले प्राकास की निылम Hershey में है आईरीस नेत्र में कितना प्रेंद्र करने के लिए बंता है तो रेतीन कि रहता है और प्रिकास कहां बनता है लेटिनह पर बनता है अगर देखए लिए कुशन नमर 193 आहरिस का कार क्या है तो आ crease का कार होता है पुतली के आकार को नियंद्रित करना है आगए देखिए कुशन माँ 194 है आपका हिरदय वन्चित है हिरदय 1 चीथ है एक चिक पेजी से है अगले कुशन आपका 195 मन सुमे तोचा किस इस्थान पर सबसे मोटी होती तो इसका अंसर आपका तलुवेपर ठीक है 96 Ocean person sexual सब्ढ़ा अंग कौन सा है मन材र का सबसे बड़ा अंग कौन है इसका आंसर आपका चम्रा ठीक है चम्रा जो हैh यह वह मनस्वाव कर सब्दसे बड़ा अंग नेक्स्ट कुश्चन देखेंगे क्या है 97 कुश्चन है आपका माना तोचा का रंग देने वाला वनड़क है माना तोचा को माना तोचा को रंग देने वाला वनड़क है कौन सा मिलानिन ठीक है मिलानिन अगला देखें क्या है 198 28 तोचा की ऊपरी सतह कहलाती है तोचा की ऊपरी सतह कहलाती है epidermis ठीक है epidermis आगे देखे कुछन में 199 निम लिखित में से कौन सा पदार्थ मानुस वहीर में सबसे अधिक कठोर होता है इसका अंसार आपका क्या अंसर इसका दल्त वल्क ठीक है दल्त वल्क कौन सा पदार्थ में सबसे अधिक कठोर होता है दल्त वल्क आगे देखेंगे कुछन में 200 कशेरुक जन्तु के सरी को सरवादिक कठोर भाग होता है कशेरुक जन्तु होते हैं उनके सरी का सरवादिक कठोर भाग कौन सा होता है इसका अंसर है आपका इने मिल ठीक है इने मिल ठीक के सेर्व जुनतों के सबसे सरवादिक भाग होता है इने मिल तो आगे देहेंगे 1 question number 201 201 मानाशोईर का कौन सा अंग पुनरुद्भावन को प्रदर्सित करता है तो यकरित ठीक है यकरित जो है वो पुनरुद्भावन को प्रदर्सित करता है अगला question आपका दो नंबर मानो विकास के कौन से अंग का प्रत्य रूपन नहीं कियाड़ा सकता मस्तिस्ट का प्रत्य रूपन आप नहीं कर सकते हैं ठीक है अगला है आपका question नमर 3 निम निखित में से कौन सा एक अवसेशी अंग नहीं है तो diaphragm ठीक है डायाफ्राम या डायाफ्राम अवसेशियंग नहीं है अगला देखी क्या है कोशन नंबर 204 वागे सारे ही अवसेशियंग है अगले देखी क्या है मनसु की आंसु में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जिवाड़ों मर जाते हैं तो इसका अंसर है आपका लाइसु जाइम ठीक है लाइसुजाइम अगला कोशन है 205 किसी प्राणी के समस्त भार का अधिकांश भाग होता है जल होता है किस प्रक्रिया दौरा सोचन के दौरान गैसे रूधिर में पिर्वेश करती है और फिर उसे छोड़ती है इसका अंसर आपका प्रास्रान क्रिया के दौरा अगला कोशन है अगला कोशन देखेंगे एक बार आप लोग मानुसरीर में अनिवार एमिनो अमले की संख्या होती है 20 ठीक है 20 ऑप्शन भी 20 मानुसरीर में अनिवार एमिनो अमले की संख्या 20 होती है कोशन नमर 208 कोशन है आपका मयोगलीन मयोगलो बिन मयोगलो बिन में कौन सी धातू होती है इसका अंसर आपका तांबा मयोगलो बिन में तांबा धातू होती है अगले देखेंगे उस्षमा 209 एक वयस्क पुरुस के लिए समान हीमोगलो बिन मात्रा प्रती 100 ml रक्त है 14.5 ग्राम ठीक है 14.5 ग्राम एक बगाशे कंप उसके समान ही मगलोबिन की मातरा सोầ सदूमल 20 रखता है 14.5 ग्राम कि अगला कूशन है कि त्थाफमा कूश्य है किром clever tat men eg सारीरिक प्रक्रम से प्रोथोंबिन का संबंध है इसका अंसर आपका रक्त जमाव से संबंध है प्रोथोंबिन का ठीक है रक्त जमाव से संबंध है प्रोथोंबिन का आगे देखेंगे कुशंबर 12 जिमन मेंसे कौन सा मानो गुर्दे का समानिकारे नहीं है मानो गुर्दे का समानिकारे नहीं है इसका अंसर आपका रक्त का रक्त में शरकरा की मात्रा का नियंत है मानो गुर्दे का समानकार नहीं है आगे देखें कुछनमत 13 कुछनमत 13 है आपका निम्न कत्रों में से कौन सा एक सही है तो इसमें देखेंगे पहला है आपका सभी धमनिया ऑक्सीजन रूधिल ले जाती है सभी धमनिया ऑक्सीजन रूधिल ले जाती है दूसरा है सभी सि और चौथा है फुफुस ध़मनी के लावां बाकी सभी धमनी ले जाती है तो यहां पर जो एक सही है वह आपका c option ठीक है c option आपका फुफुस धमनी के लावां बाकी सभी धमनी अ oxygen लेकी जाती है यह आपका जो गड़ता है कैसे आगे देखेंगे उस violation about 14 आपका है आपका कंडरा जोडता है कंडरा जोडता है टेंडन कंडरा जोडता है पेशी से हड़ी को ठीक है पेशी से हड़ी को पेशी को हड़ी से जोडता है ठीक है पेशी को हड़ी से जोडता है आगे दिए कोश्ण नमर 15 क्या है मानों सरीर में कौन सी ग्रंथी ऐसी है जिसका स्मांसरी की उत्तेजना से है एक ऊपका अधिव्रक गनती अदिःव्रक गनती व सब्सक्राइब आदमी के कंट के किस भाग को अवटू उधरत कहा जाता है एक पार थाइरारीड उपास्ति अगलmuş कौशंन वानाया का मस्तिस कह लगभग कितने ग्राम का होता है मानाया So insati English कह लगभग तेरह- सो पचास ग्राम का होता है तेरा सो पचास ग्राम का होता है आगे देखेंगे कुर्शन नमर 18 क्या है मानु सरीर में सबसे लंबी अस्थी है सबसे लंबी अस्थी है तो सबसे लंबी अस्थी कौन सी है उरू अस्थी ठीक है उरू अस्थी जो है वो सबसे लंबी अस्थी है आगे देखे कुश्य नमर 19 क्या है? कुश्य नमर 19 है अपका. मुक्य तक इसकी उपस्तिती के कारण मानु सरीर उच्वायमंडली दाब के अंतरगत भी बिना कुछला रहता है. इसका क्या अंसर है? ओब्शन B कोशिकाओं में तरल ठीक कोशिकाओं में तरल आगे देखिए Q220 समान ने मानोस वरी का तापकरम होता है कितना? तो इन में से कोई भी नहीं होता है ठीक है? यहाँ पर जितने भी तीन तीन अप्शन दिये हों है तीनों ही नहीं होते हैं, तो यहाँ पर क्या आपका अंसर हो जाएगा, इन में से कोई नहीं, ठीक है, इन में से कोई नहीं, आगे देखें, अगला है आपका question number 221, question number 221, क्या है question, आखे रेटिना की परागत कैमरा के निमलिखित में से किस भाग से तुलना की जा सकती है, नर तरह से उस पर भी उल्टा प्रद्विम बनता है, और यहाँ पर भी, आगे देखें की question number 222, रग्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है, तो C.A. की मुख्य भूमिका होती है, ठीक है, C.A. की मुख्य भूमिका होती है, अगला है आपका question 23, 23 question है, मनुस्य में समान्य, निरन, रूधिर सरकरा, इस तरह प्रती 100 ml रूधिर होती है, मनुस्य में समान, निरन, रूधिर सरकरा, इस तरह प्रती 100 ml रूधिर होती है, कितनी होती है, इसका answer है अपका, 80-100 mg, ठीक है, 80-100 mg, आगे देखें की question number 24, क्या है, अधिक उंचाई पर मानुसरीर में लाल रूधिर कानिका है, संख्या में बढ़ जाएंगी, संख्या में बढ़ जाएंगी, आगे देखें कुशन number 25, क्या है, मानो रूधिर में कोलेस्ट्रोल का समान इस्तर है, कितना है, 140-180 mg, क्या है, यदि किसी रूधिर की रूधिर वाहिकाओं की तरिज्जा कम हो जाएंगी, तो उसका रख्तदाब बढ़ेगा, ठीक है, तो उसका रख्तदाब बढ़ेगा, यदि किसी रूधिर वाहिकाओं की तरिज्जा कम हो जाएंगी, तो उसका रख्तदाब बढ़ेगा, अगला है question question number 27 मानों सरी के किस अंग में लशी का लाइप करशाने में पैरों की हड़ियां है कौनसी फीबूला और टीबीया मनृसारी में पैरों की हट्डीया फीबूला और टीब्या है अगला कंशन एक थर्टि कोशन कर्बहसRep लिए व्यकल्पिक सब्द क्या है घर्भाशे के लिए वेकल्पित सब्दे, uterus ठीक है, uterus अगला देखे, कुशन अमर्ब 231 क्या है, कुशन अमर्ब 231 है आपका, हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंदुता होती है, Elemo đội की अधिकतम बंदुता होती है, Oxygen के लिए हैं हीलोगुड के लिग्तिक ह्या इकत्व की हुआ होती है अग्ला कूशन देखेंगे क्या है कोशंआ मट थर्टी टू निमठिक पर से खौन सी घृंतिöß हर्मन को इसका अंसर संसर एकी इप को एड्रेनल ग्रायचिन trip सार कान साodes के बारे में सही नहीं है तो इसका आणसर आपका सही नहीं जटर करती है matching कि कर यूने की व्हांत के प्रकार करती है यह सही नहीं है ठीक है आगे देखिए बाकी इसके बारे में तीन बाते हैं जो कि यहां पर सही दी हुई है इसे भी जान लीज़े आप लोग यह है अपकी जठर एक आइस्थाई आशे के रूप में काम करता है जठर खाद को अमाशे रस के साथ मिस्षित कर देता है और जठर अमाशे रस में लाइपेज और ए माईलेज शावित करता है अगला देखिए कए है कोशनमर 234 निमलिकित में से कौन सा अंग वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन करता है कौन सा अंग वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन करता है इसका अंसर है यक्रत यक्रत जो है वसा का भंजन करके कोलेस्ट् कि यह जाता है इसका अंसर है मस्तिस्क की गतिवेदी दर्ज करने के लिए इजी का प्रयोग किया जाता है अगले कोशन है तो थाटी सिक्स कोशन निम निखित कत्म में से कौन सा एक हिर्दय की धुनी के संदर में सही है तो हिर्दय की धुनिया हिर्दय के वाल्वों के खुलने और बंद होने की करांण होती है ठीक है अगे देखी कुशन अबर 237 कुशन निम नमर 237 है आपका मानो तुचा का रंग बनता है मानो तुचा का रंग बनता है कैसे मिलानीन से ठीक है मिलानीन से मानो तुचा का रंग बनता है आगे देखेंगे कुशन नमर 238 कि दि माता पिता में से एक करूधिरवर्ग AB है और दूसरे का O और उसके बच् यदि मातापिता मेंसे एक कारूधर वर्ग AB है और दूसरे का O है तो उसके बच्चे का AB होगा आगे देखिए अगला है आपका 239 Question निम्रिखित मेंसे किस एक जिव में पस्लियों की संख्या सबसे अधिक 24 है किस एक जिव में पस्लियों की संख्या सबसे अधिक 24 है तो इसका ऐंसर है आपका मानो ठीक है अगला देखिया 240 240 कुशन है आपका इसतन पाईयों में स्वीद गरंथिया मूलता संबन्दित है किस से ताप नियमन से संबन्दित है अगला है आपका मानो हर्दे में कच्छा कि संक्या है कितने कोश्ट होते हैं 4 सर्व ग्रही कौन से रूद्रिवर का होता है सर्व ग्रही AB वाला जो है सर्व ग्रही होता है अगले देखेंगे कोशन मर सब्सक्राइब 2 142 43 कुश्नबर 2 43 इनमें से रछट का रचटुदाब का मापक के अंत्र कौन है रचक दाब का मापक के अंत्र कौन है तो आपको बताया था इसस् Singo Metres जो होता है उसरे Blood Pressure मापा जाता है रचटुदाब मापा जाता है अगले कोशन है 44 कोशन AB रक्त असमूँ के लोग सार्व भाउमिक प्राप्त करता होते हैं सही बात है अभी पीछे पढ़ा है अपने की AB जो होता है वो सर्व दाता होता है अगले देखिये कोशन नमर इसका कारण दिया हुआ है कारण R रक्त समूह ए भी का लाल रक्त कुशिकाओं में कोई एंटिजन नहीं होता एवन इसलिए अन्य किसी रक्त समूह के साथ समूहन नहीं करता तो यहाँ पर A सही है पर र जो है वो गलत है ठीक है A सही है और R गलत है आगे देखी कुशन बगर 243 के है एउडिजकाओं में का व्यास होता है व्यास कितना होता है तो डुब्यल्यीच का व्यास होता है वो 0.007 mm 0.007 mm होता है डुब्यीची का व्यास आगे देखिए 247 कोशन आपका सरीर में हीमोगलोबिन का कारे क्या है ऑक्सीजन का परिवहन कोशन नमर 248 है आपका 248 कोशन देखी क्या है जब वरक कारे करना बंद कर दे तो निम्ले में से कौन सा पदार से जमा होता है तो रक्त में नत्र जनी अपसिष्ट पदार्थ जमा होते है ठीक है कोशन बर 249 कोशन देखी जब एक व्रिद्ध हो जाता है तो समानेता उसका रक्तदाब घड़ जाता है ठीक है रक्तदाब घड़ जाता है अगला है आपका कुशन 250 मानसवरी में पुछ कौन सी सनरशना में सनलगन होता है मानसवरी में पुछ कौन सी सनरशना में सनलगन होता है इसका अंसर है आपका व्रहदांत ठीक है व्रहदांत मानसवरी में पुछ कौन सी सनरशना में सनलगन होता है व्रहदांत अगला कुछ नहीं 251 मानुस ये में छुद्रांत के तीन संवर्षनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही हाश्वान करम है कौन सा सही हाश्वान संबल मतलब कौन सा सही करम है ठीक है 251 तो इसमें सही करम जो है वो है आपका option D सिस्ष्षांत मध्यांत्र और ग्रहरी संवर्षनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही करम है चेद्रांत मध्यांत्र और ग्रहरी अगला है 252 मानुस ये में निम्लिकित हार्मोन में से कौन सा रख्त कैल्सियम और फॉस्पेट को विनीमित करता है तो इसका आंसर आपका परावटू हार्मोन जो है वो विनीम करता है मानुस ये में निम्लिकित हार्मोन में से रख्त कैल्सियम और फॉस्पेट को विनीमित करता है परावटू हार्मोन नीचे से उपर की तरफ चलेंगे आज लास्ट कोशन जो है वो 262 कोशन है तो देखेंगे इससे 262 सबसे पहले निम्लिकित में से कौन सा एंटी ड प्रेसिन ठीक है वैस्व प्रेसिन अगले देखेंगे कोशन पर 261 जो है हर्मोन का उधारन है हर्मोन का उधारन क्या है ऑक्सीटोसिन ठीक है ऑक्सीटोसिन मस्तिस्क जिम्मेदार है मस्तिस्क जिम्मेदार है किस चीज के लिए सोचने के लिए सरी के संत्रों के लिए सन्विगात्मक्रियाओं को नियंत्रत करता है, सन्विगात्मक्रियाओं को नियंत्रत करने के लिए कौन सा भाग है, मस्तिस का हाइपो थैलेमस, ठीक है, हाइपो थैलेमस भाग है, जो की सन्विगात्मक्रियाओं को नियंत्रत करता है, आगे देखिए, कुछ नबर 58 क्या है सोसन का नियंत्रन मस्तिस के किस भाग से किया रहता है सोसन का नियंत्रन मस्तिस के मेडूला ओबला गेंटा मेडूला ओबला गेंटा से किया रहता है ठीक है मेडूला ओबला गेंटा से किया रहता है ठीक है यानि कि सोसन का नियंत्रन मस्तिस के मेडूला ओबला गेंटा से औ सब्सक्राइब करता है हाइपोथालिमस मस्तिस की जिम्मेदार है सोचने के लिए हर्देगती करने के लिए और सभी चीज के लिए यहां पर जितने भी ऑप्षान है सभी के लिए उप्यूक्त है हर्मोन का अप्षिटोसिन ठीक है आगे देखेंगे कुशनबर 257 कुशनबर 25 मान मंतों सर्री में जलका अफ्षोश्ण हो सकता है मान जलका अस्वर्क में नलिखा में रेकमे रखी नलिका में और दूसरा क्या है आपका दूसरा है आपका व्रहदांतर में ठीक है व्रक में वक्री नलिका में मानव सरीर में जलका उसका हो सकता है और व्रहदांतर में यानि की एक और तीन इन दोनों में हो सकता है ठीक है चलिए आगे देखी कुछ अमर 256 के हैं मानव तंतर मे निमलिकित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है तो पाचक एंजाइम कौन कौन से होते हैं पहले ये जानी है पाचक एंजाइम कौनकों से होते हैं ट्रिपसिन, टॉयलिन और पेपसिन ठीक है तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ओप्शन दिया हुआ है ओप्शन भी गैस्ट्रिन ठीक है गैस्ट्रिन जो है यह पाचक एंजाइम नहीं है ठीक है, Gastron जो है वो पाचाक एंजाइम नहीं है आगे देखिए question number 255 Question number 255 है आपका निमनिखित में से किस एक क्यूद पत्ति यक्रत का कार regularly है सलेशमा किस एक यक्रत यक्रत का कारлена है सलेशमा Question number 254 है आपका मनों मस्तिष के निम्रिखित भागों में से कौन सा एक निगरन और उल्टी का नीमन केंद्र है तो इसका अंसर है आपका 254 मनों मस्तिष के कौन सा एक निगरन और उल्टी का नीमन केंद्र है इसका अंसर हो जाएगा आपका मेडूला अबलाघेंटा थीक है मेडूला अबलाघेंटा ठीक है मुझे सका मेडूला अबलाघेंटा आगे देखें कोशन वभागों में से किस एक में सुन्क्राणू डि म्गो निस अब सचित करता है तो से जुड़े हुए सारे इसमें जितने भी पूष्ण थे और एकुष्ण बहुत ही important थे सभी exam में पूछे भी गए हैं आप लोग देख सकते हैं ssc cpu cpu si nda और ssc ssc rbasm ठीक है तो ntpc बगर के exam में आने वाज एक्जाम में बहुत ही आएंगे ये question जादा जादा दोस्तों में इसे share जरूर करिए और एक topic biology का बहुत ही important बचा है जिससे question पूछे जाते हैं question दो topic से बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं जो अपने complete किया मानों वाला ये और दूसरा है आपका स्वास्त एवं portion जो कि health and nutrition तो इससे भी बहुत topic बहुत सारे question आता है इसे भी आप अच्छे से करिए याद अगर आपको एक बर में नहीं याद होता है तो आप इसे अपना थैंक्यू है अपने अपने परिवार में और आप लूसेंट अब्जक्टि बुक से बालाजी टॉपिक कर रहे हैं हमाने साथ दोस्तों स्वास्त एवं portion टॉपिक आज कर आएंगे आपको इससे पहले तेज लेक्चर लिए हैं इस सीरीज में बालाजी में उसका लि समेस्ट्री हिस्ट्री पॉलिटी में से कोई एक टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा निचेंत रहे हैं आप लोग एंटी पीसी एक्जाम से पहले आपका कंप्रीट सारा हो जाएगा बहुत ही तेजी से हम लेके चलेंगे और पूरा जो भी पिपर में आने वाला है वो सब और इसे दोस्तों में शेयर आप लोग नहीं करते हैं दोस्तों में शेयर जरूर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक रीच हो वीडियो की और इसे अपने एबबी पर इंस्टा पर जहां भी आप अपने दोस्तों को बता सकते हैं लोगों को जोड़ सकते हैं लोगों को वीडियो आप अपना रिवीव मुझे जरूर दिया करिए मुझे इंतियार रहता है आप लोगों के कमेंट का ठीक है आये स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक अपना 108 कोशन इस टॉपिक में है और कल भी जो मौनिंग में मैं लेक्चर कराऊंगा लास्ट लेक्चर बायोजी अगर पहला कोशन देखिए पहला कोशन है आपका भोजन का एक प्रमुख अंग है तो आपको पता है क्या है कार्बो हाइडरेट जूम करते हैं ताकि आपको कोशन आसानी से दिख सकें ठीक है कार्बो हाइडरेट बोजन का प्रमुख अंग है कार्बो हाइडरेट दूसर ब्रेपता हैalten केपसूल का आवरवन किसका बना होता है अगला जो केपसूल सहीच सहध का प्रमुग घटक है रक द्रेक्टोज सहथ प्रमुग घटक है फ्रेक्ोज ठिक है दूसरा देखेंगे कुछन नम्र फाइफ निम्लिकित में से कौन सी सरकरा तत्काल उर्जा प्रदान करती है कौन सी सरकरा तत्काल उर्जा प्रदान करती है तो आपको पता है एनरजी के लिए ग्लुकोज जो है वो तुरंत उर्जा प्रदान करती है है ना तुरंत उर्जा प्रदान करती है ग्लुकोज आगे देखिए, सहद में मुख्यता होते हैं कार्बो हाइडरेट सहद में कार्बो हाइडरेट होता है आगे देखेंगे, निम लिखित में से सरवाधी कुर्जा प्रदान करता है कार्बो हाइडरेट कोशन नमबर 8 देखी क्या है मानो सरीर में कार्बो हाइडरेट पुना संग्रह होता है गलाइकोजेन ठीक है अगे देखें कुछ नमर 9 एथलीट को निम्न में से किस से जल्दी और ज्यादा उर्जा मिलती है एथलीट होते हैं धावक होते हैं जो निम्न में से किस से जल्दी और ज्यादा उर्जा मिलती ह तो कार्भो हाइड्रेट से ठीक है कार्भो हाइड्रेट से देखिए RRB-212, RRB-25, IAS, IAS, UP-PCS है न? कुश्चन आय उए हैं विश्वास करिए, करिए इन्हें ठीक है आगे देखिए एतलेट को इमनों में से किससे जल्दी और ज्यादा उर्जा मिलती है तो कार्भो है भकावट गाम कर रहे हैं तो ऐसा क्यों होता है कि अपको थेचियों भान कर्दांबवात दस्यवक्त स्यूक्त पश्य ककी अव्चैयानिक आंतर कना निदे रख ठेकिन मात्रग जाती है आपको ठकान मैश्यों स्यलिफ्त आगे देखिए Q11, Q11 है आपका रख्ट ग्लुकोज इस्तर समानेता व्यक्त किया जाता है Mg के प्रति डेसी लीटर में व्यक्त किया जाता है आगे देखिए Q12, प्रोटीन मलाने के लिए कितने अमीनो अमल आवश्चक होते हैं आगे देखिए Q13, Q13 है आपका, सरीर में उतकों का निर्मार किस से होता है शरीर में जो उतक होते हैं, उतकों का निर्मार प्रोटीन से होता है तो सरीर का निर्मार करने वाला मना जाता है आगे देखिए Q15, क्या है? एंजाइम मूल रूप से क्या है एंजाइम मूल रूप से क्या है तो एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन है एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन है आगे देखे कुशनमर 16 जैविक सिस्टम में रसाइनी क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदाई पदार्थ है एं enzyme आगे देखे question number 17 क्या है alpha की रेटिन एक protein है जो तुचा में उपस्थित है ठीक है आगे देखे question number 18 question number 18 है आपका soya bean में protein का प्रतिसत होता है soya bean में protein का प्रतिसत होता है कितना 42 प्रतिसत question number 19 है किसमे protein नहीं पाया जाता है दूद में और दाल में पाया जाता है आपको पता है चावल में protein नहीं पाया जाता है तो सोया बीन ठीक है सोया बीन में सबसे अधिक प्रोटीन होता है ठीक है सोया बीन में सबसे अधिक प्रोटीन होता है आगे देखेंगे कोशन में 21 साका हरी अधिक्तम प्रोटीन पाते हैं साका हरी अधिक्तम प्रोटीन कहां से पाते हैं दालों से पाते हैं ठीक है दालों भी दिया हुआ है, दोनों option दे रखे हैं, आपको पता है कि साकाहरी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं डालों से, और सबसे अधिक सोयबिन में होता है प्रोटीन, तो यहाँ पर जो option होगा, वो यहाँ मार्क करेंगे option D, ठीक है, सोयबिन के दाने में, अगर डाल और सोयबिन, द दाने में सबसे अधिक प्रोटीन होगा, आगे देखें कुशनमर 23 क्या है, कुशनमर 23 है आपका, मानो सरीर में वसा जमा होती है, मानो सरीर में वसा जमा होती है, वसा उतक में, मानो सरीर में वसा कहां जमा होती है, वसा उतक में, कुशनमर 24 देखिए क्या है, मानो सरीर में तो इसका अंसर है आपका option B तो चा की उस्मा का 6 आगे देखे कोश्चनमा 25 कोश्चनमा 25 है आपका उंट बिना पानी के कुछ दिन तक मरुस्थल में रहता है ऐसा वह कर पाता है ऐसा वह कर पाता है कैसे कर पाता है वह तो वह अपने कूबर में जमा किये गए चिकनाई का प्रयोग करके कर पाता है अपने कूबर में वह चिकनाई 71 करके ऐसा कर पाता है आगे देखेंगे कोश्चनमा 26 क्या है कोश्चनमा 26 है आपका निम्लिखित भोजन में से किस से प्रतिग्राम सरवाधिक उर्जा प्राप्त होती है तो वसा इसका आंसर है वसा ठीक है इसका आंसर क्या है वसा निम्लिखित में से भोजन किस से प्रतिग्राम वसा सरवाधिक प्राप्त होती है तो इसमें मतलब सबसे ज़्यादा उर्जा क किस से प्राप्त होगी हमें क्योंकि हम लोग कोई जीच खाते हैं तो उसका इंपॉर्टेंट यह होता है कि आपको एनरजी उसे कितनी मुल रही है तो यहां पर आप्शन में दे रखा है प्रोटीन से अधिक उर्जा प्राप्त होगी या वसा से या कार्भोहईडरेट से या किस सवsud प्रतिपादित किया है आगे देखी कैना है कोशनिमलखित में से योगिकों के किस समूऊ को सहायक अहार कारक कहा जाता है तो इसका अंसर है आपका विटामिन इसका क्या आंसर है विटामिन ठीक है आगे देखेंगे कोशन में 29 क्या है नियम लिखित में से किसे रच्छात्मक पदार्थ कहा जाता है नियम लिखित में से किसे रच्छात्मक पदार्थ कहा जाता है तो इसका अंसर है विटामिन इसका अंसर क्या है विटामिन ठीक है विटामिन को रच्छात्मक पदार्थ कहा जाता है आगे देखी कुछ नमर 30 क्या है कुछ नमर 30 है आपका निम लिखित में से कौन विटामिन A का सरवोत्तम श्रोत है तो कौन है इसमें आपके गाजर बैगन नीबु चावल गाजर बैगन नीबु और चावल तो यहा मानव सरीर में विटामिन A भंडारित होता है कहां पर यक्रत में मानव सरीर में जो विटामिन A भंडारित होता है वो होता है यक्रत में ठीक है विटामिन A की कमी से कौन सा रोग फैलता है विटामिन A की कमी से कौन सा रोग फैलता है इसका आंसर है रतांदी विटामिन A की कमी से रतोंदी रोग फैलता है अगला कोशन है अपका 33 कोशन निमलिकित में से कौन सा एक विटामीन A का प्रिचुरतम शोथ है निमलिकित में से कौन सा एक विटामीन A का प्रिचुरतम शोथ है option है आपके सेब, पपीता, अमरूद और कुशन आप लोग देख रहे होँगे यहाँ पर यहां पर नहीं करा है सब आये हुए कुशन है ना तो ज़रूरी है करते रहे हैं बने रही है dat ना है ठीक है सब्सक्राइब करिए थाइमिन थाइमिन है आपका थाइमिन क्या है थाइमिन में क्या होता है विटामिन कौन सा भी वन ठीक है विटामिन भी वन थाइमिन है किस तरह का विटामिन भी वन अगला कुश्चन 35 जिम लिखित विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है तो वि आगे देखिए कोशनामर 36 विटामिन की कमी से होता है सुसका चिवकोप का मनस्यों में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है इसका अंसर है आपका विटामिन A, ठीक है ? विटामिन A की कमी से होता है, ठीक, आगे देखिए, question no 37, signo kubalmin, signo kubalmin है, signo kubalmin क्या है ? एक तरह का vitamin B12, ठीक है ? vitamin B12, ठीक है, signo kubalmin है, vitamin B12, आगे देखिए, question no 38, question no 38 है अबका विटामिन जो खट्टे फलो में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्त रखने के लिए जरूरी होता है कौन सा होता है विटामिन सी ठीक है विटामिन सी होता है आगे देखेंगे विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है सबसे उत्तम स्रोत कौन सा है जित्ते भी घट् पतार्थ होते हैं उनमें विटामिन सी पाया जाता है तो यहाँ पर option है उपका आवला अंसर है आवला विटामिन सीक्का सब Dubai से उत्तम स्रोथ है आवला जित् acost भी घट्टे पतारत होगा उनमें солнre टीक है कोचर नमबर 40 है अपका निमें नखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूलों में रखताता है आगे देखिए कोचर नमबर 41 विटामिन C का रसानिक नाम क्या है? एसकॉर्बिक अपको पता है विटामिन C का रतानिक नाम एस्कॉर्बिक अमल है आगे देखें कोशन नमबर 42 कोशन नमबर 42 है निम्रिकित विटामिनों में से कौन सा सरीर में भंधारित नहीं होता है सरीर में भंधारित नहीं होता है तो आपको पता है कि विटामिन A जो है यह सरीर में भंडारीद नहीं होता है ठीक है विटामिन D सरीर में भंडारीद नहीं होता है आगे देखिए कोशन नमर 43 43 कोश्चन है कौन सा विटामिन प्रतिरच्छा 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 प्रोटीफूर निमलिखित में से कौन से विटामिन जल मैं घुलन सील कौन सा है तो आपको पता है कि opga है ऐड एड़ीई ऐसी एड़ीएसी ऑप्षन है विटामिन A, विटामिन D, विटामिन E या विटामिन C तो यहाँ पर जो C है, C है यह जल में घुलन सील है C के अलावा एक विटामिन और जल में घुलन सील होता है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट पर के बताएए कि कौन सा विटामिन है ठिक, विटामिन C यहाँ पर option में है, जो की जल में घुलनसील है, इसके अलावा एक विटामिन और होता है, जो जल में घुलता है, उसका answer कमेंट सेक्शन में करिए, 45 question गया है, प्राता कालीन धूप में मानो सरीर में निम्लिकित में से कौन सा विटामिन उत्पन होता है, प् तो इन में से जो आपका answer है, वो है विटामिन D, ठीक है, धूप में मानो सरीर में निम्लिकित में से कौन सा विटामिन उत्पन होता है, ठीक, विटामिन D, आगे है, 46 question, 46, मचलियों के यक्रत के तेल में किसकी प्रचूरता होती है, तो इसमें से आपका answer है, आपका answer है वि को्शन नमर 47 कि है कोचन नमर 47 नमर यह किस विटामिन का रसाइनिक नाम है तो विटामिन डी जो का विटामिन डी इसका रसानिक नाम जो है वो है कोले कैल्सी फिरॉल ठीक कोले कैल्सी फिरॉल आगे देखिए थाइमिन मैं बताया था था थाइमिन है विटामिन बीवन ठीक है याद रखिएगा आगे देखिए कोशन नमर 48, विटामिन E का रसानिक नाम है, विटामिन E का रसानिक नाम है, तो E का जो रसानिक नाम है, वो क्या है, टोकोफेरॉल, D का है, कोले कैलसी फेरॉल, विटामिन E का नाम है, टोकोफेरॉल, टिक, टोकोफेरॉल, आगे देखिए, विटामिन E विसेस्ता किसके लिए महत्तप महत्वपूर्ण है तो विटामिन जो है वो लिंग गरंथियों की समाने क्रिया में महत्वपूर्ण है option C आपका अंसर है लिंग गरंथियों की समाने क्रिया में महत्वपूर्ण है आगे देखिए question number 50 क्या है निमलिखित विटामिनों में से कौन सा एक रख्त के इसकंदन में कारे करता है निमलिखित विटामिनों में से कौन सा एक रख्त के इसकंदन में कारे करता है तो इसका अंसर है आपका vitamin K ठीक है vitamin K आगे देखिए question number 51 क्या है question number 51 है आपका मानो सरीर में रख्त का थक्का किस विटामीन से बनता है मानो सरीर में रख्त का थक्का किस विटामीन से बनता है मानो सरीर में रख्त का थक्का विटामीन के से बनता है ठीक है, 51 question complete हुए यहाँ पर आधे question हो गए है लगबग आगे देखेंगे question number 52 question number 52 है अपका निम लिखित में से कौन सी विटामिन की की खून के जमने में आव सकता होती है कौन से विटामिन की कौन सा विटामिन खून के जमने में सहायक होता है ठीक है, सिंपल सा, विटामिन के, विटामिन के जो है, वो खोन के जमने में सहायक होता है, आगे देखिए, विटामिन E का महत्वपूर्ण श्रोत, निमलिकित में से कौन है, विटामिन E का महत्वपूर्ण श्रोत, यहाँ पर option देख लिजे, ताल का तेल, नारियल का तेल, या राई का तेल तो गेहुं अंकूर का तेल, ठीक है, गेहुं अंकूर का तेल में विटामिन E का मात्यपूर्ण शुरोत है, यहाँ पर जितने भी option है, उनमें से option C आपका answer है, next question है आपका 54 which GOT to miss निम निविखित में से क्या होता है लातों में 2 मिकलसियम 8 दातों में कैलस्य यॉलोत आगे देखी points यह पर option iPhone बी फ्लूरीन ठीक है ऑप्शन भी फ्लूरीन फ्लूरीन में से डाउट समुझे यहाँ पर आपका जो सही अंसर है वो है आपका फ्लूरीन यह निकित बैसे किस तर्थों का संबन्द दातों की विक्रिती के साथ है फ्लूरीन ठीक आगे देखेंगे कुछन अब 56 56 कुछन है हिर्दय की धड़कन को नियंतरित करने के लिए दिन में से कौन सा खनीज आवश्यक है तो पोटेशियम जो है वो आवश्यक है हिर्दय की धड़कन को नियंतरित करने के लिए ठीक पोटेशियम आवश्यक है अगला कोशन है 57 सागरी खरपतवार किसका महत्यपूर्ण श्र सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण श्रोत है आयोडीन का एक निवन में से कौन आयोडीन का सरवत्तम श्रोत है तो सावाल वह आयोडीन का सरवत्तम श्रोत है सेवाल आयोडेन का सरवत्तम शोथ है आगे देखे कोशनमर 59 क्या है कोशनमर 59 है अपका कैलसियम उपस्ती तथा हड्डियों के निर्माड और संपेशन में आवसकता होता है कैल्सियम आगे देखेंगे कोश नमर 60 क्या है कैल्सियम की आफसकता निम्रिकित में से किस निमित्ती है कैल्सियम की आफसकता निम्रिकित में से किस के लिए है किस लिए होती है किस लिए होती है ठीक है तो यहाँ पर option है आपका मास्पेशियों के कार करने के लिए बिल्कुल calcium आवश्यक होता है हड्डियों के विकास के लिए बिल्कुल होता है calcium आवश्यक और खून जमने के लिए बिल्कुल होता है तो यहाँ पर जो answer है आपका उपरोक्त सभी तिक उपरोक्त सभी के लिए आवश्यक होता है आगे देखेंगे question number 61 क्या है पालक के पत्रों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है पालक के पत्रों में iron की मात्रा सबसे अधिक होती है पालक के पत्रों में iron अधिक पाया जाता है ठीक अगला है question number 62 मनेस्ट्रियों लोहा किससे प्राप्त करता है पालक से, आइरन, ठीक, आइरन, वोधी मतना रपाया जाता है अगला है कुछ नमर 63, लौह आवश्यक है, लौह आवश्यक है किसलिए आवश्यक है, इसमें आंसर है आपका, हीमोगलोबिनवा, रबीसी के निर्मार के लिए बिल्कुल सही, अवश्यक है लौह इसके लिए, समान स्वास्त बनाए रखने के लिए, बिल्कुल जरूरी है सरीर के उधकों तक ऑक्सिजन पहुंचाने के लिए, बिल्कुल ये भी जरूरी है तो यहाँ पर आपका जो आंसर है वो क्या है, option D, उपरोक्त सभी के लिए, ठीक, उपरोक्त सभी के लिए लौह आवश्यक होता है ठीक है, आगे देखेंगे question number 64, question number 64 है आपका, निम लिखित में से कौन सा खाद श्रोत, लोहे का सरवत्तम श्रोत है तो इसका अंसर है आपका, सेब, ठीक है, सेब जो है वो, लोहे का सरवत्तम श्रोत है, option थे, सेब, चावल, नारंगी और गेहु में से, सेब जो है वो, सबसे ज़्यादा लोहे का सरवत्तम श्रोत है आगे देखेंगे, किस में भरपूर लोह तत्वा पाया जाता है, लोह तत्वा, नारंगी, अंडे और हरी सब्जियाँ या दूद, तो हरी सब्जियों में जो है, वो लोह तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, हरी सब्जियाँ, इन ऊपर वाले option में, सेब वाले में अगर यहां पर पालग दिया होता है अарी सबजियां दिया होता तो आप सेम मार्क नहीं करते लहुतत्त के लिए बलकि बालख करते ठीक है आगे दिखेंगे कोशन नंबर 66 कोशन नंबर 66 आपका निम् लिखित में से किस यूग में सही सुमेल नहीं है किस यूग में सही सुमेल नहीं है तो देखेंगे कि कौन सा गरत मेल है थाइमिन बेरी-बेरी बिल्कुल सही है थाइमिन बेरी-बेरी सही है और एसकॉर्बी कमल इसकरवी रोग एसकॉर्बी कमल इसकरवी रोग बिल्कुल सह बात है अगला है आपका option C जो कि है vitamin A वर्णान्धता ना vitamin A का वर्णान्धता से कोई लेना देना नहीं है आपका यहां जो answer होगा vitamin C होगा सही सुमेल नहीं है ठीक है vitamin A वर्णान्धता आगे देखेंगे 67 question vitamin और रोक के निमलिखित युगम में कौन से सही सुमेलित हैं ठीक कौन से सही सुमेलित हैं यह बताना है ठीक है तो देखते हैं कौन से वीटामिन A रिकेट्स में बैंमिन A रिकेट्स एक पहला ही गलत हो गया नहीं व्र 27 रिकेट्स रूप नहीं होता कर तुम बेरी विल्कुल जहीं है विटामिन C इसकरवी यह भी सही है तो यहां पर जो दूसरा और तीसरा दूसरा तीसरा यानि कि option B जो B option है वो सही है कि यहां पर दोनों vitamin B1 बेरी बेरी रोग से संब्दित है vitamin C इसकरवी रोग से संब्दित है यह आपके option है आगे देखेंगे question number 68 question number 68 है आपका निम निखित की कमी से एनिमिया रोग होता है किसकी कमी से एनिमिया रोग होता है तो लोहे की कमी से ठीक है लोहे की कमी से एनिमिया रोग होता है अगला देखें कोई Q69 है एक गलास पानी पीने में कितनी कैलोरी मिलती है एक गलास पानी पीने में कोई कैलोरी नहीं रहीं अंद्धध कहां इस्थित हैING प्रभावित होता है इसका अंसर है आपका आत्थ ठीक है आत्ध प्रभावित होती है डाइफ्ष रोग से आके देखेंगे कोशनमणór 72 क्या है प्रोटोजवा है प्रोटोजवा के लिए कौन सा प्रोटोजवा उत्तर दाई होता है यह यहाँने बता leichter में एंट अमीबा एंट अमीबा जो है ये प्रोटो जवा प्रोटो जवा वाले जो लेक्चर है उसमें मैंने इपता रखा है पेचे सुरोक के लिए एंट अमीबा प्रोटो जवा उत्तरदाई होता है आगे देखेंगे कुशनमर 73 क्या है आँखों की दूर द्रष्टी की विमारी किसके कारान होती है किसके कारान होती है ये नेत्र गोलक के छोटा होने के कारान होती है ठीक है जो दूर द्रष्टी की विमारी है ये नेत्र गोलक के छोटा होने के कारान होती है आगे देखें कुशन नबर 74 क्या है है जा का कारण है है जा का क्या कारण है है जा होता है जीवाणू के कारण होता है आगे देखेंगे कुशन नबर 75 कुशन नबर 75 है आपका एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है आपको पता है एड्स की पहचान करती है एलिसा जांच एलिशा जांच करने से AIDS का AIDS बिमारी के बारे में पता चलता है आगे देखी कुछ नमर 76 के है 76 कुछ नमर 77 केंद्री औशिधी सोध संस्थान कहां पर है ये है आपका लखनव में आगे देखी कुछ नमर 77 77 एवियन इन्फ्लुएंजा, बड़ फ्लू यादि की बड़ फ्लू विसाणू को निमलिखित मेंसे निरूपित किया राता है ह 1 इन मेंसे किस से निरूपित किया राता है आप्शन है निच 51 ने च 15 N1 h5 या फिर h5 n1 तो जो बड़ फ्लू है उसे H5 N1 से निरूपित किया रहता है ठीक, अररभी काया हुआ कोशन है ठीक है, H5 N1 में से निरूपित किया रहता है बर्ड फ्लू को आगे देखे, कुछ नमर 78 क्या है दातों के 6 को रोकने के लिए अधिकांस टूथ पेस्ट में क्या होता है दातों के 6 को रोकने के लिए अधिकांस टूथ पेस्ट में फ्लूराइड होता है ठीक है आगे देखेंगे खसरा रोक का कारक क्या है खसरा रोक का कारक क्या है विशाडू अगला कोशन है एटी, कैंसर के उपचार में निमलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है तो किसका प्रयोग करता है कैंसर के उपचार के लिए कीमो थेरपी कीमो थेरपी का प्रयोग किया जाता है कैंसर के उपचार के लिए ठीक है, आगे देखेंगे कुश्चन नबर 81 क्या है question number 81 है आपका blood cancer को आम तोर पर इस नाम से जाना जाता है blood cancer को आम तोर पर किस नाम से जानते हैं blood cancer को leukemia कहा जाता है blood cancer को leukemia कहा जाता है इसमें बहुत ही तेजी से बहुत ही जल्दी जल्दी आपका body का blood change करना होता है जो भी patient होता है उसका आगे दिखेंगे कुशन नमर 82, सरीर के किस अंग की खराबी से मदुमे रोग का प्रकॉप होता है तो इसका अंसर है आपका पैंक्रियास ठीक है, सरीर के किस अंग की खराबी से मदुमे रोग का प्रकॉप होता है पैंक्रियास आगे देखिए कुशन नमर 83 क्या है मियादी जोर किस करान होता है मियादी जोर किस करान होता है जिवाणू के करान मियादी जोर होता है आगे है आपका अगला कोशन टाइफाइड पैदा किया जाता है टाइफाइड पैदा किया जाता है कैसे सालमोनेला टाइफी दोरा ठीक है सालमोनेला टाइफी दोरा टाइफाइड पैदा गिया रहता है ठीक टाइफाइड पैदा करता है साइमोनेला टाइफी दोरा अगला है 85 कुशन डेंगो बुखार किस रोग वाहग दोरा संचारित होता है तो एडीज एजेप्टी दोरा संचरित होता है या डेंगो ब उर्जा का एक प्रमुक्ष्रोत होता है कार्बो हाइड्रेट के अलावा हमारे अहार में उर्जा का प्रमुक्ष्रोत होता है कौन सा वसा ठीक है वसा उर्जा का प्रमुक्ष्रोत वसा होता है आगे देखेंगे कोशन नमबर कोशन नमबर 87 कोशन नमबर 87 आपका आसिस्थी माया हुआ 2008 में बच्चों में अंगों की अस्थियां मुण जाती है यदि कमी हो अंगों की अस्थियां मुण जाती है यदि विटामिन D की कमी हो ठीक है? विटामिन D की कमी हो उसके लिए अब है दिल्ली कॉंट आ खिम चला लघ मिस मसन करके कुछ हैं वह आप मुझे कॉमेड सेक्श्चन में बढताईए कि दिल्ली गॉपरमेड न्येके कॉन सी यूसदणा चलाई है है अगला Question 88 मूत्र के श्रमन को बढ़ाने वाली औस दीव को कहते हैं mूत्र के श्रमन को बढ़ाने वाली औस दी को कहते हैं hierateak डाई-yuretic ठीक ऐसे कुश्ञन पर 89 मिलान करना है इसमें रूख है एक तरफ एक तरफ है आपका विटामिन के नाम ठीक विटामिन के नाम तो इसमें से आपको सबसे पहले हैं हम लोग क्या देखते हैं इसमें से हम देखते हैं कि मुझे किसका पता है ठीक है तो आपको पता है इस करवी रोग जो होता है वो क्या है विटामिन C, इसकरवी विटामिन C की कमी से होता है, इसकरवी रोग, ठीक है, मैंने देख लिया, इसकरवी रोग होता है, विटामिन C की कमी से, B का 1, B में 1 में जाएंगे, हम लोग किसमे 1 है, option B में आपका, B में जो है वो 1 है, ठीक है, B में आपका 1 मिल गया आपको, इसके बाद देख मुंदी जो है वू विटामbyاء की कमई से बिलकुल सही है, दूसरा इस करवी रोग विटामीन C की कमई से सही है, तीसरा है आपका रिकेट विटामेन D की कमी से यृitor क्ताल्पता विटामेन B12 की कमी से बिलकुल सही है ठीक है तो यहाँ पर आपका जो आंसर हो गया option हो गया option B क्या answer हो गया आपका option B ठीक है तो आएए बढ़ते हैं आगे question number 90 question number 90 पर आईए बीमारियों और उनके बीच जाच को सही रूप से दोनों स्थम्बों में मिलान करिए उनकी जाच यानि कि किस रोख के कौन सा test होता है तो मैंने अभी बताया था कि AIDS के लिएằसफ करते हैं एलिसा टेस्ट किस के लिए करते हैं nous के लिए किया जाता है मैंने बताया था अभी तो यानि कि इमें four he?. ऐमें four अपको दो option मिल रहे हैं यहाँ पर ए और option बी एक बार बाकी भी देख लेंगे एक बार बाकी भी देखेंगे कि क्या है तो डेंगू बुखार के लिए भी टेस्ट मैंने बताया था डेंगू बुखार के लिए क्या है डेंगू बुखार के लिए टर्किनेट टेस्ट है डेंगू बुखार के लिए तो देख लेंगे स सिमर दूसरा सिमर दूसरा आपको सिर्फ एक ऑप्षिन बसता है ऑप्षिन ईप conti ha feelings लेकिन अगर आपको माईली ज टाइफाइड विडाल टेस्ट जो है वो टाइफाइड टाइफाइड के लिए विडाल टेस्ट किया जाता है अगर आपको डॉक्टर को चेक करना होता है तो वो विडाल टेस्ट करते हैं अगला है आपका डिक टेस्ट डिक टेस्ट होता है किसके लिए डिक टेस्ट किया जाता है स्कॉरलेट फीवर के लिए ठीक है स्कॉरलेट फीवर के लिए डिक टेस्ट किया जाता है अगला है आपका मैंने बताया था डेंगू बुखार डेंगो बुखार के लिए टर्किनेट टेस्ट होता है और औरे फेक्टर अरे फेक्टर होता है गठिया के लिए और ऐलिसा टेस्ट बता दिया मैंने अड्स के लिए होता है ठीक है तो यह था है यहां पर आपका answer A option आगे देखे कॉसें 91 निमनिखित मेंकर से कौन सी बिमारी पानी द्वरा नहीं होती है फ्लूए और नहीं होती है विमारी फ्लू NEW आगे है नियमनिखित मेंकर से कौं पूलीो ya q 현 विगा विआला साथ कौछियों से कौन पोलियो का वालान है 210 एक वाइरस टेकर पोलियो hoता है वाइरस के कवरानvert अगला कोशनौ कोशन देखेंगे ले सिलोपन alcender उलिक्स में से किस रोग की वहग है तो इसका अन्सर है इसका अंसर है इनने से कौन सा अविया मदद करता है रख्ट का ठका बनाने के लिए इन में से कौन सा अव्याव मदद करता है यह कोशन मैंने बताया था आपको विटामिन के जो है वो रख्ट का ठका बनाने के लिए मदद करता है कोशन नमर्थ 96 लिूकैमिया एक परकार का कैंस्र है जिसमें आशधारान बढ़हुतरी होती है लियुकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें आशधारान बढ़हुतरी होती है इसका अंसर है आपका option D सुवेत रख्त कोशिकाओं की संख्या में सुवेत रख्त कोशिकाओं की संख्या में थेके आगे देखेंगे, कोशerson नमर 97, मजना रचना के संदर्ब में antibodies होते हैं, proteins मजना सुरी की रचना के संदर्ब में antibodies होते हैं, proteins अगला कोशन नहीं नहींण से कौशन सा रोग संक्रामख है कौन सा रोग संक्रामक है डिप्पी थीरिया डिप्थीरिया रोग संक्रामक एक तरह का संक्रामक रोग है ठीक है संक्रामक रोग की सिर्णी में आता है डिप्थीरिया रोग अगला कुशन देखेंगे, कुशन नमबर हेंड़ है, जो की सरीर के अंदर लौह की कमी के कारण उत्पन होने वारा रोग है, रोग है, रक्त हेंटा, ठीक है, रक्त हेंटा आगे देखेंगे, कुशन नमबर 1, चेचक होने का कारण है, चेचक होने का कारण है, वैरियोला वाइरस के कारण चेचक होता है, वैरियोला वाइरस के कारण स्मॉल पॉक्स कहते हैं, जिसे वैरियोला वाइरस के कारण होता है, अगला कुशन है, कुशन नमबर 102, टू कुश कोशन है ठीक केरोटीन की मवजूदगी के काराण ऐसा होता है अगला है कोशन कौन सा रोग प्राया वायू के माध्यम से फैलता है कौन सा रोग प्राया वायू के माध्यम से फैलता है तो इसका अंसर है प्लेग ठीक है प्लेग प्लेग रोग जो है वह वायू के माध्यम से आगे देखेंगे question number 104 क्या है अन एक सम्रद्ध शूरत होते हैं किस चीज के सम्रद्ध शूरत होते हैं इस टार्ज के इस टार्ज के अन एक सम्रद्ध शूरत होते हैं question number 105 है इन में से वसा में कौन विलेयर नहीं होता विटामिन बी जो है वो वसा में विलेयर नहीं होता है आगे देखे question number 106 निम्ली कित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है कोबाल्ट 60 काफी आता है कुशन रक्त कैंसर के उपचार में ठीक है रक्त कैंसर के उपचार में जो है कोबाल्ट 60 का यूज किया जाता है आगे देखेंगे question number 107 question number 107 है आपका सरीर की विभी निगती विदियों के लिए उर्जा श्रूत है मैंने बताया था मनुसर के नेत्रों के स्वस्त संचारन के लिए किस विटामिन का संबंद है नेत्रों के स्वस्त संचारन के लिए विटामिन A बहुत important है ठीक आँखों से जुड़ा है विटामिन A ठीक है नेत्रों के स्वस्त संचारन के लिए मतलब वो स्वस्त रहे हैं आपको normal दिखे इसके लिए विटामिन A बहुत ही महुत पूर्ण है खाते रही है गाजर पालक ठीक है स्वस्त रहेंगे अगे ऐसी जनकरिया मिलती रहेंगे आपको next lecture होगा उसमे 108 question उसमें भी होंगे और ये topic complete होगा इसी के साथ साथ biology भी complete हो जाएगा ठीक है next lecture हमारा last lecture होगा biology topic का ख्याल रखिए अपना बने रही है हमारे साथ मिलते हैं अपने next lecture में और subscribe आप लोगों को पता ही है करी दिया अपने thank you hello friends स्वागत है आपका अपने गुरकुल परिवार में और आप Lucent Objective Book से biology topic कर रहे थे हमारे साथ अभी तक और आज इस biology topic का last lecture है इस last lecture के complete होते ही आपका हमारे चैनल पर biology और physics topic complete हो जाएगा इसके अलावा आपका जो special topic की series चल रही है वो continue रहेगी और एक topic जो भी chemistry quality या history modern history में से आना होगा वो हम लेकर आएंगे modern history ही लेकर आएंगे और आज इसमें 108 question कर आएंगे जो की बहुत ही important है ये last के जो भी exam में पूछे भी गए है question ठीक है तो बने रही है हमारे साथ हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को subscribe जरूर कर लिजे मैं हर लक्षर में कहता हूँ चैनल को subscribe जरूर करिए आप लोग अपने दोस्तों को share नहीं करते हैं दोस्तों में share जरू करिए आप जिन्हें चाहते हैं जो तैरी करने वाले लोग हैं completion के exams की उन्हें पीसे शेयर करिए वीडियो को like जरू किया करिए और आपके जो भी सुझाओं है हमारे courses को लेकर आप comment section में उसे comment किया करिए है मैं हरी comment का reply करता हूं मुझे wait रहता है comments का आप लोगों के तो ग्रूगुल चैनल subscribe करिए और बने रही है हमारे साथ आए start करते हैं आज का अपना इस topic का last lecture स्वास्थ एवं पोश्चन तो लास्ट लेक्चर में आप लोगों ने देखा थे कि 108 कुशन में कराये थे मनुस्यके नेत्रों के स्वास्थ संचलन के लिए किस विटामिन का संबंध है कौन सा विटामिन संसाइन विटामिन है संसाइन विटामिन है कौन सा संसाइन विटामिन है विटामिन डी ठीक है विटामिन डी दूप के रोशने में हमारे सरीर में दूप के रोशने में हमारे सरीर पर पढ़ती है तो यह बनता है संसाइन विटामिन है विटामिन डी ECG ECG क्या है ECG क्या है ECG है एक Electrocardiograph Electrocardiograph ECG Electrocardiograph है आगे देखिए Qoshen Marigyara दिनलिखित में से Vitamin कौन सा है दिनलिखित में से Vitamin कौन सा है तो यहाँ पर सारे Amalek के राम दिया हुआ है Folic Amal, Glucotomic Amal Linolic Amal Citric Amal पूँच रहा है कि इनमें Vitamin कौन सा है तो Option जो A है Folic Amal जो होता है यह Vitamin है ठीक है यह Folic Amal जो है यह Vitamin है और बाकी तीन जो है वो अमल है आगे देखिए Qoshen No. 12 दिनलिखित में से कौन सा रोग रखता धान द्वारा नहीं फैलता है तो इसका अंसर है टाइफाइड ठीक है टाइफाइड जो है वो रखता धान द्वारा नहीं फैलता है आगे है Qoshen 13 दिनलिखित में से कौन सा सही मेल है कौन सा सही मेल है यानि कि इसमें से कोई एक सही मिला हुआ है बाकी सब गलत मिले हुआ है तो आईए देखते है जो कह रहा है किरिटी आघात किरिटी अधात सनवहन तंत्र विकार के दोरा होता है गलत है अगला देखिए मतलब यह आंसर नहीं है दूसरा है इरिथो इसके रुसिस धमनियों का अवरुद होना गलत है तीसरा देखिए हाइपर्टेंशन नियून रख्तिचाप नियून रख्तिचाप से हाइपर्टेंशन नहीं होता है गलत है ठीक है अगला है आपका हाइपर्टेंशन दिल का दोरा तो यह आपका जो ऑप्शन है ऑप्शन डी hypertension से दिल का दौरा हो जाता है यह आपका सही option है यहाँ पर SST में आया होवा question है सारे question आया होए hypertension से दिल का दौरा होता है तो यह आपका सही option था question number 14 देखेंगे 14 वर्स की आयू के बच्चों के विकास के लिए निम्दे कितमे से कौन से सबसे अधिक महात्योपूर्ण है 14 वर्स तक की आई हूँ के बच्चों के लिए प्रोटीन जो होता है वो बहुत ही महात्योपूर्ण होता है प्रोटीन जरूरी होता है आगे देखे कुशनमर 15 क्या है पीत जोर संचारित किया जाता है पीत जो और संचारित किया जाता है एडीज दोरा पीत जो और संचारित किया जाता है किसके दोरा एडीज दोरा ठीक है एडीज दोरा संचारित किया जाता है आगे देखें कुशन नबर 16 क्या है मानो सरीर में infection रोकने के लिए कौन सा vitamin मदद करता है मानो सरीर में infection रोकने के लिए कौन सा vitamin मदद करता है तो option है आपका option A vitamin A infection रोकने के लिए vitamin A जो है वो मदद करता है अगला है question number 17 छिली हुई सब्जियों को धोने में कौन सा vitamin निकल जाता है छिली हुई सब्जियों को धोने पर उन में जो विटामिन C होता है वो निकल जाता है ठीक है तो अगला कोशन देखिए अगला कोशन है कोशन नमर 18 विटामिन B6 की कमी से पुरुस में हो जाता है B6 की कमी से अरक्तता रोग हो जाता है ठीक है आगे देखिए कोशन नमर 19 पील किया एक प्रतीक हैं किस की बिमारी का तो यकरत की बिमारी का एक करना करतिको किया जाता है के चीश का जीवित प्रतित रच्छिओं का आगे देखेंगे मतलब जो blood है blood में सरकरा का इसतर बढ़ जाता है किस बिमारी में ऐसा किस बिमारी में होता है तो यह diabetes नाम की जो बिमारी है आपको पता है diabetes mellitus आपको पता है अलफा लॉक्टिसिन खाद विशाक्तन दौरा समानेता कौन सा अंग प्रभावित होता है तो इसके दौरा जो अंग प्रभावित होता है आपका यक्रत ठीक है यक्रत जो है वो प्रभावित होता है आगे देखिए कोशन नमबर 23 कोशन नमबर है 23 कोशन नमबर 23 क्या है निम विटामिन में कोबाल्ट होता है मिक्त में से किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, तो कोबाल्ट सिर्फ विटामिन B12 में पाया जाता है ठीक है, किसी में नहीं पाया जाता कोबाल्ट, कोबाल्ट सिर्फ विटामिन B12 में पाया जाता है, B12 में कुबाल्ट पाया जाता है विटामिन, आगे देखिए, अगला है, question number 24, मीन माता रोग का काराण है, मीन माता रोग होता है, और इसका काराण होता है, पारा, ठीक है, पारा, पारा है मीन माता रोग का काराण, आगे है question number 25, परजीवी फसल परजीनी फसल सुनन चावल किस वंचनी रचन के लिए तयार की गई है तो इसका अंसर है विटामिन A के लिए तयार की गई है आगे देखेंगे कोशन में 26 क्या है 26 मिलान करने के लिए हैं और देखते हैं इसमें क्या कर रहे हैं एक तरफ दिया हुआ है विटामिन के नाम दूसरी तरफ दिया है उनके विबारी से होने वाले रोग कमी से होने वाले रोग ठीक है तो देखते हैं विटामिन C आपको पता है विटामिन C से कौन सा रोग होता ह इसकर्वी रोग विटामिन c का अगर आपको नहीं पता है आपको विटामिन एका पता होगा विटामिन एसे होता है tahu इसे के आप d passes आप रीजिये विटामिन c से अगर आपको इसकर्वी पता चल गया यानि की ए option का 4 A में 4 दो option में है A और C में अगला देखेंगे कोशन को ऊपर कर देते हैं थोड़ा सा दिखने में हो सकता है problem हो ठीक है अब ठीक है तो अब मैंने बताया आपको vitamin C इसकरवी और vitamin A से होता है रतांधी ठीक है तो यह देख लीजे कि A का 4 यानि कि A में है और C में है और C में भी है तो यानि कि A option होगा या तो C होगा अगला देखा हमने कि vitamin A से होता है रतांधी तो यानि कि C option में C में क्या होना चाहिए? C में 1 सिर्फ A option में है यानि कि C automatic यहां से गायब हो जाएगा आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या 1 यानि कि vitamin C का इसकरवी और folic aml folic aml का रख तालपता folic aml का रख तालपता और vitamin A का मैंने बताई दिया रतांधी और vitamin B1 B1 से बेरी-बेरी ठीक है? B1 से बेरी-बेरी रोग होता है यह तो पता ही है आपको तो यह थे 126 solution यह था अगला question देखिए question number 127 question number 127 देखेंगे क्या है निमलिखित आनवानसिक रोगों में कौन कौन सम्बंदित है निमलिखित आनवानसिक रोगों में से में कौन यौन सम्बंदित है ठीक है कौन यौन सम्बंदित है यह बताना है इसमें तो जो हीमोफीलिया रोग है हीमोफीलिया एक यौन समंदित रोग है ठीक है यूपी PCS में आवा कोशन है हीमोफीलिया यौन समंदित रोग है आगे देखेंगे 128 कोशन है जापानी एंसेफिलाइटिस जापानी एंसेफिलाइटिस का कारक होता है विशाडू जापानी एंसेफिलाइटिस का कारक होता है दोस युक्त व्रक्वाले व्यक्तियों के लिए अपोहन का उपयोग किया राता है, इसमें नहीत प्रक्रम है, परासरण, ठीक है, आगे देखी कुछ नबर 130 क्या है, निम्निखित युग्मों में कौन सा सुमेरित नहीं है, तो इसका जो अंसर है वो है, विटामिन K, बांध लिखा हुआ है, थामिन से बेरी-बेरी कौन सा सुमेरित नहीं है, ठीक है, मतलब यह गरत लिखा हुआ है, बाकी चीज़ें जो लिखी है, वो सही है, विटामिन D से सुखा रोगता है, सही है, नियासिन से पिलेगरा होता है, सही है, और थामिन से बेरी-बेरी होता है, सही है आगे देखेंगे कुशन नमर 131 कुशन 1101 है आपका EEG से कि जिस अंग की कारवत्रणाली प्रकट होती है वह है मस्तिस्क फिर्ण lay आगे देखते हैं के boys नमर 132 कुशन नमर 132 देखेंगे किया है यह है आपका केसीन दुग्द होता है केसीन दुग्द होता है प्रोटीन ठीक है केसीन होता है प्रोटीन आगे देखी कुशन 133 कुशन है जिस तत्व की कमी के कारण घेगा रोग हो जाता है वह कौन सा है आयोडीन iodine की कमी के कारण घेगा रोग हो जाता है अगला है 134 question निम्निकित में से किसकी उपस्ती के कारण दूद में मिठास आ जाती है निम्निकित में से किसकी उपस्ती के कारण दूद में मिठास आ जाती है तो किसकी उपस्ती के कारण lactose की उपस्ति की कारण ठीक है धान की दार इधर देखिए निम लिकित मैंसे किस की उपस्ति की कारण दूद में मिठास आ जाती है lactose की उपस्ति की कारण ठीक है आगे देखिए 135 सुवरों को मानो रहाईसी छेत्रों से दूर रखना किस की उपस्ति के कारण पुरा फोकस इधरी रखकर questions को देखिए उनके options को देखिए ठीक है तब ही याद होंगे question और उनकी answer भी आगे देखिए जिम लिकित मैंसे किस की उपस्ति के कारण दूद में मिठास आती है lactose की उपस्ति के कारण अगला है आपका सुवरों को मानो रहाईसी छेत्रों से दूर रखना किस के उनमूलल में सहायक है आगे देखिए question number 36 क्या है घात करो और चिप जाओ घात करो और चिप जाओ नाम से विख्यात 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 विख्य B-complex Samu के एक विटामिन उनका वैग्यानिक नाम होता है तो यहाँ पर कुछ दे रखे हैं पूछ रहा है कि इन में से कौन सा नहीं है तो यहाँ पर जो कौन सा complex Samu से सम्मधित नहीं है तो यहाँ पर जो Retinol है Retinol, option C जो है Retinol यह सम्मधित नहीं है जबकि B-complex Samu से जो सम्मधित है वो है आपके Thymine, Riboflamin और Pyrexidicin Pyredoxin ठीक है Pyredoxin, Riboflamin और Thymine सम्मधित है Retinol सम्मधित नहीं है B-complex से आगे देखिया 138 question है question मद 38 है सुमेलित करना है इसमे भी आपको आपको बताना है नीचे सूचियों के नीचे दिएगे कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए ठीक है तो देखते है Otitis Otitis किस सम्मधित है ये बताना है और अगला है आपका मुझे पता है हेपे जो last option है Hepatitis Hepatitis या Hepatitis जो इसमें लिखा हुआ है तो ये किस सम्मधित है मुझे पता है कि ये यक्रत से सम्मधित है ठीक है ये यक्रत से सम्मधित है मुझे पता है Hepatitis मैंने वी उपर आपको बताया हुआ है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मुझे ये पता है Hepatitis यक्रत से सम्मधित है अब हम देख लेंगे कि किस option में option में जो दिया हुआ है वो ये option दे रखा है यानि कि D का 3 दे रखा है सिर्फ एक option में लेगा आपको option A, option eliminate करिए ऐसे ठीक है आपको जो चीज़ें पता है उसके basis पे आप देखिए कि option क्या answer सही हो सकता है ठीक आगे देखेंगे अब अब है इसमें लिरिंजाइटिस का संबंध है गले से ठीक है लिरिंजाइटिस का संबंध है किस से गले से अगला है आपका option आपका इस cancer है लिरिंजाइटिस का संबंध है गले से हेपटाइटिस का संबंध है यक्रत से एंसेफलेटाइटिस का संबंध है मस्तिस्क से ओटाइटिस का संबंध है कान से ठीक है ओटाइटिस का संबंध है कान से आगे देखी कुछ नमबर 39 कुछ नमबर 39 है अपका कुनेयन के अत्रिक्त निमलिखित में से कौन कुरेहन के अत्रित निमलिके में से कौन एक साकी और टिक हैं कुरेहन के अलावां ये दूसरी है जो मलेरिया के अप्चार के लिए प्रियोक की जाती है और डी थर, अगला कुशन है, 40 कुशन, ने मिकित मैं से किसकी कमी से रिकेट्स होता है, तो विटामिन D की कमी से रिकेट्स होता है, विटामिन D की कमी से रिकेट्स होता है, अगला कुशन देखिया, अगला कुशन भी आपको मिलान करना है, इसमें भी सूची 2 से, तो देखत था आपको की हिर्दय से होता है हिर्दय से एक यहां पर देख लेंगे कि B में four option कहां पर लिखा हुआ है यह देखिए यहां पर B लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है तो बस यह आपका सहीह अंसर है इसे जी का संबंद है इसे से और इख के संबंद हैस्तिस्ख से Two gon और grund और और म िनलिट्ट जीम्दंध माइस से लिखे याॱ्ड करेंगे दो तीम बार वीडियोस देखेंगे तभी याद होगा एक बर में नहीं याद होगा ठीक कोई भी शाथ को महहला अगा है आया झां कुछन में 142 है 142 कोश्चन क्या है 142 कोश्चन कह रहा है कौन सी प्रोटिन दूद में पाई जाती है दूद में पाई जाने वाली प्रोटिन जो है वो है आपका केशिन केशिन जो है दूद में पाया जाता है अगले कोशन ने कोशन पर 143, पीलिया से पीलिया में दूस प्रभावित होता है, यक्रत, ठीक है, यक्रत दूस प्रभावित होता है पीलिया में, अगे कोशन देखेंगे, 157, 157 कोशन है आपका, मनुस्य के उपयोग के लिए कार्बनिक भोजन को बेहतर क्यों माना जाता है तो 157 कोशन है, आगे देखेंगे 143 करने के बाद देखेंगे 142, 144 रूधिर में सुएत रक्त करने काओं की अधिक मात्रा में उपस्थित को रोग विज्ञान की भासा में कहते हैं सुएत रूधिर में रख्त करने काओं की अधिक मात्रा में उपस्थित को रोग विज्ञान की भासा में लुकेमिया कहा जाता है अग्ले कोशन 145 कोशन चिकित्सक परामर्स देते हैं कि हमें अपना भोजन बनस्पती घी किया पेच्छा तेल में बनाना चाहिए क्यों कि तेल में असंतरप्त वसाएं होती है आगे देखेंगे कोशन 146 है कोलेस्ट्रॉल है कोलेस्ट्रॉल जन्तु वसा में उपस्थित वसी अल्कोहल है आगे कोशन 47 आहार में लवण का मुख्य अपयोग है भोजन के पाचन के लिए अपेच्छित हाईड्रोक्लोरिक अमल लगु मातरा में पैदा करना जो विटामिन होता है वो है आपके वितामिन A का प्रचुर्तम स्रोथ है गोर्डन चावल ठीक है ऐगे देखिए इसकरवी रोग किसकी कमी से होता है आपको मैने बताया था इसकरवी रोग जो है इसकरवी रोग वितामिन C की कमी से होता है आगे है कोशन नमर 152 इनोस्मिया कहते हैं प्राण घ्राण सन्वेदना की कमी को अगला कोशन देखेंगे कोशन नमर 153 क्या है सरीर की कैलोरी आवशकता गर्मी की अपेच्छा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवशक है सरीर का ताप बनाया रखने के लिए ठीक है क्यों सर्दी में जो है वो अधिक कैलोरी की अपसकता होती है क्योंकि सरीर का ताप बनाया रखने के लिए अधिक कैलोरी की अपसकता होती है ठीक है अगला कोशन 154 कि गाजर में ंगला कोशन संस्थान एक उनसंधन संस्थान है जो किस राज़ में इस्थित है तो राश्टिय पोशन संस्थान जो है वो आन्ध प्रदेश में इस्थित है अगला कुशन देखेंगे कोश्यमर 156 क्या है कोश्यमर 156 है आपका गाय का दूद पीले रंग पीले सफेद रंग का होता है जिसका कारण उसमें निमलिखित उसमें निमलिखित मैंसे किसकी उपस सबस्क्राइस यह कोश्यमर 157 मतिए के इनूंग कई कुम देखान गरेलिया कोश्यमर 157 कौशन देखा था मनुज्जी की उपयोग के लिए कार्वनीक भुजन को बहतर क्यों माना जाता है मनुज्जी के लिए कार्वनीक भोजन को बहतर इसल trenches कहता है क्योंकि इसे Agracino अवं synthetic कीट नाश्कों का प्रेयों क्यूंग किये बिना हुए जाता है ठीक है मनुस्रक्त के भोजन करबनें को बहतर मानने जाता है क्योंकि इसमें न तो經 रिष मैं तो यूशच रहता है और नही सिं्थोटिक कीट नाश्कों का प्रयोग किया जाता है अगला है कॉशन 158 पौधों और जनतुवों में कार्बो हाइडरेट किस रूप में संचित होते हैं पौधों और जनतुवों में कार्बो हाइडरेट क्रमशा, स्टार्च और ग्लुकोज स्टार्च आप लोग ने पढ़ा होगा स्टार्च और ग्लूकोस के रूप में संचित होते हैं पौदो और जंतुवों में कार्बो हाइडरेट ठीक अगला कोशन है दिल का दौरा 159 कोशन दिल का दौरा किस कारान होता है तो हिर्दे में रक्त अपूर्ती की कमी के कारान ऐस होता है अगले कोशन 160 कोशन आयोदीन की कमी के कारान क्या होता है आयोदीन की कमी के कारान घेंगा रोग हो जाता है घेंगा रोग हो जाता है आयोदीन की कमी के कारान और अगर पूछा जाए मीन माता रोग किसके द्वारा पानी के प्रदूसर से फैलता है मीन माता रोग कि के द्वारा पानी के प्रदूसर्ण से फैलता है तो पारद ठीक है पारद के द्वारा पानी के प्रदूसर्ण से फैलता है मीन माता रोग अगला देखेंगे 162 कोशन क्या है 162 कोशन है कहां काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है कहां काम करने वाले व करने वाले जो विक्ति होते हैं उन्हें ब्लैक लंग नाम का रोग हो जाता है अगला कोशन देखिए 163 क्या है दर्दनाक अस्थी रोग इटाई इटाई का पहले कहां पता चला था पहले पता कहां चला था तो जापान में पता चला था दर्दनाक अस्थी रोग इटाई किनए के बारे में अगला कुछन होसे मळूट 65 मजए को संचार किस से होता है काला जार का संचार सक्ता मख़ी से होता है ठीक है सिक्ता मख़ी से होता है कालार का संचार के सब्सक्राइब teambi 166 क्या है जेचक के लिए टीके का विश्कार किया था एडवर्ट जेनर ने जेचक के लिए in kогled 162 क्या है सुक्तिख के लिआ कागज उधोग के कर्मचारियों में स्वेथ फुफु सुलोग पाया जाता है कागज दोग के कर्मचारियों में अगला कोशन है 168 कोशन एड्स विशाणू के लिए सबसे आजमाई कई दवा है कौन सी जीडो वुडीन ठीक है एड्स विशाणू के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई कई दवा है जीडो वुडीन नेफ्स पुशन है 169 कोशन किस सूक्प में जीव के दोरह हेपिताइटीस बी की बिमारी होती है तो वाइरस के दोरह हेपिताइटीस बीमारी होती है ठीक है आगे देखे कोशनamięro 170 एसबेस्टस के काराण होने वाला प्रमुक रोग है एसबेस्टस के कारण होने वाला प्रम्ख रोग है एमफेसेमा एसबेस्टस के कारण होने वाला प्रम्ख रोग है एमफेसेमा अगला कोशन 171 कोशन है विटामिन एकी कमी के कारण होता है विटामिन एकी कमी के कारण होता है नाइट ब्लाइडनेस विटामिन एक ही कमी के कारण रोग होता है नाइट ब्लाइंडनेस ठीक है आगे देखिए कोशन नमर 172 निम लिखित में से कौन सा इसकरवी रोग के इलाज में उप्योगी है कौन सा इसकरवी रोग के इलाज में उप्योगी है ठीक है आगे देखेंगे कोशन नमबर 173 कोशन नमबर 173 है आपका BMD परिच्छन किया जाता है क्या पहचान करने के लिए तो BMD परिच्छन जो होता है वो उस्टेउफ परिच्छन के लिए परिच्छन किया जाता है इससे पहले भी एक मैंने कोशन पूचा था कि किस सूच मे जीव किया दौरा है हेपेटाइटीस बिंधी बिमारी होती है किस सूश्मेजीव करहां है यौण है कि से मानो गूरदे में पत्री निमने में से किसकी वज़ाह से बनतीहां तो इसका जो आंसर है यह है आपका calcium oxalate बना गुर्दे में पथरी निम्लिखित में से calcium oxalate की वेज़े से बनती है आगे देखेंगे question number 176 सरल गलकंड इनको प्रभावित करने वाली बिमारी है सरल गलकंड इनको प्रभावित करने वाली बिमारी है तो इसका अंसर है आपका thyroid granthigo ठीक है thyroid granthigo प्रभावित करने वाली बिमारी है आगे देखेंगे question number 177 malaria पर जीवी की निम्लिखित में से कौन सी अवस्था संक्रामक है तो इसका अंसर है आपका sporojoite ठीक है आगी देखे question number 178 कया है question number 178 है अपका देखेंगे कौन सा कव की रोग है ये निमन मेंसे कौन सा कव की रोग है तो दाध जो है एक तरह का कव की रोग होता है आगे देखें कría विशानल द्वारा पिदा की जाती है आगे देखेंगे कुछ नबर 180 180 है आपका काली मौत किसे कहते हैं काली मौत किसे कहते हैं इसका अंसर है अपका प्लेग को काली मौत भी कहा जाता है तरह कि महामारी होती है आगा देखी कोछ नहीं 181, डेंगो बुखार की कारण मानोशरीर में निमनीखित में से किससी कमी हो जाती है अगे देखेंगे Question number 182 question number 182 मिलान करना है तो AIDS मैंने बताया था AIDS किसे होता है विशाणों के द्वारा AIDS जो रोग होथा है वो विशाणू से होता है तो यहाँ पर देखेंगे मिलान करना है मिलान करेंगे एड्स को विशाणू से यानि की B का 3 B में 3 कहां है दो option मिल गए आपको एक B और एक D एक B और एक D तो देखेंगे यहाँ पर अगला अगला मैंने बताया आपको malaria malaria का मैंने क्या बताया malaria किस वज़से होता है protozo ze malaria होता है protozo ze malaria protozo ze होता है तो यानि की 4 में 1 4 में 1 कहां पर है ये है सिरफ D option में पर यहां पर आपको आंसर होगा वोगा option D यानि की plague का जिवाडू plague जिवाडू जिवाडू और AIDS AIDS यह मैंने बताए दिया एट्स विशाणू गंजापन गंजापन कवक और मलेरिया प्रोटो जोवा मलेरिया प्रोटो जोवा ठीक है तो यह था यह कोशन बनेटी टू आपका अगला है कोशन 183 कोशन 183 है आपका BMD परिच्छन का पूर्ण रूप क्या है BMD परिच्छन का पूर्ण रूप है आपका bone mineral density टिक bone mineral density टिक bone mineral density आगे देखे कोशन में 184 क्या है प्रचुरतम मात्रा में खाद प्रोटीन के दो ग्याद सुरोत निमलिकित में से कौन से है तो इसका अंसर है आपका सोय बिन और मुं मुगफली ठीक प्रोटीन के दो ग्यास सोत जो है आप पर दिये हैं सबसे ज्यादा शोय बीन और मुगफली आगी कुशन देखेंगे कुश्चन में 185 क्या है विटामिन B2 का अन नाम है विटामिन B2 को राइबो फ्लेमिन कहा जाता है राइबो फ्लेमिन ठीक है राइबो फ्लेमिन अगला कुशन देखेंगे एक कठोर परिश्रम करने वाले पुरुष की दैनिक उर्जा की आउसकता होती है कितने की होती है कठोर परिश्रम करने वा करने वाले फुरुज की अगला कुशनमर 187 निम्लिकित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलंसील है निम्लिकित में से विटामिन B जो है वो पानी में घुलंसील है निम्लिकित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलंसील है विटामिन B ठीक है कुशनमर 188 देखेंगे क Q2 182 है परम निमलिकित में से कौन सा जलजनित ौं है तो जो option है आप आपर हैजा जलजनित रोग है आगे के को नमर in 2009 क्या है essent6 कुछ नौजात बच्चों के लिए सबसे अदरस भोजन किसे माना जाता है तो अगला और पुछन करें कि क disclose ok or 190 कुछ कुछ नमर 190 है आपका बहु आउशधी चिकेट्सा MDT इसके संक्रमन के लिए है जो बहु आउशधी चिकेट्सा यानि की MDT है किसके संक्रमन के लिए है तो ये है आपका AIDS के संक्रमन के लिए है आगे देखी कुछ नमर 191 क्या है किस विटामिन की कमी के कारण स्वच पतल होता है एक तरह कर रोग होता है या किस विटामिन की कमी के कारण होता है विटामिन एक ही कमी के कारण होता है आगे कोशन देखिए कोशन नमर 192 बच्चों को किस रोग के प्रति प्रतिरच्छित करने के लिए DPT DTP के को अनतापेशी रूप से दिया जाता है बच्चों को किस रोग के प्रती प्रत्रचित करने के लिए DTP को अनतापेशी रूप से दिया जाता है तो इसका अंसर है आपका काली खासी से बचाने के लिए दिया जाता है आगे देखेंगे Question 193 मलेरिया किसके दोरा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अंतरित किया जाता है मलेरिया किसके दोरा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैलता है तो इसका अंसर है आपका एनो फिलीस मच्छर दोरा एनो फिलीस मच्छर दोरा फैलता है Next question number 94 question पीलिया रोग किसे प्रभावित करता है पीलिया रोग यक्रत को प्रभावित करता है दो बर इससे पहले भी आ चुका है पीलिया रोग किसे प्रभावित करता है यक्रत को प्रभावित करता है अधी रक्तश्राव है अधी रक्तश्राव है अधिरत श्राव क्या है इसमें से जो 195 कोशन है अधिरत श्राव है एक अनुवानसिक विकार एक अनुवानसिक विकार है ठीक है आगे देखिए कोशन में 196 क्या है HIV क्या है HIV क्या है विशाणू रोग विशाणू दोरा होने वाला एक तरह का रोग है अगे देखिए 197 क्या है, काला जार किस से संचारित होता है, तो इसका अंसर है अपका, काला जार सिक्ता मक्खी से संचारित होता है, अगला कोशन है 198 कोशन इट्स देने वाले वाइरस की पहचान किस वर्स हुई इट्स देने वाले वाइरस की पहचान 1981 में हुई अगला कोशन ने कोशन नबर 199 घातक मलेरिया फैलाने वाले मलेरिया पर जीवी घातक मलेरिया फैलाने वाले मलेरिया पर जीवी प्लैजमोडियम मलेरिया ही होते हैं खातक मलेरिया फेलाने वाले मलेरिया पर जीवी प्लैजमोडियम मलेरिया ही होते हैं अगला कोशन है कोशन बार 200 निम्लिकित में से कौन सा रोक केवल वन्शानूगत संचारित है तो इसका अंसर है आपका अलजाईब इसका अंसर है 200 का option हीमोफीलिया option C जो है वो हीमोफीलिया रोग है जो की वन्शानुगत संचारित है आगे देखेंगे कोशन अमर 211 नीचे से उपर की तरफ चलेंगे अई हैं हम लोग और देखते हैं किस रोग का पुरी तरह उन्मूलन कर दिया गया है तो आपको पता है कि 211 कुशेन किस रोग का पुरी तरह से कर दिया गया है इसका अंसर है आपका चेचक का चेचक का पुरी तरह से अनुलन कर दिया गया गया है आज everything कुशन नंमर 210 दजो यह बचान होता है जो उत्पन होता है दूसरे ऊंश्यों में पहुंचता है वाईरस तथा माधा is मच्छ दौरा थीक है नगो के बुहार जोतपन होतास よ ता दूसरे मनुस में पहुंचता है माधा एडी घै मच्छ अग्ला कोभरा है अगला कोष्ण है अपका प्रोटीन उट्चा को पॉष्ण का apple 아니야 है क्या क्या है प्रोटीन उठ्जा को पोशन का परणाम मरासमस या बालच है ठीक है मरासमस या बालच है अगला कोशन देगेंगे कोशन नमर एट आयोडीन युक्त नमक उप्योगी होता है क्योंकि यह थायराइड गरंथी का पर नेंतरन करता है क्योंकि यह थायराइड गरंथी का नेंतरन करता है अगला कोशन आपका थेला सेमिया एक वन्शानुगत बिमारी है जो की निम्लिखित को परभावित करती है किसे परभावित करती है खून को खून को परभावित करती है आगे देखेंगे कोशन नमर 206 कौन सा रोग कवक के क कारण होता है इसका अंसर आपका तुचा का प्रदाह रोग तुचा का प्रदाह रोग का वक्य कारण होता है प्लेग किस से फैलता है जिवानु से फैलता है रेबीज क्या है रेबीज क्या है तो रेबीज एक जिवानु जनित रोग है रेबीज एक जिवानु जनित रोग है BCG का टीका कितने उम्र में लेगवाया जाता है नाउजाथ बच्चे को लगता है डाउन सिंड्रोम वाले वक्ति अपरिहार रूप से किस से गरस्ट होते हैं अगला कुशन आपका Malaria Mada Enfilis से फैलता है इसकी कोच सबसे पहले किस ने की थी इसकी खोज सबसे पहले रोनाल्ड रॉस ने की थी मारिया मादा इंफलीस से फैलता है इसकी खोज सबसे पहले किस ने की थी रोनाल्ड रॉस ने की थी तो यह था आज का टॉपिक और इस टॉपिक के साथ ही बाराजु टॉपिक आपको कम्प्लीट हो गया है अगर आप लोगों को पसंद आया है यह लेक्चर पूरा कम्प्लीट तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा इसे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए ताकि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे ख्याल रखिए अपना बने रही है हमारे साथ मिलते हैं अपने नेक्स लेक्चर में थैंक यू